करें इन्बार्मेंट की तो इन्बार्मेंट से बहुत अच्छा आप लोग को बेटेस देखने को मिलेगा प्रलेम्स अगर आप लोग आई इस का पेपर देते हैं क्योंकि आप लोग जानते हैं इंडियन अरे मारकर कहां चला गया हमारा इसलिए आप लोगो को देखने को मिलेगा के अगर अगर हम लोग बात करें इंबार्मेंट एकॉलोजी की इंबार्मेंट एंड इकॉलोजी आपके पेपर में बहुत महत्फ़ड़ भूमिकाने बहाता कुछ subject को आप कम थोड़ा महत्व दे सकते हैं लेकिन environment को थोड़ा से भी थोड़ा कम महत्व नहीं देना है आप लोगों के लिए आप लोग देख सकते हैं कि environment पहले तो थोड़े कम question पूछे जाते थे लेकिन आप हलके हलके देखेंगे कि environment का महत्व है वो बढ़ता चला जा लगबख में 20-22 question तक अकेले environment से पूछे जाते हैं यह तो एक coaching का trend है क्योंकि UPSC कभी trend नहीं देता है आप देखेंगे और coaching का trend देखेंगे उस किसी किसी में 22 question, 23 question, 24 question भी environment से होते हैं क्योंकि कुछ question ऐसे common होते हैं तो कुछ लोग उसे agriculture वाले section में रख देते हैं कुछ ए मतब paper qualify करने के लिए 50 question पिलास आप लोगो करना पड़ता है general category चोगोन question सही कर देते हैं वो बल्ले बल्ले करते हैं तो सूचिए 20 question यहां सी आते हैं और आप लोग बहुत ही आसानी से 14-15 question करने में सक्षम हो जाएंगे इन 20 question में से तो चलिए इसको बिलकुल भी हलके में न अब हम लोग यहां पर मेंस पर काम focus करें क्योंकि इसमें कुछ मेंस का भी included है तो मेंस वाली चीज़े मैं skip कर दूंगा तो आप लोग परिसान मत होएगा अगर आप फुल classes देखना चाहते हैं तो उसकी playlist हमारी चैनल पर मेल जाएगी जाकर के environment की देख सकते हैं और ना मिल कर रहा था तो एक बार आप बताएगा boys clear आ रही कि नहीं आ रही है कम तो नहीं आ रही है और भरवरा हट तो नहीं आ रही है सब कोच आप लोग बताएगे जब जब तक मैं पढ़ाता हूं आप लोगों के लिए देखिए सबसे पहले अगर हम लोग बात करें परिया बरन है तो सब्गों से मिलकर कर बना है परिप्लस आ बरन यानकि जो हमारी पिर्थवी है इस पिर्थवी के चार ओर जो आ बरन है उसी को एक तरह से परिया बरन बोला जाता है अगर हम आम सब्डों में बोलें कि आप के चार ओर important क्या है आप हैं क्या हैं बहुत महत्वर्ण है किसी के लिए खास हो सकते हैं तो आपके चारोर जो भी पायज आता है वो सब कुछ क्या है परियावरण का ही एक अंगे है परियावरण का ही एक घटक है आप अपने चारोर आप किसी को देखते हैं मौधरमा को देखते हैं और जो भी पाया जाता है वो क्या है परिया बरण है देखे इसमें जैबिक घटक और अजैबिक घटक दोनों को सामिल किया जाता है तो ऐसा नहीं सोचना है कि जो अजैबिक घटक है जो चट्टाने है अजैबिक घटक है इसमें इंक्लूडिड नहीं होंगे नहीं वो भी इ होता है ध्यान रखना है ओक है ओक है कि एक बार बताइए बॉइस के लिए आ रही है कि अनुरुद्र जी तो गजब बोलते हैं तो चलिए हम लोग आके बढ़ते हैं आप लोग देखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करें आपन परियावरण घटक के बात करें तो परियावरण के कितने घटक होते हैं तो आप लोग बता सकते हैं देखें परियावरण के बहुत सारी घटक होते हैं देखें सबसे पहले अगर हम बात करें जो परियावरण होता है वह कितने प्रकार का हो सकता है परियावर तो प्राकर्तिक परियावरन वो परियावरन होता है जिसमें मानब का हस्तचेप ना हो यान कि मानब के हस्तचेप के बगएर अगर किसी इंबार्मेंट का निर्माण होता है तो वो क्या होता है प्राकर्तिक परियावरन होता है बहुत ही सिंपल चीज है आज हम आपको प्राकर्सिक घटक होता है प्रकर्ति भी क्या है गहटक है देखिए जो अगर हम बात करें यहां पर प्राकर्सिक घटकों की तो देखिए इसमें आप लोग देख सकते हैं कि देखिए जो इस्थल मंडल होता है बायू मंडल होता है जहां पर यह तीनों मिलते हैं बहाँ पर जे आफ मंडल का निर्बाड होता है, जो चीज़ आप लोग जानते हैं, हम बहुत अच्छे से क्लाइमट लौजी में इस टॉपिक पर बात किये थे हैं, इसके अलाबब देखें मानब निर्वित परियावरण भी हो सकता है, मानब निर्वित जो मानब ने बनाया है, मानब इक अभिन अंग माना जाता है कई बार पूछा गया है उन नो को तना फैदा कर देंके और आप को समदाय होता है वो मिलकर के धरम का निर्माड कर सकता है इसी तरह से मानव का संबंद सेक्षडिक आर्थिक और राजनितिक घटकों की रूप में भी हो सकता है तो यह चीज़ है बहुत ही सिंपल चीज़ है अब हम लोग आते हैं पारिस्तित की तंत्र के उपर आते हैं लोगोस और लोगोस दो सब्दो से मिलकर के बनाए है जो ग्रीक भासा का सब्द है अब देखिए जहां ओईकोस का मतलब होता है हूम का मतलब क्या होता है घर आप लोगोस का मतलब होता है इस्टेडी मतलब अध्यन यानि कि एक तरह से आप लोग समझ सकते हैं कि हम अपने घर का अध्यान करते हैं वही क्या है एकोलोजी है देखिए आगर हम इसकी बहुत ही एक समान डेफिनीशन पर जाए वैसे जो यह परीभासा है इस परीभासा से कई जादा ब्यापक इसका च्छेतर देखने को मिलेगा लेकिन अगर हमें इसके एक छोटी सी डेफिनीशन पर आई तो आप लोगों को देखने को में विलेगा देखे जो सबी सीब धारी होते हैं हो आपस में अंतर करिया करते हैं और एक दूसरे के साथ अंतर करिया करते हैं जीबधारी है वो एक दूसरे से अंतर संबंदित होते हैं जैसे आपस में प्रजनन करते हैं भोजन के रूप में भी संबंदित हो सकते हैं हो सकता है आबास के रूप में भी एक दूसरे से अंतर संबंदित हो सकते ह तो जो सभी जीबधारी है ना वो आपस में इंट्रेक्शन करते हैं किसी ना किसी रूप में जैसे कि सेर है, हिरन को खाता है, हिरन किसको खाता है, पेड़ पौधू को खाता है, जोख है वो किसके उपर रहती है, जानवरों के उपर रहती है, ये भी एक प्रिकारगी क्या है अंतर किरिया है तो देखे सभी जीबधारी क्या करते हैं आपस में अंतर किरिया करते हैं और साथ में जो जीबधारी है यह परिया बरण के भौतिक और रसाइनिक घटकों के साथ में भी किरिया करते हैं भौतिक और रसाइनिक घटकों के भी साथ में जैसे हम हैं हम हवा नही खाते हैं आप लोगोगो को देखने को मिलेगा क्या हम औक सीजन को नहीं लेते हैं हैं तो जो पर्याभ wrinkles को रसाइनिक घटक हैं किया उनके साथ में उनके साथ में हम अंतर क्रिया काइते हैं तो आपको देखने को मिलेगा जीबधारी एक दूसरे के साथ में और परियाब रण के भौतिक और रसानिक घटकों के साथ में अंदर करिया गरते हैं जिससे कि आप लोग को देखने को मिलेगा एक सिस्टम का निर्माड हो जाता है उसी को बोलते हैं एकोलोजिकल सिस्टम ब आधारित होते हैं देखिए उर्जा और पधार्थ के इस्थानांतरण पर आधारित होते हैं या फिर संब्ध होते हैं जैसे कि अगर मैं आपको एक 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 जांपल दूँ कि ये हरी-हरी घास थी इसको हरी-हरी घास है इसको उर्जा कहां से मिली हमारे सन से मिली अभी सन को कि ये हिरन है, हिरन ने खालिया, और हिरन को किस ने खालिया मानते हैं, ये सेर है, ये सेर ने खालिया, और सेर को किस ने खालिया मानते हैं, मनुस ने खालिया, अब मनुस ने खालिया, तो आप देखिए, यहाँ पर किस सीच का इस्तानांतरन हो रहा है, उर्जा का इस्तानांतर पर संबंदित हैं यह की पॉइंट है आप लोग ध्यान रखिएगा UPSC में इसी तरह से की पॉइंट दिये रखे होंगे स्टेटमइंट में तो इन की पॉइंट को आप लोग को नहीं नहीं भूलना है देखिए एचीद आप लोग देखने को नहीं अगर हम लोग बात करें सबसे पहले जो इकोलोजी है सब्द का सबसे पहले उपियोग है जर्मनि हर किसी का एक परितंतर हो सकता है बन का एक परितंतर हो सकता है घास का भी अपना परितंतर हो सकता है परबत का भी जील का भी नदी का भी महासागर का भी यहां तक एक छोड़े से तालाब का भी अपना परितंतर हो सकता है कुछ लोग ऐसा समझ लेते हैं कि जो रेगिस्थान है उसका अपना एक परितंतर नहीं हो सकता है maximum लोग इसी को गलत कर देते हैं यहां तक कि आपको देखने को मिलेगा रेगिस्थान होता है बहाँ पर भी एक अपना परितंतर होता है बहाँ पर उस प्रिकार के जीब है जैसे कि बहाँ पर जहरी ले बिच्चू है आपको उठ देखने को मिलेगा बहाँ पर इस तरह के जो खरगोस हैं गिलहरियां हैं जो पाई जाती हैं रेत के अंदर जो पाई जाती हैं कटीले पेड़ पौदे पाई जाते तो बहाँ का भी एक अपना परितंतर होता है तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि रेगिस्थान का भी क्य तो आप लोग को देखने को मिलेगा देखिए इधर मैंने जैबी घटक लिखे हैं इधर आजैबी घटक लिखे हैं फिर देखिए इधर जो तंतर का निर्माड होता है वो लिखा हुआ है देखिए सबसे पहले आप लोग को देखने को मिलेगा जीन हमारे अंदर क्या होते के यहां पर अनुवान सगी तंतर का निर्माड करता है इसी तरह से आप लोग को देखने को मिलेगा जीन के बाद में आप लोग देखने को मिलेगा कोशिका का निर्माड होता है अब देखिए जो कोशिका होती है कोशिका से कोशिका कोशिकाओं के मिलने से क्या बनता है कोश कोशिका तंतर बंता है देंस से कोशिका तंत्रों के मिलने से एक उंग के उत्पत्ती हो जाती है जैसे कि देखे हमारे हाथ हैं पैर है यह सारे जो हमारे अंग Assistance यह आप समें क्या हैं आप समें जोड़े हुएं तब ही तो हम एक जीज़त की उत्पत्र तो कि वह सिर मिल जाए आप कहेंगे जीब है नहीं आप कहीं किसी की उंगली कटी हुई मिल जाए आप बोलेंगे जीब है नहीं किसी के बाल कटे हुए मिल जाए आपको तो उसको क्या बोलेंगे जीब है नहीं तो आपको देखने को मिलेगा भाई यह सारी चीजे होनी चाहि तब ही तो हम उसको जीब बोलेंगे, तो यह चीद आप लोग को देखने को मिलेगी, देखिए, इससे क्या निरमाड होता है? एक individual का निरमाड होता है, जीब का निरमाड होता है, individual जिसको दूसरी वहां सामें बोलते है, bestie बोलते है, एक bestie सब्ते है, बहुत लोगों का question गल निर्माड करती हैं यह जीज़ आप लोगो ध्यान रखना है अब देखिए जो आप लोग देखने को मिलेगा इसी तरह से समान जो प्रजाती के जीव होते हैं समान प्रजाती के जो जीव होते हैं वो मिल करके जन संख्या का निर्माड करते हैं जन संख्या क्या है जन संक्या है समस्टी समस्टी का मतलब भी का होता है समस्ट जैसे अगर हम जन संक्या की बात करें हम बोलें कि मानब की जन संक्या तो इसमें क्या कुट्तों को काउंट किया जाएगा अगर हम मानब में सिर्फ एक ही पिरजाती के जो जीब होती है उने की संख्या को काउंट गिया जाता है उसी को बोलते हैं समस्ट्री यान की population इंगलिस तो बड़ी अच्छे से आप लोग समझ जाएंगे लेकिन जैबिक समधाय का निर्माड हो जाता है जैसे कि हमानते हैं हमारे एरिया में मनुस भी रहते हैं आर्जी सर भी रहते हैं महिलाई भी रहते हैं पूरुस भी रहते हैं बच्चे भी रहते हैं इसके अलाबा घोड़े कुट्टे सभी बिरकार के जीब जन्तु रहते हैं, तो इन सभी जीब जन्तुओं को जब आपस में मिला देंगे, तब सभी जीब जन्तुओं को आपस में मिला देंगे, तब उसको क्या बोला जाता है, उसको कम्यूनिटी बोला जाता है, उसको जैबिक समुदाय बोला जाता है, तो ये चीज़ ध्यान रखना है, अ सब क्या है एक ही चीज है, सब क्या है एक ही चीज है, आप लोगों को देखने को मिलेगा, अगर हम बात करें, देखें जो पारिस्तित की तंतर होता है, वो किस प्रकार से एक दूसरे से अंतर सम्मंदित होता है, एक बार हम लोग देख लेते हैं, जैसे कि आप लोगों को दे उर्जा होती है जौला मुखी से भी धोड़ी आमेलाइशा मिल जाती लेकिन वह बहुत अन् później उस से क्या जीवन तो नहीं चल सकता ना तो एक मात्र हर स्तुरत वह लगा मत चाल श्पी माना जाता था है सूरदर्ग देप्ता से ही हम कहीं कहीं ना शिम दे को मिलेगा अभी दीए जो सूरधेपता है वह अपनी सौर उर्जा दिये एस सौर उर्जा उत्पादक लेते हैं हम तो सौर उर्जा का उपीयोग करके हम अपना भोजा नहीं बना सकते हैं लेकिन बोजन तो नहीं सकते किसी को ऐसी धूप में खड़ा कर तो वह अलग वात है जो बुबी थी, कोई मिल गया, उसमें वो धूप किया था, उसमें धूप से वो उर्जा बना लेता था, बोजन बना लेता था, लेकिन यहां पर ऐसा काम नहीं होने वाला, आप लोगों को देखने को मिलेगा, कि देखे सबसे पहले उत्पादक, उत्पादक क्या होते हैं, पादब क्या होते हैं जो पेड़ पौदे होते हैं उनको हम बोलते हैं यही पादब क्या होते हैं सोयम पोसी होते हैं सोयम पोसी का मतलब कि यह अपना भूजन सोयम बनाते हैं इसलिए इनको बोलते हैं सोयम पोसी बोलते हैं कभी देखा पेड़ पौदे हैं वो दूसरों खा जो पादप होते हैं, यही पादप क्या होते हैं, सूर से प्रिकास लेते हैं, प्रिकास लेने के बाद सौर उर्जा को जैवरसाइनिक उर्जा में कन्वर्ट कर देते हैं, और यही जैवरसाइनिक उर्जा अपने अंदर संचीत कर लेते हैं, आप लोगों को देखने को प्राथमिक उपभोगता होते हैं, वो इनको खा लेते हैं, इनको प्राथमिक उपभोगता क्यों बोला, देखे ये कौन है, उपभोगता है, आपको देखने को मिलेगा कौन है, ये उपभोगता है, मतलब कंज्यूमर है, उपभोगता क्यों बोला, क्योंकि ये किसी का है साखाहारी होते हैं आप लोग को देखने को मिलेगा अब देखे जो एक पाधपों को खाते हैं अपना भोजन बनाते हैं इसे लिए इनको प्रात्मिक उपभूगता बोल दिया जाता है क्यों कि फरस्ट अ आप लोग को देखने को भिलेंगे यह चीज़ ध्यान रखना है और यह oxygen लेते हैं oxygen लेते हैं carbon dioxide छोड़ते हैं आप लोग भी क्या है oxygen लेते हैं पौदे क्या है carbon dioxide लेते हैं oxygen छोड़ देते हैं यही oxygen क्या ले लेते हैं हम लोग oxygen ले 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 हैं इसी तरह से देखिये जो भेड बकरी है, गाई है वो सब किस में आते हैं प्राथ में को भुकता में आते हैं अब इन प्राथ में उपुकता को भी कोई खा लेता है जिन को हम बोल देते हैं दुत्यों को भुकता बोल देते हैं एकेंडरी कंजियूमर बोल देते हैं, यह मासाहरी होते हैं, जैसे आप मेंसे कुछ मासाहरी हो सकते हैं, सिर्फ मासी मास काते होंगे, कहते होंगे, हम घासफूस नहीं खाते हैं, मानव योनी में आने के बाद हम घासफूस कैसे खा सकते हैं, वो सिर्फ क्या खाते होंगे, आप लोगों को देखने को मिलेगा जो इन तीनों को खा सके वो क्या होता है सरवाहरी वैसे मन उससे है वो सरवाहरी में काउंट किया जाता है क्योंकि देखिए वो सागवाग भी खा लेता है जो भी हरी पेड़ पौते हैं गाजर मूली सब खा जाता है बहीं उसको कोई टेख़ एसे कडह अन्त होने के बाद इनका अब घटन भी होता है तो आपroc को देखने को मिलेंगे की देखेए अब घटक भी हमारे परीतंतर में होते हैं जो अब घटक होते हैं मतन डीकम्पूजर जिनने कहते हैं, Decomposer का काम क्या होता है? भाए, जो चीज आपने जहां से ली है, उसको वहाँ पर ही मिला देना, यानि कि आपके अंदर जो भी पधारत हैं उन पधारतों का भिगटन कर देना आपके अंदर बायू है उसको बायू वंडल को दे देना आपके अंदर जल है वो जल में जा करके मिला देना यानि कि मिट्टी में मिल जा, जल जल में मिल जा, बायू बायू में मिल जा, उसका काम कौन करते हैं, अब घटक करते हैं, डीकंपोजर करते हैं, डीकंपोजर में कौन आते हैं, आपको सुचम जीब और बैक्टेरिया कबक हैं, और भिमन प्रिकार के जीब हैं, वो इसमें सा से यह हमारी फूट चेन भी है तो देखिए पैसे फूट चेन फूट बेब आगे आएगा हम अभी आप लोग को बताएंगे तो देखिए इसी तरह से एक परितंतर का निर्बाड होता है जहां सभी जीब धरी एक दूसरी के साथ में अंतर संबंदित होते हैं देखिए आपक लोग देखने को मिलेगा परितंतर तो अभी हम लोग देख लिए कि देखिए किसी छेतर विसेस में समस्त जीब धारी और साथ में उसका जो आसपास का परियावरण है उसके साथ में मिल करके एक परितंतर का निर्माड होता है बहुत ही सिंपल चीजे अब देखिए आप लोग देखने को मिलेगा कि हमारी परितंतर पर एक परितंतर तो नहीं पाया जाता होगा ना भिविन परितंतर पाया जाते हैं आप लोग देखने को मिलेगा अब भिविन परितंतर हैं वो मिल करके एक सम्हू का निर्माड करते हैं भिविन परितंतरों के सम्हू को हम क्या बोल देते हैं, बायोम बोल देते हैं, यानि कि बायोम क्या होता है, एक बड़ा छेतर होता है, समानता हमारी प्रदवी पर साथ प्रकार के बायोम, बायोम में इस तल ये छेतर को समानता सामिल किया जाता है, अब देखिए, बड़ा जो छेतर होता है, इसको हम बोलते हैं, ब पूरा एक घास सतल है। आगे उसको पूरा एक बायूमत मान लिया जाता है। उसको पूरा यह फेर एक बायूम लिया जाता है। जैब मंडल एक बहुत जादा बेहद और जटिल पारिस्तित की तंतर है, ये भी क्या है, एक प्रकार का पारिस्तित की तंतर है, लेकिन ये बहुत ही बेहद, बहुत ही जटिल, बहुत ही complicated है, ये आप लोगों को देखने को मिल गया है, यानि कि हमारी पर्थभी पर, हमारी पूरी पर्थभी पर जितने भी जीब धारी पाए जाते हैं, जितने भी पादप पाए जाते हैं, वो सब के सब किसके अंतर गताते हैं, जैब मंडल के अंतर गताते हैं, यानि कि अगर हम इसे, इस तरह से अगर हम इसमें डाइग्राम बनाएं, तो देखें, सबसे छो करें तो चलिए अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं यह चीज आपको तुर सी सेट का प्रिप्रेशन करा दीजें देखिए परीद तंतर क्या होता है परीद तंतर आप लोगों अब इतनी वार पढ़ा चुके हैं परीद तंतर क्या होता है कोई वात नहीं आप कि आ होता है कि और चलिए परीदंत्र क्या होता है कि अभी हम उपर कई बार बता चुके हैं अंटर पुरिया करते हैं a देखने को मिलेगा जैब बंडल का हम यहां पर बनाए हैं जो दिखे अभी हम आप लोग के लिए समस्ट्री के बारे में बताई थे ना बही सारी चीज़ें यहां पर दे रखी है देखे पॉपलेशन कैसे निकाली जाती है तो वह यहां पर बताई है जो आप लोग को इतना जानना नहीं है वैसे पॉपलेशन की जाते हैं तो देखे इसमें दिया रखा है देखे जो हमारी आप लोग देखने को मिलेगा कि देखे जो प्रारंबिक जो समस्री होगी उसको लिया जाता है और उसमें जोड़ दिया जाता है जो बर्थ रेट होते हैं जैसे कि एक देखने को मिलेगा माइग्रेट करते हैं जिसको इमिग्रेशन बोलते हैं मतलब दूसरे च्छेतर से आ जाते हैं उस च्छेतर में तो वो एड हो जाएंगे ना इसके अलावाव आप लोगो देखने को मिलेगा जितने जीव हैं उसकाल में मरे होंगे उनको घटाना आप लोग को देखने को बलेगी इसी तरह से देखेगे जो अभी हम आपको समुदाई भी बताए थे बायों भी बताए थे रहते हैं देखे मैं थोड़ा से जूम करदेता हूँ फिर आप लोग को अच्छे से देखें वैसे आप लोग इसको 480 में देखा करें यह क्लास को 480 में बहुत क्लियर देखेगी डेटा ज़ादा खतम नहीं होता है 480 में और आप लोगों का पेपर है टिक टॉक चलाने के लिए डेटा चाहिए भी नहीं एक क्लास ही परियाब तो होती हैं आप लोगों के लोकेशन है यान की बहुत एक स्थान होता है उसी को हम बोलते हैं परियाबास बोलते हैं जहां पर कई पिरकार की पिरजातियां रहती हैं आप लोगों से पुछा जाएगा कि निकेद में निकेद में सिर्फ एक ही पिरकार की पिरजाती ही बास कर सकती है तो आप लोगों क लोग देखने को मिलेगा कि वो स्टेट्मेंट गलत हो जाएगा नहीं एक से जादा भी पर्दाव कर सकती है इसमें कोई कोई दोराएवाली बात नहीं है आप और रोग को मिलेगा कि पर्या बास है बहाँ विर्वण लोकेशन है अगर हम आप से बोले समुद्र समुद्र का एक जोग्राफिकल लोकेशन है तो जोग्राफिकल लोकेशन को ही क्या बोलते हैं परियाबास बोलते हैं समझ गए अगर हम जंगल बोले तो जंगल में क्या केवल सेर ही रहता होगा क्या गीदड़ है हिरन है और जीब बिबिन पिरकार के निकेद पाई जाते हैं यह इस पिरकार से आपको देखने को में छोटे-छोटे मैं बना रहा हूं यह क्या है निकेद क्या है निकेद निकेद, एक क्रियात्मक की काई है यानि की functional space, आप लोगो देखने को मिलेगा, जहां देखिए, यह physical space है, यह functional space है, मतलब करियात्मक छेत्र होता है, यानि कि यहाँ पर ecological interaction होता है, आप लोगो देखने को मिलेगा, एक परियावास में, एक जो परियावास है ना, उसमें दो निकेत हैं, वो एक जैसे नहीं हो सकते, यह आप लोगो ध्यान रखना है, देखिए, मैं जैसे कि आप लोगो समझाता हूँ, जैसे कि यह परियावास है, यह परियावास है, जैसे कि यह निकेत है, एक आप लोगो देखने को मिलेगा, अब दूसरा निकेत है, वो सेम नहीं हो सकता, मतलब डिट्टो ऐसा नहीं हो सकत क्यों नहीं हो सकता अगर दोनों एक जैसे होंगे तो यहां पर प्रतिस पर्दा होगी अब प्रतिस पर्दा होगी तो इन में से जो भी जीतेगा भाई इन में से जो भी जीतेगा आप लोगो देखने को मिलेगा बो रहेगा एक इन में से क्या हो जाएगा नस्ट हो जाएगा यानि कि अगर एक परियावास में एक जैसे ही निकेत अगर एक से जादा होते हैं तो उनमें प्रतिस पर्दा होती है और प्रतिस पर्दा के बाद में उसमें जो प्रजाती जीत जाती है बही अपना स्तित्व बनाए रखती है दूसरी प्रजाती हो जाती है वो समापत हो जा अगर हम बात करें, हैबिटेट की बात करें, तो देखे जैसे कि इस्थलिये हो सकता है, आलबडिये हो सकता है, जोरनद हो सकता है, सागरिये हो सकता है, इस प्रिकार के भिविन परियावासयन की हैबिटेट होते हैं, लेकिन अगर हम लोग बहीं पर बात करें, निकेत की तो निकेद भी कई प्रिकार के हो सकते हैं, निकेद है वो आबास निकेद हो सकता है, आहर निकेद हो सकता है, जनन और इसी तरह से बहुत इक रसाइनिक निकेद भी हो सकता है, तो दिखिए यह चीज है, यह चीज आप लोगो थोड़ा सा ध्यान रखना है, तो इसमें जो सबसे महतपूर चीज है वो सबसे महतपूर चीज आप लोगो देखने को मिलेगी कि जो habitat है वो एक physical space है और एए आप लोगो के लिए कार्यात्मक छेतर देखने को मिलेगा ओके और एज दिहान रखना है कि जो habitat होता है उसके अंदर उसके अंदर भिविन प्रजातियां रहती है, लेकिन एक निकेट के अंदर एक प्रकार की ही प्रजाती रहती है, अगर देखी इसमें, आप लोग देखने को मिलेगा एक से अधिक मतलब एक से अधिक जैसे निकेट हो जाते हैं तो उनके बीचा में प्राथिस्परदा हो जाती है और उसमें से जो भाई बिजाई होता है वो बच जाता है और दूसरा वाला क्या हो जाता है समाप्त हो जाता है चलिए हम लोग आगे आते हैं अनकूलन देखें अनकूलन क्या होता है जब भी कोई परियावास के अंदर कोई रहता है मतलब पारिसित के अंदर कोई भी जीब रहता है उस जीब के अंदर कुछ बिसेस गुड़ पाए जाते है भही अपने आपको उसमें सर्भाइब कर पाएगा अनता वो क्या हो जाएगा समाप्त हो जाएगा जैसे कि अगर हम बात करें मचली मचली है मचली ने जलके साथ में अपना अनकूलन कर लिया अब मचली को ला करके आप बाहर इस्थल पर ला करके रख दे तो वो थोड़ी देर के बाद फढ़ पढ़ाते है फढ़ाते मर जाएगी क्यूंकि उसने जलके अंदर अनकूलन करके अपनी सोसन प्रिक्रिया है उसको चेंज कर लिया है वो गल फडों के माध्यम से पानी के अंदर उपस्तित ऑक्सीजन है उसका उप्यो करती है अब वो बायू मंडल से डारिक्ट ऑक्सीजन नहीं ले पाईगी इसलिए वो क्या हो जाएगी मर्ज आगी आप लोगो देखने क सब्सक्रेम सब्सक्राइब करें अगर उनकूलन के बात करें तो पेट 꽃 बाये जाते हैं यद्सकी बनामट के लड़ पर हो करते है और हो सकते हैं जीवन्पद पर सकते हैं किसी परियावास में जीवित रहने के लिए वो बहुत ही नहीं मिल पाता है तो उसने अपने अंदर इस फिरकार के मेकनिजम बिक्सित कर लिया है कि उसको पसीना कम से कमाता है जब वो मूतर का त्याग करता है तो उसे कम से कम मात्रा में क्या करता है वो मूतर का त्याग करता है साथ में जब वो पोटी करता है तो वो crystal के रूप में ठोस रूप में करता है जिससे जल की छती कम से कम होती है अपने अंदर पानी store करने की भी capacity रखता है तो यह चीज आप लोग को देखने को बहुत यानि कि उसने क्या किया अपने अंदर एक uncoolan कर लिया जहां वो अनकूलन की अगर हम लोग बात करें तो पौदे हैं विबिन प्रकार से अनकूलन करते हैं अनकूलन की बात करें तो देखिए एक तो प्रकास के प्रती अनकूलन हो सकता है देखिए कहीं कहीं पर क्या होता है बहुत जादा मातरा में बहुत जादा मातरा में प्रकास मिलता हो कहीं प्रकास बहुत कम मिलता होगा चाया चेतर होता होगा आप लोग देखने को मिलेगा देखिए जहां पर प्रकास क्या मिलता होगा ज्यादा मिलता होगा उच्छ होता होगा वहां प्रकास संसलेशन की छमता उनके अंदर कैपसरिटी ज्यादा होनी चाहिए बनना वो क्या होती हैं उन उपापची क्रियाओं की दरों को कम कर देते हैं जिससे वो अनकूलन कर लेते हैं जैसे कि प्रकास संसलेशन की प्रक्रिया हो गई सोसन हो गई उपापची क्रियाओं हो गई तो इन सभी क्रियाओं की दरों को वो क्या कर लेते हैं कम कर लेते हैं जिससे उन्हें उर्जा की कमा बसिता पड़ती है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं जैसे कि फरन आप लोग को देखने को मिलेगा इसी तरह से जल के पिरती भी पौदे क्या कर लेते हैं अनकूलन कर लेते हैं देखे कुछ पौदे ऐसी जगे पाय जाते होंगे जहां पर जल का आबहाओ पाय जाता होगा और तापमान जादा पाय जाता होगा जैसे मरस्तलिय छित्रों में कुछ ऐसे पौधे ऐसी जगे पर पायजाते होंगे जहां पर जल भराओ की समस्या देखने को मिलती होगी जल जादा मतरा में पायजाता होगा तो बहाँ पर भी उनको अनकूलन करना पड़ेगा ना तो देखे दोनों कंडिसन देख लिते हैं पहली कंडिसन में क्या है जल का जहां आभाव होता और तापमान भी क्या है जाता है जैसे मरुस्तल्यक्षिट अजये तापमान भी क्या हल बहुत उच्चे है बहाँ पर पाओधे कैसे जीवित रहेंगे आंप पर जीवित क्या कि अपने जीवन काल को ही क्या कर लिए यह चोटा गर निया वो बोले यार जो मौसम होता है यह करो गर्मी के मौसम में हधारी को मौस案 हो जाता है। हम रहेंगे कैसी भी कंडिसन हो बस क्या करेंगे हम अपनी संरचना में परिवर्टन कर लेंगे तो दिखें फर्स केटेगरी में आते हैं वो अलब अब्दिक पौदे होते हैं यह बरसा काल में बरसा काल में उगते हैं वो बरसा काल में ही अपना जल्दी से जीबन अपना गईबन सुरक्षितर रखने के लिए भीजों की रूपमें परवर्थित हो जाते हैं आपने देखा हो के जैसे अंडी का पौधा आप लोगों ने देखा होगा तो अंडी का पौधा क्या होता है उसमें अंडी का तेल भी लिगाला जाताया R&D भी कुछ लोग उसको बोलते है, वो क्या होता है, वो पौधा लिकलता है, बरसात रितू में जल्दी से लिकलेगा, लिकलने के बाद उस पर बीज आ जाता है जल्दी से, पूरा बड़ा हो जाएगा, बहुत जल्दी वो बड़ा हो जाता है, और जैसे ही सुस्क रितू आ तो यह चीज़ आप लोगों देखने को मिलेगी, मतलब सुस्क काल में बीजो के रूप में वो हो जाता है, इसे मरल भी इसको बोलते हैं, तो यह चीज़ आप लोग यहां पर देख सकते हैं, इसी तरह से अगर हम लोग बात करें, अच्छा यह वाला रह गया है, आप हो है, तो सतही के समीब तो बानी सूख जाएगा, इस बज़े से वो क्या कर लेते हैं, डीप टैप रूट कर लेते हैं, मतलब एक तरह से अपनी ज़डों को बहुत गहराई तक पहुचा देते हैं, जैसे कि बबूल का पेड़ आप लोग देखेंगे, उसकी बबूल का हो यह अपनी ज़डों को बहुत गहराई तो पहुचा देता है, यूकलिप्टिस भी ऐसा ही करता है, बहुत गहराई तो तक अपनी ज़डों को पहुचा देता है, नीचे क्या होती है, नमी होती, उसी नमी से जल लेता रहता है, साथ में आप लोग देखेने को मिलेगा, पत जाता है सुस्क मौसम वाली जो प्रदेस होते हैं बहां पर पौदे कटी ले पाई जाते होंगे और कुछ पौदे ऐसे होते हुटे उन्हें पर पत्ते ही नहीं होते हैं जैसे कि नांग फनी उस पर क्या होते हैं आप लोग को देखने को मिलेंगे जिससे बादपो सर्चन की प्रते किया हो जाती है कम हो जाती है और जो पौदे होते हैं वो अपने अंदर अपनी मोटाई को बढ़ा लेते हैं मोम दार देखने को मिलेंगे और बने संग्रहन करने के चंप होती है मतलब केपेसिर अधर के पानि को स्टूर करके रखते हैं और उत्र होते हैं और यह इनिस नागपनी के पौधो को आगर खागर के अपनी पानि की पूर्थी कर लेते हैं इसी तरह से देखे हाँ लोग को मिलेगा जिसको जलोदित बोलते हैं देखें जो जलोदित क्या होता है यहां पर पानी बहुत जादा है अब देखें जहां पर पानी कमी थी बहां पर जड़ो जड़ थी पौधे की जड़े थी वो क्या करनी पड़ी गहरी करनी पड़ी यहां पर तो जली जल है तो जली जल ह करें नहीं होती हैं वो अलब बिक्सित होती है मतलब बहुत कम से देखने को मिलेंग.. या फिर जड्य नहीं होती है.. जासे कि काई देख़िए काईं से उत्र। जड जो होती है, रूट्स होती है, वो नहीं देखने को मिलेंगी, या फिर आप लोग देखेंगे, जैसे कि जलकुम्भी, जलकुम्भी अगर आप लोग देखेंगे, तो उसमें छोटी-छोटी सिरिफ जड़े पाई जाती है, जो सतय को संपरकर नहीं करती है, अनकूलन कर लेते हैं, जैसे कि उच्चे लवरता में उगने वाले जो पाउदे होते हैं, उन्हें हेलो फाइट के नाम से जाना जाता है, एक गरम और नम परिस्तितियों में भी उख सकते हैं, और गरम और नम परिस्तितियों में जब उखते हैं, तो अपने आपको ये गुदेदार बना लिते हैं, जैसे कि अभी हम आपको बताई थे, जैसे कि मैंगलो बन एक्जामपल देखने को बिलेगा, देखे, अब हम लोग देखते हैं कि जो जीब हैं, वो कैसे अनकूलन करते हैं, पौधे हैं बहुत बिचारे कहीं दूसरी जगे आपके नहीं जा सकते थे, तो उन्हें अनकूलन करने के लिए अलग मेकनिजम अपनाना पड़ता था, अब जीब हैं, उन्हें अनकूलन करने के लिए अलग मेकनिजम अपनाना पड़ता है, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं, आप लोग थोड़ी से मैसस कम करिएगा, क् लेक्सर बहुत जादा लंबा है तो इस वज़े से हम थोड़ा फास्ट पढ़ा रहे हैं आप लोगों के लिए तो देखिए जीबों के पास तो ऑप्सन है ना जीबों के पास ऑप्सन है उनको अगर ठंड लग रही है तो वो गरम वाले चेतर में चले जाए जादा पानी हो जाए तो आप लोग देखने को मिलेगा वो माइगिरेशन करते हैं मतलब प्रवास करते हैं प्रवास किसलिए गड़ते हैं मैं लोग देखने Migrate कर जाते हैं या फिर Hivernation में चले जाते हैं वो जाकर के इसी तरह से मचलियां होती है मचलिया धुर्बिय च्हितर की जो मचलियां होती है जब सीटरतू आती है तो वो थोड़ा सा विस्वबत रेखा की और निम्नक छांसु की और थोड़ा सा आ जाती हैं थोड़ा सा खिसक जाती हैं मतलब कुछ सो किलोमेटर में आगे आ जाती हैं जिससे तापमान थोड़ा सा अनकूलित हो जाता है वहां पर रहने लगते हैं तो माइगरेशन आप लोगों पक्षियों में बहुत बहुत दूर का देखने हैं जो पक्षी होते हैं मचली होते हैं मचलियां होती हैं यह बहुत दूर तक का प्रबास करती हैं अब लोग देखने को बिलेगा कुछ होते हैं लंबी दूरी वाली कुछ होते हैं अलपदूरी वा होते हैं मतलब कुछ ज्यादा ही प्रभास करते नाम लिए घरम शित्र में चले यहिए कि मखली क्या होती है कोटल ब्लीड होती है कोटल ब्लेडेड जो जीब होते हैं वह अपने ताप को अनकूलित नहीं कर पासे उन्हें माइग्रेट करना पड़ता हैं इस वज़े सीवजे से साफ में क्या है तोड़ा बहुत होता है उसमें हम अनकूलन कर सकते हैं लेकिन कोंनी मेconomic आपने अनकूलन काने मेकनिजम अब हम लोग कुछ ऐसे होते हैं वह आप प्रबास करें आपकोorta चलन hm कुछ जेब है न, वो अपने, अपने आपको बचाने के लिए, scheint करते हैं। छला आभराण करते हैं मतलब अपने परीवेस में सामिस्रित हो जाते हैं आप लोगों को देखने को मिलेगा जैसे कि वेविन कीट होते हैं, सरीसरप होते हैं , टिडडी होते हैं जैसे कि आप लोग, टिड्डी ओ को देखेगे, discoveries को Show हो घ्लब जो हुगा ना वह भूरा-भूरा देखने को मिलेगा लेकिन अगर आप टिड्डियों को हरी वाली जगे पर देखेंगे जहां पर हरी पृड़ जादा पाएजाते हैं जैसे हमारी उत्तर प्रदेश बिहार वाले रिजन में आ अप टिड्डियों को पढ़िए तरह होगा आप अगर हमारे दर के साप देखें को इनका कलर क्या होता है डिफरेंट होता है आप समुद्र में चले जाएए बहां के सापों का कलर क्या रहेगा अलग रहेगा तो वो अपने परिवेश के साफ से अपना कलर कर लेते हैं जैसे बहुत सारी तितलियां भी देखन इसी तरह से जीव होते हैं वो उन्कुलन करने के लिए लेख़े हाइबरनेशन में चले जाते हैं मतलब सीद काली हिस summकाली नश्खकरिषता होती है जो हाइबरनेशन होता है इसमें क्या होता है सित रित्त quickly के समय वो चले जाते हैं अपनी उपापची क्रियाएं जो होती है ना जो मेटाबोलिजम होता है उसको क्या कर देते हैं कम कर देते हैं उपापची सांस भी हलके हलके लेते हैं चलते फिरते नहीं हैं ऐसी पड़े रहते हैं सोते रहते हैं जिससे उनको भूख भूख कम लगती हैं बाहर-ब इसी तरह से आप लोग को गर्मी का मौसम होका ना बरसाथ से पहले का मौसम होता है जो भवगा वाला मौसम होता है मतलब बरसात होने से पहले बहुत भयाबा गर्मी पड़ती है एकदम उमस वाला मौसम होता है उस समय देखिएगा बीचू है साप है बहुत लिके लेंगे बहुत लिके लेंगे क्यों क्योंकि भाई वो क्या करते हैं अनकूलन करने के लिए उनको बहार आना पड़ता है अब इसी तरह से धुर्बिये चेतरों में ठंडी के मौसम में बहुत ठंडी पड़ती होगी तो धुर्बिये भालू क्या होता वो चंट होता है घुर्बिये भालू गृष्म रितू जब होती है खूब खापी लेता है फिर जाकर का सोज आता है तीन महिने, चार महिने के लिए सो जाता है कहता है अब गृष्म रितू आएगी जब ग्रीस्म रितू आई है मतलब मौसम थोड़ा अच्छा होगा तब हम बाहर लिख लेंगे तो आप लोग देखने को मिलेगा वो भी हाइवर नेशन में चला जाता है सोता रहता है मस्त इसी तरह से आप लोग देखने को मिलेगा ग्रीस्म कालीन के समय भी कुछ मतलब अनकूलन करते हैं जैसे कि आप लोग देखने को मिलेगा दच्छड पच्छे जो मरुस्तलिये छेतरों में इस ते जो गिलहरी होती है एक ग्रीस्म रितूमें इतना ज़्यादा तापमान हो जाता है इतना ज़्यादा तापमान हो जाता है कि यह गिलहरी छेहन नहीं कर तके इस बज़े से कहां चली जाती है Полोग्ह भीस जाती है methods जो बहुत जह घर्मी बढ़ती है लज़ी से सकारविकार के या फिर वहा ही सोते अब आजे लिकालते हैं अब आजे लिकालते हैं जिससे सामने वाला जीब क्या हो जाता है डर जाता है जिससे उसका सिकार नहीं होता है वो भिविन पिरकार के एक्ट करते हैं जैसे कि जहरीला साप नहीं है फिर भी वो ऐसे फन दिखाएगा फूस फूस करेगा लगेगा कि यह सांप क्या है? बहुत जहरीला है वो काटे گा लेकिन कुछ होगा नहीं लेकिन आपको इतना डरा देगा कि आप उसके पास में ही नहीं जाएंगे फूस फूस करएख है तो आपको देखने को मिलेगा उस तरह से एक्त करेगा जैसे उसके अंदर क्या है? बहुत जहर है आप लोगों देखने को मिलेगा इसी तरह से आप लोगों देखने को मिलेगा सरीर में बदलाओ कर लेते हैं जैसे कि बिल्ली है बिल्ली को जैसी लगता है उसके उपर अटेक होने वाले वो अपने आपको फुला लेती है अपना सरीर क्या कर लेती है दुगना कर लेती है हवा भर के ऐसा क्या कर लेती है बड़ा सरीर दिखाती है उपर उचक जाती है मतलब उड़ जाती है थोड़ी सी तो आप लोग देखने को मिलेगा कि वो सरीर बदलाओ कर लेते हैं तो जिससे क्या होता है वो बच जाते हैं आ लब चिन पाए जाते हैं जिससे उन्हें सुरक्षा मिलती जैसे कि एक मेड़क होता है जैसे एक मेड़क होता है आप लोगों देखने को मिलेगा वह बहुत बिस्यला होता है अब पता चलिए भाई इस मेड़क को खाने पर जो उपर से चील उड़ रही है चील अगर उसको ख अपनी सारचना बैसी की कर ली उसी की तरह वह भी देखने लगा बैसी धब्बे हैं इस पेसली धब्बे हैं वह मार्क हैं वह भी अपने उपर बना लिया हलके हलके अब आपको देखने को मिलेगा अब चील है वह इसको भी देखती कहती है बैसा ही धब्बा दिख रहा कु तेखिके यहां पर सोभ apologize यहां से परबुख्चिक के दवारे को देखने को परद यहां इसमपरrik देखने bro करों कि देखने student जो जीब हैं वो क्या करते हैं इंट्रेक्शन करते हैं इंट्रेक्शन करते हैं किसे लिए भोजन के लिए कर सकते हैं आबास के लिए कर सकते हैं प्रिजनन के लिए कर सकते हैं तो भिविन चीजों की बज़े से वो आपस में संगर्स करते हैं अब आप लोगों को देखने को बिलेगा कि ये जो संगर्स होता है ये अंता हजाती है संबंद हो सकता है मतलब एक ही जाती के जीबों के बीच में संगर्स हो उसको इंट्रा specific relations बोलते हैं तो ये चीज़ आंप लोग को देखने को बिलेगा देखे denying जैसे कि ये अंत्र करिया करते हैं तो इन में दो तरह से अंत्र करिया हो सकती है पिछिया समान-जीव हैं समान-जीव हो सकते हैं उनके बीच में जो कुटता दूसरे इलाके में आ जाता है तो उसके साथ में क्या होने लड़ाई होने लगते हैं आप लोग देखिए भॉंबो भॉंबो करने लगते हैं एक सेर है वो दूसरे के इलाके में चला जाता है दोनों में क्या होने लगता है संगर्स होने लगता है खुला संगर्स होत चुप चाप उस इरिया में नहीं आएगा कब तक नहीं पिर फिर से पट्रानी को पूँगा फिर जाता है खूब सिकार करता है मोटा तगड़ा हो गर कर के आता है फिर उस उसे को आगर के एक तरह से लर गारता है आगके कि आजा बिटा, आब मैं तकडा होगर के आगके आऊँ? अब मैं पताता हूं तुझको, फिर दोनों में फाइट होती है, फिर से जो भी जीत जाता है, फिर जो तकड़ा होगर के आता है, वही जीते önप। तो बहुत जीज जाता है फिर लिए होते हैं फूले संगर्स में होते हैं यानदandal प्रितिश्परदा अजी ऑलेते हैं ऐनकि सब्सक्राइक किसो एक गूरुन आलेते हैं देखए मैं 4-5 से यह सोट लिफ दौभ सकता है और देखते हैं घृट भार उतना ह्ना मिल कर लेती हैं सब्सक्राइचा करा एक प्रणर का रिलेशन और जब्सक्रूंट सब्सक्राइब यह भी क्या है एक पिर्कार का रिलेशन ही है जीबो के बीच में इसी तरह से यान कि लड़ाई भी क्या है एक पिर्बकार का संबन्द है तो अगर हम लोग बात करें हैं आप यहाँ पर देखें एसमें क्या होता है अलग जो जातियों होती हैं उनके बीच में भी अंतर क्रियाइं होती हैं आप लोग देखने को मिलेगा तो यह जो अंतर क्रियाइं होती हैं प्रजातियों के बीच में जो अंतर क्रियाइं होती हैं उनको हम लोग देख लेते हैं जो यह अंतर क्रियाइं होती हैं ना एक इतनी प्रकार की हो सकती है या तो नकारात्मक होंगी या सकारात्मक होंगी या फिर उदासीन होंगी नकारात्मक जो सहे चार रहे होता है उसमें क्या होता है कि देखिए कम से कम एक को नुकसान होगा ही होगा सकारात्मक देखिए जो संबंद होता है इसमें देखिए दोनों को लाब होगा तो उसको हम सकारातमंग सहे चार रहे वो लेंगे इसी तरह से आप लोगों उदासीन देखने को मिलेगा देखिए उदासीन अन्योन्य क्रिया जो होती है इसमें ना ही किसी को लाब होता है ना ही किसी को हानी होती है तो इस प्रिकार के संबंद को उदासीन के अंतर गतर रखा जाता है तो चलिए हम लोग देख लेते हैं सभी को बन बाई बन करके देखिए एक तो आप लोगों को देखने को मिलेगा सहे जीविये संबंद होता है सहे जीविये संबंद क्या होता है पूछे जाते हैं paper में, ए दियान रखना है इसको, देखिए जो सह जीविये समबन्द होता है, देखिए इसमें minimum एक पिरजाती क्या होती है, वो जीवित रहने के लिए दूसरे पर निर्भर होती है, तो इसको बोलते हैं, मतलब सह जीविये समबन्द बोलते हैं, तो देखि यह जाती है यह तरह से अगर हम बात करें और सप्र्दा Reading कॉंपडिशन हो सकता है कॉंपडिशन में क्या होता है आपको देखने को मिलेगा देखिए जब संसादनों की कमी हो जाती है आवास की कमी हो जाती है अपने जो पार्टनर होता है उसकी कमी हो जाती है तो पार्टनर की कमी की बज़े से भी यान की परजनन की कमी मतलब परजन की बज़े से हो सकता है आप लोगों देखने को मिलेगा इसमें दोनों को नुकसान होता है कॉम्पटीशन पिर तीस परधा में क्या होता है दोनों को नुकसान होता है यह द्यान रखना है जैसे आप लोग देखे होंगे कई लोग लड़ते जगड़ते रहते हैं हमारे जहां में पर देखा एक बार जाण के लिए लोस दिया रहा था यहां पर पर देखा एक बार इसी लड़के लड़ी थी सब चल ली थी बाद में पता चल आ हम बहुत भाइनक लड़ाई हुई थी आधी घंटे तक लड़ाई चली थी जो कुर्सी और मेच चली थी भाई पहली बार हम देखे इतनी भाइनक लड़ाई आँखों के सामने तो हमने का अरे बच के रहो इदर से हमने का हम लोगों के दर ना फिक दिया जाए कहीं तो यह करें देखिए यहां पर जो नुकसान है वो दोनों को नुकसान होता है देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा यह देखिए जो संगर्स है वो एक ही जाती के बीच में हो सकता है यह फिर दो जातियों के बीच में भी संगर्स हो सकता है तो यह चीज अभी हम लोग दे इसी तरह से अगर हम लोग बात करें यहां पर ब्रन और व다 होता है इसमें एक प्रजाती दूसरी को देती हैं मतलब उसको खाजाती जैसे कि आंप Mirfada घास को छ्रास था था है Aaron को शेर को आता है वरर्य थे को मिलेगा चुबाता है उसको बाज खाजाता आप लोग को जाती में दूसरी जाती को खाए हज आते को कि अगर कर देखने को संबंद में अभी इससले संबंद आप लोगो देखने को मिलेगा जिसमें एक पिरजाती में जीवित रहने के लिए दूसरे के उपर निर्भर होती है उसको बिलते होते हैं सहे टीपिये संबधों वोलते हैं इस में कौन कौन से हो सकते हैं एक दखिए आप अप लोगों को दिखने को मिलेगा सोह का कपारिता है उसके मिउचु dauरीजम बोलते हैं इसमें दोनों को लाप होता है मतलबOW को जैस यह जैसे कि पूल होता है उस वर फूल आता है और दूसरी तरह मदूमक्खी हुती है तितली होती है तो जो मदूमक्खी जाती है उससे रस्चूस्ति है और रस्चूस के अपना बोजन बनाती है भहीं। या फिर उसके मुह के माद्यम से आप लोग देखने को मिलेगा बो लोग प्रिजरन कर लेते हैं क्या कर लेते हैं क्या कर लेते मखहें, मदुमक्ही है उसको भी लाव हो गया, इसी तरह और यहां पर कबक, और सहबाल एक दूसरे से होते हैं? अंतर समिभन रोते हैं, एक दूसरे को जैसे कि आप लोगो देखने को होती है याइन कि तैपक्त नहीं होती है यह थोड़ी अलसिन भी होती है बड़ी चंट होती है यह क्या करती है जो सार्क मचली है जो सार्क मचली है इस सार्क मचली के ऊपर सार्क मचली क्या होती है भाई सबका सिकार करती है बड़ी मचली होती है सबका सिकार करती है और सिकार करके खाती है अब यह रिमोरा होती है यह कहती है भाई मैं क्या करती हूँ इस सार्क के ऊपर अब इसको फ्री का परिभान मिलता मुफ्त में घुमती है टहलती है मुफ्त में जैसे कि एक दोस्त जा रहा है बाइक ले करके भूला भाईया मुझे भी ले चल फ्री में वो जा रहा है घुमते हुए इसी तरह से सार्क के उपर बैट करके सार्क गई 10 किलोमेटर दूर छोड़े ठुकडे होंगे वह तुकडे क्या होगा यह रयमॉच को यह क्भोजन मिल गिया परिवान भी रिंभान भी ही घाटा हुआ ना ही आपको देखने को मिलेगा कोई लाब हुआ ना ही उसको परफित हो गया इसी तरह से ब्रक्च और अधीप पादफ हैं वह आप लोगे को मिलेगा तो चलिए को आगे वड़ते हैं इसी तरह से अगर हम बात करें देखिए जो परजीबिता होती है तो परजीबिता में क्या होता है एक को लाव होता है दूसरे को हानी होती है परजीबिता में इसमें जैसे क्या होता है जैसे एक एक्जांबल के लिए जू आपके सिर में क्या होंगे जू होंगे लड़कियों की सिर में ब पर वो लड़की डेली अपने बॉइफ्रेंट को लाती थी पार्क में हो फिर उससे जुए दिखवाती थी तो वो लेकिए चलो मुक्त का एक नौकर वेल गया है वो मस्त जुए उसका देखता रहता था पुरा सिर साफ करता रहता था लेकिन उसके जुए खतम ही नहीं होते अमरवेल क्या होती है ब्रक्ष के उपर डाल दो ब्रक्ष से अपना भोजन लेती रहती है और अपने आप फलती फूलती रहती है तो ब्रक्ष को तो घटा हो रहा है लेकिन अमरवेल क्या है फलती फूलती दारी इसी तरह से हमारी आत के अंदर फीता किर्मी रहता है आत के कोई प्रभाहव नहीं पड़ता है जैसे कि बड़ा ब्रक्ष यह छोटा ब्रक्ष जैसे की देखिए इसका example बहुत लोग चाफ्योज जाते जैसे कि मांते हैं एक बड़ा ब्रक्ष है क्या है यह आप यहां आपर उसे चोटा सा ब्रक्ष पाता पर अब सूर की किन्ड़ें इधर से आई इधर से आई आई ँग्छ pouco देखने का इसके अग्याँ नुक्सान गहटा हो गया गाई लेकिन आप देखिए इस बड़े वाले ब्रक्ष को इसके मरने से इसके नस्त होने से कोई प्रभाव पड़ा कोई प्रभाव नहीं पड़ा इसके उपर इसको नहीं इसके मरने से कोई इसके उपर प्रभाव पड़ रहा है और आप लोग देखने को मिलेगा कि इसको नहीं न इखिने को में बिल्गा समाज़इन आप लोग दिखें परभक्चड आप लोग को देखने को मेलेगा देखें अभी हम आप लोग को बताई तर बाग ने घरन को खा लिया तो तब हीवन गया बक्च बन गया यह नंकि पर भक्ची और भक्च नोग एक कि दूसरे के रूप में हो सकते हैं वो डिपेंड करता है कौन किसको खा रहा है तो यह चीज़ आम लोग ध्यान रख़ेगा देखिए अगर हम बात करें देखिए जो पर भक्षड होता है इसके लाब क्या होते हैं भूमिका क्या होती है तो बहुत सारे इसकी भूमिकाय अगर देखे संतुलित रूप में अगर यह चीज है परभक्षड होना भी एक परीतंत्र में बहुत जादा आवस्यक होता है अगर ऐसा नहीं होगा तो जो परीतंत्र है वो डिस्टब हो सकता है यानि कि इस बज़े से जीवों की संख्या में कमी लाना भी जरूरी हो जाता ज जैसे कि भेड़ बक्री है मांते हैं यह क्या है यह भेड़ बक्री है अब भेड़ बक्रियों की संख्या बहुत जादा बढ़ जाए इस परीतंत्र में तो क्या हो जाएगा भेड़ बक्रियों की संख्या बढ़ने से वो जादस जादा मातरा में इन पादपों को खाएंग हैं मतलम जो पादप हैं घहां से है खाएंगे एक और इनकी संक्या अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो एक दिन ऐसा आएगा कि पादप बचेंगे की नहीं तो अंजीबो के लिए इस लों की संख्या बढ़ने से इन भेडों की संख्या बढ़ने से अन जीबों की लिए पादब बचेंगे ही नहीं वो क्या खाएंगे बिचारे तो पारिस्त की तंत्र में वो हलके हलके क्या होते चले जाएंगे लुपत होते चले जाएंगे पारिस्त की तंत्र है वो क्या हो ज पादबों को तेजी से नहीं खाएंगे जिससे अन जीबों के लिए भी पादब है उबलब दरेंगे संसाधन उबलब दरेंगे तो आप लोग देखेंगे कि इससे कहीं ना कहीं प्रतिस्पर्दा भी कम होती है अगर बहुत सारे भेड़ बक्री हो जाते भेड़ बक्री बहुत सारे हो जाते तो भेड़ बक्रियों में आपस में competition बढ़ जाता प्रतिस बढ़ जाता लेकिन क्या हुआ सेर आकर के दस भेड़ बकरी उखा गया उनकी संग्या कम होगी कोई competition नहीं सब अपने अपने चर रहे हैं मौज उड़ा रहे हैं तो देखे प्रतिस परदा को यह कम करता है साथ में उर्जा भिमिन इस तरों तक प्रभाविद होती है आप लोग देखने को मिलेगा साथ में जो स्रेष्ट परदातियां होती है स्रेष्ट परदातियों से जो दुरलब परदातियां होती है ना उनकी रक्षा करता है अब सोचिए आप लोग देखने को मिलेगा जैसे भेड़ बकरी गाई हैं बड़ी बड़ी है यह तेजी से खा रहे हैं पादपो को चोटे-चोटे किड़े मकॉर्डे हैं विचारा उनके लिए खाने के लिए मिली नीरा कर गाई है उसको उठा करके फिक दे रही विचारा खरगोस उसको घहास कहाने की को सकते हैं उनसे जो परदी नकिक्रधा प्रदर नहीं रहती है इसके अलावा तो बो भी ब्रद्दी होती है, उस लोग ऐसा समझ सकते हैं, देखिए, जो परवक्षानत से क्या हो सकता है, जैब बित्ता में हरास हो सकता है, नहीं हरास नहीं होता है, हरास क्यों नहीं होता है, क्योंकि देखिए, प्रतिस परदा कहीं कम होती है, प्रतिस परदा कम होती है, और बज आप लोग को देखने को मिलेगा अगर हम लोगे स्थापना की बात करें क्या होता है कोई बिदय को सुचारू रूप से कार करने के लिए अपनी बरतमान इस्तिय को बनाए र cockroçने के लिए बरतमान इस्तिती होता है तंतर की अगर हम बात करें सिस्टम के बात करें तो देखिए आप लोग को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर कुल भाग या फिर घरटक होते हैं यही समुः जो होते हैं वो परस पर हो सकता है close system भी हो सकता है जैसे कि देखिए open system होता है यह एक तरह से खुला होता है जहां पर अन जीब जन्तु और या फिर पधारतों के लिए अगर कोई system खुला है तो उसको open system बोल देंगे जैसे कि आम लोग देखने को मिलेगा प्रथपी के लिए उर्जा, देखे सौर उर्जा है, सौर उर्जा बहां से आती रहती ना, सौर उर्जा, पिर्थभी भी क्या है, एक सिस्टम है, पिर्थभी क्या है, एक सिस्टम है, और यहां से उर्जा आती रहती है, तो उर्जा के लिए पिर्थभी क्या है, ओपन सिस्टम देखने को बेरता है बहीं आप लोग यहां पर देख सकते हैं इसी तरे से बन्द सस्टम भी हो सकता है जैसे कि प्रत्थ भी है जो अन्परावतें उनके लिए क्या हो सकता है इंपर्थों को जैसे देखिए एक तंत्र होता है उस तंत्र को समान बनाए रखने के लिए यहां पर हमारा जो सरीर है हमारी बॉड़ी है या फिर कोई सस्टम है वो अपने अंदर परिवर्तन करता है उसी को क्या बोलते हैं फिडबैक किरियाविदी बोलते हैं यह पॉजिटिव भी हो सकता हैं जैसे कि आम लोगों को देखने को मिलेगा द इखिए फिडबैट किरियाविदी क्या होती है जैसे कि निगेटिव की बात करें जैसा आउटपूट आएगा उसके बिप्रेद सामेकार होगा तो उसको बोलेंगे निगेटिव लों गैज 20 में है जैसे कि आपको एक एक कर लेते हैं और कहते हैं यह थोड़ी से च्छाओं आ जाएगी थोड़ा पानी पी लेते हैं मतलब अपोजिट उदर ताप मान बढ़ रहा है ताप आपके उपर पढ़ रहा है गर्मी लग रही है तो गर्मी की अपोजिट डिरेक्शन में क्या हो रही है यान कि में होगा आउटपुट भी उसी दिसा में होगा जैसे किसी बेक्ति को लू लग जाए किसी बेक्ति को लू लग जाए और लू लगने पर क्या होता है उसका टेंपरेचर लू लगा टेंपरेचर बढ़ा आप लोग देखने को मिलेगा लू लगने से बेक्ति का तापमान और जबढ़ने लगता है, तो इसको क्या बोलते है धनातमक फिडवेक बोलते है, पॉसिटीब फिडवेक के नाम से इसको जानते हैं, तो यह जीज आम लोगो धिहान रखना है, जैसे कि देखिए निगेटिब में जैसे आपको गर्मी लगती है आप च्छाओं में चल ले जाते हैं गर्मी लगती है आपके सरीर का ताप्मान कम होने के लिए आपके सरीर में एटोमेटिकली पसीना आने लगता है उस पसीना के मद्यम से आपका जो बॉड़ी है वो ठंड होने लगता है आप लोग देखिए कभी ठंडी के मौसम में पसीना आता है नहीं आता है क्योंकि हमारा सरीर क्या है वह अनकूल अनकूलन करने का प्रयास करता है तो यह चीज़ आम लोग देखने को मिलेगी इसी तरह से देखिए आम लोग वैसे यह तो आगे आएगा इसको हम यहां पर ही बता देते हैं लोग लिए देखिए बहुत सारे लोग हैं गुड आफ्टरनून बोलने गुड इबनिंग बोलने इसंता च्छेत्र के लिए पूरे चेत्र को एक तरह से आरक्षट कर दिया जाता है वहकर दिया चासी कडतें का लिए उसको भोलते हैं रास्ते उद्ध्यान बोलते हैं, नीशनल पार्ग बोलते हैं, बन्नजीब अभिहारन क्या होता है, यहां पर जो जीब होते हैं आप लोग को देखने को मिलेगा, उन प्रजातियों के सररक्षड के लिए कोई छेतर है, वो एक तरह से सररक्षड कर दिया जाता है, उसको बोल अभिहारन तो अभिहारन क्या हुता है किसी स्पीसिस के लिए किसी प्रजाती के लिए सर्रक्षड के लिए बनाया जाता है आप लोग को देखने को बिलेगा और वहीं अगर हम बात करें जैब मंडल निच्चल की बात करे जो बायो इस पे रिजर्व होते हैं यह आम लोगों को देखने को मिलेगा जैब विबित्ता के सर्रक्षड के लिए पूरे किसी चेत्र को वो एक दिरे से सर्रक्षड कर दिया जाता है तो उसको बोलते हैं जीब मंडल निच्चल के नाम से जानते हैं तो चीजडर के नाम रहल देखने को मिलगी देखे अगर हम बात करें यहां इसे द् से लोगों को दिखने को मिलेगा कर सकती है है सद Może को सकते हैं अगर हम लोग बात करें हाँ यहां पर अगर हम लोग बात करें यहाँ पर देखें जो रास्टे उद्ध्यान होता है यहाँ पर बानिकी या फिर चारण खेती सब कुछ क्या होता है प्रतिवन्दित होता है यहाँ पर कोई मान भी एक क्रिया कलाप नहीं किया जा सकते हैं बस अनुसंधान को छोड़े करके वो भी परमिसन लेगी जाएगी उसके बात अनुसंधान के लिए यहाँ पर अनुमति दी जा सकती है और उस अनुसंधान में किसी जीब के लिए हानी नहीं होनी चाहिए यह चीज़ देखने को बलेगी और अगर रास्टे उद्ध्यान के अंदर किसी का आवास आता है कोई छेतर जाता है उस चेतर को बहार कर दिया जाता है दूसी जगह उनको पुनर्वास के लिए जगह दी जाती वहां पर रहते हैं तो यह चीज़ देखने को बलेगी पहला बन नजीब मतलब नेशनल पार्क की पहले बात करें रास्टे उद्ध्यान की बात करें उत्तरा खंड में आपको कारवेट देखने को मिलेगा ओके जो जिम कारवेट है 1976 में इसकी इस्ताबना की गी थी अगर हम बहुत करें बन जीब अभिहारण तो बन जीब अभिहारण में बहुत सारी अनमतियां होती है जैसे कि यहां पर निजी स्वामित है बो भी बना रहता है लगूबन उत् जेतरों जब प्रोटेक्ट किया जाता है संरक्षित किया जाता है उनको तीन जोन में बढ़ा जाता है एक और जोन होता है एक आम लोगों को बफर जोन देखने को मिलेगा फिर क्या होता है बाहर जोन होता है जिसको संकर्मन जोन ट्रांजिशन जोन के नाम से जानते हैं त वह से न subtra के लिए और सब्सक्रानी को मिलेगा।," Nature यहां पर सब्सक्रार क्या होते हैं? हुग पृ प्राकर्थिवन्दित होते हैं- हैसा क्या संदान ऐसा किया जाए जिससे किसी जीव कोहानी ना हो फिर बीच में आता है मिडिल जो आम लोग देखने को भी जिसको आम लोग बफर जोन के नाम से जानते यह जो बफर जोन है इसका यूज की मतलब इसके उप्यों की अनुमति दी जाती है लेकिन नियंतरण के साथ अनु सैदी कटा किया जाता हो जलावन लकड़ी लाया जाता हो मतलब इस परकार की कोई परमपरागत यो जो चला आ रहा था वो चलता रहेगा अभी भी चलता रहेगा आप लोग देखने को मिलेगा कि इसी तरह से आनुसंदान सोद भी कार्र किया जा सकते हैं यहां पर होती है संकरमड जोन होता है यहां पर जैसे कि मनोरंजन हो गया फसल चेत्र हो गया और प्रवंदित जंगल है वह आप लोगों को देखने को बिलेंगे तो यह काफी इंपोर्टेंट हो जाता है यह चीजद आप लोगो दिहान रखना है अगर हम लोग बात करें क्या होता है आप लोग देखने को मिलेगा कोई छेतर होता है पेले कोई छेतर होता और ऐसा मैं घ्물ान पर लिध ऑन बहुंगे हो एक प्रोसेस होता है वो पूरी पृकुरिया से गज़रने के बार उस छी क्षेतर में एक परीतंतर tuned निर्मान होता है पहली बार कोई छेतर है अब बहां पर जीब जन्तु एगदम आ जाते होंगे नहीं वो एक प्रॉसेस होता है वो पूरी प्रिक्रिया से गुजरने के बाद उस छेतर में एक परीतंतर का निर्माड होता है क्या होता है एक परीतंतर का निर्माड होता है यह परीतंतर के निर् आप लोग को देखने को मिलेगी उसी को बोलते हैं अनुकरमण बोलते हैं मतलब एक तरह से चरम समधाय जो होता है क्लाइमेक्स कम्यूनिटी होता है वह जागर के प्रतिस्तापित हो जाता है फिर बहां पर परितंत्र का एक तरह से नेरबाड़ हो जाता है अगर हम लोग बा मतलब इस्तिरकारक भी कारणों की बज़े से भी यह होता है क्या होता है जैसे कि आप लोग देखने को मिलेगा कहीं पर आग लग जाए अपरदन के कारण निच्छेपन के कारण बायू अपरदन के कारण कोई छेतर है वो एक तरह से बहां पर जीब जनतू है वो सारे के सा जैसे मैं एक एक्जामपल बताता हूं जैसे कि कहीं पर जौला मुखी प्रिगरिया हुई कहीं पर क्या हुई इस तरह से जौला मुखी था यहां पर अब जौला मुखी है वो यहां पर फटा और फट करके इस तरह से लाबा था वो बहुत एरिया में फैल गया अब लाबा कभी ना कभी तो यहां पर एक तरह से मतलब जीवन की उत्पत्ती है जीवन है वो प्रारम हो गई भली वो एलगी से हो भली वो किसी भी चीज़ से हो हलके हलके हो और अंतता जागर के यहां पर सेर, भालू, भेड, बक्री सब यहां पर रहने लगेंगे बड़े-बड़े ब्रक्ष भी आएंगे लेकिन पहले हो सकता है यह लाइकेन से स्टार्ट हो सरिफ तो यही चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगी यही क्या है अनुकरमड है तो वो छेतर है जहां पहले पौदे-बौदे थे जीव जन्तु थे बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे-बौदे- प्रात्मिक अनुकरमड हो सकता है, दूतियक अनुकरमड हो सकता है, देखिए प्रात्मिक अनुकरमड क्या होता है, प्रात्मिक अनुकरमड होता है, जहां पहले कभी कोई समुदाय नहीं था, जैसे अभी हमें एक्जामपल दिये, कि एक नम निर्मित संरचना है, नम निर्म को मिलेकर जैसे देखिए नम निर में डेल्टा हो सकता है नमीन सेल कोई हो सकती है जो सेल अभी हम आप लोग को बता है यहां पर जो एक तरह से जीवन की जीवन का जो प्रारम होता है वो लाइकें से होता है किस से होता है लाइकें से होता है इसी लाइकें के लिए यहां पर प्यूनियोर कम्यूटी भी बोला जाता है, मतलब अगरगामी समुदाय बोला जाता है, अगरगामी समुदाय क्या होता है, जहां से यह अनुक्रमण की प्रक्रिया प्रारम होती है, उसको उसी जीब को, उस स्पीसिस को, उसी को क्या बोला जाएगा, अगरगामी समुदाय ब उकती है उसी तरह से लाइकेन है बहुत सारे लाइकेन बाइकेन इस तरह से छोटी मोटी मात्रा में लाइकेन घास होती है वो यहां पर इस तरह से उकती है यह हलके हलके जो पिरक्रिया है बहुत सालों तक चलती है तब जाकर के हलके हलके थोड़ी मात्रा में मिर्दा का निर माड़ करते हैं यही अमल क्या होते हैं तेजी से इस चटान का अपरदन करना प्राराम करते हैं यान कि चटान को अपरदन करने में थोड़ी सी सहायता करते हैं आप लोग देखने को मिलेगा फिर धीरे धीरे छोटे छोटे अन पादब लिकलते हैं अब यह जो पादब होते ह यह कई सद्यों तक बरसों तक लिकलते रहते हैं। जिससे थोड़ी बहुत मात्रा में हाँ पोसक तक भी क्या होने लगते हैं। फिर इन जो न छोटे शोटे पादप होते हैं। की जगे घास ले लिती है मतलों और ठोड़े उची लाइक थ्योजी ऑप थोड़े यह और ठोटी है और आपफ पाधरा पाते हैं अन भादबों के भाद घास आती है तो खाने के लिए जीब जन्तू भी इस प्रिकार के होने लगते हैं फिर जीब जन्तू भी हाँ पर आने लगते हैं एक घास होती है अब घास के बाद में आपको देखने को मिलेगा इसका भी अब गटान हलकल के चलने लगता है घास भी आप लोग को देखने को मिलेगा समय के सा जो फिलाया मतलब पहले किया था छोटा छोटा लाइकें था आप लोग देखने को भिल ए इस च covenant किया भाइस को परतीस ताफित कि इस शुपर खास चली जाएगी जिससे अब जाडियों के बाद में यहां पर उची उची ब्रक्ष आएंगे आप लोग देखने को बिलेगा अब ब्रक्षों का निर्माण होने लगेगा इस तरह से बड़े-ब्रक्षों का निर्माण होने लगेगा अब इसको भी प्रतिस्तापित जाडियों को प्रतिस्ताबित करके बड़े-बड़े ब्रक्षा जाएंगे तो यही क्या है अनुक्रमण है आप लोग को देखने को बिलेगा देखिए मैं इस तरह से नीचे लिखा भी है तो देखिए जब ब्रक्षा जाएंगे तो ब्रक्ष क्या होते हैं क्लाइमेक्स कम्मिनुटी के अंतर गताते हैं अब लोग देखने को बिलेगा कि देखिए जो ब्रक्ष होते हैं यह परियावरण में जो परिवर्तन आते हैं उनकी प्रवर्ती को कम कर देते हैं तो यह चीदा आप लोग को देखने को बिलेगी और उनकी प्रतियन की सैंसीलता भी थोड़ी से जादा द होता है लेकिन वों किसी कारण बर नस्ट हो जाते जंगल में आग जाए जंगल में आग लग जाए तो बहां पर अनुकर्मण हलकल के फिर से प्रारब होगा क्योंकि सबी जीब जन्तु सब कुछ क्या हो जाएका जल जाएगा आप लोगों को सेजी से डारेक्ट गहास लिकलती है लाइकें से प्रारम मनें होता है बलकर आप लोग देखने को मिलेंगे घास फूस से जाड़ियों से प्रारम भूत है फिर से बड़ी-बढ़ी जहाड़ीयां गहासे आंप लोगो देखने को मिलेंगी कोई जंगाल कार दिया जाता है लेकिंद 2-3 सालों के बाद जाकर देखिए बहुत टेजी से विकास करता है तो आप लोगों से बूचा जाएगा प्रात्मिक अनुक्रमड और दूतियक अनुकरमण, दोरों में से कौन तीब्रता के साथ में तेजी से विक्सित होता है, तो आप लोग देखने को मिलेगा, दुतियक अनुकरमण होता है, वो तेजी से विक्सित होता है, देखिए, यह है, अधिक तीब्रता के साथ कम समय में ही क्लाइमेक्स कम्यूनिटी है, स्पी को कि अधार पर भी चैसे दीका अजाबिक गटकों पर भी हम सका बर्गी करण न कर सकते हց अनुख वर्टन करेंगाइग सतब्सक्राइब और एक होते हैं अब जनक आप लोगों को देखने को बलेगे देखे जो सौजनक होते हैं इसमें समुदाई अपने बाता बरण के साथ क्रिया करके उसमें परिवर्तन करता है और परिवर्तन करके एक नए समुदाई को ले करके आता है इसको बोलते हैं सौजनक बोलते हैं और प्रिकार के अनुकरमट को अप जनक बोलते हैं, तो इसका पूर्मा लगान, पूर्मा अनुमा लगाना कथिन होता है रहाँ जैसे की एक पारिष्दत के तंतर हैं, डूसरी जगे से कहीं से इस पिरकार का ऐसे कि आप लोग देखेंगे जंगलों में लेंटाना जील लेंटाना घास आप लोग देखने को मिलेगी जो एक सिरदर्द का कारण बन गई है हमारी पसिम मंगाल में उत्तर भारत में आप लोग देखेंगे जल कुम्भी है इसको पहले पहले तो लाय पहरत से लाया गया था लेकिन भारत में इतनी तीजी से विक्सित गूहिए आज सभी जलिये परीतंत्रों में सबसे बड़ी समस्या जल खुंभी जो काई है जल कुंभी है उसकी सबसे बड़ी समस्या देखने को मिलेगी तो वो क्या है बाहर कारको की बज़य से यहां पर व क देखेंगे कि यहाँ पर अनुकिरमड की प्रिक्रियाओं की बात करें तो एक समान प्रिक्रिया होती है जो देखने को बिलगी और एक जलिया आवास के लिए प्रिक्रिया होती है देखें अगर हम बात करें यहाँ पर समान प्रिक्रिया की बात करें तो देखें इसमें पहले आई गए तो एक प्लेस का निरमाड होगा जहां जीप क्या हो जाएंगे सहाथ हो जाएंगे तो इसी को बोलते हैं नीडीशन के बाद में आप लोग देखने को मिलेगा है इनवीजन का प्रोसेस ब्रारब हथा है यहां पर क्या होता है इसमें बीज होते हैं या फिर जो इसपोर होते हैं वो पूरे छेतर में फैल जाते हैं किसी करणा बस फैलते हैं फैलने के बाद हलके हलके वो उगते हैं उगने के बाद में आप लोग को देखने को मिलेगा हलके हलके वो एक जगह एकटा होने लगते हैं प्रिजनन की प्रिक रूपती है इस तरह से आप देखने को मिलेगा फिर किये रियक्षिचन होता है रियक्षिन मतलब प्रतिगरिया होती है इसमें देखिए जी डीवित प्रुपढी के प्रुपहों के कारण आप लोग देखेंगे जो परियाबरण है उसमें हलके-हलके परिवर्तन आने लगते हैं, उन्हीं परिवर्तनों के करण, दूसरे समधाई हैं, दूसरे समधाई का आगमन उस चेतर में हो जाता है, इसी को बोलते हैं, प्रतिकिरिया बोलते हैं, ओके, और फिर देखें, इस तरी करण आप लोगो देखने को मिलेगा, म क्रमड कैसे होता है सबसे पहले आप लोग देखेंगे देखिए गाद का निर्माड होता है इसी गाद में हलके हलके नीले और हरे सैबाल है उनका निर्माड होता है बेवन प्रकार के जिबाडू होते है वो आते हैं फिर देखिए जो हरे और नीले सैबाल होते हैं इनसे हलके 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 इनका अबगटन होता है जिससे आपको देखने को मिलेगा मुलायम गाद का निर्माड होता है और आप लोग को देखने को मिलेगा मुलायम गाद का निर्माड भी होता है और प्रकास भी हाँ पर उपस्ते रहता है जिससे आप लोग को देखने को मिलेगा कि प ये पौदे होते हैं, इनका भी तेजी से अबगटन होता है, तेजी से उगते ही हैं, तेजी से अबगटन होता है, जिससे आप देखेंगे, जो जल के तल जो होता है, नीतल होता है, उस नीतल पे तेजी से, इनके अबसादों में ब्रद्धी होने लगते हैं, जिससे गाद मे आतिकरमर कर देते हैं और जो ये तैरने वाले पौते होते हैं ये बहुत तेजी के साथ में बढ़ते हैं क्या होते हैं बहुत तेजी के साथ में बढ़ते हैं जिस बज़े से गाद की जो मात्रा होती है और तेजी से बढ़ने लगते हैं अगर गाद इतनी तेजी से चलती रहती तो आपको देखने को मिलेगा जड़ युक्त पौधू का आगपन होता है जो जड़ युक्त पौधे होते हैं यह जमीन से जमीन से पोसक तत्व लेते हैं और इनका भी विकास तेजी से होता है इन पादबो की संख्या है वो तेजी से बढ़ती है फिर अंतता ज करके हलके हलके यह भी बहां पर हलके हलके इनका एक तरह से मतलब यह भी डिकंपोज होते रहते हैं हलके हलके वो पूरा यह जो छेतर होता है क्या हो जाता है उससे मिट्टी से भर जाता है मिट्टी से भरने के बाद हलके हलके मैदान में परिवर्टित हो जाता है किसमें प जखने को बिलेगी तो दीखिए जैसे किरमक होते हैं ना किरमक से जो क्लाइमेक्स कमुणिटी क्या होनी लगती है इनकी बढ़ने लगती है समधाइं में इनकी संरसना है वो और ज़धा complicated होने लगती है जटेल होने लगती है जो खाद जाल है ना वो बहुत ज़धा complicated होने लगता है यह चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है देखिए खाद सरंकला food chain जिसको बोलते हैं और एक होता खाद्र जाल होता है आप लोगों देखने को मिलेगा food स्रंकला chain chain क्या होती है एक लड़ी होती है आप लोगों देखने को मिलेगा जैसे कि आप लोगों इस simple जो उपर अब हम आपको दिखाएते हैं वो खाद्र स्रंकला का example था बहुत ही simple था जैसे कि पादप है मतलब एक तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा देखिए जैसे कि घास है घास को खाया कौन हिरन मानते हैं ये क्या है इस तरह से मान लीते हैं ये हिरन है अब ये अब आपको देखने को मिलेगा खाया एक तरह से सेर क्या खाया खाया सेर खाया अब देखिए ये चीज़ देखने को मिलेगी तो ये क्या है आप लोग ऊत पाद़ confront उभili Frame k eccors अब इस टिडडी को मेडग खाता होगा आप लोगों को देखने को मिलेगा और क्या यह जो बाज है यह टिडडी को नहीं खा सकता है टिडडी को भी खा सकता है क्या यह सांप है यह सांप है टिडडी को नहीं खा सकता है आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर एक इस्तर का प्राड़ी होता है वो दूसरे इस्तर को भी खा सकता है पहले इस्तर और दूसरे इस्तर को भी खा सकता है और दूसरे इस्तर का प्राड़ी वो तीसरे इस्तर को भी खा सकता है ऐसा होने लगता है तब हम इसको बोलते हैं खाद जाल बोलते हैं यानि कि इसमें देखिए भिविन प्रकार की जो खादस रंखलाएं हैं यह आपस मे अंतरसंबंदित होती है और इसको समझना थोड़ा सा complicated हो जाता है इसी को जाल बोलते हैं यानकि खाद जाल बोलते हैं फूड बैब बोलते हैं देखिया आप लोगों को देखने को मिलेगा जैब बिविता है जो जैब बिविता है वो सवान पाती होती है खाद स्रंखला की ज जटेलता के यान कि खाद्र स्रंख्ला जितनी ज़्यादा जटेल होगी अब लोग देखने को मिलेगा उस छेत्र की जय बिवित्ता उतनी ज़्यादा होगी और उसके बिलुप्त होने का खतरा उतना ही कम हो जाता है क्योंकि ऑप्सन बढ़ जाते हैं अब यह सोचिए जैसे क मैडक को खाता हो किसको खाता हूं मैडक समाप्त हो जाए इस परितंतर से तो Wenwise इताAgust hor Epic के मरने से दूसरी स्पीसिस भी जी भी तरह लेगा इसलिए जब भी पिता है वो बनी रहेगी जब भी पिता है बनी रहेगी तो यह option में बहुत बार पूछा जाता है question में यह चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है अच्छा एक सेकंड ही क्या हो गया चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं एक सेकंड है कि मैसेज में थोड़ा सा एरा रा गया था यहां पर आप बोल रहें कि जो अपडेट क्लास है वो कब होगा देख लेंगे उसको भी कभी करा देंगे आप लोगों के लिए परिसान मत होईएगा बिजन 365 का अपडेट भी करा देंगे चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अगर हम लोग आगे बात करें तो आप लोगों को देखने को मिलेगा परीतंत्र होता है इसमें देखिए जीबधारी प सब्सक्राथ लोगो देखने को मिलेगे क्या है का मुछुल छीत शचेतर है है यहाँ इस तरह से खुला तंत्र होता है इसमें का ऑभी सकते हैं और यह यहां पर चमन रूम बिलेगा। जो परितंतर होता है इस ने करा पीजा ब्रस्थन से कृ कृ-दू सकता अगर और जा मलीए इसको इसका एक बटेद दसबागी ही मिलीगा मतलब दस उनिट ऊड़जा म हुर्जा मिलीगी आब जो भी उपभुगता होगा उसके लिए एक बटेद दसबांका मिलीगा मतलब लोग hp बढ़ता चला जा रहा है इसके घटक के बारें बात कर लेते हैं तो देखिए जैबी घटक हो सकते हैं इधर उत्पादक उपभुगता और जो हम लोग कर चुके हैं और अजयाभी घटक कौन से होते है इसमें अकार्बनिक कारबनिक और बहुत इक बात अबरन आप लोगों को इधर देखने को मिलेगा अगर हम बात करें देख कि इतर उतपादक की तो उतपादक होते हैं वह ऐसे जीव होते हैं जो अपना बहुत ही सिंपल देखने को मिलेगा इनकी कोशिकाओं में जो लबक पाएजाते हैं यही जो क्लोरोफिल पदार्थ होता है यही इने भोजन बनाने में साहिता करता है प्रकास संसलेशन का आप अपस्थर करके कारबन डायोकसाइड और जल की उपस्तति में यहां पर अपना बहुत है जो साकाहरी होता है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दुतिया को बहुता होता है जो सरवोच मासाहरी होते हैं जो प्रात्मे को दुतिया को बहुता को खाज आते हैं उनको बोलते हैं तिरतियक उप भोकता बोलते हैं जैसे कि बाज हो गिद्ध हो गिए, सेर हो गिए, चीता हो गिया, तिन्दू हो गिए यह देखने को मिलेंगे इसे के अलावबात देखिए जैसे कि अपमारजक के रूप में बी आता है मरत्य ऐसे अगर हम बात करें बीघटक, जिसको मिरत पोशे भी हम लोग बोलते हैं, बीघटक जो होते हैं, एक कुछ अपगट को का अपमार्जन करने का कारिय करते हैं, जैसे कि आप लोग यह देखने को मिलेंगे, जैसे सूच मजीब होगे, कबब कोगे, जीबाडु होगे, केचुगा होगे, यह सारी स बहुत जादा आप लोगों को दिखने को बलेगा अतियन तो सूच चोटे होते हैं लेकिन इनकी परीत अंत्र में बहुत मैंतफुर्ण भूमिका होती है जो यह अब घटक होते हैं क्योंकि इनके बिना पधार्तों का चक्रण नहीं हो पाएगा संबब नहीं हो पाएगा इसी तरहहिसे ऐगर हम लोगों करेए अजयबिक कारिक की, तो अजयबिक कारिकों के अंतरगत, बहुत सारे बहुती कारिकों में कौन कौन से होते हैं, जैसे कि तापमान हो गया, परकास हो गया, जल हो गया, अधर्ता हो गयी, यहां पर मिर्दा हो गयी, दाव हो गया, गुरुत बबल हो गया, वो सब आता है, रसा हैं और आयन है उनकी सांदरता भी समयल कि जाते है पोशक टतव में धू हो सकते हैं ऑर हम लोग बात करें बहुत महत्रोपड भुमिक्ण के नेवाता है भुमिका के अगर हम बात करें तापमान की तो प्राड़्यों में उपापच्चग क्रियाए जैबिक के लियाएं और उनकी जो ब्रद्दी होता है बितरन होता है उसको प्रभावित करता है तापमान देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर तापमान की बात करें तो देखिए यहाँ पर ताप सहन सीलता की परास के आधार पर हम इनका विभाजन कर सकते हैं एक होता है बेहद पर सहन करने वाले जीव हो सकते हैं कम परास को सहन कर सकते हैं आप लोग को देखने को मिलेंगे कि बहुत Zumjat उच्झ तापमान पर भी अपने आपको मतलब सर्भाइब कर पाते हैं जैसे कि मनुस्स हो गया जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा भेल आप लोगों को देखने को मिलेगा बहुत सारे जो आप लोगों के लिए जो इस्तंधरी देखने को मिलेंगे सभी इसमें आप लोग 應該 सब्सक्राइब और रखे जाते हैं okay अगर हम बात करें पहले तोげ न pagar लोत पहले तयुद ताप मान आपको देखने को मिलेगा की ताप मान हलके बढ़ता है तो घ्लिड़ जालके बढ़ता है तब एक विजदों है जहां से जीवों के अंदर उपापची से वो प्रारम होना प्रारम होती है लेकिन आपको देखने को मिलेगा कि देखिए एक पॉइंट ऐसा आता है आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जहां पर वो अपना maximum efficiency पर एक अगर हम बात करें अगर इससे नीचे अगर तापमान चला जाए जो कम से कम तापमान होता है अगर उससे नीचे चला जाए तो वो जीब क्या है चिल कोमा में चला जाएगा और इससे ज्यादा तापमान हो जाए तो वो हीट कोमा में चला जाए क्योंकि हीट कोमा में आप लोग देखने को मिलेगा कि जीबो का आकार और रंग है वो भी कहीं न कहीं तापमान डिसाइड करता है देखिए जहां पर तापमान ज्यादा होता है और साथ में नम बायू पाई जाती है बहां पर गहरा रंग पाई जाता है जैसे कि आप अफरीका में देख लिए मिलेगा दिखे जो बनक निर्माड है उनके अंदर नहीं हो पाता है जहां पर आप लोग कृषिख कर जाता है कि कभी कवार ऐसा होता है कि तापमान बढ़ने के साथ, उनका कलर क्या हो जाता है? हलका हो जाता है, साफेद हो जाता है, तब हम उसको अपोजिट होता है, मतलब एक तरह से, तो इसी के लिए प्राउन बोलते हैं, तो ये चीदा हम लोग ध्यान रखेगा, इसी तरह से अगर हम का आकार क्या होता है, तापमान के ब्यूत करमान पाती होता है, इसी वज़े से आप लोग को देखने को मिलेगा, कि जब जीरो डिगरी के इदर होंगे, तो निमनक छांसों की और तापमान अदिख पाये जाता है, तो इदर छोटे जीब पाये जाएंगे, बहीं आप जैस का आकार छोटा होता है, तो उर्जा हरास तेजी से हो जाएगी, उर्जा हरास तेजी से हो जाएगी, क्योंकि तापमान जादा प्राप्त हो रहा है, तो उर्जा हरास तेज होनी चाहे नहीं, तो इंसान को गर्मी बहुत लगेगी, इसलिए मोटे इंसान को देखे, पसीना बहुत आता है गर्मी बहुत लगती है उसको बहीं आप जाईएगा धुर्बिय चित्रों में सरीर बड़ा होगा तो उर्जा है वो संरक्षित रहेगी उर्जा हरा से है वो कम होगा तो क्योंकि आकार बड़ा होने से जो एनर्जी है वो अंदर स्टोर रहेगी तो सरी गरम र बात करें देखिए यहां पर पूछ कान और जो पैर है इनके आकार में परीबरतन आता है तापमान के साथ में इसी वजomena से जब आप जाएंगे यहाँ पर 0 degree के इधर जाएंगे तो 0 degree के इधर जाएंगे और 0 degree से या फिर अधिक तापमानवाले से कम तापमानवाले चेतर में जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि देखिए जो यह अंग है यह अंग बड़े-बड़े पाई जाएंगे इधर यह अंग चोटे-चोटे पाइस जाएंगे इधर अंगे चोटे-चोटे पाइस जाएंगे जैसे कि अगर आप गरम चेत्रों में जाएंगे बहाँ पर जानबरों के कान क्या होंगे बड़े-बड़े होंगे जानबरों के कान क्या होंगे बड़े-बड़े होंगे अब इन कानों के अब धुर्भीय चेत्रों में या फिर कम तापमान वाले चेत्रों में जाएंगे, तो बहाँ पर कान बड़े बड़े होंगे, तो ठंड तेजी से लगेगी, अब देखिए, हम लोगों को ठंड लगती हैं, हम क्या कितने ही, तोपा लगा लेते हैं क्योंकि कान के मादने से ठंड घुस जाती है अब देखे कान बड़े होंगे तो और तीजिसे ठंड घुसेगी इस सरीर के अंदर तो इस वज़े से कान क्या होगे छोटे होगे पूच क्या होगी छोटी होगी पैर क्या होगे छोटे-छोटे होगे क्य इसी दरह से देखिए उन्हों बताया देखिए रेञें से इन्हें बताया जो पक्षियं होती हैं उनके जो पंक होते हैं वो छोटे ऊड़ीले होते चले जाते हैं जैसे जैसे आप धुर्बोग और जाएंगे वैसे पैसे पंक क्या उती चल जाते चोटे चल जाते चोटे चल जाते सेम लगा दीजेगा जॉर्डन है उन्होंने कहा देखिए मचलीयों में मचलीयों में जो जो कसीरिकों की संक्या है वो बढ़ने लगती है जब धुर्बों की और जाएंगे तो उनके अंदर कसीरुकों की संक्या है अडियों की संक्या है एक तरह से बढ़ने लगती है अगर हम लोग बात करें प्रिकास का प्रभाव से की कर्यावित होती हैं अब लोग दखने को बने जैसे देखिए पर कांच के गुण में क्रियाविदी होती आप जैसे जैसे न सीद्ण कि भूंपाती होता है लबड़ों की गुलन सीदा कि Бृत करमान पाती होता है ए चेज़ ध्यार रखना है देखिए जो परिकास है उस पर तुचा पर भी प्रभाव पड़ता है जैसे जैसे आप लोग देखने को मिलेगा देखिए जो परिकास है वो सवान पाती होता है तो चाकी रंग अगे, जितना ज़्यादा प्रकास पड़ेगा, उतना ज़्यादा आप लोग दिखने को मिलेगा, कि यहाँ पर रंग है, वो colorful होता चला जाता है, यह चीज़ आप लोग दिखने को मिलेगा, इसी वज़े से, देखें, गुफा में रहने वाले, गुफा में जो साप पाई जाते हैं, वो colorful होते हैं, लेकिन जो हमें साप पाई जाते हैं, देखेंगा, वो color भी हीन होते हैं, रंग हीन होते हैं, जादा colorful नहीं देखने को मिलेगे, इसी तरह से, चालन गती भी, जैसे देखें, ताप मन जादा होगा, तो तेजी से चलेंगे, ताप मन फसले हैं वो इसी वज़ी से अम इस मौसं में उगा लेते हैं हैं अगर हम बात करने हैं पर देखिए पानी का पर परिभाव पर पर बहुतता मोणे MJ पर देखने को मिलें गें कि परी तंतर जहां पर जदा पालिए जाता है ंगी जिप जीब भी क्या होगे उसी तरह से पाइस आएंगे जो अभी हम लोग ऊपर बात किये थे जहां पर जלא पाइस आता है तो बहाँ पर उस परिकार के जीब करें जादा इस परकार के मोगत होगे जै़ने कि उनी में जल संदक छड़ की परणाली है वो विक्सित होने लगती है इसी वज़े से आप डिजर्ट एरिया में चले जाएए मरस्तलिय चेत्रों में चले जाएए बहां पर पेड़ पौदे हैं वो उस प्रिकार के पाइजाते हैं जैसे कि गुदेदार पौदे होते हैं तो यह ची लिंबक होते हैं मतलब जो लारबा होता है उनके परिवर्दन के लिए इसकी आपसकता होती इसी वज़े से उबहेचार मगरमच्छ होते हैं उबहेचार होते हैं और जो मच्छड होते हैं आप लोग को देखने को मिलेगा और भूमिगत जीव होते हैं कच्छुए होते हैं इस सब आप लोग को देखने को मिलेंगे जब humid area होता है मतलब humid मौसम होता है तब यह अपने अंडे वंडे देते हैं जैसे कि मगर मच्छ हो गया कचुआ हो गया मच्छड भी इसी मौसम में आप लोग देखेंगे कि जलवल वाले सतय पर जहां पर आधरता जादा होती है तो इतने डीप में आप लोगों से नहीं पूछेगा अगर हम लोग बात करें यहां पर रसानिक कारक की तो भीविन कारक होते हैं जो प्रुभावित करते हैं जैसे कि बायू मंडल यह गैसे देखने को मिलेंगे देखें बायू मंडल यह गैसों में oxygen तो जीबों के लिए आंत इस तरह से अगर हम बात करें पाओदे हैं उनके लिए carbon dioxide की आप सकता कि carbon dioxide नहीं मिलेगी तो अपना भोजन नहीं बना पाएंगे तो यह चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगा तो carbon dioxide जो है वो जल में जल के साथ घुल करके carbonic अमलका भी निर्वाड करती है तो इस तर मच्छर का जो लारबा होता है वो pH value अगर पांच से कम है तब ही वह अपना लारबा देगा नहांता उसका लारबा क्या हो जाएगा नस्ट हो जाएगा वोगे इसी तरह से बहुतारे सीप होते हैं गौंगे होते हैं वह भी सास से आठ के वीच में जब pH value होती है तब ही वो तरह से पोसक्तत्व होते हैं अगर हम पोसक्तत्व की बात करें तो देखे कुछ पोसक्तत्व होते हैं जो बेहत पोसक्तत्व होते हैं जिनकी हमें ज्यादा बसकता पड़ती है जैसे जो रीड़ वाली हड्डी वाले जीब होते हैं जिनमें हड्डियां पाई जाती हैं उन ज का निरुमाड करना हो इसके लिए कैलसियम की ज़्यादा आवसकता पढ़ती तो यह क्या है यह पहतत्तब होता है जिनकी हमें कम मात्रा में अबसकता होते हैं लेकिन एे बहुत मात्रा में हमारी body के लिए आपसकता होता है आप लोगोगो के अंदर zodium potassium कि थोड़ी सी भी कमी हो जाएगे आपको चक्कराने लगेगा भली है ऐपको ने लागेगा बहले आपक Sug Chinese भी आपके अंदर है नर्जी हो तो आप लोगो देखने को मिलेगा जैसे मेंगनीशियम हो गया फेरस हो गया तो जिंक विंक की यह सारी सिज़े आपको बोरान कॉपर उपर इस सब आप लोगो देखने को मिलेंगे अगर हम लोग बात करें यहाँ पर पारिसित की तंतर के प्रिकारी के बात करें तो देखिए यह स्थलिये हो सकता है जलिये हो सकता है और आर्टी भीसियल भी हो सकता है तो ये चीज़ आप लोग जानते हैं इस तलिये और जलिये कौन-कौन सा होता है ये तो बताने क्या बसकता नहीं है अभी हम लोग बात करते हैं उत्पादक्ता की उत्पादक्ता से कोछ सन अक्सर पूछा जाता है क्या होती है तो प्रतिकाई समय में यहाँ पर प्रतिकाई ex छेतर में जो ऊर्जा का आपसोषड किया जाता है। को प्रात्मिक उतपादकता बोलते हैं यह देखे दू रूपों में मापन जाती है एक आप लोग को उत्पादित कुल जो मातरा होती है उर्जा की उसी को बोलते हैं जी पीपी बोलते हैं क्या बोलते हैं जी पीपी बोलते हैं लेकिन आपको देखने को मिलेगा इसी जी पीपी में से जब हम घटा देते हैं उर्जा हरास को घटा देते हैं तब हमें एन पीपी मिल जाता है क्य कुछॉर्जा का उभभोग कर लिया जाता है कुछॉर्जा का उभभोग कर लिया जाता है उस उव्षा को हम घटा देते हैं अब जी पीमें से या surge में संचित उर्जा की मात्रा देखने को मिलेगी कि देखिए जो गतिसील होता है जीवों से एक जीव से दूसरे जीव में गतिसील आप लोगो को देखने को मिलेगी दुतियक उत्पादक्ता क्या होती है एक जीव से दूसरे जीव में जाती रहती है तो यह चीज़ा हम लोगो को ध्यान रखना है इसी तरह से निबल उत्प पदक्ता बोलते हैं आप लोग को मिलेक bilang झैसे कि हम देखिंगे यस इन भाग सुगहन कता है जैसे कि मानने हैं देखिए मैं आपको एक example के माददे में समझाता हूँ जैसे देखिए सकल प्राथ में कुछ पादकता है यह 100 unit है 100 unit अगर मान लेते हैं लेकिन इस 100 unit के निर्माड करने के लिए हम एक कारज भी तो करना पड़ेगा तो इन जो पौधे थे इन पौधे को कर भी तो करना होगा मानते हैं इसमें 10 unit का हरास हो गया 10 unit का हरास हो गया तो जो 90 unit आया यही क्या होगा NPP होगा अब एक पौधे के अंदर मानते हैं यह 90 unit है फ़र एकचमपल के लिए मान लेते हैं अब इस पौधे को किसने खाया किसी पर जीबी ने खाया आप लोग देखने को मिलेगा पर पोसी ने इसको खाया अब खाया तो यह 100 यूनिट का 100 यूनिट इसको नहीं मिला उसको मिला मानते हैं कि इसमें से सिर्फ 9 यूनिट मिला तो जो 6 यूनिट है वो आपको देखने को मिलेगा कि उसका गिरहन नहीं कर पाया तो बही क्या क्यालाती है निबल उत्पादक तक क्यालाती है तो यह चीज़ आप लोगों को दिहान रखना है तो दीखेए इसका अर्थ है कि उत्पादकों में जो जैब भार है वो क्या होता चला जाएगा बढ़ता चला जाएगा अगर इसकी मात्रह कम होती है तो ओके तो यह चीज़ा हम लोगो थोड़ा सा दिहान रख लेना है दिखे अगर हम लोग बात करें यहां पर अब घटन पिरिक्रिया की तो दिखे अब घटन की पिरिक्रिया है एक नेचरल प्रोसेस है इसमें कोई भी जीब या पादब होता है वो अब घटन के मध्यम से नस्ट हो जाता है और जो भी उसके अंदर जो कार्बनिक पदार्त होत को में टूट जाते हैं इस चीज़ हम लोग देखने को बिलेगी देखिए अगर हम बात करें यहां पर मुरत जीबो या फिर पादबो के सडने या फिर टूटने की जो पिरिक्रिया है उसी को हम क्या बोलते हैं अब घटन बोलते हैं इसमें देखिए जटिल कार्बनिक सबसे पहले मानते हैं पदार्ट इस पेढ़न बिंदों की बिंदों की प्रेग्रिया होती है आप नोग देखने को मिलेगा कि जो आहरी होते हैं यह आप अप अपराधहारी जीव होतेगे जैसे की केच वह आप लोग देखने को मिलेगा इसको काट काट के तोड़ तोड़ करके छोटे तुकड़ों में बदल देते हैं इसी को बोलते हैं बिखंडन बोलते हैं बिखंडन की पिरक्रिया के दौरान क्या होता है इसका आकार छोटा होता है अब देखिए जब इसका आकार छोटा हो जा होते हैं आप लोग देखने को मिलेगा इस मेंसे जो गुलन सील तत्व होते हैं जो बिखंडित पदार्त हैं उस बिखंडित पदार्त मेंसे जो गुलन सील तत्व होते हैं वो जल के साथ गुल करके जो मिर्दा की नीचे की पड़तों में चले जाते हैं इसी को बोलते हैं नि प्रिक्रिया है वो अपचन की प्रिक्रिया होती है अपचन की प्रिक्रिया जो होती है इसमें जो जिबाडू होते हैं जिबाडू और कबक जो होते हैं यह जो अपरत पधार्त है जिसका क्या हुआ विखंडन हुआ विखंडन हुआ इसी विखंडित पधार्त के लिए सरल य या फिर अकार्बनिक पदार्तों में तोड़ देते हैं फिर इसके बाद प्रारम होता है यूमिफिकेशन का प्रारम होता है देखिए यूमिफिकेशन में आप लोग देखने को मिलेगा कि यहां पर गहरे रंग के तत्बों का निर्मार होता है जिसको हम लोग यूमस के नाम हो जाता है इसके फिर बिगटन की प्रिग्रिया बहुत धीमी हो जाती क्योंकि हुमस होता है वो उच्छ प्रतिरोधी होता है जिस बज़े से इसमें अब घटन की प्रिग्रिया बहुत शिलो हो जाती है लेकिन यह अब घटन की प्रिक्रिया रुकती नहीं है निरंतर चलती रहती है फिर सुक्ष मजीबों के द्वारा जो हीमस वाले जो छोटे-छोटे तत्व होते हैं युमिप्फिकेशन के माध्यम से जो इनका निरमाड हुआ है आप लोगो देखने को आप जयां की predictive जैजल हो गया फिर जो मीथेन मीथेन में कैलसियम मैंगनीश्यम पोटेसियम जितने भी तत्व हैं वो सब तत्व अलग हो जाते हैं और पिछांद। करन बोलते हैं यह देखने को एक निश्चालं की प्रकिरण होती है यह सारी पplo यह आंब आप लोग देखने को मिलेगा कोई पतारत्थ है उसमें पहले हो जाएगा फिर निच्छालन हो जाएगा फिर अप्छांड़ की प्रिक्रिया होगा फिर हिमिफिकेशन होगा फिर सारी प्रिक्रियां एक शात प्रगरिया के साथ में अपचन की प्रगरिया चल लए होगी यानि कि प्रगरियां हैं इस समय के साथ चलती अगर लोग बात करें कि यहां प्रभावित करने वाले कारकों की प्रभावित करते हैं जैसे कि आप लोगो को देखने को मिलेगा कि तापमान के तापमान होता है वो अपगटन की दर्के समान पाती होता है अब बात करें देखिए इसी तरह से आधरता की तो आधरता है यह समान पाती होती है आप घटन की दर के समान पाती होती है यानि कि जहां बरसा होती होगी आदर मौशम होता होगा आदर मौशम होता होगा बहां आप घटन की दर तेज होती होगी बहीं आप सुस्क छितरों में मरुस्तलिय छितरों में चले जाए बहां आप घटन की दर क् slow होती होगी बहुत ही आप लोगों दिखने को मिलेगा इसी तरह से आप गटन की दर है वो तेज हो जाती है जैसे कि नाइट्रोजन और सरकरा तो आप गटन बहुत तेजी से होगा अब आप काम करते करते थक जाएं थोड़ासा सरकराय यान की गुलू को गोल करके पीले एनर्जी आजाएगी बूस्ट हो जाएगी एक दम तेजी से काम करने लगे उसी तरह से यह भी देखने को बहुत है अगर हम आप बात करें देखिए अगर इस अपरत के अंदर पदार्थ के अदर अगर लिगनीन के मातर या फिर है वो अपरदन की प्रिक्रिया में ब्रद्धी कर देता है तो नहीं कमी कर देता है यह आप लोग को धिहान रखना यह बहुत इंपोर्डेंट है चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं यह हम लोग समझ गये खादर जाल अभी हम लोग बता दिये खादर सरंगला आप लोग ज देखने को मिलेगी देखिए जो अपरत खादर सरंगला होती है पहले तो हम चारण खादर सरंगला की बात कर लेते हैं देखिए जो चारण खादर सरंगला होती है यह सरंगला हरे पौदों से प्रारम होती है और फिर मासा हरियों परिजा करके समाब तो जाती है लेकिन उससे प्रारम होती है आप लोगों को देखने को मिलेगा अपरत पधार्त होता है जैसे कि घास फूस है या फिर कोई मरत जीब वह अपरत होगा बहां से प्रारम को कौन खाएगा पर केचुवा को कौन खाएगा उससे बड़ा जीब खाया जैसे कि मानते हैं इसको छिपकली ठाली जिपकिली को कौन खाया सांप खाया शांप को खो सकता है अगर आतनामी है अगर हम बात करें है पर परभक्शी qadr.. balanced ऍनध्व बंचची परभक्षड की और से आप लोगों को देखने को बिलेगा जैसे कि परभक्षड के माद्यम से इसमें उर्जा का इस तनांतर होता है जैसे कि आप लोगों को देखने को बिलेगा कोई यहां पर पादप पिलबग है इस पादप पिलबग को किसी प्रानी पिलबग ने खा लिय अब प्रानी पिलबख है इसको किसी मचली ने खा लिया अब मचली को किसी बड़ी मचली ने खा लिया बड़ी मचली को किस ने खा लिया मन उससे खा लिया मतलब क्या हो रहा है एक जीब है वो दूसरे जीब को एक परजाती दूसरी परजाती को क्या कर रही है भक्चड कर रही है एक तरह से आप लोगों देखने को परभक्चड हो रहा है तो यह परभक्चड में क्या होता है एक जीब दूसरे जीब को खाता चला जाता है इस बज जीबी खादर संखला की बात करें तो पर जीबी खादर संखला है इसमें उर्जा का इस्तनांतरन पर जीबिता पर होता है आप लोग देखने को मिलेगा यहां पर प्राणी होते हैं वो बहुत छोटे-छोटे आप लोग को देखने को मिलेगे प्राणी होते हैं जैसे कि होते हैं उनकी जड़ों में रहते हैं, अब आपको देखने तो दिखे पर भक्षण और पर जीपता के माद्यम से अगर दोनों रूपों में उर्जा किस्तानांत्रण होता है जैसे कि आप लोग देखने को बिलेगा जैसे कि पौधा है इसको खरगोस ने खा लिया और मनुस के उपर विविन प्रिकार के जैसे कि फीता किर्मी पाया जा यहां पर पारिस्तित की प्रामीट की बात करें पारिस्तित की जो प्रामीट होता है यहां पर उर्जा का इस्तानांत्रण एक तरह से दिखाया जाता है तो प्रामीट कई प्रकार के हो सकते हैं संख्या प्रामीट हो सकता है जैभार प्रामीट हो सकता है उर्जा प्रामीट बोलते हैं पारिस्तित की प्रामिट समानता तीन प्रिकार के होते हैं चलिए हम तीनों प्रिकार के पारिस्तित की प्रामिट को देख लेते हैं एक होता है संख्या प्रामिट दीखे एक संख्या प्रामिट होता है मतलब यह नंबर प्रामिट आम लोग को देखने को मिलेगा भिविन इस तरों के इसमें जो उत्पाद को और फिर उपभोगताओं को सामिल किया जाता है उनकी संख्या को काउंट इसमें किया जाता है और उन संख्याओं के आधार पर एक चित्रन किया जाता है जिससे एक प्रामिट का निर्मान हो जाता है यह जीज़ देखने को बन सकता है उल्टा भी बन सकता है देखिए संख्या प्रामिट आप लोगो देखने को भी लेगा जैसे संख्या प्रामिट है अगर हम बात करें घास और तालाब में घास और तालाब में संख्या प्रामिट है वो सीधा बनता है जैसे कि आप लोगो देखने को भी लेगा घा फिर उसको खाने वाली की संक्या उससे कम होगी फिर आपको देखने को मिलेगा कि उनको खाने वाली की संक्या और उनसे कम होगी जैसे कि आप लोग इदर देख सकते हैं घास घास को टिड़ी खाता है टिड़ी को चड़िया को बाज खाता है जैसे कि भेड़ बकरियों की संक्या आप लोगो उससे कम देखने को मिलेगी फिर भेड़ बकरियों को खाने के लिए सेर बाग की संक्या क्या क्या होगी कम होगी आपने देखा कभी सेर बाग की संक्या है वो भेड़ बकरियों से भी जादा हो जाए मतलब साखहारियों से पीजादा हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता ना, यह चीütün आप लोगे देखने को बेरी तो यहाँ पर संख्या प्रामिट कैसा बनता है, सीधा बंता है। लेकिन कुछ जगे पर संख्या प्रामिट क्या होता है। उल्टा भी बनता है। आप लोगु को देखने को भी लिखा। जैसे कि अगर आप बन की बात करें। जैसे कि आप बात करें। ब्रक्ष के बात ज़्यादा संक्या में रहती होंगी अब चडियों के उपर परजीवी रहते होंगे उनकी संक्या उनसे भी ज़्यादा आप लोगो देखने को विलेगी एक एक चडिया के उपर दो दो तीन तीन परजीवी रहते होंगे ऐसे कि एक पेड़ है एक पेड़ पर चडियों की संक संख्या प्रामिट क्या होता है उल्टा होता है ध्यान रखिएगा लेकिन अगर हम ताला पो घास भूमी की बात करें तो महां संख्या प्रामिट क्या होता है सीधा होता है हम लोग बोलना है हमारे साथ इसके अलाबा अगर हम बात करें यहां पर जैब भार प्रामिट की तब इसमें भार को आपा जाता है एक तरह साम लोगों को देखने को मिलेगा देखिए हर किसी के अंदर कार्मिनिक पदार्द होते हैं जो हमारे अंदर भी कुछ कार्मिनिक पदार्द होंगे तो उसी का भार क्या होता है जैब भार कहलाता है कोई rocket science नहीं है देखिए अगर ह उसको बोलते हैं जैब भार प्रामिट बोलते हैं अब देखिए यह भी क्या हो सकता है सीधा भी हो सकता है उल्टा भी हो सकता है यान कि जैब भार प्रामिट और संख्या प्रामिट यह दोनों सीधे और उल्टे हो सकते हैं यह चीज़ आम लोगों को ध्यान रखना है अग लेकिन जलिया परीट लौँ संक्या होगा जैसे कि आप इस तर्सक्राइव होते हैं गासों की गोड़नी को मिलेगा घ्लट क्यंषि कि पार शाखाहरी होंगों का जयब भारें से कम होगा संखया की बात नहीं कर रहे हैं भार की बात कर रहे हैं यहां पर तो इनका भार क्या होगा इनसे कम होगा क्योंकि भाई यह इनी पर जीवित हैं अगर इनी पर जीवित हैं तो इनसे तो जादा इनका बेटर नहीं हो सकता ना इनसे जादा इनका बेटर नहीं हो सकता आपको देखने को बिलेगा फिर इससा कह hospitalized होती हो गए कि उनका भार किसी अगर परंड को थे इस सकते हैं कि देखिए फिर युष्तित की तंतर नयागों पास्द को बिलेगा लेकिन बहीं अगर हम लोग जलिये पारिस्तित की की तंत्र में जलिये पारिस्तित की तंतर में पूरेट की यहां पर जो उत्पादक होते हैं इनका आप लोगों को देखने को मिलेगा जो उत्पादक होते हैं इनका जो जैब भार होता है वो कम होता है और इन पर जो निरबर छोटी मचलिया होती है ना जो छोटी मचलिया होती है इनका जैब भार होता है उनसे ज्यादा होता है और इ कैसे हो गई वही तो दिखे ऐसा इसलिए हो जाता यहां पर पाधब पिलबख पाइजाते हैं इनकी होती है बहुत तेजी से प्रिजनन क्या होता है बहुत तेजिस होता है जैसे कि अगल इसका एक लाकस ओचiah ना तो यह रात भर में क्या हो जाते हैं इनकी संक्या बहुत तेजी से बढ़ जाती है इनकी संक्या हो जाएगी दस लाग हो जाएगी बहुत तेजी से बढ़ जाते हैं रात भर में दस लाग हो जाएगे फिर इन में से नौ लाग को यह मचलियां खालेंगे फिर से एक लाग को नहीं होती हैं अगर सोचो चोटी मचलिया इसमें नहीं होती तो 204 एक समय ऐसा आता कि प्लबगों की संग्या इतनी हो जाती कि पूरे परिष्ट की तंतर में सर्फ पलबग रहते जलीय परी तंतर के हो जाता इसी वजह से जो चेन है ना यह नहीं होनी चाहिए बनना क्या हो जाएगा सब कुछ समझे इसी तरह से उर्जा प्रामिट होता है उर्जा प्रामिट किसी का भी हो किसी का भी उर्जा प्रामिट हो चाहें इस्तलिय परितंतर चाहें जलिये परितंतर चाहें कहीं के भी परितंतर की बाद कर लिए उर्जा प्रामिट या फिर उत्पादकता प्रामिट होता है सद तो यह चीज आम लोगो ध्यान रखनी है थोड़ी सी देखिए तो यह चीज मैंने आपको बदाया है तो देखिए आम लोग यहां पर इसको ध्यान रख सकते हैं चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अगर हम बात करें खादर स्रंकला में अगर प्रदूशक चले है तो देखिए प्रदूशक चले जाए प्रदूशक होता क्या है आंके प्रदूशक वोग चीजह है अगर हमारे सरीर में कोई ऐसा पधर चला जाए और बो डिग्रेडेबल नाँ हो नॉन्दिग्रेडेबल हो मतलब निमनिकरित नाँ हो उसका अफजर भश बईसा का बई प्रदूशक होते हैं यह दो रूपों में गती में दो प्रिक्रियाएं होती है एक जैब संचैन होता है एक जैब आबर्दन होता है तो चलिए हम लोग देख लेते हैं दोनों को देखिए जैब संचैन होता है कि जो प्रदूशक होते हैं खाद सरंखला में प्रात्मिक जीब में ही उनका सांदरन होता है तो इसको बोलते हैं जैब संचयन बोलते हैं लेकिन अगर हम बात करें जैब आबर्धन की तो आपको देखने को मिलेगा जो प्रिदूसक होते हैं वो एक स्तर से दूसरे स्तर में ट्रांस्पर होते रहते हैं और अंतिम भुक्ता के अंदर उसका सांदरन बढ़ जाता है इसको बोलते हैं जैब आबर्धन बोलते हैं तो देखे दोनों के ध्यान रखिएगा एक होता है जैब संचयन जैब संचयन होता है वो खादर स्रंकला का जो प्रात्मिक जीब होगा उसी के अंदर उसका सांदरन होगा प्रात्मिक जीब होगा उसी के अंदर उसका सांदरन होगा आगे वो क्या होगा ट्रांसपर नहीं होगा तो इसको जैब संचैन बोलेंगे जैब आबरदन क्या होता है जो प्रदूशन है वो प्रदूशक है वो एक एक जीब से दूसरे ज मातरा में होगा मानते हैं इसके अंदर दो ग्राम क्या है यह प्रदूशक पाया जाएगा अब इस बकरी को जो खाएगा सेर यह से थोड़ा सा ऐसा ही बन गया मान लीजिए सेर है तो इसके अंदर क्या है चार ग्राम क्या होगा प्रदूशक पाया जाएगा तो प्रदूशक है इसका सांदर सबस्यादा किसके अंदर होता है उच्च उपबोगताओं के अंदर होता है इसी बज़े से जो लोग साका हरी चीजे खाते हैं वो लोग उन लोगों के अंदर प्रदूशुकों की संख्या कम होती है ऐसा नहीं उनके अंदर प्रदूशुक नहीं होगा होगा कम होगा लेकिन जो मासाहरी होते हैं उनके अंदर प्रदूसुकों की संख्या जादा हो जाती है इसलिए मासाहरी लोग जो होते हैं बोलते हैं कि इससे समस्या उत्पन होती तो एक समस्या कारण ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा मासाहरीों के सरीर में प्रदूसुक सब्सक्राइब तर्म सब्सक्राइब दोले सोले हमारे बनते हैं तो यह चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी तो देखे इस तरह से ही जो यह कहां से एनर्जी आई तो देखे एक तरह से अभी हम आपको बताएं सौर उर्जा है वो कंवर्ड हुई जैबरसाइनिक उर्जा में पौधों ने क्या किया प्रका के अंदर ही क्या चला जाएंगा जो कार्विनिक पदाअइगा कया उर्जा चला जाएगा तो बक्री क्या हो जाएगी खाभ पीक और नोटी टाजी ओगी हैwriting आपको देखने को मिलेगा कि पादपो के अंदर से जटिल कार्बनिक पदार्त किसके अंदर आ गया बकरी के अंदर आ गया बकरी की क्या बन गया डोले सोले बन गया अब ये डोले सोले वाली बकरी को सेर ने खा लिया अब सेर ने खा गर के अपने अंदर कार्बनिक पदार्तों को लिया तो इसके भी क्य अधर्त हैं इनका उपियोग फिर से पौधे कर लेंगे और पौधिक और नीखियो कर तो यहीं पूल होता है इसे को फूल circuit होता है यह बड़ा होता है, मंद होता है. इसमें आप लोगों देखने को मिलेगा कि यहां पर अजैबिक पूल का निर्माड होता है इसके माध्यें लेकिन अगर हम लोग बात करे़ें देखिए चकरिये पूल की, साइकल पूल की बात करें, यह छोटा होता है और ज्यादा सक्र यह देखने को मिलेगा यह बाता बरन और प्राडियों के बीच में होता है यह जीज़ आप लोगो देखने को मिलेगे जैसे देखिए अगर हम बात करें चक्र के प्रकार के एक होता है एक होता है अबसाधी चक्र होता है गैसी चक्र क्या होता है गैसी चक्र के सामिल किया जाते है वह अबसाधि के अंतरगता अग्ट आ गत आते हैं तो इसमने देखिए भंथारन है बायु और उसके समुद्र अप लोगों का इनका सांद्र देखने को मिलेगा वहीं अब लोगों को मिलेगा कि अबसाधि चक्रण की बात करें तो इसमने implied कैलसियम, फॉस्पोर, सल्फर, आईरेन, चक्राब लोगों देखने को मिलेंगे ये भूबटल पर इनका भंडारन होता है देखे जैसे अगर हम बात करें जल चक्र की बात करें तो जल चक्र है जीवों के अंदर जीवों के अंदर सतर प्रतिसत भागे हैं हम लोगों के अंदर जल से ही बना हुआ है हमारा जो सरीर है वो सतर प्रतिसत किस्से बना हुआ है जल से ही बना हुआ है परी तंतर में संरचना और जो कार प्रनाली है वो जल चक्र पर ही निर्वर करती है अगर हम लोग बात करें कि जल और अन तत्वो के चक्रण पर ये निर्भर करता है पारिस्तित की तंत्र का चक्र आप लोग देखने को में लेगा देखे अगर हम बात करें जो ये जल होता है एक तरह से परिभान का और बिलायक का कार रिपी करता है पोसक तत्व को एक जगे से दूसरे जगे रिपी ले लोग 110 प्रिप्र कैसे होता है प्र मजी परंशन करते हैं जिसको बोलते हैं तो देखे बैपुरेशन सहो पर एपस का प्रासिट होता है जल होता है ब सक्रुक्श के दवौराइशें कर दौरा जल होता है बास में बासिएadem बायू मंड़ल में चला जाता है बायू मंडल में बरसा के मद्यम से सतय पर आ जाता है जल तरह कर बात करें तो देखिया बायू मंडल में बायू मंडलme भाता है बहुत जादा मैत पोड़े बहले हमारे बायू मंडल में कार्बन की मातरा है वो नैट्रोजोन और अक्सीजन से कम पाई जाती है लेकिन इसका अलग महत्व है इसका बहुत जादा महत्व देखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करें कि यहां पर जो पौदे होते हैं वो कार्बन डाई ऑक्साइड का उप्योग करते हैं इसी कार्बन डाई ऑक्साइड का उप्योग करके अपना भोजन बनाते हैं अगर कार्बन डाई ऑक्साइड ही ना हो तो पौदे अपना भोजन नहीं बना पाएंगे पौदे अगर भोजन नहीं बनाएंगे तो पौद इसी कार्बन का उप्योग करके वो कार्बो हाइड्रेट का निर्माड करते हैं। कार्बो हाइडरेट आप लोगों देखने को मिलेगा बाद में कोईला तेल डियने के रूप में आप लोगों देखने को मिलेगा जैब और कार्बनिक पधार्तों के रूप में बदल जाती है बदल जाती है और आप लोगों देखने को मिलेगा कि देखे कार्बन का कुछ इस होता है वो दिर्ग काली चक्र में प्रभेस कर जाता है इसको आप बिगटित योगी को की रूप में आप लोग देखने को बहुत लंबे समय तक उस चक्र में फस जाता है तो उसको बोलते हैं अगर हम लोग बात करें यह जो कार्बन चक्र की तो देखे कार्बन इसको पौधयने लिया पौधयने लिया और प्रस देखने को मिलेगा जीव के अंदर चला गया जीव ने क्या हुआ कार्बन डैयोकसाइट है औक्सिजन लिया जीव carbon dioxide को छोड़ दिया अब आपको देखने को मिलेगा यह carbon dioxide इसने दा गया की अब गटन की प्रग्रिया हुई इसके मादा हमसे भी carbon dioxide सार्जिट होता है और इसने जल के साथ क्रिया करके carbonic अम्ल का नयर्मणगे लिया carbonic अम्ल फिरसे नीचे आगी आप लोगो को देखने को मिलेगा तो यह जो चक्र है यह निरंतर से चलता रहता है चलता रहता है तो करते चक्र की कर सकते हैं नहीं पौधे हैं डाइट Siya ещё आई डाइड़ मंडल नाइट्रोजन पाई जाते हैं नाइट्रोजन जादा पाई जाने के बावजूद भी डारिक्ट हम इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं यह बहुत ज़्यादा महत्पोड है क्योंकि प्रोटीन के निर्माण के लिए इसकी आवसकता पड़ती है क्योंकि 16% जो प्रोटीन है वो नाइट्रोजन से ही निर्मित हो देखिए अगर हम बात करें कि नाइट्रोजन कैसे मिला मतलब नाइट्रोजन जीबों के अंदर कैसे आता है तो जो पेड़ पौधे होते हैं वो नाइट्रोजन लेते लेकिन वो डारिक्ट नहीं ले सकते तो देखिए इन पेड़ों की जड़ों के पास में एक प्लीके क्षिक नाइट्रोजन को एक करते हैं सोरस में परिवर्तित होती हैं जैबिक नाइट्रोजन में परवर्तित होने के लिए देखिए यहाँ पर नाइट्रोजन इस्तरी गरण होता है नाइट्रोजन इस्तरी गरण में आप लोगों को देखने को मिलेगा कुछ बैक्टेरिया होते हैं जैसे कि धान में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि साइनो बैक्टेरिया होता है जो यह साइनो बैक्टेरिया ह यह क्या करता है नाइट्रोजन को नाइट्रोजन का एक तरह से इस्तिरी गरण करता है इसी तरह से जो दलहनी जो फसले होती है दाल बाली जो फसले होती है उनके जड़ो में राइबोजियम नामक जिबाडू रहता है यही राइबोजियम नामक जिबाडू सर बॉइस नहीं आ रही है एक सेकेंड बॉइस नहीं आ रही है क्या हम लोगों के लिए हेलो नहीं बॉइस तो आ रही होगी हम लोगों के लिए बॉइस आ रही है क्या एक पर बताएगा बॉइस तो आ रही होगी देखिए हमारे दर से तो कोई समस्या नहीं है आप लोग बताएगा एक बार रेपलाई करिए जल्दी से एक मिनट में देख लेता हूँ जल्दी से रेपलाई करिए हम लोग बॉइस आ रही है क्या आ रही है ओके देखिए आपके दर कोई प्रॉब्लम है बॉइस इदर आ रही है देखिए हमारे दर भी हमने चेक किया आ रही है ओके ठीक है ठीक है आप उनके दर कोई प्राब्लम होगी आप एक बार चेक कर लेज़ेगा अपने मोबाइल देखे अगर हम लोग बात करें यहां पर देखे अगर नाइट्रोजन गैस है पहले उसका इस्तरी करण होता है जैसे कि धान का जो खेत होता है उसमें साइनो बैक्टेर क्या करता है नाइट्रोजन का इसी तरह से दल्हनी जो फसले होती है उनके अंदर राइवोजीम नाम की जिबाड़ू पाए जाता है और यहीं में बदलता है लेखे पार आमोनियम में बदलता है तो इसको आमोनिया करन बोलते हैं आप लोग देखने को मिलेगा Ammonia करणन जो process होता है उसके माध्यम से आप देखे आप लोग देखने को मिलेगा यह ammonia है इसका nitrogen होता है मतलब nitrogen में क्या होता है जो ammonia होता है NH4 होता है यह Convert हो जाता है Nitrate यह फिर Nitrite में Convert हो जाता है ओके NH3 यह फिर N02 में Convert हो जाता है तो चीज़ दूरोग देखने को बिलेगी फिर देखिए यहां पर भी नाइटिर करन के प्रॉसरेटर के माध्यम से फिर से नाइट्रोजन गाज से और फिर देखिए जो अमोनिया है वो नाइट्रेट या फिर नाइट्राइट में एक अनबड हो जाता है तो इस तरह से आप लोग इसको देख सकते हैं मतलब यह भी किसके माद्धियों के माद्धियम से होता है इसी तरह से ऑक्सिजन चक्र वह बहुत सिंपल ऑक्सिजन चक् प्रेखने को भी लेगा जो स्ल्फर ऑप्री और ऑप्रोपों में बाया जाता है कार्बनिक रूप में जैसे की कोईला तेल पीट के रूप में बात करें तो आपको पाई-्राइट हो गया और साथ में जो सल्फर की जो चट्टाने हो गई उसके अंदर सल्फर ही जादा मत् सथार्ट हूं होता है तभ और देखे इन ऐक्ठेरों चंए-बक्षाफ्ण होता है तब यहां से सव फर मुक्त हो जाता है क्थी सभड़ की देखा है और आपको देखने को मिलेगा परितन्र में इस तरह से सटलाजाटा अगर हम लोग बात करें दीखें जो sulphur है sulphur dioxide है sulphur dioxide जल के साथ क्रिया करती है तो यहां पर अमल का निर्माड करती है ह2SO4 का निर्माड करती है इसी तरह से अगर हम बात करें sulphur का जब bigotan होता है तो दीखें बिगटन है वो दो रूपों में हो सकता है या फिर आवाई बीए दसाओं में हो सकता है मतलब बायू की उपस्तती में हो सकता है या फिर बायू की अनुपस्तती में हो सकता है बायू की उपस्तती में होता है वो आपको देखने को मिलेगा कबको के द्वारा अनुपस्तती में होता है तो जिबाड़ों के द्वारा होत करते हैं और फिर इसका संग्रहन अंदर कर लेड dissolved और इसी पादब का फिर अन झीउम Site अंदर के अपने अंदर ले आते हैं तो इस तरह से आप लोग देखने को मिलेगा कि Sulfur का चक्र हो चक्र है वह पूरा होता है यह कर आप पर हम पहु आपयोग कर लेते हैं पोडों पोड़ों के अंदर ये फॉस्पेड अपयोग करते हुए जो पाधप होते हैं प्रोटीन के निर्माडर लेते हैंupid नंदराथ इसको अपने लिए ज़िए भू दिहान रखना है अब दिखिए थह अ supportive से मिट्टी में मिल जाता है और हलके हलके रिसा होगर के समुद्र में चला जाता है तो हमें फिर से जरूत पड़ेगी ना नया फास्फोरस की तो नया फास्फोरस क्या होता है फिर से चट्टानों और मिट्टी में से नया फास्फोरस है वो हलके हलके लिकाला जाता है वो फिर से परी तंतर में आ जाता है, यानि कि परी तंतर का जो फास्फोरस है, वो हलके हलके समुद्रों में चला जाता है, कहां चला जाता है, समुद्रों में चला जाता है, यानि कि समुद्री पारिसित की तंतर में चला जाता है, इस प्रकार से समुद्री पारिसित की तंत इस समा योजन है इसमें की टोपिक आप लोगों को देखने को मिलिगा दीफियं इंपोर्टेंटेंट जीज आपको ईपसे साश्टेनिबेपांट एक बरूब पहला है नो नो पॉबर्टी मतलब गरीबी नहीं होनी चाहिए पॉबर्टी नहीं हो कोई लोगों के पाइसा आएगा गरीब इंसान पाइसा आएगा सबसे पहले पेड़ भरेगा तो जीरो हंगर नेक्स दिया रखा है इसमें टार्गेट है कि भाई देश के अंदर कोई खुमरी नहीं होनी चाहिए तीसरा है अगर इंसान अच्छे से खाएगा पिएगा तो वो क्या रहेगा है रखे गई है अगर देखिये वह स्वस्त रहेगा तो स्वस्त में ही सरस्वति कबास होता है अगला आपको देखने को मिलेगा चौते नंबर पेसी वज़े से quality education दे देखिए जब education आएगी तो हम समानता की बात करेंगे भाया education देंगे तो लड़का लड़की क्या होंगे एक दूसरे अपने अधिकारों की मांग करेंगे हम दोनों कि यह समान है उनको भी पता चलेगा तो gender equality आईगी आप लोगों को देखने को मिलेगा तो इस तरह से पांच आप लोगों को देखने को मिलेगा affordable and clean energy देखे affordable का मतलब है कि भाया चमता के अनुरूप होनी चाहिए मतलब हम बहन कर सके ऐसे नहीं है कि घर में बिजली पहुंचा दी गई है लेकिन वह बिजली इतनी जादा मैंगी है पचास रुपई यूनिट तो उसको भूबग ना क कि 15 अनुरूबर पर देखने को मिलेगा दसमें नंबर पर है रिडियोस इस लिविभाज नंबर पर को सथम करने के अनुबग किया और सथो धींबलpse कि इसकी पार्ड़ नंबर बश्पोंद डिटी रिसप्रेसीड हमिया करें और साथ में उत्पादन भी करें इसी तरह से तेरवे नंबर पर क्लाइमेट एक्सने इस चीज को आप लोगो ध्यान रख लेना है और चौदमे नंबर पर है लाइफ इन बिलो बाटर है पंदर में नंबर पर है लाइफ ऑन लेंड आप लोगो देखने को मिलेगा मतलब इस तलोग पर ज पर क्या है सतरवे नंबर पर पार्टनर से पर तो यह जीज़ा हम लोगों देखने को बिलेगी चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसको दिखें अगर हम लोग बात करें यह दिखें मेंस का टॉपिक हम लोगों को मिलेगा दीखें यहां पर मैंने आप लोगों के लिए कुछ बताया है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मेंस का टॉपिक है यह ज्यादा तर तो प्राकरतिक बनस्पतियों के विकास को प्रभावित करने वाले जो प्राकरतिक बनस्पति होती हैं उसके विकास को प्रभावित करने में वाले जो कारख है जैसे की जल्बाईू एक बहुत महत्पूर कारख देख देखने को बलेगा जैसे कि आप मान बषब को देखने को देखने को ताप मान अशलㄱ ग्रण की प्रिक्रिया, सौरूर्जा की मात्रा, ओके इससे बिद्षास म хватी का वितरन होता है, जैसे कि आप लोह जानते हैं, जैसे तापमान जहां पर जादा होगा, तापमान जादा होगा, बहां जया बिपित ज시죠, पाई जाएगी, साथ में ब्रक्ष हैं वो कठोर पाई जाएगे, लेकिन जब बिविता तभी जादा पाई जाएगी, जब तापमान के साथ में बरसा भी जादा होगी, तो आप लोगों देखने को मिलेगा कि बरसा की मातरा भी जहां बरसा जादा होती है, बरक्ष हैं बहां बात करें उचाई की उचाई की में उचाई बढ़ने के साथ में इस तल सरूपिया विस्सताओं में परिवर्टा ना नहीं लगता है जैसे कि आप परबत उपर जाएंगे हमारी हमाले चेतर में नीचे से उपर जाएंगे तो आप लोगों के लिए सभी परकार की बनस्पती यहां पर आप लोगों को सदावार बन भी देखने को मिलेंगे आप लोगों के लिए पढ़पाती बन भी देखने को मिलेंगे संकुधारी बन भी देखने को मिलेंगे टैंग टैंग और टूडला प्रिकार की बनस्पती भी देखने को मिलेगी तो इस प्रिकार से आप उचा जिसे तोने लगाई एक के बाद में प्रकास संस्लेसे की प्रकरिया बंद होने लगती है तो देखिए समानता की प्रकास संसलेसी की प्रकरिया है 55 35 डिग्री से तापमान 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 35 डिग्री से ता आती है ब्रक्च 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 वह सूखने लगते हैं तो यह चीज़ आप लोग देखने को मिलेंक अगर हम लोग बात करें यहाँ पर प्रिकासस तंस लेसर की प्रिक्रिया जो है अगर वह कम होगी तो आप लोग को देखने को मीलेगा अगर आप निमनक चांसों से अगर आप लोग निंव्रक्श की उछट्ट्चीवंदिये छेत्रों में रहते हैं तो बहां लगडियां कठोर पाय जते हैं कितनी कठोर लखडियां पाई जती है तो यह चीज है ध्यान रखेएगह थोड़ा सथा अगर हम लोग बात करें बर्सा की मातरा, देखें जैसे जैसे बर्सा की मातरा कम होती चली जाती है, बैसे बैसे बनस्पतियों की सघंता कम होती चली जाती है, इसी वज़े से आप लोग देखिएगा मरुस्तलिय चेतरों में, जब आप अधिक बर्सा वाले चेतरों से मरुस जैखे जाएगी इसी वज़ेसे अगर आपंढ चेत्रों से अगर आप लोग घास चेत्रों में जाएंगे था गॉली और चैत्र dialogues शेत्र साथ के मैदान की और आप लोगों को देखने को बिलेखा जैब जाधा कम हो जाती बैसे आप लोग 30 सुस्क छित्रों में चले जाएंगे तो बहां पर बिवित्ता और जादा कम हो जाती है तो यह चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगी ओके देखिए अगर हम बात करें समानता आप लोग को देखने को मिलेगा जहां 200 सेंटी मिटर से बैसे इधर भी आप लोग को देखने को मिलेगा जहां पर इधर भी आप लोग को देखने को मिलेगा लेकिन समानता अगर आप लोग देखेंगे कि इधर जो बारिस होती है मतलब 200 cm से ले करके और आप लोगों को इधर देखने को मिलेगा लगबक में 80 या 70 cm तक बारिस होती है तो बहाँ पर ब्रक्ष पाई जाते हैं लेकिन जैसे जैसे 100 cm से ले करके मतलब 50 cm तक आप लोगो या फिर 25 cm तक जब आप जाएंगे तो बहाँ पर घास जादा देखने को मिलती है अब जैसे जैसे इसके 25 cm से जहां कम बारिस होती है बहाँ पर घास की जगे पर कटीली ज़डियां होने लगती है तो एक समान आपको कंडिसन देखने को मिलेगी लेकिन क्लाइमेट लॉजी में हम आप लोग के लिए चीज पढ़ा दिये थे बहुत अच्छे से तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं यह बाला मैप क्लाइमेट लॉजी में देखिएगा यहां पर दुबारा से नहीं पढ़ाएंगे बना लेक्सर क्या हो जाएगा सूर्गी नौले यहां पर बस्वतिये चैंट्र आप लोग को देखने को मिलेगा जैसे कि 0 होता है जया बेखो जादा होता है ज चांटी चाल जाती है इदर kayak इपरदेश में sayin देखेंगे मतलब करन इस वाले बीजन में देखेंगे तो इस वाले रिजन में देखेंगे तो आने पर जो जैब बीवित्ता है मतलब बैसे तो साइवेरियन चेत्र इसकी जैब बीवित्ता है उस सबसे जादा कम पाई जाती है सबसे जादा जैब बीवित्ता कम पाई जाती है मतलब जो बनिये जल पायू जहां पर पाई जाती है बनों के अंदर सबसे कम जैब बीवित् सकते हैं तो आप लोग के लिए आयन बुड़ देखने को मिलेगा रोजबूड देखने को मिलेगा इहाँ अपर बिरक्ष धाये हैं यहाँ वह बहुत उची-चाथ-री के रूप में आप बिरक्ष पाया जाते हैं भूमत सागर से चेत्र में यहां बरसा जादा होती है लेकिन बहीं आम मांसूनी शेतर में चली जाईए तो मांसूनी शेतर में आप लोग जाएंगे इसकी अपिक्छा थोड़ी से कम बिरक्षा देखने को बिलेगे जब विविता थोड़ी से कम होती है यहाँ पर साल हो गया, सैंडल बुड हो गया टेक हो गया, बैम्बो हो गया, बबूल हो गया नीम हो गया, इस परकार के परच पाए जाते मानसुनी जल्वायू परदेस में, यह चीन तुल जलवायू है देखें चीन तूल जल्वायू, और इधर आप लोगो के लिए मिश्रित बनस्पती पाये जाती है सब्सक्राइब कि आप लोग ये वाले व्रक्ष पी देखने को बिलेंगे वहीँ अगर हम बात करें इदर साईवेरियन तुल जलबायू प्रदिस में पाइन हो गया चीर हो गया देवदार हो गया इस परकार के ब्रक्च आप लोग को देखने को मिलेंगे अगर हम लोग इधर बात करें इधर ये मरुस्तलिय जलबायू पाई जाती है मरस्तलिय जलबायू पाई जाती हैं, हाँ पर कटीले ब्रक्ष जादा पाई जाते हैं, आप लोगो देखने को मिलेगा, कटीले ब्रक्ष होगे, जैसे नांग फनी हो गया, फरन आप लोगो देखने को मिलेगा, बबूल उबूल के ब्रक्ष भी इदर पाई जाते हैं, जो ज इसदार फलोग की खिटित जादा की जाती है यहां पर बरक्शों की बात करें तो ओक हो गया जैतुन हो गया पाइन हो गया कार्क होगिस प्र करक्स जादा पाई जाते हैं और भूंत तस तापमान भी ज़्यादा रहता है इस वजह से यहाँ पर घास होती है फो कट्टोर होती है लंबी- mellan घास पाई जाती है लेकिन यहँ पर तापमान अप क्षा करिए ठोड़ा कौम होता है बरसा भी ठोड़ी सी अप्षाकी तो यहाँ पर तो घास पाई जाती 100 सेंटीमीटर वारिस होती है यहां पर पच्छे संसेंटीमींटर वारिस होते हैं। इसी तरह से आप लोग इस चेतर में भी आप लोग देख सकते हैं। कोई rocket science वाली बात नहीं देखिए यहां पर आप लोग देख सकते हैं समानता आप जब 0-90 Degree के और जाते हैं तो जह बिबिता है और सगता है उसमें क्या चलिए आतीा नोगती चलिए तो यह चीज़ आम नोग सब्सक्राइब तो चलिए हम नोग थोड़ा सागे बढ़ते हैं यहांपर मैं आतो पार्त को एक चीज़ दिखा दिता हूं यहांप बरसा होती है वो 250 cm से ज्यादा बरसा होती है भारत में जहां जहां पर 250 cm से ज्यादा बारिस होती है बहां पर बन है वो सदा बाहर बन पाए जाते हैं और आप लोग गोग देखने को पहले करें जहां 150 से 200 सेंटिमेटर बारिस होती है बहा पर अर्द पड़ पाती बन पाय जाते हैं उ जारी यहां पर जैसे कि साल हो गया टेक हो बहुत करें जहां लोग भारत में 100-1.1,5 cm बारिस होती है बहां पर आप के लिए शुष्ग बनस्पति देखने को बिलेगी इसी तरह से जहा बारीस है भारत के अंदर साठ से 100 cm बारिस होती है बहां पर आप लोग देखने से अगर हम लोग बात करें यहां पर जहां बारिस है 40-60 cm के बीच में होती है बहां समाना तुल्ल बनस्पति पाई जाती है और इसी तरह से देखने को बिलेगा कि यहां पर जो सघंता और जय बिवित्ता और जय भारे उसमें क्या आने लगती है कमी आने लगती है तो यह चीज़ आप लोगो थोड़ा सा ध्यान रखना है अब देखिए भारत में बरसा का बित्रण आप लोग देख लेंगे तो आप लोग आराम से नगए कि कहां पर किस पर करी बनस्पते हैं यहाँ दसे यहां पर आप लोग बहुत आसांड़ा सकते धार देखिए मतलब 60-100 cm इदर बारी साम लोगों को देखने को मिलेंगे इस रीजर में आप लोग देखेंगे कि देखिए जो बारी से 100-200 cm के गरीब में तो इस तरह से आप लोग थोड़ा सा concept लगाएगा आराम से आप लोग का concept क्लियर हो जाएगा ओके देखिए हमारे भारत में उचे-उचे परवत भी पाय जाते हैं तो देखिए उचाई बढ़ने के साथ भी बनस्पती का बितरण है वो प्रभावित होता है देखिए जैसे आप लोग देखेंगे उचाई तरफ से 900 मेटर की उचाई तक हमारे जहां सदावहर बन पड़पाती बन सवाना बन मरुस्तलिय बन भारत में पाय जाते हैं वैसे हम लोग उचाई बढ़ने के साथ में हम लोग जब जाते हैं उचाई बढ़ती है तो भारत के अंदर आप लोगो देखने को कि लगो देखेंगे हेमाले चेतर में इस प्रकार की अध्यान देख्यों यहां देखिए अगर हम हम बात करें अ दिश्बध के लिख्यों सब्छक estás में जो हमें बनस्पती देखने को मिलेगी एक तो इसकी हाइट कम है परवतों की क्या है हाइट कम देखने को मिलेगी प्राइदीप भारत में जो परवत पड़ते तो इस बज़े से यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा 900 मेटर की उचाही तक यहाँ पर उस्कटी ब परवतिय बन आप लोगों को देखने को मिलेंगे मतलब जैसे कि आप लोग देखेंगे कि इस चेत्र में मिश्रित बन पाई जाते हैं जैसे कि केरल और करनाटक में जो बनों के उधारन आप लोग को देखने को बिलेंगे और जब आप अठारा सो मेटर से उपर चले जाएंगे तो यहां पर आप लोग के लिए समसीतोष्ण बन देखने को बिलेंगे यहां पर टूडला प्रिकार की बनस्पति संकूवधारी बन आप लोग को समानता देखने को नहीं मिलेंगे बहुत ज़्यादा मतलब जो धुर्बिय चेत्रों की एकदम बनस्पति आप लोग को नहीं देखने को मिलेंगे जैसे जैसे आप लोग ऊपर की ओर जाएंगे तो यहां पर बनस्प जैब बिविता है वो कम होती चली जाती है लेकिन बहीं अगर हम लोग बात करें देखिए यहां पर जो संकूधारी बन है वो हमाई हमाले चेत्र में देखने को मिलेंगे क्योंकि हमाले चेत्र है एक तो जीरो डिगरी से यानिकि जो विस्बत रिखा है उससे अधिक दूरी पर भी है और साथ में उसकी हाइट भी ज्याता है क्योंकि उचाई बढ़ने के साथ में तापवान में तेजी से कमी आती है इस बज़े से आप लोगों को देखने को मिलेगा लेकिन अगर हम बात करें देखिए जो हमाले की बात कर लेते हैं एक तो पस्म हिमाले है इधर है पूरव हिमाला ले cuatro आगर पस्म हिमाले की बात करें तो पस्म हिमाले में ऑप लोगों को देखने को मिलेगा छो इधर उश्कटी बन दिये बन पाए जाते है 9 100 मिटर की उचाई तक आप लोगों को मिलेंगे ओके और इसी तर् officials देखेंगे कि देखे इधर क्या है इधर आम लोग के लिए उचाई ज्था देखने को बिलेगे इधर उचाई आप लोग को थोड़ी से कम देखने को बेगी इस चीज का आप लोग ध्यान रखेगा ओके इसी दर ऐसे अगर हम लोग बात करें देखिए यहाँ पर आठारा सो मेटर की उचाई तक 900 से ठारा सो मेटर की उचाई तक यहाँ पर उपोश कटी बन दिये यहाँ पर आदर बन पाई जाते हैं पिर 800 से 2700 मेटर की तो यह चीज आप लोग ध्यान रखेएगा लेकिन देखिए जो पस्सिम हिमाले है न जो पस्सिम हिमाले आप लोग को देखने को मिलेगा तो यहां पर मतलब जो टूंडला प्रिकार की बनस्पती है वो नहीं पाई जाती है यह चीज़ आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं क्योंकि देखिए जैसे जैसे सांसों की और ज्यादा देखने को मिलेगा इधर बर्सा की मात्रा क्या होती ज्यादा होती हो समुद्र के पास देखने को मिलेगा इस पचे से इधर का क्लाइमेट थोड़ा सा अलग पाया जाता है अगर इधर की बात करें तापमान अत्य दिक कम हो जाता है और बर्सा क्या कोगते हैं लोग को जदा देखने को मिलेगा तो निम्क चांसों की ओर क्योंकि यह पास में तो यह भागा क्योंकि यह दो बात करें तो नियुद्ध गें जो心 और के जो हिमाले हैं पस्मृ हिमाले पस्मी हिमाले में आप लोग देखने को मिलेगे इदर तापमान कम होता है बरसा की मातरा भी कम है बरसा की मातरा भी कम है तापमान भी कम है तो इस बज़े से जैब बिवित्ता पस्सिम हिमाले की कम हो जाती है लेकिन उत्तर हिमाले में आप लोग देखिए बरसा की मात्रा क्या है ज्यादा है बहीं अगर हम लोग बात करें कि ताप मान भी अपक्छाक्रित थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलेगा तू इस बज़ेOoh से अगर हम लोग बात करें तो इधर जैब विटता ज्यादा होती है तो यह स्थिज़ आप लोग थोड़ा की बात करें तो यहां पर आद्र उश्ऴ कटि anterior सब्सक्राइब कर लेगे तो देखिए के sólo चीज़ों की चलिए हम लोग बात कर लेते हैं है कि आप देखिए आंप करा देजिए साइंस टेकनोलोजी के हमारे 맞ता स्नोड से नहीं हैं भरना आप लोग करा देते हैं लेकिन साइन्स और टेक्नलोरजी को परिशान नहीं होना है अब लोग बात करें यहां पर जो आदर, वत करोटि बन दीए बन तो जी Om और अर्द सदा वहर बन आते हैं तो लोग को देखने को मिलेगा जहां अल्प मात्रा में मतलब अल्पकालिक सु सु स करें चूंटी होती है बहां पर आप लोग के लिए इस प्रकार के शळावर बन देखने को मिलेगे जहाँ बरसा है 250 cm से ज़ादा होती है आप लोग देखने को मिलेगा कि देखे जो आधरता है वो 77% के करीब में देखने को मिलेगी temperature है 22% के करीब में रहता है ये कहां कहां देखने को मिलेगी देखे जो सदा बाहर बन है अभी वैसे हम बता दिये उपर concept लेकिन फिर भी देखे लिए जैसे कि पस्मी घाट हो गया पस्मी घाट का जो पस्मी ढाले उदर जादा बारिस होती है मांसूनी पबने आती है टकरागर के बारिस जाद अगर आती है सेम एस विस्बत रेखिये चेतर की जो बनस्मती होती है जाए बिवित्ता जादा होना कठोरता जादा होती है ब्रक्चो की लंबाई जादा होती है तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेंगे इनकी सगहनता और इनमें लताएं क्या होती है जादा होती है इनका आर्थिक महत्विसी लिए कम होता है इन में कौन-कौन से बिरक्ष आते हैं जैसे की रोजबुड देखने को मिलेगा मोहगनी देखने को मिलेगा सिंकोना देखने को मिलेगा अबुनस देखने को मिलेगा इसी तरह से बास हो गया ताड हो गया इनकी जो पुलेंगे आप लोग देखने को our soda वहार वन बहुते हैं वहां पर पाई जाते हैं जहाँ पर 200-250 cm के करीम में बर्सा होती है ताप मान है वो 22 degree Celsius ताप मान देखने को मिलेगा उचाई है वो आप लोग को देखने को मिलेगा इनकी इन से कम होती है 30-60 meter की करीम में इन बरक्चों की उचाई देखने को मिलेगी सगनता है फस्ट वाले से कम होती है मतलब सदा वाहर बनों से कम होती है जो अर्द सदा वाहर बने है यह आम लोगो सेमी एबर ग्रीन फॉरेस्ट आम लोगो देखने को मिलेंगे अगर हम लोग बात करें इनकी सगनता होती है उनसे कम होती है इनकी लकड़ियां अच्छी होती हैं इस पज़े से इनका आर्थिक महत्व बढ़ जाता है अगर हम बात करें कहां पाये जाते हैं यह आपको पस्मी घाट में देखने को मिलेंगे में घाले के पठार में देखने को मिलेंगे अंडवान निक बारदीब समू में देखने को मि लेने में कौन कौन से बिरक्षक पाया जाते हैं तो बही सारे सेम लगवक में बिरक्षच niye ऐनी हो गया ऍायज थे यह बाला चेतरी हम बर्सा जादा होती है नौर्थीस्ट रीजन में बर्सा थोड़ी से आप लोग जादा देखने को बलेगी अंडवान निको बार में इस प्रकार के ब्रक्ष देखने को मिलेंगे समझ गया आप लोग बहुत ही सिंपल है अब देखिए हम लोग देखते हैं तो वह मांसून नहीं पढ़ाने वाले दुबारसे क्योंकि रिपीट्ट हो जाएगा और यहां पर बनस्ती हम इतने डीप में पढ़ा देंगे कि बहां पर बढ़ानी क्या बसकता नहीं होगी तो आप लोग बहां पर बहुत ही कम बचेंगे इंडियन जोगरफी में आप लोगों को देखने को मिलेगा उस्ट्रकटी बन दिये जो आद्रपणपाती बन होते हैं आद्रपणपाती बन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर भारत में यह पट्टी बहुत जादा मातरा में पाई जाती है जादा छेतर में बिस्तरित देखने को मिलेगी इसे मानसूनी बनस्पती भी कहा जाता है जो उश्कटी बन दिये आद्र पड़बाती बन होते हैं इनके लिए देखें आप लोगों को देखने को मिलेगा है जहां पर 100 cm से 200 cm बारिस होती है बहां पर इस प्रिकार की परस्पती पाई जाती है इनकी उचाई होती है वो 20-40 मिटर के करीब में इनकी उचाई देखने को मिलेगी ग्रीस मृत्यू के समय अपने पत्ते गिरा देते हैं इसलिए इनको पड़पाती बन बोला जाता है अगर हम बात करें इनकी जो सगंता होती है तो जो सदावाहर बन हम आपको पड़ायते उन दोनों से इनकी सगंता क्या होती है कम होती है इस बज़े से इसका आर्थिक महत्म भी बढ़ जाता है क्योंकि इनकी कटाई बटाई थोड़ी सी आसान हो जाती है अगर हम बात करें कहां पाई जाते हैं तो पस्मिक हट की पूर भी ढाल की और देखने को मिलेगा क्योंकि पूर भी ढाल पर बरसा कम होती है प्राइदीपे भारत में प्राइदीपे भारत में जो पठारी चेतर है बहाँ नौर्थीस्त वाले छेत्र में आप लोग देखने को बिलेगा सिवालिक हिमाले में देखने को बिलेगा सिवालिक हिमाले के जो परवत पद ये भागे उसमें पाई जाता है तराइ और जो भावर वाला च्छेत्र है उसमें भी जो यह वाले ब्रक्ष रहें वो पाईज़ आते हैं। जैसे कि आप लोग यह देख सकते हैं। यहाँ पर ही देखिए करनाटक में चंदन के ब्रक्ष हैं को ज्यादा पाइजाते हैं इसमें कौन-कौन से ब्रक्ष आते हैं जैसे की सागवान का ब्रक्ष हो गया साल चंदन सीसम महुआ आपको हुर्रा देखने को मिलेगा अमलताल देखने को मिलेगी बेंत देखने को मिलेगा कुसुम देखने को मिलेगा सेम अलूमली सब आपको ब हैं देखिए तो यह चीज आप लोग द्याना है कि कहा कहां पर पाई जाते इसी तरह से हम बात करते हैं उश्ककटीवन fortunately की बात करते है तो देखे इस अच्छ पढ़पाती बन होते हैं तो सैंच ऊपर थे आप दोग देखने को मिलेगा आदर पड़ पाती बन थे ये क्या है ये सुस्क पड़ पाती बन है जो स्ञ संट्र से दोसो सेंटी मिडर से बारिस होती है वहां पर आदरपाती बन पाई जाते हैं वहीं सतर से सो सेंटिमेटर के करीब में बारिस होती है बहां सुस्क पढ़पाती बन पाई जाते हैं देखिए इस सुस्क रितू में जो सुस्क रितू होती है जहां पर सुस्क रितू जादा पाई जाती है सुस्क रितू का समय लंबा होता है बहां पर सुस् बिरल होते हैं दूर दूर होते हैं सगंता उनकी कम होती है साथ में घास के मैदान बड़े-बड़े देखने को मिलेगे यहां पर पार्क नूम द्रश्च्व का भी निर्माड करते हैं यह आप लोगों को देखने को मिलेगा इस यह कहां पाई जाते जैसे कि उत्तर तो लुम्भी पाई जाती हैं जैसे कि आप लोग को इसमें ब्रख्टो की बात करें तो तेंदू का ब्रख्च हो गया पलास का ब्रक्च हो गया अमलतास हो गया बेर का पेड़ हो गया थेल इसके अदेमका जिलिए यहां पर थेल्शाओ 2 फ्रयाशा हो घाड कारो, सुशक कटिली जाडियों की बात करें, pemaspetρι की선 जहां 70 cm से कंबारिस होती है, बहाँ पर इस प्रिगर इस ब्रगार की कटिली जअड़ीयां देखने को मिलेगी आप लोग देखने को बिलेगा सुसकता जहाँ जादा होती है बरसा अत्यदी कम होती है इस बज़े से यहाँ पर सघंता और जै बिवित्ता दोनों बहुत कम पाई जाती है यहाँ पर देखिए छोटे ब्रक्चो जाडियों के रूप में देखने को मिलेगा बीच बीच में घास के मैदान भी देखने को मिलेगे जैसे कि बबूल, खेर, खजूर, नीम, खेजड़ी आप लोग देखने को मिलेगा नांग फनी देखने को मिलेगा, कैक्टस आप लोग देखने को मिलेगा इनकी जड़े क्या होती है बहुत लंबी होती है गहराई तक होती है तीन मिटर तक ये उच्छे होते हैं जादा उच्छे आप लोग को नहीं देखने को मिलेंगे अगर हम लोग बात करें कि देखिए ये उत्तर पस्मी भागों में ये पाई जाते हैं और सेहादरी के पबन बीमुखी डाल पर ये पाई जाते हैं तो ये चीज़ देखने को मिलेगा जहां बरसा बरसा बहुत कम मात्रा में होती है इसी तरह से आप लोग को देखने को देखिए जो और ये बनसपती देखें जो शलये मत्ति होती है वह piace को मैंगलोब बन वाली से देखिने को बोड़ेगं दिखने को बन दिए उश्ण कडीभं दिए और उपुस्ट कटीभंदिये जो प्रकारगी बढ़ दिए जाती है इस प्रकार पीसे ने और ज्वार नद मुकिया फिर डेल्टा चेतर देखने को मिलेगा जहां पर यह संदसना हो और साथ में आप लोग देखने को मिलेगा अगर वो चेतर है उश्कटी बंदी चेतरों में पड़ता है तो बहां पर ज्वारिये बनस्पति यान की मैंगलोब चेतर पाए जाता है य यई रिक्रिष्ण नदी के जो डेल्टा चेतर हैं बहां पर मैंगलोब चेतर बहाँ ज़्यदा पाए जलते हैं मैंगलोब बनस्पति ечатर में सुंदर सुंदरी बन बहाँ जदा पन बहाँ जाते ही इसलिए सुन्दरिवन का सबसे बड़ा आप लोगों के लिग के लिए आ आवाला छेतर आप लोगो मैंगलोब बन का छेतर देखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करें हैं आपर अगर हम बात करें हैं आपर देखिए लाब की तो इसके बहुत सारे लाब हैं जो आप लोगो अभी पढ़ने कि अब सकता नहीं है अगर हम बात करें बिस्व का साथ पर परदेश देखने को मिलेगा तो यह चीज है अगर हम लोग बात करें यहां पर परवर्तिय बनस्पति की बात करें तो दिखें जो परवर्तिय बनस्पति है कहां कहां पाई जाती है तो आप लोगों मुख्ता तिन में इसको विभाजित किया जाता है भिंद वाले रीजन देखने को बिलेगा पसमी घाड देखने को बिलेगा तो इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं अगर हम लोग बात करें हैं पर इनकी जो ऊचाई होती है वो 1500 मेटर तक आप लोग की उचाई पर इस प्रिकार की बनस्पती पाई जाती है साथ में उश्कटिवंदी च्छेतर में ये च्छेतर पड़ते हैं अगर हम लोग बात करें केरल करनाटर तमिलनाडू में इस प्रिकार की उचाई वाले जो च्छेतर होते हैं बहां पर इस प्रिकार की जो बनस्पति ये परवर्टी वरस्पति देखने को बिलती है तो आप लोग देख सकते हैं कि देखे यहां पर आब इकसित बनों और जहाडियों की विस्तित घहस के मैदान इन छितरों में देखने को मिलेंगे पंदरा सो मेटर से कम आदर सिटोष्ण बन हैं वो देखने को मिलेंगे देखें इनकी जो सगंता है वो उचाई बढ़ने के साथ में इनकी सगंता है हलकेल के बढ़ती चली जाती है फिर एक सेपरेट उचाई के बाद में इनकी सगंता काम होती चली जाती है अगर हम लोग बात करें यहाँ पर नेल गरी अन्ना मलाई यहाँ पर पालनी की जो पाड बदाए थे आपे हमें और हमें हमने मैप में इसमें डाल दिया है यह चीज हमने यहां पर सेम लिग दिए होगे तो यह चीज हम लोग देखने को पिले कि भारत की घास भूमियों की बात करें तो 12 मासी घास की यहाँ पर 60 पिर जाती है भारत के अंदर पाई जाती है तो उस्ट कटी बंदिये घास की भूमियां भी पाई जाती है उपोस्ट और सीतोस्ट कटी बंदिये घास की भूमियां भी भारत में पा हैं यहां तापमान क्या होता है कि ज्ञादा हो जाते हैं जासे कि पंजाब हो गया उत्तर्प्रदेश हो गया हरियाणा हो गया नौर्थ-बेस्ट वाला रिजन हो गया असम हो गया तो इस reason वे आप लोग के लिए इस प्रिकार की घास के मैदान देखने को मिलेंगे यहां पर पसू पालन जादा किया जाता है मैदानी छेतर जहां पर जाता होता है बहां पर इस प्रिकार की घास को अभिकास जादा होता है अगर हम लोग बात करें भारत में दूसरे प्रकारत के घास के मैदानों की तो उशन एवं सीतोषन कटी बंदी है घास के मैदान आप देखें भारत है वो सीतोषन कटी बंद में तो पढ़ता नहीं है तो सीतोषन कटी बंद घास का मैदान क्यों पाई जाएंगे तो उचाई बढ़ने के साथ में तापमान कम होने लगता है ना तो उचाई बढ़ने के साथ में तापमान कम होने लगता है तो उचाई पर इस परकार की बनस्पति देखने को मिलेगी घास देखने को मिलेगी तो देखिए हिमाले चित्रों में 1000 मीटर से ऊपर आप लोग जैंगे तब बहाँ पर इस प्रिकार के गास के मैदान देखने को मिलेंगे पसमी घहट में आप लोग जब बनिये चित्रों में जैंगे जैसे कि 16 आवन आप लोग को देखने को मिलेंगे तो देख तो दिखिये जो सीतोष्ट कटी Mechan scholar Dwe बरस पती वो परवरतिय चेत्रों में देखने को मिलेगे उस्यकटी बन दिये घास के मैदान आपको मैदानी चेत्रों में देखने को मिलेगे बहीं नदी टटिये घास के मैदान वो कहां देखने को मिलेगे नदीयों के किनारे देखने को मिलेगे जैसे कि उत्तर भारत में ज देखे बन रिपोर्ट यहां पर लगाए हुए है Cलीऊ अभी बन उपर आपको बडा देंगे यह आप लोग देने को मिलेगा है अगर हम लोग बात करें भारत में बनाबरंद के बात करें भारत में बनाबरंद तो देखे बन छेतर आप लोगो दिखने को भी लिखा फॉरेस्ट एरिया फॉरेस्ट एरिया क्या होता है जिस छेतर को बन के रूप में नोट किया गया हो लिखा गया हो अफिस्यल लूप से उसको बोलते हैं बन छेतर बोलते हैं तब माना जाएगा जैसे कि देखिए आप लोग देखने को मिलेगा कि इतना चेतर है मतलब मानते हैं ये दो हेक्टियर भूमी है ये दो हेक्टियर भूमी को लिखा गया है बन के रूपे तो दो हेक्टियर भूमी क्या है बन चेतर कहलाएगी लेकिन इसमें से मानते हैं कि देखिए आप लोग देखने को मिलेगा कि देखिए इसमें से पूरा का पूरा चेत्र है उस पर बन नहीं है सिर्फ 1.5 hectare पर ही क्या है एक तरह से बन है तो माना जाएगा 1.5 hectare भूमी है वो बास्तिविक बनाबरं है मतलब उसको forest cover के नाम से जाना जाएगा forest cover अलग होता है और forest area अलग होता है तो यह चीज़ आप लोगो ध्यान रखना है देखिए जब किसी छेतर को जो राजस्वो होता है राजस्वो बोर्ट के अभी लेखों में उसको note किया जाता है तो आप लोगो देखने को मिलेगा हम बन चेतर का विभाजन कर लेता है बन चेतरों का विभाजन है तीन रूपों में हम कर सकते हैं देखिए आप लोगो देखने को मिलेगा आरक्षिद बन आरक्षिद बन होते हैं जो रिजर्ट forest होते हैं पूर रोप से गौर्मेंट के आंतरगत आते हैं मतलब सर्रक्षच्ट च्छेतर होते हैं बिना अनमति की हाँ पर कोई भी कारण नहीं किया जा सकता इने भारतिय बन अधनियम और राज बन अधनियम के द्वारा सर्रक्षड पराप्त होता है उनके अंतरगत इनको रिजर्व किया जाता है तो यह आरक्षित बन होते हैं दूसरे होते हैं सर्रक्षित बन होते हैं आप लोगों देखने को मिलेगा गौर्मेंट के भिविन अधनियमों के माध्यम से कुछ सीमा तक ही सनरक्षित होते हैं, मतलब इसमें एक तरह से नियंतरन होता है, लेकिन पूर्ड नियंतरन नहीं होता है, इसमें कुछ वो सनरक्षित होते हैं, और बही कारी इसमें किया जा सकते हैं, जिनकी मनाही नहीं है, यानि कि जिन कार्यों की मनाई है वो कार्य च्छेतर में नहीं किया जा सकते हैं पहली और दूसरी सेड़ी के अंतरगत नहीं आता है और आप लोगों देखने को मिलेगा कि इसमें स्वामित अलग अलग होता है मतलब निजी लोगों का भी हो सकता है राज्ज का भी हो सकता है आप लोगों को देखने को मिलेगा तो देखे अन्क्लासिफाइड आप लोग इन तीनों में तो हैं लेकिन इन दोनों कैटेगरी में जिनको सामिल नहीं किया गया है उन्हें थर्ड कैटेगरी में रखते हैं तो यह चीज है देखें यहां पर मैंने कुछ चीज़े बताई थी जैसे यह आप लोग को देख लेनी है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बनों के सरक्षड क के लिए और विक्सित करने के लिए नीतियां बनाएं गई थी आप लोगों देखने को बिलेगा और यहां पर बोला गया था कि 33 पृतिसत भूबा गये उसको बना चादित करने इसके माध्यम से इसको एक तरह से पारदस्ती बनाने की कोशिस की गई और किस प्रिकार से हम बनों का सरक्षड़ नभी गरण कर सकते हैं इस बात पर जोर दिया गया था ओके देखिए अगर हम लोग बात करें देखिए जो यह नीती थी ना इस नीती में कुछ लक्ष रखे गयते इस लक्ष इन लक्षों की अगर हम लोग बात करें तो देखिए आप लोग देखने को पहले का पहला लक्ष तो यही था कि देखिए भारत में 33% भूबाग है वह बन के बन चेतर के अंतरगत आरक्षित हो परियावरण यह स्थिरता और उनका पुनरवास करना भी आ बाड़ सूखे जैसे जो भी प्रागरतिक आपदाई हैं उनके प्रभाव को कम करना समाजिक बानिकी में जन भागिदारी को बढ़ाना महिलाओं की इस्तिती में सुधार करना यह चीज़ें आप लोग देखने को मिलेगा की FSI मतलब भारतिय बंसर्विक्षड आप लोग 2021 में इसको जारी किया अब 2023 में जारी होगा तो यह चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी देखिए इसमें बताएगा कि बन है उसमें ब्रद्दी एवं कमी है उसके संबंद में डेटा को प्रगासित करता है और बताता है कि किस चेतर में वहीं बन चेतर है वो बड़ ड़ाई गई थी याप लोगों को देखनने को मेले अ देखे तो अभी आप लोग बताई चुके हैं आप लोग देखनेको वह ये चीज़ अलो दिहान रखनी है कि सतर नमबर की रिपोर्ट है जो हमारे 2021 में इसको रिलीस किया गया था ए समस्मक्तम बास और साथ में बन कार्बन स्टॉक है उसको भी दिखाया गया देखिए इसमें कुछ नई चीज़े भी एड़ की गई इसमें एक नई चीज़े एड़ की गई टाइगर रिजर्ब और देखिए आप लोग देखने को वह लेगा कोरिडे और चेतर है यहां पर बन चेतर बन फोरिस्ट कवर कितना है उसको भी इसमें एड़ किya गया उसका भी मुल्यांकन किया गया और दसकिये परिवर्तन को भी इसमें दर्साय किया तो दिखिए इसमें एक नई चीज़ा एड़ की गई यह धिहान रखना है ताइगर रिजर्ब और कोरिडे चेतर में जो कोरिड चापरण की बात करें तो भारत में इसके अनुसार 24% क्या है भारत के अंदर अप लोग मोर्य की लिए बन और छृब नकर या लोग को तो गया का 0.28 पृत्फशर अब लोग को धिया नगा और हमारा देखें है कि यहां पर जो forest cover है वो आप लोगों के लिए 27 नहीं यहां पर 21 होगा यह थोड़ा सा correction कर लिजेगा यह यहां पर 21 सामलव 21 साथ एक प्रतीसत होगा इसको थोड़ा सा चेंज कर लिजे मैंने 27 लिखती है गलती से दिखिए 21 साथ एक प्रतीसत आप हम लोग देखने को मिलेगा यानि कि हमारा forest cover भी बड़ा है और जो हमारा tree cover है वो भी बड़ा है आप लोगों को देखने को मिलेगा तो यह 2.91 प्रतीसत है वह आपको tree cover देखने को मिलेगा यह भी हमारे क्या है बड़ा है कोई आपको rocket science वाली चीज़ नहीं देखने को अंदर की तुल्ला में बहार वाले चित्रों में बनों में ज्यादा ब्रत्धियां लोगों को देखने को मिलेगी बनों के आंतरिक भाग की तुल्ला में बहारी भागों में बहारी चित्रों में ज्यादा ब्रत्धियां आप लोगों को स्चारा छेटर बड़ा है लेकिन पहाड़ी चेतरों में हमारा बन-चेतर गटा है पहाड जैसे कि नाप Wha- चेतर वाला रिज्ञ ? जन जाती चेत्र है वह भी पहाड़ी चेत्रों में इंक्त पहाड़ी चेत्रों में धिकान साथ भी तो जody呢 छेतर में हराज दिखाई देगा कमी दिखाई देगी तो अमों को दिखान रखना है अगर हम बहीं हिंगें मा बढ़ा है बहु utilizz कितना बड़ा है उसको याद रखने क्याब सकता नहीं पसंता निएं कारबन स्टॉख के वो भी हमारा जाए 68 भीनत देखने को मिलेगी धास के जंगल है उन्में भी व्रत्दी देखने को मिलेगी देखे बास के चेटर आप लोगों देखने को मिलेगी एक दस ्ल prowad में एक दस्मम 40 सब्सक्रां करें यह यह घ्ञंऋब कारें इसको तीन बाड़ने हैं खांध सबकते बन में इनको डिवाइटे के गया तो इसको मध्यम या फिर M가요 बोलते हैं जहांपर जूब्रक्षे में होती में ओडिए हैं और अंगर 10% से कम हो जाए जो ब्रक्षों की जो सगंता है दस प्रतिसत से कम हो जाए तो उसको जाडिया बोल देते हैं इस क्रब बोल देते हैं यह चीज आप लोग देखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करें देखिए देखिए आप लोग देखने को मिलेगा यह चीज है आप लोग यह सबसे ज़्यादा पाई जाते हैं दूसे नमबर पे यह पाई जाते हैं तीसे नमबर पे पाई जाते हैं चौते नमबर पे पाई जाते हैं और दिखे अगर हम बात करें देखे गैर बन जो जो इन किसी में भी सामिल नहीं किया जाते हैं वो गैर बनों के अंतर कर सामिल किया चैनल यहां सी श्यादर कॉन से पाई जाते आते हैं फिर देखने को बिलेंगे तो इस तरह से आप लोगों से कॉस्षान पूचे जाएगे अगर हम बात करें देखिए यहां पर जो डेटा का संगरहन किया गया था वो इस रो और जो प्लानी आप लोगों को गवा कैमपस जो है ना तो इन दोनों के समलित प्रभाव साजह से डेटा है वो रिलीज किया गया है नौर्थीस्ट की अगर हम लोग बात करें तो नौर्थीस्ट में कुल बन साथ में एक हेक्टेयर या फिर उससे जादा भूमी है उसे पन आबरन के अंतरगत रखाजाएगा अगर हम बात करें कैनोपी कैनोपी डेंसीटी क्या होती कैनोपी डेंसीटी आप लोग को तेखने को विलेगा ऐसा भाग जहां पर पेड़ों की सगहनता क्या होती है बहु देखने को भारत में कुल बन आबरण है आपको याद रखनी की आब सकता नहीं है वैसे आप लोग यहां पर देख सकते हैं कितना है तो आप लोग देख सकते हैं कि क्टाइध ही सेहाजार यहन कि साथ लाग 13000 तेखने को मिलेगा बर किलोमीटर अगर हम लोग पैपरंडी से जो फोन पूंछ यहां से है को सphone जाएंगे यहां से कुस्ट नापके पीपर में ज्यादा जाएंगे आप लोगदेखने को मिलेगा अगर हम C ABS क्वम この बन अब रेन में चेत्र फल्ल की ग्रस्टी से सब्सक्षी जणाधत च्हेत्र किस अंडर आता है मध्द पर्देशонец पूंड प्रदेश डेकने को मिलेगा मद्ध पर्देश अंधर पर्देश देखने को मिलेगा, बर्ण देखने को मिलेगा, फिर आप लोगों इन का किरम ज़रूर याद रख लेना है सबस्यादा बनःब्र, चनहीं है प्रphone प्रड को देखने को मिलेगा इसी तरह से गर हम percentage के साफ से बात करें देखे percentage के साफ से बात करें यह तो 6 तरफल के साफ से अगर हम बात करें overall राज्जी का जितना 6 तरफल है उसमें बनू का हिस्सा कितना है उस आधार पर बात करें मतलब percentage के साफ से बात करें तो परतीस्त बाले राज्यों में पर्सन्टेस जदा देखने को 2022 आज तो फाले नमबर तो मिजोरप प्रधिस या वह दूसरे नमबर पर इसे अरूसर नमबर जोजबने च्वाले नम यहmorप नागा लेन्ड आप लोगो देखने को मिंदेगा तो केंदर सासिद प्रद्द्दिसों में अगर ंगर देखें तो कि अंधर सासिद प्रद्दिसों में डिल्ली में सबसे ज़्यादा आप लोगों को चेतर देखने को मिलेगा पिर मॉंबई में ने निगने समय में देखने को मिलेगा तो एधिक कॉंसेप्ट आप लोग देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा सहरों में दिल्ली में सबसे ज़्यादा बंच्छेत्र पाई जाता है दूसरा मॉंबई तीसरा बैंगलूरू ओके तो यह चीज़ आप लोग थोड़ा सा देहां रखना है और इसी तरह से देखिए देखिए इस कि आप लोग को देखने को मिलेगा तब लोग के लिए लक्षदीप सबसे ज़्यादा परसंटेज में बंच्छेत्र सबसे ज़्यादा लक्षदीप में पाई जाता है फिर आप लोग को देखने को मिलेगा कि इधर मतलब जो मिजोरम है वह आप लोग को देखने को मिलेग फिर दूसरे नमबर पर पहले नमबर पर यह हो जाता है फिर दूसरे नमबर पर आप लोग के लिए चाये पर आप लोग होती हो जाता है दूसरे नंबर पर एक वाला मिज॓रं आप लोग को को मिलीगा अ जहता है तीसे नमबर पर लिजा चॉति नंबर पः लोगा की और भी आचल पड़े न तो ये वाला किरम हो जाएगा ऊगे कि अगर अगर सिरिफ राज्यों का पूछा जाता है तो ये वाला किरम रहेगा लेकिन अगर किंद स्रृधीू को एड़ स्ञेła क्या दो जाए क्योंकि देखिए यहां पर लक्षदीप और अंडवान निको बार यहां पर दो एड़ हो जाएंगे एक्स्ट्रा यहां पर एड़ हो जाएंगे तो यह चीज़ आप लोग को ध्यान रख लेना है और कुछ इसमें रोकेट सैंस नहीं है इसी तरह से अगर हम लोग बात करें यहां पर देखिए बन छेतर ब्रद्दी की बात करें अगर देखिए हम बन छेतर ब्रद्दी की बात करें तो देखिए बन छेतर ब्रद्दी है वो सबसे ज़्यादा किदर हुई है तो आप लोग देखने को मेलेग जो इधर वाले राज्यें हैं सब स्यादा बनों में न चेतरों में ब्रदी आंदर क्षेत्र में तरह में हुई है फिर तेलंगानमें धूर्टीष में हुई है फिर जाहरकणड में हुई फिर करनाड़क्ट में और थ्र धहार करना देखने को मिले गहां तो इसके अलाबहें अगर हम लोग बात करें यहां पर ऐसे जहां पर हानी दर्ज की गई घृत जहें वो नौर्थीस्ट वाले राज्य देखने को मिलेंगे जैसे कि अरुनाचल प्रदीश हैं अरुनाचल प्रदीश में सब स्यादा हानी दर्ज की गई है छेत्रफल में अगर हम लोग बात करें दूसरे नंबर पर मड़ीपूर है तीसरे नंबर पर नागा पर चौथे नंबर पर आपको मिजोरम फिर आप लोग लिए में घाले देखने को मिलेगा स्टार्टिंग के आप लोग को ध्यान रख लेने हैं और ज्यादा आप लोग को याद रखने क्या बसकता नहीं है कि इसी तरह से अगर हम बात करें यहां पर विस में सबस्यादा बन चैनका आप लोग बैले लोग यूजो बात करें तो मेंगलोट बन हैं सबस्यादा एसिया में पाई जाता है फिर अफरीका में मैंगलोब बन पाई जाते हैं फिर उत्तर एबं मद्ध अमेरिका में पाई जाते हैं फिर दच्छड अमेरिका में पाई जाते हैं सबसे कम है मैंगलोब बन वो ओसेनिया वाले छेतर में देखने को मिलेंगे अगर हम लोग बात करें मैंगलोब बन की तो मैंगलोब बन है वो आप लोगो के लिए इंडोनेसिया में सबसे ज़्यादा फिर ब्राजिल में फिर नाइजेरिया में फिर मेक्सिको में देखने को मिलेंगे بھارت में बात करें तो بھارت में आप लोग के लिए मैंगलोब बन बन है वो 4992 बर्ध किलोमिटर छेतर में फैले हुए है जहां पर आप लोग देखने को मिलेखा भारत का जो कुल एडिया है उसका 0.15% छेतर में ये मैंगलोब बन फैले हुए है अगर हम बात करें इनमें 17 बर्ग किलोमेटर की इस बार ब्रदी देखने को मिली है मैंगलो ब्रक्च की अगर हम देखिए मैंगलो ब्रक्च की बात करें तो सबसे सरबादिक मैंगलो ब्रक्च कहां पाए जाते हैं चुसर्बादिक मेंगलोब ड्रक्च हैं वह 5 मंगाल में पाई जाते हैं दूसरे नंबर पर गुजराद में पाई ज्र सबसे ज्यादा पर सबसे ज्यादा देखिने को मिलेगा कि यहां और प्रदिश फिर इसके बाद में आप लोग लोग को महारास्त्रा mango को मिलेगा लेकिन देखिए आप लोग देखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करें सबसे जादा देखिए डेंसिटी वाले मतलब सबसे जादा सघन मेंगलोब बन कहां पाई जाते हैं वो पस्य मंगाल में पाई जाते हैं और अगर आपसे पूछा जाए कि इस रिपोर्ट मे इस रिपोर्ट में सबसे ज़्यादा कमी कहां पाई गई है मैंगलो बनों में तो गुजरात में कमी पाई गई है इस बज़े से आप लोगों को ध्यान रखना है गुजरात में ब्रदी नहीं, गुजरात में कमी आई है, इस बज़े से आप लोगों को ध्यान रख लेना है, और पस्यम मंगाल इसलिए ध्यान रखना है, क्योंकि पस्यम मंगाल में सरबाधिक डेंसिटी वाले बन पाए जाते हैं, मतलब मैंगलो बन की हम लोग बात कर रहे होगा, पस्यम मंगाल दूसे नमबर पर जाएगा, ओपन बन है, मैंगलो बन की हम लोग बात कर रहे हैं, तो ौपन सबसे ज़्यादा गुजरात में पाए जाते हैं, पिर पस्यम मंगाल में पाए जाते हैं, फिर आम लोगों को महारास्टरा देखने को मेलेगा, तो यृ चीज आप ध्यान रखना है तो मैं देखिए एक बार इसमें आप लोग कंफ्यूस ना हो तो मैं सारी से एक बार आप लोगो दुबारा से दिखाना चाहता हूं मैंगलोब बन के अगर लोग बात करें तो सबसे जादा मेंगलोब बन कहां पाई जाते हैं फिर गुजरात फिर अंडवानने को बार फिर आम लोग आंदर प्रदिस फिर महारास्ता देखने को बिलेंगे लेकिन अगर बहीं अगर पूछा जाए ओपन बन की बात की जाए तो ओपन बन है ओपन नमबर पर महारास्ता आजाता है सरवादिक ब्रदी कहां दर्ज की है मैंगलोब बनों में तो वो ओडिसा फिर महारास्ता फिर पश्चिम बंगल आप लोगों देखने को बिलेगा तो देखिए थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा इसी तरह से अगर हम बात करें टा चते हैं फिर उसके बाद में इंडॉनेजिया में बाग पाया जाते हैं भारत में अकेले करें 70 падग बहारत के अंदर पाया जाता है अगर हम बात करें क्लरें सम्झोता किया है इसमें भारत एक पक्छ़गार में एक सबचार की दोजार गया authica मतलब 13 Tiger range को select किया गया है बहां पर ताइगर की जो अबादी है उनको टू エक्स करने की बात की गई है और जो टाइगर है इनके सर्टक्षड के लिए टाइगर टाक्स फोर्स का भी गठन किया गया इसकी सिपारिस से एक अपरेल 1973 को की गई ती जो प्रोजट टाइगर उसी ने इसकी एक तरह से सिपारिस की ती अगर हम लोग बात करें बन कबर की बात करें तो सबसे ज़्यादा बन कबर कौन से बाग अभिहारण में देखने को मिलेगा टाइगर रिज़र में देखने को बिलेगा तो इंबर पर आम लोगों के लिए मद्द प्रदेश जो अचान कमार देखने को मिलेगा ओड़ीसा में आपको शिम्ली पाल देखने को मिलेगा एक परसेंटेज आप लोगो याद रखने के आवा सकता नहीं है बस आप लोगो किरम याद रख लेना है सबसे जादा कहां आंदर मद़् मद्द परफ्द फिरौधी सोड़ी सा में मिलेगा करनाटय कालि देक्स अधे56 confrontation देखने को मिलेगा फिर मिजौरा में में आपको नमपा देखने को मिलेगा तो या छेज़ आप लोग द्हान के अगर तो यहां पर 2000 हजार 11-21 के बीच में जहां बन चित्रों में कमी आई है बन चित्रों में कमी आई है मतलब 11-21 के बीच में अगर हम लोग बात करें तो यहां पर बन चित्रों में क्या है एक तरह से कमी दर्ज़ की गई है यह चीज़ आप लोग ध्यान रखेगा अगर हम लोग बात करें ब्रदी दर्साने वाले टाइगर रिजर्व कौन से हैं ब्रदी दर्साने वाले टाइगर रिजर्व कौन से हैं तो आपको जो बक्सा है वो आप लोग देखने को मिलेगा अन्नाम लाई है इंद्रावती देखने को मिलेगा हानी दर्साने वाले सपस्वाइड पाया जाता है और यहां पर क्या है ब्रदी इन्में दर्षाईगी जिन में ब्रदी सबisis Dash हुई हो यह दर लिखे हुए जन टाइगर रिजल्च में इस बार इस रिपोर्ड में कमी दर्षाई गई है वह उबहले हैं तो अगर हम बात करें बैट लेंड की तो देखें आप लोग को देखने को मिलेगा कि देखें बैट लेंड यह भी आप लोग को टाइगर रिजर्व आप लोग को यहां पर देखने को मिलेगा सुन्दर बन एवं कहाना टाइगर रिजर्व है यहां पर सबसे अधिक बैट आगे वह निग्रायनी के बात करें तो भारत में देखिए बंचेतर हैं दस प्रदीसत से अधिक बंचेतर हैं वो इसमें सम्मेदन सील के स्रेडी में रखा जाता हैं मतलब आग से अनौर्थीस्ट राज्यों में अगर हम बात करें यहां पर देखिए संभावनाय जादा हैं किन-किन चेतरों में आग की सम्मावनाय जादा है नौर्थीस्ट में इसके अलावा राज्यों में बात करें तो किस किस में है तो आप लोग एक बार देख लिए मतलब जैसे कि महरास्टा हो गया चत्तिस गड़ हो गया अंदर पर देखने को मिलेगा इधर अगर हम लोग सबसे यॉट करें मिजोरह मोंगे तरपुरा हो गया भी मैघाले फिर मड़ीपुरी आप लोग देखने को मिलेगा तो में आ Always मैं आगग जनी की आध़ेनी से जादा सहब मेज़न से इंशी चतर देखने को मिलेंगे 22चैतर की बात करें तो बांस चेतर की बात करें तो पंदरा मिलियन हेक्टेर चेतर में फैला हुआ है देखिए बांस चेतर हैं वो मिजोरम में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं फिर अनुनाचल परदिस देखने को बिलेगा लेकिन ब्रदी सबसे ज़्यादा दर्ज है वो मद्द परदीस में माहराथ्टर 36 गडा ओब लोग देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा बास्क बनों में कहां बिरत्धी हुई मद्द परद्धेर दूसरे पर मार आस्टर्र मीजोरम वी रेत करbyinus stop हमारा जाहिरत बढ़े गयी सबसे yn ANYपर करदlys चाहांब हां देखने को मिलेगा अरूनाच प्रदेश है यहां पर डेंसिटी जद्धा पईजाते हैं इस वज़े से आप लोग को देखने को बिलेगा बायोम की बात करें तो बायोम है विविन प्रकार के होते हैं अभी हम आपको पता ही थे विविन पारिसित की तंतर होते हैं वो आपस में मिलकर के बायोम का अगर हम लोग बात करें बायोम की तो देखें बायोम है वो बनिये बायोम घास बायोम मरुस्तलिये बायोम टैंगा बायोम टूडला बायोम यह सबी प्रकार के बायोम हो सकते हैं तो यह चीज़ा हम लोग यहां पर देख सकते हैं देखें अगर हम बात करें यहां बायोम क तो बायोम में आप लोग को ऐसा कुछ भी इतना मतलब देखने को नहीं मिलेगा सबसे पहले अगर हम लोग बात करें धुर्बिय बायोम की तो धुर्बिय बायोम में बहां पर तापमान अत्य दिक कम रहता है तापमान अत्य दिक कम रहने के कारण बरफ की मोटी चाधरी ब्रक्ष नहीं पाया जाते हैं लेकिन गिरिश मृतु के समय बहुत अलब समय में यहां पर जो पर्माफ्रोस्ट वह उपर आ जाते पर्माफ्रोस्ट क्या होती है बर्फ की इस्थाई चादर होती है उनके उपर हलकी हलकी मातरा में लाइके नामक जो लाइके इन मौस जैसी गास होती है वो जम आती है से एकर में और उनको खाने के लिए खरगोस्बरगोस आ जाते हैं तो यहां पर ब्रक्षतों नहीं पाई जातें हैं ऐसे कि इन समय वो बहुत ही अल्प होती है और ग्रीस मृतू के समय ही बरफ पिगल जाती है उपर की और नीचे वाली बरफ है वो दिखने लगती है अब देखिए यहां का जो तापमान होता है वो तापमान आप लोगों के लिए बहुत कम देखने को मिलेगा माइनस 35 से आप लोगों को बहुत कम चार सेंटीमेटर काक करीम में बर्सा हो ती है और आप लोगों को मुलेगा आप बर्सा है वह जल के रूप में नहीं वलकी हीम के रूप में बर्सा देखने को मिलेगी बनत्तपती की बात करे तो यहां पर लाइकेन घास पुस्प मास जैसे कुछ बनत्ततिया जम आप लोगो देखने को मिलेंगी देखे इन चेतरों में जैसे की पक्षियां भी पाई जाते हैं जैसे की गूज हो गया क्रेन हो गया हो गया और प्लोचर आप लोग देखने को मिलेगा लार्क टार्न हो गया तो इस तरह से पेंगोई निया इधर पाई जाती है अनकूलन के यहां पर देखिए आप लोग को आप बाल बाल जादा पाइजाते हैं इनमें कलर क्या होता है और सिकारों से बचने में मदद होती है और सीत काल में, हाइबर नीशन में चले जाते हैं, यहाँ की जीब जन्टू जो होते हैं, वह आप लोग को देखने को मिलेंगे सामोहिक विसराम करते हैं, जिस से उर्जा है, वो मिलती रहती है माइगरेट भी कुछ कर जाते हैं प्रबास भी कर जाते हैं इमिगरेशन भी हो जाता है इसी तरह से आपको देखने को मिलेगा टैंगा बायों होता है वो टूंडला के दच्छड में देखने को मिलेगा जाहिर सी वाद है उत्री अमेरिका यूरोप नौर्बे कानाडा स्वेडन फिनलेंड साइवेरिया वाले जो वहता है जाता है यहाँ पर ठंडी और यहाँ ठंडी और नम जलबाईव हे वह पाई जाती है गिरीस में वहाती होती है कम समय के लिए होती है बनस्पती यहाँ पर संकुधरी बन पाई जाते हैं जैसे स्पूस हो गया पाइंट्री हो गया फर्न हो गया लाइकेन मॉस और इस परकार की जो घास बास जो उपर पाई जाती है वो भी इस छितर में आप लोगों को देखने को मिलेगी अगर हम लोग बात करें प्राडी बर्ग की तो यहाँ पर प्राडी बर्ग है जो भी वो भालू भालू सब उपर जो आपने देखे वही सारे कीट पतंग उस सब जीब जनतु उपर वाली की इसमें पाई जाते हैं तो इसमें आप लोगो पढ़ने कितनी आवसकता नहीं है परवर्तिय बायोम की बात करें तो परवर्तिय बायोम हम उपर आम लोग देख चुके हैं परवर्तिय बायोम हम लोग उपर देख चुके हैं वही सेम आप लोग को देखने को मिलेगा परवर्तिय बायोम हम लोग को पढ़ा रहे थे न इसी तरह से अगर हम लोग बात करें कि बनिये बायोम की आप लोग देखने को बंलीगा कि दिखे को संकुधारी बन चीज़े मैं यहांपर देख सकते हैं अगर हम लोग बात करें Turkey बंअगर सी onlar सितो आपर सीटोशन बर्सा बन पाया जाते हैं, सीटोश शदावाहर बन पाया जाते हैं, पढ़ पाती बन पाया जाते हैं, जिसको हम deciduous forest बोलते हैं, देखें, आम लोगों को मिलेगा कि यहाँ जो temperate rain forest होते हैं, यहाँ पर जलबायू क्या होती है ठंडी होती है जैब भीवित तकम देखने को मिलें गी बरसा जादा मातरा में होती है जिससे कोरा धुन्दे आपर जाया रहता है यहाँ पर ब्रक्ष जो होते हैं वो आप लोगों उचे देखने को मिलेंगे अगर हम बात के रहें, यहाँ पर सदावाहर बन के, सीतो सदावाहर बन होते हैं, भूमद्द प्रिकार की जलबायू यहाँ पर पाई जाती है, यहाँ पर आप लोग ब्रक्चों की लंबाई क्या हो जाती है, कम हो जाती है, यहाँ पर ग्रीस्म, जो ग्रीस्म रितू होती है वो सुष्क होती है, सीतरितु होती है, वो नम आप लोगों देखने को मिलेगी, यहाबर ब्रक्च की जो पतियां होती है, वो चौड़ी होती है, साथ में नुकीली देखने को मिलेगी, और आप लोगों देखने को मिलेगी, और आप लोगों देखने को मिलेगा कि जो ब्रक् चल्दी से हो जाती है यहserान चिज्ड़ी परति कह अब रहों उसका । अभी जो पर पाती बन है यहां पर उत्त्री अमेरिका और भी एस्याचिब 7G इलिया में इस प्रगार के पड़ पाती बन पाए जाते हैं तो देखिए यहां की जलबाईू है वह दस से 20 celsius के बीच में देखने को मिलेगा यहां पर देखिए सीथ रितु में ताप मानतेदी कम हो जाता है कारण यहां के ब्रक्ष हैं अपने आपको ठंड से बचाने के लिए सीथ रितु में पत ज्रड़ करते हैं और बर्सा रितु में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखिए यहां पर जो बर्सा है वह 75-150 cm करीमें बर्सा होती तो सीथ रितु में अपनी पत्तियां गिरात आं पर बास बुड देखने को मिलेगा कॉटन बुड देखने को बिलेगा और लाइक और गणे लाईकें सखी इवाल उबल भी तर पाइजाते हैं पताय बड़ के पर बात प्रकार के प्राणी है बों पताये है यहां पर गोंगा होका छोटी चिंपडींग शर्प मतलब मे सla स्वर्थ हम अब लोग देखने को मिलेंगे दिखे यहाँ पर जै बेवित्ता भूंस्या मैं जो इस इसे वाला छेतर होता है बहां पर इस प्रिकार के छोटे-छोटे मतलब छोटे-छोटे जो मतलब घास-बास है लाइकन-वाइकन-मॉस-मॉस है वो पाई जाती है और इसके अलाबा बड़े-बड़े ब्रक्ष भी बहुत जादा मातरा में आप लोगों को इसमें देखने को म मिलेंगे जितने भी है टोटल वो सब देखने को मिलेंगे और इसी दरह से पढ़पाती बन हैं यहां पर 40 मेटर तक यह उच्छे होते हैं जैसे कि देबदार और सारे ब्रक्ष यहां पर आजाते हैं जो आप लोगों के लिए भारत में अभी हम आपको पढ़ाई थे वो सब यहां पर पाई जाते हैं घैंडय बयंड़ सब ए-टू-जैड लिख दिजिए गए यहां पर अगर अगर हम लोग बात करें कि यहां पर उपोष्ट कटी बन दिए चेटर की उपोष्ट कटीवन दिए सब ट्रॉपिकल रेन फॉरिस्ट की बात करें तो बरस बर्स पर अगर हम बात करें तो देखें यहां पर घास का मैधान होता है little तो यहां पर तेज डौडड़ने वाले जीप ज्यादा पा जाते हैं ओके तेज दौनने वाले जीव जाधा पायब जाते हैं और साथ में आप लोग देखने को मिलेगा दूसरे क्या होंगे अपने आपको बचाने के लिए पेड़ बेड़ पे नहीं चड़ सकते कि पेड़ा ही नहीं तो वो दूसरे बिल में रहने वाले जिप पाई जाते होंगे तो बिल में रहने वाले गई तेज दौनने वाले जिप कि आम लोग जेबरा देखिए जैसे आप लोग हिरन देखिए तो उनको आप वो छुप जाते हैं उसी परियावरन जेबरा को देखिए दूर से आप देखेंगे पता ही नहीं कर पाएंगे नील गाय को दूर से देखिए का पता ही नहीं कर पाएंगे वो बहाँ पर ही छुप हैं तो कियों आनपने को अज़िव लको देखने को मिलेक्गा जो ऊपर हम लोग पड़ाई थे जैसे खेजड़ी हो गया कीकर हो गया कुम्टा हो गया बभूर होती और बेड़ी वेड़ी पाιजाता ही दर हमोंबी दर आप लोगे देखने को मिलेगी और मरुस्तलिय चेतरों में जितने जी बूब पाई जाते वह आप लोग देख सकते हैं पेपर में आप लोगों से यह चीज़ें इसे नहीं पूछेगा अगर हम बात करें अनकूलन की तो अनकूलन यहां पर दुबारा से आगया है मतलब जो अभी हम आपको बताएथे अनकूलन करने के लिए क्लिए अपर देखने को मिलेगा तो देखें बिभिन परकार से वह मेकणिजम विक्सित की हैं जिसके मात्यम से वह अपनी जल की मतलब आपूर्दी करते हैं जैसे वह पौधू को खाकर एक अपने जल की आप पूर करके जल है उसकी हरास को कम कर लेते हैं यह आप लोग देखने को मिलेगा कुछ है वो ऐसे मेकनिजम अपनाते हैं जिससे जल की बरबादी नहीं जैसे कि बास्पी करण के माद्यम से जल को बरबाद नहीं होने देते हैं सोसन की क्रिया से सोसन की क्रिया से जल का हरास जादा हो तो सौसन की क्रिया वो इस प्रिकार से मेकनिजम अपना लेते हैं जिससे भाब के माध्यम से पानी बाहर नहीं पता है वो हम आप लोग को पहले भी बता बता चुके हैं यह चीज़ा आप लोग देखने को मिलेंगी मतलब संगनन कर लेते हैं नाक के अंदर ही उतो सरजन जब करते हैं जैसे कि सुसू करते हैं पोटी करते हैं तो उसमें पानी का हरास कम से कम होने देते हैं क्रस्टल के रूप में ठोस रूप में पोटी करते हैं और इसी तरह से यहां पर वो सुसू करते हैं तो आप लोग देखने को भी लेगा यूरिक अमले के रूप में यहां पर तेज दौढना सीख लіते हैं रातों में घुमना सीख लिते हैं रातों में भोझन भोझन ठोड़ते हैं म्रस्तली चीतरों के तो मेकानिजम अपनाते हैं तो ये सारी सीजन आप लोग संदे को मिलेंगी उर्प्रख connection these are कि जर्म तेकर हम देखनीम ये उसके दो कहिने को देखने को निर्मान होता है लकुन है इस से हलके हलके मिर्दा परीच्य étaa निर्मार होता है इस से यह देखें मदर रॉक देखने को मिलेगी इसी से हलके हलके क्या हुआ मिर्दा है वो टूटती फूटती रहती है जिससे हलके हलके मिर्दा का निर्माड होता देंगे चत्टान होती ही वह पहले टूटती है गोलास में गोलास में चोटा बजरी बजरी से चोटा रेत से सीट से चोटा 서 sąd the मिलें रेइड है उपान लोग देखने को बलेगा अगर लोग मिल्डा की बात करें तो दीए मिर्दा है मिर्दा के संगटन एवं सरसना के बात करें तो भिविन आकार के इसमें कड़ पाये जाते हैं इन कड़ों की विवस्ता के आधार पर मिट्टी है मिर्दा है उसकी भी विशिस्ता चेंज हो जाती है जैसे कि अगर हम लोग बात करें जैसे कि अगर हम रोकने की छमता होती है मतलब पानी को रोकने की कितनी छमता है उसके अंदर उसको बोलते हैं पोरोसिटी बोलते हैं सन रदरता बोलते हैं दूसरा आप लोगों को देखने को बिलेगा पारिगमता देखिए पारिगमता जो होती है न वो मिट्टी के ऊपर की परतों से नीचे होता है बही मिर्दा क्या होती है अच्छी होती है दोनों में क्या होना चाहिए जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं देखे जैसे कि आप लोग देखेंगे चीका युक्त मिट्टी होती है जो चीका युक्त मिट्टी होती है यानि कि उसमें कड क्या होंगे छोटे-छ जाता है जिससे आप लोग को देखने को मिलेगा इनकी सन रद्दरता है मतलब पूरो सिटी है वो क्या हो जाती है बढ़ जाती है लेकिन पारीगमता क्या हो जाती कम हो जाती है इसलिए चीका मिट्टी होती है वो आपको देखने को मिलेगा बहुत जल्दी गीली हो जाती है उसमें जल है बहुत जल्दी भर जाता है आप लोगे देखने को बिलेगा मतलब 've संपट टाइप का बन जाताफ हो बहुत जल्दी जल भर जाता है क्योंकि इसकी जो PUROSITY होती है वो जादा होती है बहीं पारिगमता क्या होती है मतलब जल नीचे कम जा पाता है च्छन करके नीचे कम जा पाता है उपर ही उपर जल जादा रहता है अगर बहीं बात करें देखिए जो रेतेली मिर्दा होती है इसमें कडो का आकार क्या होता है बड़ा होता है कडो का आकार बड़ा होता है तो जल आसानी से रिस्ट करके कहां चला जाता है नीचे चला जाता है जल आसानी से रिस्ट करके नीचे चला जाता है यानकि इसकी पारिगमता क्या होती है ज्यादा होती है बहीं अगर हम बात करें इसकी पोरोसिटी क्या होती है वो कम होती है क्योंकि देखें जल है रोकने की छमता कम हो जाती है जल को रोकने की छमता कम हो जाती है तो देखें जल नीचे चला जाएगा बार-बार खेत में इसे चाहिए करने के आपसकता पड़ेग बैसे हिए अगर हम लोग बात करें देखिँ यहां पर जल करके नीचे की परतों में चला जाता जिसे उपर Mirdaha क्या हो जाती हैं सुस्क हो जाती है तो रैति लीए Mirdaha । यह देखने को बिले की जहां इन तीनों का संतुलण पाया जाता है तो इसको हम बोलते दोबड मिर्दा, दोबड मिर्दा इसलिए बहुत ज़दा महत्वोड होती है, किर्सी के लिए बहुत ज़दा अन्कूल देखने को मिलेगी, देखे, मौसम में परिवर्तन के कारण अपक्छन की, अपक्छे की प्रिकरिया होती है, यही मिर्दा का विकास करती है, देखे, आ इस्तानांतरन आप लोगों को देखने को मिलेगा नीचे की और होता है और जल के साथ में पोसकत भी नीचे चाले जाते हैं इसको बोलते हैं हम लीचिंग बोलते हैं निच्छालन की प्रिकरिया जहां पर जादा होती है निच्छालन की प्रिकरिया कहां पर होगी जहां पर ज जल रिस्ट करके नीचे जाएगा जल रिस्ट करके नीचे कहां जादा जाएगा जहां बरसा जादा होगी बरसा कहां जादा होगी जहां आप लोग को देखने को मिलेगा कि मतलब ऐसे चित्रों में बरसा जादा होने से हुमस की मातरा है वो कम हो जाए क्योंकि पोसक तत्पक घुल करके नीचे चले जाएंगे इस बज़े से क्या हो जाएगा आप लोगों को देखने को मिलेगा कि मिर्दा है उसमें पोसक तत्पक हैं उनकी कमें हो जाएगे तो देखिए जलबायू का प्रभाव हमारी मि जाती है जहां सुस्क जलबायू पाई जाती है दोनों में हम लोग देख लेते हैं कि मिर्दा में कौन-कौन से प्रॉसेज होते हैं देखिए जहां आदर जलबायू यानि कि जहां बरसा जादा होती है बासपी करण की तुलना में बरसा की दर क्या होती है जादा होती है बहा प्रथों में जाएगा नीचे की परतों में जाएगा नीचे की परतों में जाएगा तो आपको पता है कि बरसा जाएगा होने से लीचिंग का पॉस्प होगा लीचिंग के प्रॉसिस के माध्यम से जल के साथ घुल करके पोसक तत्बे हैं नीचे चले जाएंगे पोसक तत्बों के साथ में चारिये तत्बे हैं वो भी घुल करके नीचे चले जाएंगे तो इस बज़े के ब्यूत कर्मान पाती होती है चारिता यान कि जहां बरसा जादा देखने को मिलेगी बहां मिर्दा की चारिता कम देखने को मिलेगी बहीं अगर हम दूसरी तरह बात करें और देखें दूसरी चीज़ आप लोगो देखने को मिलेगी देखें जहां तापमान जादा होगा बहांग अमलो के विगटण की धर भी जादा होगी, अमलो के विगटण की धर जादा होगी, तो अमलता में कैंए, कमी आएगी, तो इसी बजह से, जब आप 0 degree से 90 degree की और जाते हैं, या फिर आप JP जाते हैं मैदानी शितर से पर्वद्य शितरों में में भरती आती हैं, तो त तो अमलिता है वो बढ़ती चली जाती है क्या बढ़ती चली जाती क्योंकि तापमान के कम होने से अमलों के बिगटन का दर कम हो जाता है तो यह चीज़ आप लोग देख सकते हैं बहीं अगर हम लोग बात करें जो सुस्क और सुस्क और अर्द सुस्क यहां पर आदर नहीं है यहां पर अर्द सुस्क लिख लिजएगा यहां पर सुस्क और अर्द सुस्क चेत्रों में देखिए सुस्क और अर्द सुस्क जो जलबायू चेत्र होता है बहां जैसे कि मरस्तलिये चेत्र आप लोग को देखने को मिलेगा तो देखिए जहां बरसा की तुलना में बासपी करण की प्रिकरिया जादा होती है बहाँ पर आप लोग देखने को बिल जैसे बहाँ पर ब्रक्च और गहास के चेतर देखने को बिलेंगे या फिर केवल गहास के मैदान देखने को बिलेंगे देखिए यहां पर अगर हम लोग बात करें अगर यहां पर हम लोग बात करें तो यहां पर बासपी करण की प्रिक्रिया होगी बासपी करण की प्रिक्रिया के माद्यम से जल बासप है मिर्दा की नीचे की परतों से जल बासप है वो उपर आएगा अब जल है नीचे से उपर आएगा तो अपने साथ आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर चारीय तत्ब थे चारीय तत्बों को खीच करके उपर लेकर के आएगा तो इस बज़े से मरुस्तलिय चेत्रों में या फिर सुस्क छेतरों की मिर्दा होती है वो आपको छारिये देखने को मिलेगी यहां पर कौन सा प्रोसेस होता है capillary process होता है capillary process के माद्धिम से मतलब capillary process होता है वो gravity होती है उसके opposite direction में होता है अब देखिए capillary process के माद्धिम से आप लोगो ये चीज़ देखने को बिलेगी, ओके अब देखेए, जहाँ पर बास्पन की परिकरिया जाधा होती है, बहाँ जल की, जल नीचे की पर्तों से ऊपर की ओर आने लगता है, तो अपने साथ में छारी तत्वों को उपर लाने लगता है, तो ये चीज़ देखने को यहां पर तापमान जादा होता है तो बासपी करण की प्रिग्रिया भी जादा होती है तापमान जादा होता है बासपी करण की प्रिग्रिया भी जादा होती है यहां पर आप लोगो ब्रक्चॉ गास देखने को मिलेंगे तो बात पूस और जन भी यहां पर जादा देखने क होगी एजिद आप लोग ध्यान रखना है तो यह क्या होगी ज्यादा चारिये मात्रा में पाई जाएगी तो अगर हम आपसे बोले कहीं पर आपको ब्रक्ष देखने को मिले यानि कि आप लोग उस कटी बन दिये चेतर में उपोश कटी बन दिये चेतर में जहां तापमान जादा है बरसा भी जादा होती है यानि कि बन बाई जा रहे है तो बरसा हो रही है न तो बहां की मिर्दा कैसी होगी ना चारिये होगी ना अमलिये होगी जादा लेकिन अगर जैसे की पतघारी छेत्रों में जहां बारिस काम होती है सुस्क जैसे कि उत्तरपलीशापी चेत्र में चले जाए जहां पर शुसकत हई इसी तरह धान बुंदेड़ तो में चुसकत होती है लोगों को क्यों असवाहँ समय डाएगा । शारित हो तmost से वा tack चेतरी तो यह चीज़ आप लोगो ध्यान रखना है इसी तरह से अगर हम बात करें मिर्दा में उपस्तित जो बिगड़ित कार्बनिक पधारते हैं अगर हम इनकी बात करें तो यहां पर देखे एक चीज़ होती है हुमस दूसरी होते ही हुमस की मातरा तो देखे जो हुमस है तो हुमस है मिर्दा में गाड़ापन इससे बढ़ने लगता है हुमस क्या होता है जो पादप होते हैं जब वो सरगल जाते हैं तो उसी को हम क्या बोल देते हैं हुमस बोल देते हैं एक तरह से तो देखे अगर किसी मिर्दा में हुमस की मातरा अगर जादा होगी तो उसका की मात्रह है पोसक्तत्तिक्व की जहाँ पर कमी होगी आपको एक तरह से देखने को मिले में आगी। देखे आद्र जलवायू प्रदेष से जब आप लोग जो अर्द सुस्क या फिर सुस्क जलवायू प्रदेष में जाते हैं तो थार्मररुस तर में आप लुग जाएंगे, तो वो सुस्क सब्सक्राइब बाइब माड़ को शेतर है बहां पर ह्यूमस की मात्रा कम होगी मिट्टी क्या होगी ऊरुभर्ता उसकी कम कोंगी या लोग देखने को मिलेगा लेकिन बहीं आप लोग आदर मौसम में चले जाइए आदर-जल्बायूं में चले isn't यूमस की मात्रा जादा देखने को मिलेगी लेकिन हीमस की मात्रा है दो चीजों पर आप लोगों और भी यहां पर एक्सेप्शन देखने को मिलेगा देखिए वैसे तो समानता आप लोगों देखने को मिलेगा देखिए जो आदर जलबायू से जब आप लोग अर्द और सु कुधारी बन देखे दोनों में आप लोग अपवाद देखने को बिलेगा देखे जहां आप लोग उस्ट कटी बंदियों सदा बाहर बन में आप लोग जाएंगे तो बहां आप लोग जानते हैं उस्ट कटी बंदियों सदा बाहर बन बहां पर पाई जाते हैं जहां 250 सेंटी या कि मद्यम से जो जल रिस करके नीचे जाएगा तो अपने साथ चारिये तत्व को नीचे ले जाएगा, साथ मैं इस हुमस को भी पानी गोल करके अपने साथ नीचे ले चला जाता है, तो इस बज़े से क्या हो जाता है, हुमस कम हो जाता है, और दूसरा आप लोगों को दे पर यहाँ पर यहाँ पर आप हुमस की मातरा काम हो जाती है एक और चीज एक रीजन और देखने को मिलेगा देखें यह दर मैंने लिख भी दिया चलिए आप लोग देखने को मिलेगा देखें यहूमस समानपाती होता है हुमस की मातरा समानपाती होती है बनसपती की सगंता की लेकिन केबल बनसपती की सग दायम होने से अब देखिए इसी वजय से आप लोग घास के मैदानों में जाएंगे घास का जो मैदान होता है जैसे कि आप लोग को देखने को में दो एक्जामपल देता हूँ यहाँ पर एक आप लोग को देखने को मिले должно सवाना तुल् criteria और उपर इसके क्या पाई जाता हैं आप लोग जाते हैं जैसे कि स्टेपी तुल जलबायु पाई जाते है स्टेपी तुल जलबायु यहां पर इस्टेपी घृस के बड़े मैंदान पाई जाते हैं समाना भी एक घ् Googles का मैदानी है अब इन दोनों में humus की मात्रा किस में होगी तो humus की मात्रा है किस में ज़्यादा होगी देखें समाना घास के मैदन जहां पाए जाते हैं यहां temperature ज़्यादा होता है temperature ज़्यादा होता है यहां की घास लंबी-लंबी साथ में कठोर ज़्यादा होती है लेकिन भही इस टेपी तो जलबाईयों में जो घास होती है इधर का टेंपरेचर कम होता है जहां टेंपरेचर अपेक्छाकरित थोड़ा सा कम होता है इस बज़े से इधर जलबाईयों क्या है इधर घास क्या है मुलाइम पाई जाती है और मुलाइम जो घास होती है वो कि इधर सवाना घास है temperature जादा होनी के वज़े से कठोर होती है और कठोर है वो तेजी से अबगटित नहीं हो पाती है तेजी से अबगटित नहीं होगी तो humus की मातरा क्या हो जाती है इधर कम हो जाती है तो ये भी चीज़ का अभगटण नहीं हो पाएगा तो humus की मातर अटमेंटरिल कम हो जाए इसी वज़े से धुर्बिय चैतरों में आप लोग चले जाएगे धुर्बिय चित्रों में तापमानतिती कम होने की वज़े से बहाबर हुमस है वो नहीं पायजाता है तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी, यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं देखे इसी तरह से अगर हम बात करें यहाँ पर मिर्दा की उत्पत्ती तो इसमें देखिए बहुत सारे कारक होते हैं कुछ सक्रिये कारक होते हैं कुछ निस्क्रिये कारक देखने को मिलेंगे सक्रिये कारक जैसे कि जैबी घटक जलबायू देखने को मिलेंगे बहीं निस्क्रिये कारकों में आधारबू चटान और उच्चा बच और समय आप लोग देखने को मेलेगा मिर्दा निर्माड प्रकरम की बात करें तो इसमें रूप आंतरान इस्तान आंतरान देखने को मेलेगा देखें अगर हम लोग बात करें यह मैंने यहां पर ऐसे एक डाइगराम बनाया है मेंस में अप लोग के लिए अच्छCU समझाएंगे एप पीटी के लिए डाइव इतना नहीं है तो यहां पर आप लोग WAYसे देख सकते हैं जैसे कि आप लोग देख एक अदारबू चटान जैसे काहला है और ऑक्छा को एम मिर्दा का निर्माड होगा आप लोग को देखने को मिलेगा देखिए जो आधार वो चट्टान है इसका अपक्षय और अपरदन है वो कई कारणों पर निर्भर करता है जैसे उच्चा बच जैसे कि ढाल और उचाई और ढाल भी देखने को मिलेगा जैसे देखिए जहां पर उचाई जादा होगी ढाल जादा हो आप लोग लिखने को मिलेगा ढाल जहां पर तीबर होता है तो देखिए मैंने यहां पर लिखाए जहां पर ढाल तीबर होता है तो सतय जल के बहाओ में ब्रद्धी हो जाती है सतय जल के बहाओ में ब्रद्धी हो जाती है जिससे अंतहा इस पंदन की प्रिक्रिया क्या हो जाती है कम ह जाती है, अन्तहा इस पंदनंगी प्रिушिय अगर कम होगी तो जल अंदर नहीं जाप आफ यादा, इस वज़े से मिर्दा निर्माड कारी प्रक्रम है वो सलो हो जाएगा इस वज़े से मिर्दा की मोट टाइम में कमी आएगी और ढाल है यहां पर मिर्दा अगर थोड़ा बहुत टूट फूट होगा वो भी रिस्कर करके नीचे चला जाएगा उस वो ट्रांसपर हो जाएगी तो बहां पर और मिर्दा की मोटाई में कम्या जाएगी जलबायू भी बहुत सारे कारक हैं जैसे कि आप लोग जानते हैं जहां पर तापमान बरसा ज्यादा मातना में पाइस आगी तो बहां अपर्दन की प्रिकरीया, पक्छा की प्रिकरीया तेजी से होगी और बनस्पती की पिरकार भी निरभर करते हैं अबभा प्रिकरम है वो निर्मार के साथ में आप लोगो प्रतिक चौआ प्रतिक संबंद देखने को मिलेगा क्योंकि जहां बरसा जादा होती है बहां निच्छालन जादा होता है बहां चारिये तत्मों में कमी आ जाती है अब जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि उश्रकडीवन दिये आद्र और अम्लिय मिर्दा आप लोगों को देखने को नहीं मिывать छारीय मिर्दा इसलिए नहीं होती क्योंकि निच्छालन के process की gleichen कि प्रोसेस के दवारा जो छारीय तत्म है वह घुलगर के ीचे पहुँचल जाते हां वहीं della यह ततत्बों की बात करें तो अमल्हें, यहां पर देखें च्छेत्र कॉण सा है? उस्ण कटी वंध्य च्तर है. तेंपरिचर जादा होने के कारण अमलों का बिगटन करता हो तो आमलेता में कमी आएगी तु इस बज़े से यहां पर आप दोने कमी तो यह चीज़ आप लोगों देखने को मिलेगी देखे इसी तरह से जलबायू जो अर्द सुस्क और सुस्क में भी आप लोग एक्जामपल लगा सकते हैं इसका पोजिट कर दीजेगा अगर हम बात करें यहां पर आपर तिक्ष की अगर हम लोग बात करें आप तिक्ष रिल बनस्पतियों की सघंता कम हो जाएगी ना अब देखिए जहां बनस्पतियों की सघंता है जादा होगी बहां पर सतह जल के बहाओ की दर है वो कम हो जाएगी जिससे अंताहिस पंदन का दर क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा जिस बज़े से मिर्दा निर्माड प्रकरम है बढ़ जाएगा वहीं अगर हम लोग बात करें कि इससे जहां बनसपतियों के सगंता जादा होगी, बहां हियूमस के मात्रा भी तो जादा होगी, तो मिर्दा के सरूप में क्या आज़ाएगा? परिवर्ता न आज़ाएगा, उसके बहुत एक रसाइनिक परिवर्ता ना आए तो water भी है वैसे वैसा जल के बहाओ का दर है बो बर्णे लगता है अगर जल के बहाओ का rate है अगरव बढ़एगा तो andanspandad Blake kतायर है वो कम होगा अनताइस पंदन के दर से मतलब किया है जल है नीचे disclose करके नहीं जाएगा ज्यादा तो मिर्दा निर्माड कारी प्रकरम है बो तेजी से नहीं होगा उसके रेट में कमी आएगी तो मिर्दा की मोटाई है उसमें भी तो कमी आएगी ना तो यह जिद आप लोगों देखने को बिलेगी मिर्दा निर्माड कारी प्रकरम की बात करें तो देखिए इसमें बहुत सारे प्रक्रम देखने को मिलेगे जैसे आप लोग यहां पर देख सकते हैं देखिए आधारभू चट्टान है इस आधारभू चट्टान का क्या होता है अब गटन होता है साथ में इसमें कार्बनिक पधारत भी मिक्स होते हैं मिक्स होने के बाद में आप लोग देखते हैं कि इस समय के साथ में मिर्दा परचेदिका की जो मुटाई है वो बढ़ने लगती है आप लोग यह चीज़ देख सकते हैं अगर हम लोग बात करें इस्तानांतरण की ओगे ट्रांस लोकेशन की बात करें तो आदर जलवाईयू परदेश और दूसरा हम लोग सुस्क अर्द सुस्क जलवाईयू परदेश देखेंगे देखेंगे अगर हम बात करें यहां पर आदर जलवाईयू परदेश होता है आदर जलवाईयू परदेश में आपको एक तो लेटर लेटराइजेशन का प्रॉसेस देखने को मिलेगा दूसरा आप लोग के लिए यहां पर निच्छालन पर देखने को मिलेगा मानसूनी जल्बायू में जाएग यह फिर विस्वत रेख bestimm किए पर लोगो को देखने को मिलेगे इहां से सुनिएगा अभी आप लोग लोग लेडराइजेशन को अच्छे समझेंगे देखे यह बरसा ज़ादा होज़े been बरसा जादा होने से आप लोगों को देखने को मिलेगा देखें जो सिल्केड खनीज हैं यहां पर तापमान भी जादा होता है तो यह जो सिल्केड खनीज हैं यह सिल्केड खनीज हैं आपस में तोड़ जाते हैं तोड़ जाते हैं आप लोगों को देखने को मिलेंगे और फ पासिस होता है और बरसा हो रही है तो आप लोग को देखने को मिलेगा कि यहां पर जल के साथ में चारिये तत्में घुल करके नीचे चले जाते हैं तो यह चीज आप लोग यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा अब जो अगर हम लोग बात करें यहां पर सिल्केट नीचे की पड़तों में चला जाता है नीचे की पड़तों में चला जाता है जैसे कि perform जुक्त पॉट खारचम के oxy को में परिवymmर्ग हो सब्सक्राइब हो जाता है इस बजह से आप लोग देखेंगे की अधिक मातरा से humus और जो चारिये तत्म हैं वो घुल करके नीचे चले जाते हैं और मिर्दा की उपर की परतों में आप लोगों देखने को बिलेगा silka, चारिये तत्म और humus इनका क्या हो जाता है? आभा हो जाता है तो दिखिए, letterization के process के माद्दियम से जो मिर्दा का निर्माड होगा उसमें silka, चारिये तत्म हुमस का क्या पायज आएगा? आभाव पायज आएगा ओके? आभाव पायज आएगा यह चीज़ आप लोग थोड़ा सा दिहान रखिएगा अगर हम बात करें leaching निच्छालन का process तो देखें निच्छालन से तो अभी हम लोग बता दिये यह तो आप लोग जानती है देखें यहाँ पर जो पोड़ जो लाईजेशन है यह कहाँ पर होता है? यह जो सीध आदर देखें अभी क्या था? उश्न आदर देखने को मिलेगा यह सीध आदर जलवाईयू में देखने को मिलेगा सीध आदर जलवाईयू कहाँ साइवेरियन तुल जलवाईयू देखने को मिलेगी साथ में जो संकुधारी बन जहां पर पाये जाते तो संकुधारी बन वाले छेतर में आप लोग देखने को मिलेगा यहां पर क्या होता है, तापमान यहां पर कम होता है, साथ में आप लोगों देखने को मिलेगा कि कार्बनिक पधार्तों के बिगटन का दर क्या हो जाता है, यहां पर कम हो जाता है, क्योंकि तापमान कम होने से कार्बनिक पधार्तों का बिगटन का दर है, वो कम हो जाता है, इस बज़े से हुमस की मातरा क्या हो जाती है कम हो जाती है यहां हुमस तो बन रहा था लेकिन हुमस बनने के बाद नीचे की पड़तों में चला जा रहा था यहां तापमान कम होने के कारण कार्बनिक पधारतों की बिगटरन कदर कम हो जाता है इस वज़े से हुमस की मातरा कम हो जाती है अगर हम लोग बात करें यहाँ पर देखे जो सिलकेट तत्व हैं वो खनिज तत्वों की यहाँ पर अधिक्ता पाई जाती है क्योंकि देखिए जो सिलकेट खनिज है वो जादा मातरा में उपर पाई जाते है साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ऐलमोनियम और फेरस के ऑकसाइड है ऐलमोनियम और फेरस के ऑकसाइड है वो जल के साथ जल के साथ मतलब जल और चारीय तत्मे हैं वो जल के साथ गुल करके नीचे चल जाते हैं मतलब जल तो जाए गई यहां पर आप लोगों क्या देखने को मिलेगा कि देखिए यहां पर सिल्केट तत्म है ना इनकी अधिकता पाई जाती है क्योंकि इनका गुगटन तो नहीं हो पागा, तापमान अगर अगoben लोग देखने के दिखनले शारी थामे कमी आजाती हैं देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर अदर चल्बडस की तो अधरब यू परदेस जहां रास्थ होता है तो 18 कि मिरदा क्या होगी हुमस देहन रखेगा हुमस कम होगा चारी यह तत्वी कंम कि ओगए और साथ में अमलीय तत्वी कम हो यह गरम चेतर है इसे तरह से अगर हम बात करें पोढ़र जुलाइजीस यहां पर क्या है दिखें़ टापमानगी का में है क्योंकि बिगटन नहीं हो पाता है कार्पनिक पदर्थों का सिल्केट तत्व क्या पाई जाते हैं ज्यादा मात्रा में पाई जाते हैं चारी तत्व में घुल करके नीचे चले जाते हैं यह चीज़ आप लोग देखने को मिलेगा अब हम लोग देखते हैं कि अर्द सुस्क और सुस्क जलबायू देखने को मिलेगा ओके जो अर्द सुस्क और सुस्क जलबायू की अगर हम लोग बात करें तो देखे जो सुस्क और अर्द सुस्क जलबायू होती है यहां पर आप लोग जानते हैं कि किस तरह से प्रॉसेस होता है देखे यहां पर बास्पी गरण क होने के गारण बनस्पतियों की सगंता कम होती है अगर बनस्पतियों की सगंता कम है तो कार्वनिक पधार्थ कम होंगे कार्वनिक पधार्थ कम होंगे तो हीमस की मात्रा कम होगी तो यहां पर हीमस की स्वाइल प्रोफाइल की बात करें तो दीखिए आप लोग देखने को मिलते हैं जादा पाये जाते हैं, फिर ए संस्तर आप लोगों देखने को मिलेगा, इसमें हिंयुमस की मात्रह जादा पाई जाती है, अगर हम बात करें बीश अजनस्तर तो बीश अनस्तर भी अलग-अलग पाई जाता है, देखिए अगर हम लोग बात करें, जो O संस्तर है इसको दो भागों में बाट लिया जाता है और इसी तरह से A संस्तर है इसको तीन भागों में बाट लिया जाता है तीन परतों में डिवाइड कर दिया जाता है इसी तरह से B संस्तर है इसको भी तीन परतों में डिवाइड कर दिया जाता है देखिए आप लोग बात करेंगे AO जो layer होती है, AO layer में पत्तों के धेर, देखे, जो पढ़ होती है, मतलब पत्ते होते हैं, उनका धेर जाधा पायत आता है, आप लोगों देखने को मिलेगा, AO layer होती है, इसमें आंसी रूप से बिगटित परत आप लोगों को ये देखने को मिलेगी, अब देखे जो एबन जो परत होती है, अब यहां से क्या हुआ, बीस अंस्तर परारा हो जाता है, बीस अंस्तर की जो सबसे उपर वाली layer होती है, जिसको हम एबन layer बोलते हैं, अब हुमस, हुमस क्या होता है, जल के साथ रिस्कर के, अंदर की परतों में चला जाता है, तो कुछ आप लोगों को यहां पर मिर्दा में और बड़ता जाता देखने को बिलेगे, इसी वज़े से बोला जाता है, खेत की गहरी जुताई करनी चाहिए, हमें एक दो साल के अंतराल में एक दो साल के अंतराल में गहरी जुताई करनी चाहिए, जिस से जो हुमस वाली जो परत है ये उपर आजाए और उपर वाली जो परत है इसमें कार्बनिक पधारता जादा है ये नीचे चली जाए अगर ये नीचे चली जाएगी तो 2-3 साल में ये भी हूमस में कनबट हो जाएगी और जो हूमस है ये औरबरक है इसका हम लोग उपयोग कर लेंगे इस वज़े से खाद बात की ज़रूत कम पड़ेगी तो ये बाली जो परत होती है इसमें हूमस की अधिकता होती है ये मिर्दा जो होगी एक गाड़ी देखने को मिलेगी एक गाड़ी देखने को मिलेगी फिर इसके नीचे जैसे जैसे हम बढ़ते हैं Hum contouring क्या होने लगती है, कम होने है, Humist की मात्र हलकी हलके कम होने लगती है, मतलब पोसक तत्वों का आभभाव होने लगता है, पर आप लोग को देखने को मिलेगा, B1, B2, B3 तो आप लोग को देखने को मिलेगा, जो B2 है na, B2 परत है यह जो B2 परत देखने को मिलेगी यह A1 से तो हलकी होती है लेकिन A2 से आपको गाड़ी देखने को मिलेगी इसमें भी हुमस की मातरा थोड़ी जादा देखने को मिलेगी लेकिन इसकी अपेक्चा कम होती है इसकी अपेक्चा कम होती है क्योंकि जल के साथ गुल करके तत्व कहा आ जाते हैं नीचे आ जाते हैं तो यह चीज है और इसमें कोई रॉकिट सैंस वाली चीज ऐसे नहीं देखने को मिलेगी ओके देखिए जो बी थिरी ए थिरी और बी बन और बी थिरी जो पड़ते हैं यह संकर्मन पड़ते कहलाती हैं जैसे जैसे टाइम बढ़ता चला जाता है मिर्दा परिशेदिका की मोटाई में ब्रद्धी होती जाती मिर्दा को प्रते को बीक्सित होने लगते हैं कि तो ये यहां पर देखने को मिलेगा यहां पर अगरहम बात करें मिर्दा की तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो यहां पर पेड लफर आप लोगों को देखने को मिलेगा मिर्दा यहां पर पेडोकल देखने को मिलेगा और आमंडलिय मिर्दा देखने को मिलेगा जिसको आजोनल बोलते हैं देखिए यह आदर जलबाईयों में होती है अर्ध सुस्क और सुस्क जलबायों में देखने मिलेगी इनको भी फिर दुतिय स्तर बर बाट dalता है मंदलिय स्तर पर और 7 में आप लोग देखने को मिलेगा अन्ताह मंदलии स्तर पर देखिए अब देखिए हम अगर बात करें यहां पर जो यह मिर्दा होती है जो पोड़ जोल देखने को मिलेगी ग्रे ब्राउन मिर्दा देखने को मिलेगी यलो, रेड यलो पोड़ जोल देखने को मिलेगी लेटे राइड मिर्दा आप लोग को देखने को मिलेगी इसी तरह से इसमें देखिए प्लो सोल देखने को मिलेगी और यहां पर बॉदो साम लोग को देखने को मिलेगी तो यह थोड़े से नाम है इसी तरह से देखिए आप लोग देखेंगे यहांपर पौडो कल की अगर हम बात करें तो दिख करें जो पौडो कलहानें इसमें देखिए मिर्दाओं को दो भागों बटा गया है तो आप लोग दिख सकते हैं कि हां पर चर नौज़ब यह बहुत जबहुत गयुती है फिर रेड शिसनट्स देखने को मिलेगी फिर डिसरॉइन आप लोग देखने को मिलेगी इसे में आप लोग में और alkaline soil भी देखने को मिलेगी यहाँ पर देखिए यह जो आम अंडलिय मिर्दा है ना आम अंडलिय मिर्दा में दो प्रकार की मिर्दा हैं देखने को मिलेगी एक रेको soil देखने को मिलेगी और लीथो soil आप लोगों देखने को मिलेगी देखे अगर कि अगर हम लोग बाद करें मिर्दा कहां पर किस पिरकारगी पाइज दातीय है तो देखें लेट राइट मिर्दा आप को देखने को मेलेगी विस्बत रेखिए जलबायू पर देसी मेंvenue अगर हम लोग बात करें जो मांसूनी जलबायू पर देश में तो मांसूनी जलबायू पर देश में आप लोगों के लिए लेटे राइड मिर्दद देखने को मिलेगी, रेड और यल्लो आप लोगों को देखने को मिलेगी, ग्रे और ब्राउन देखने को मिलेगी, जो उपर इधर आप लोग के लिए जो लॉरेंसियल तुल जलवायू था उदर देखने को मिलेगी पोर्ड जोल के अगर हम लोग बात करें तो साइबेरियन तुल में देखने को मिलेगी इसी तरह से जो चर्नो जम जो है ये बहुत ज़दा उपजाओ भूमी होती है सवना तुल में रेड चशनट बाली देखने को मिलेगी जो ग्याद और इरिया में इसी तरह से ग्रियटा-ब्राउन पोटजोल आप लोग को डेखने को मिलेगी जो बिसम तुल जलू जलवायू पर देखZe होता है उसमें आप लोग को देखने को मिलेगी तो देखे यहां पर मैंने मिर्दाएं लिखी है और आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि किस प्रॉसेस से बनती है यहां पर आप लोग देख सकते हैं जो उपर वाला जो है ना वही मैंने यहां पर दुबारा से लिख दिया है अब इनमें आप लोग देख सकते हैं कि जैसे कि एक बार मैं आप लोगों दिखा देता हूं तो टूंडला प्रदेश से हैं बहाँ पर ताप मान अत्यदिक कम पाया जाएगा तो मेर्दा निर्मार्ण प्रक्रम क्या हो जाएगा नगण हो जाता है आप लोग को देखने को मिलेगा ओके इसी बज़ेसे आप लोग देखने को मिलेगा कि हेहाँ पर मिड़धा की लबढता है, सॉरी मिड़धा की अमलता है बहु बढ़ जाते हैं, क्योंकि तापमान अत्य दिक कम होने की बज़े से अमलो के बिगटन का डर क्या हो जाएगा सूना हो जाएगा नकड़ा का बिगटन नहीं हो तो यहां पर अमलता पाय। ना केवल ज्यादा पाई जाएगी बल्कि सरवाधिक अमलता पाई जाएगी सरवाधिक अमलता वाली जो मिर्दा कहा पाई देखने को मिलेगी टूंडला प्रदेस में देखने को मिलेगी यह इस तरह से applied question पूछा जाएगा इसी तरह से humus का आभाव पाई जाएगा humus का आभाव पाई जाएगा यहाँ पर humus का आभाव इसलिए पाई जाएगा क्योंकि देखे टूंडला प्रदेस है यहाँ पर बसपतियां तो हो नहीं पाएंगी और साथ में तापमान कम होने के कारण कार्बनिक पधारतों का बिगटन भी नहीं होगा कार्बनिक पधारतों का बिगटन नहीं होगा तो humus नहीं पाई जाएगा और इस तरह से यहाँ पर मिर्दा पर इच्छे दिखा है उसका विकास नहीं उपाता है देखिए यहाँ पर गले राइजेशन प्रोसेस के द्वारा मतलब यह स्थानांतरण होता है मिर्दा का इसी तरह से पोड़ जोल की बात करें तो साइवेरियन तुल जलबायू में पोड़ जोल आप लोगों को देखने को मिलेगी यहां पर क्या होता है तापमान जादा होता है थोड़ा सा जादा होता है तूडला की अपेक्चा थोड़ा सा जादा होता है तो मिर्दा निर्माड प्रक्राम में वो थोड़ा सा तेज हो जाता है किसकी तुलना में इसकी तुलना में थोड़ा सा तेज हो जाता है और आप ल इस्तनांतरण होता है यहां पर आप लोगों के लिए इस प्रिकार से जो चारों परते हैं वो आदर सरूप से विक्सित होती हैं अगर हम बात करें यहां पर ग्रे ब्राउन पोड़ जोल की बात करें यह कहां देखने को मिलेगा लॉरेंस यह बिर्टेस तुल जलबायू बढ़ जाएगी तो देखिए इसका रेट भी थोड़ा सा कम हो जाएगा यह चीजा आप लोगो देखने को मिलेगा अगर इसी तरह से रेड यलो रेड और यलो कहां है पर जो चीन तुल जलबायू में देखने को मिलेगा यहां पर देखिए तापमान थोड़ा और जादा होगा तापमान जादा होगा तो मिर्दा निर्माडगारी प्रक्रा में वो और थोड़ा सा तेजी हो जाएगा अगर यहां पर हम तापमान जादा थोड़ा सा है थोड़ा जादा तापमान होनी के बज़े से यहां पर हम लोग के बिगटन का दर बढ़ने से तापमान में क देखने को मिलेंगी और इसी तरह से अगर अगर हम लोग सिप्कशॉंग मानशो जल्पायू प्रदेश में सब्सक्रा downward में मिर्दा निर्माणकारी प्रक्रम हाई रहता है और तापमा न दीख होने कारण जो अमले हैं उनके बिगटन का दर भी क्या रहता है हाई रहता है अमलों के बिगटन का दर भी क्या रहता है हाई रहता है अमलों के बिगटन का दर क्या रहता है हाई रहता है इस वज़े से इसकी अमलेता क्या हो जाती है इन में सबस यहां पर बहुत अच्छे से बिक्सित होता है पोड़ जोल की अगर हम लोग बात करें तो देखें मैंने इसको बही सेम प्रॉसेस मैंने यहां पर अपलाई कर दी है आप लोग इसको देख सकते हैं जैसे कि देखिए जो चर्णो जम जिसको ब्लैक अर्थ के नाम से बिजाना क्या होती है कम होती है और साथ में इसकी चारिता क्या हो जाती है कम हो जाती है आप लोग को देखने को मिलेगा और हुमस की मातरा क्या हो जाती है आप लोग को देखने को मिलेगा कि अधिक हो जाती है हुमस की मातरा क्या हो जाती है यहां पर अधिक हो जाती क्योंकि society teaching प्रॉसेस होता है इन दोनों में Switzerland संत्लन पाई जाता है इस बज़यी से आप लोग प्रिकार करें और चारिता होती सबसे इदिक यहां पर सबसे अधिक यहां पर सुषकता पाई जाती है इस वज़े से इसकी चारिता भी क्या हो जाती है सबसे ज़्यादा इसकी चारिता हो जाती है और आप लोगो हिमस का आभाव पाई जाते हैं क्योंकि यहां पर बनस्पती नहीं पाई जाती है इसी तरह से अगर हम लोग बात करें देखें यहां पर जो अंतहा मंडलीय मिर्दा की बात करें तो देखें जो अंतहा मंडलीय मिर्दा होती है तो देखें यहां पर पेडालफर देखने को मिलेगी तो देखें जो पेडालफर है जो पेडालफर है आदर जलबायू प्रदेस इसी तरह से यहां पर पेडोगाल फटाउन यहां पर यहां पर बास पिककृड की परक्रिया जादा होती है बासपी करण की प्रिकरिया जादा होती है तो लबड़िये तत्व हैं वो जादा मातरा में यहाँ पर देखने को मिलेंगे साथ में चारिये तत्व भी जादा देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर इसी मिर्दा को हमारे भारत में कई नामों से जाना जाता है रे में देखिए विविन परकार की मिर्दा पाइज आती है तो भारत में आप लोग को मिर्दा भी दुबारत से नहीं पढ़ने को मिलेंगी मतलब यहां पर ही आप लोग समझ लीजिए भारत में मिर्दा की उत्पत्ति के आधार पर भारत में पाइज आने वाली मिर्दाओं की बात करें तो देखें इंस्ट्टू स्वाइल होती है सो इस्थानिक मिर्दा देखने को मिलेगी दूसरी होती है अगर हम लोग बात करें देखिए मिर्दा की उत्पत्ति को प्रभावित करने वाले कारण तो देखिए जल बायू लेटराइड मिर्दा है जहां 200 cm से ज्यादा बारिस होती है साथ में यहाँ पर जो सिल्का और ह्यूमस की मातरा कम पाई ज solaЕТी है यहां पर जो फेरस है और एल्मोनियम है इसकी अधिकता आप लोगो देखिने को मिलेगी ओगे विज्वाण परॉस्ट के मादतों होता है अभी आप लोगो री बरसा की बितरण पढ़ान TED और रहे थ Peak based बरसा की बितरण पढ़ा रहे थे तो 750 में हम आपड़ा यूंग हम आप लोगों पढ़ाये थे Psalm Con幾 Underwood बार इस 200 cm से जाता होती होगी बहां लेटे राइड मिर्दा देखने को बिलेगी वहीं अगर हम लोग बात करें यहां पर आधार बुट चट्टानों के अधार पर जैसे कि लाल मिर्दा लाल मिर्दा का निर्माड ग्रे नाइट और नीज से निर्मित जो चट्टाने होती है ग्रे नाइट और नीज से निर्मित चट्टाने हैं उससे लाल मिर्दा के निर्माड होता है लाल रंग इसका इसलिए होता है क्योंकि इसमें फेरस ऑक्साइड जादा पाय जाता है यही फेरस ऑक्साइड की वज़े से इसका रंग क्या हो जाता है रेड हो जाता है इसको रेड अस्वाइल बोला जता है काली मिर्दा क्या होती है जो बसाल से निर्मित होती है जो आला मुखी जो प्रिक्रिया होती है जो लावा लिकलता है उसी लावा के अपक्छे और अपर्दन के माद्यम से इस मिर्दा का निर्मार होता है काली मिर्दा यान कि बसाल्ट आपको दक्कन ट्रैंप जो आप लोगों देखने को मिलेगा हमारा प्राइद इपिया भारत बहुत बड़ा छेतर है जहां पर बसाड से निर्मिच चट्टाने पाई जाती है उसी के अपगटन से बसाड से निर्मिच जो सारसना है उसके अपक्छे और अपरदन की पिरकरिया से काल पाई जाती है आप लोगों को देखने को मिलेगा तो यह काली मिर्दा होती है यह चीज़ा आप लोगों को ध्यान रखना है ओके यहां पर टाइटेनी फेरस और मैगनेट होता है उसकी मातर जादा होती है जिस बज़े से इसका काला रंग हो जाता है और उच्छ वाले छे तरह जलोग में पाई आती है इसी तरह से मौरस्तलिय मिर्दा पीट और एलकलाइन मिर्दा आप लोगों को देखने को बिलगी चलिए हम लोग देखते हैं लेटे रैट मिर्डा की बात करें तो देखें लेटे राइट मिर्डा का निरमाढ़ है और लेटराइजेशन की प ग५ुलगर करके चलाएता है उपर भेस और एल बसता है यांकि फेरस और ऐल्मोनियम ऐसिक दियुक्त झा 누ा की त्टम की पऊंच्छे में लीचे चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी अगए अगर हम आजम मेगाल है और आप लोगों के लिए तामिल नडू देखने को मिलेगा जहां उजे चेतरों बरसा ज्यादा होती है बहाँ पर इस प्रिकार की लेटेराइड मिर्दा पाई जाती है इसका चेतरपल आप लोगो तीन दसानलों साथ प्रतिसत देखने को मिलेगा इसका जो है वो उष्ण आद्र जलबायू दसाओं में होता है जहां बरसा ज्यादा तापमान ज्यादा होती है देखिए इसमें जो प्रमुक चीज है वो आप लोग यहां पर ध्यान रख सकते हैं देखिए जो लीचिंग का प्रोसेस होता है इसके माद्यम से चूना और सिलका है वो तापमान भी अधिक होता है तापमान अधिक होने से आसानी से यहां पर जिमाडू ज्यादा पाई जाते हैं जिस जो हुमस को तेजी से नस्ट कर देते हैं जिससे वज़े से हुमस की मातरा भी यहां पर कम पाई जाती है आप लोग देखने को मिलेगा देखिए जो फेरस का उपयोग करके, खाद बाद का उपयोग करके हम क्या कर देते हैं कि यहाँ पर किर्सी कारे करने लगते हैं तो जैसे कि रबड हो गया, सिनकोना हो गया काजू हो गया, इड भट्टे के रूप में हम इसका उपयोग करते हैं, इस मिट्टी का minor group soil देखने को मिलेगा देखे जो major group soil जो है उसमें जलोरक मिर्दा आती है काली मिर्दा आती है लाल मिर्दा आती है लिटरेड मिर्दा आती है lightning हम बात करें minor soil group की राती है तो परवढक्ति यह और मरुस्तलिए, pit और alkaline has9direct लिखा आती है देखे अधारत होता है उसी अपर्दित पदारत को हलके हलके बोने चेपित करती गई और इस जिस वज़े से हमारे एक विस्तिरित मैदान का निर्माड हुआ जो जलोडग मिर्दा से निर्मित है आप लोगों जब कम ही आएगी तो उसकी मतलब लोड कैपिसिटी है वो कम हो जाती है मतलब अब सादो के बेहन करने की चमता है वो कम हो जाती है अब सादो की अगर बेहन करने की चमता कम हो जाएगी तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इस तरह से चीजों का निर्माड होता है देख उसे चोटे आकार के जो कड होंगे फिर उनको डिपोजिट करेंगे फिर उनसे चोटे आकार के कड होंगे तो फिर डिपोजिट होंगे इसी वज़े से आप परबती चेत्रों से जब आप लोग डेल्टाई वाले चेत्रों की और जाएंगे यानिके समुद्रों की और जाएं देखिए भाबर में नदिया ब्लूप्त हो जाती है नदिया जो लिकलती है इसी भाबर वाले छेतर में पत्थरों के नीचे से बहने लगती है कंकडों के नीचे से बहने लगती है यहाँ पर आप लोगों के लिए मोटे मोटे कड़ देखने को मिलेंगे मिर्दा के मतलब इटा पत्थर जादा मत्रा में पाए जाता है फिर इसके बाद में जो चेतर होता है तराई चेतर जहां पर नदिया फिर से लिकलती है क्योंकि यह चेतर थोड़ा दलदली हो जाता है क्योंकि यहां से नदिया पुनहा लिकलती है तो इस चेतर को दलदली बन लिए इसको तरी वाला या फिर तराइचेतर के नाम से जाना जाता है ज़िस ज्छितर में हम रहते हैं यह है तराइचेतर ही है यहां पर मच्छड मच्छड की समझ्या बहुत रहती है हम लोग को अगर हम लोग इदर सो जाते हैं तो जिन्दा उठा करके पटरी पर छोड़ देता है, रिएल पटरी पर लिजागर के मच्छड इतने भहन अग मच्छड है, तो आप लोगो देखने को मिलेगा कि भावर के बाद में यहाँ पर आता है तराई छेतर, अब आप लोगो देखने को मिलेगा तराई चेतर के बाद में आप लोगों देखने को मिलेगा, देखे, आप लोग के लिए यहाँ पर बांगर चेतर और खादर चेतर देखने को मिलेगा, देखे, बांगर चेतर और खादर चेतर मैं इधर समझा देता हूँ, जैसे कि आप लोग देखने को मिलेगा, यह परवत से निकल रहे होंगे तो परवतों से जब निकल रहे होंगे तो यहां पर यह क्या होगा भावर का छेत्र होगा यहां पर नदियां बलुपत हो जाती है अब फिर आता है तराई छेत्र यहां पर क्या होता है थोड़े से छोटे-छोटे कड़ पाए जाते हैं आप एक च्छा क दो मैं जो इस तरह से बना रहा हूं blue blue यलो कलर से कि तो ए चेत्र में खादर छेत्र होता है अब इसके बाहर जहां पर बाड समानता नहीं आती है यह जो मैं दूसरे बना रहा हूं जहां पानी बाड़ का नहीं पहुँच बाता है यहाँ पर पुरानी जलोड मर्दा पाइद आती है यही पुरानी जलोड मर्दा को ये लिए यहाँ पर भाबर के नाम से जानते हैं ओके भाबर के नाम से जानते हैं एक सेगेंड में एक बार देख लेता हूँ इसको क्या बोलते हैं बांगर बोलते हैं इसको बांगर बोलते हैं इसको बांगर बोलते हैं अब देखें यह क्या है यह आप लोग के लिए भावर देखने को मिलेगी और यह वाली क्या देखने को मिलेगी तराई देखने को मिलेगी तो यह चीज है इस तरह से आप लोग ध कि जादा ही पई जाती है तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं निर्माळ कि बेहते हुए जो जल है बह counterparts करता है और इस ल Settings करता है करता है और इस वज़ेसे निर्माद करता है दिखिए जो इससे उत्तर मैंदान मैदानी छेत्र ऑसका निर्माद करता है एड indicates 28 सुस्क के छेत्र में आता है 85 सुस्क के छेत्र में आने के कारण इस में कि चारिता क्या है क्भडती क्वा तो जल नीचे की परतो से आएगा चारित ओपड़ लिएया यह साथ मैं आप लोग को देखने को मिलने resumes कि यहां बेक्साइम की का चारेटा मेंगनीर हम लोग बात करेते हैं गयराएव किरसी हम लोग करते हैं और एक किरसी के लिए बहुत उपजाओ भूमिया आप लोग को देखने को बिलेगी यहां पर धान गयों गन ना तिलहन भीविन प्रकार के यहां पर फसले की जाते हैं ब्लैक स्वाइल की बात करें तो बसाल से निर्विस रसना जो होती है उसी के अप इस बात नहीं है तो आप लोग बस करते रहेंगे हम पूरा क्लास खतम कराते हैं अगर हम बात करें हैं पर काली मृत की बात करें ब्लैक स्वाइल की बात करें 15 पर्तिसता आप लोगों देखने को मिलेगा विलेक सॉयल हमारे भारत में पाई जाती है जो दक्कन ट्रैम के इ बैंगलोर होगे हम जो मैसूर का पठार देखने को मिलेगा अगर हम राज्यों की बात करें तो महारास्ट्रा गुजरात मदद प्रदेश करनाटक अंदर प्रदेश और आप लोगों के लिए यहां पर जो तमिल नडू देखने को मिलेगा यहां पर ब्लैक स्वाइल पाई ज स्वाईल देखने को मिलेगी अर्दसुस्क जलवायू प्रदेश में पाई जाती है अर्दसुसक जलवायू प्रदेश में पाई जाते होगा इस में देखेए वह जात्वा करत जाता है चीयक तो तह है जहां एक तरफ nitrogen, phosphorus और humus है, वो कम मातरा में पाए जाता है, बहीं इसमें aluminium, ferus, tuna, potassium, magnesium जादा मातरा में पाए जाता है, यह जो मिट्टी होती है, यह उपजाओ मिट्टी होती है, इस बज़े से इसमें कपास की खेती जाने के कारण, इसके लिए cotton soil के नाम से भी जाना जाता ह है, इसके लिए regular soil के नाम से भी जाना जाता है, इसको self-plugging soil के नाम से भी जाना जाता है, कपास ही तो इसलिए बोला जाता है, क्योंकि देखे जब बरसात का मौसम आता है, तो बरसात के मौसम बें यह एकदम रबड़ी की तरह फूल जाती है, भींग करके, मुलाइम हो ज सुसकता, इसकी क्या हो जाती है, आपको सुसकता की वज़े से बास्पी करण की प्रिकरिया होती है, बास्पी करण की प्रिकरिया से इसमें बड़ी बड़ी दरारे पड़ जाती है, ऐसा लगता है, इसमें बड़ी बड़ी दरारे पड़ती है, इसमें बड़ी बड़ी दर तो ये चीज़ आम लोग देखने को मिलेगी, अगर हम लोग बात करें, देखे, ये तो अभी मैं आपको बता दिया, लाल और पीली मिर्दा के बात करें, तो देखे, लाल और पीली मिर्दा होती है, इसमें आप लोग को देखने को मिलेगा कि प्राइड इपिय पठार, तो जो हमारा है उसमें लाल और पीली मिर्दा पाई जाती है आपको देखने को मिलेगा ग्रे नाइट और नीस देखे ग्रे नाइट और नीस है इसमें देखे ग्रे नाइट नीस इसमें रविदार चट्टाने जो होती है रविदार चट्टाने है उनमें विक्सित हुई है इसम हमें योग्याव की अधिक्ता होती है लोग्याव कोपिए अधिक्ता की बज़े सी ही फेरस आखसाईट का यहाँ पर निर्माड होता है यहीं फेरस ओक्साईट का रंग है वो लाल कर देता है और आम लोग देखने को मिलेगा इस ही लाला रंग में क्या हो जाए जल योजन हो जाए मतलब बारिस हो जाए बारिस की बज़े से जल योजन हो जाएगा इसके अंदर जिस बज़े से इसका रंग पीला पढ़ जाता है क्या पढ़ जाता है तो यह लाल मिर्दा ही क्या वन जाती पीली मिर्दा वन जाती है इसमें अगर हम बात करें, इसमें देखिए, जहां नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, हुमस की कमी पाइजाती है, इस वज़े से एक कम उपजाओ होती है, इस वज़े से इसका किर्सी की ड्रस्री से इसका महत बकम हो जाता है, लेकिन हम इसमें सिचाई और उर्बरकों का उप्योग करक तो आप लोग देखने को मिलेगा कि यहां पर हम सिचाई सुब्दाओं का विकास करके यहां पर चाबल हो गया, जौर बाजरा हो गया, मक्का हो गया, मुफली हो गया, और तमाकु और फलो की यहां पर किर्सी करते हैं, यह कहां पाइजाती है, तमिलना, डूकर, नाटा, गोआ, दच्चिडपूर भी, जो महरासरा देखने को मिलेगा, आंदर परदेश, ओडिसा, छोटा नागपूर और मेगाले, बाले च्चितर में यह पाइजाती है, भहिए अगर हम लोग बात करें, सुस्क मिर्दा की बात करें, तो सुस्क मिर्दा कहां पाइजाएगी, मर जितनी मिर्दा वाल च्चितर है भारत में पाइजाती है, उसका 4% है, वो मरुस्तलिय मिर्दा पाइजाती है, आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसमें बलोई और पत्रीली मिर्दा आप लोगों को यह देखने को मिलेगी, मरुस्तलिय जलबाईयों के कारण दैनिक ता जाता है सुस को मौसम पाए जाता है बरसा कम होती है जिस बचे से बनस्पतियों की सगंता कम होती है बनस्पतियों की सगंता कम होने से यूमस की मातरा कम हो जाती है अगर हम बहीं बात करें मिर्दा के रंग की तो मिर्दा का रंग है लाल और हरका भूरे कलर का आपको देखन करड़े होती है उन जीलों में नमक का निर्माड किया जाता है। आप इसमें नाइट्रोजन कम पाई जाती है। ठीगों करते जैसे की कीं ज़ाइने की हैं और बनीय-मिर्दा, जहाँ जहां पर पर्वति तो आको पर hell्टिय अब लोग को देखने को मिलएंगे यहां पर देखेंगे हब Practi और पाघ्यानिक बनस्पति और जलबायू दसाओं के आधार पर और सहरे होती हैं इग काफी complicated है क्योंकि जैसे जैसे आपको देखने को मिलेगा हम उपर की ओर बढ़ते हैं वैसे वैसे बनस्पत्यों का परकार बदलता चला जाता है तो यह चीज़ आप लोग यहां पर ध्यान रख सकते हैं देखिए इसी वज़े से परबरतिये च्छित्रों में हम घाटिये वा बात किये थे बही सेम देखने को मिलेगा मतलब पंसाब हरियाना गुजरात जो इदर पसी मुस्षी मंगाल वाला भी थोड़ा सारीजन देखने को मिलेगा जहां पर लबढ़िये मिर्दा पाई जाती है अगर हम इसकी संद्रसना की बात करें बलूई और दोमट के बीच की आप लोगों को देखने को मिलेगी यहां पर सुस्क और अर्द सुस्क जलबाई उपाई जाती है हरित करांती के समय जहां अधिक से चाहिके माध्यम से यहां पर इसकी उपजाओ मिर्दा थी लेकिन अब अनुपजाओ हो चुकी है लबढ़िये हो चुकी है वो छो छेतर अब मरें जाता है लिए लबढ़ता जहां पर लबढ़ता को कम करने के लिए हम जिपसम का उपयोग करते हैं जिपसम का का उप्योग करते हैं चूने का उप्योग करके हम अमलिता को कम करने का प्रयास करते हैं देखे इस मिर्दा में जहां नाइट्रोजन और चूनक कम पाया जाता है भही अगर हम लोग बात करें कि यहां पर यहां पर मिर्दा के अंदर सोडियम पोटेशियम और मैंगनेशियम क यहां भारी बर्सा होती है आधरता जादा होती है जैसे कि केरल उडिसा पस्य मंगरता मिलनाडू के टटवरती छेतरों में बर्सा जादा होती है वहां पिट मिर्दा पाई जाती है पिट मिर्दा ऐसी मिर्दा होती है जहां पर डारेक्ट कार्बनिक पधारत अधिक मातरा मे ही होते हैं उसमें जजाड़ियां बादियां होती हैं डारेक पेड़ पौथी ही पड़े रहते हैं तो उसी को फोलतेे bark यह पर चालिस से 54% उसमें जैवी पदार्ति की देखने को मिलेंगे ओके यह चीज है इसी तरह जैसे हमने आपको बोला था कि इंडियन जोग्रफी आप लोग बहुत आसान हो जाएगी हम आफ लोग क्लायमेट लॉजी जोग्रफी और साथ में इन्वार्मेंट में बहुत सरे टॉपिक आप लोग कभर गरा दिय है तो बहां पर इंडियन जोग्रफी को कुछ बड़ा सेक्सान बचा नहीं है अगर हम बात करें जलोड मिर्दा की तो जलोड मिर्दा का जो चेत्र है जलोड मिर्दा का जो चेत्र है वो सिंद गंगा ब्रह्मपुत्र वेसिन बाला चेत्र और टटिके चेत्र को से देखने को मिलेगा जहां जलोड मिर्दा पाई जाती है इस जलोड मिर्दा में जहां धान गेहूं, गन्ना, आलू और तिलहन और दलहन की फसले की जाती हैं, अगर हम बात करें यहां पर जो पोसक तत्पर प्रचूर मात्रा में पाई जाते हैं, पोटास और चूना प्रचूर मात्रा में पाई जाता हैं, बहीं यहां पर नाइट्र वाली रंग नोगा की वजई से हूता है और मिर्दा की काली वर्दक कि बात कर cynhole आए यह उनसे हैं यह पॉठराउन वारष बतनी नेंगें जानााइ गितिचि व्रत आ हैल्डर्ण म्हाम्धर 그렇게 स्थिक्झाद हने और श्यादे काम लोगा स्थिक्रेर्ण काम मेंआ dużo जाता है बहने हम लोगात करें कि लेटराइट मिρदा तो जहांपर जादा बारिस होती है की कर्नाटा केरन मदपर्देश उणीस के पर बड़ती है छित्रो में जहां बरस ज़ादा होती है परी मिरदएhini यहां चाय, काफी, रवड और सिंकोना, काजू जैसी फसली की जाती है इसमें लोहा और ऐलमॉनियम की जहां अधिकता होती है बहीं इसमें नाइट्रोजन, फॉस्फूरर, पोटास और हुमस की कमी पाई जाती है अगर हम लोग बात करें मरुस्तलिय मिर्दा की तो मरुस्तलिय मिर्दा है, वो पंजाब, हर्याण, राजिस्तान, पस्मी, यूपी में पाई जाती है यहां मोटे आनास जादा हुगाई जाती है, जैसे कि जौार, बाजरा, मोटा आनास, सरसु जादा हुगाई जाता है यह लबडिये होती है, और साथ में फास्फोरस की परचूरता होती है वही नाइट्रोजन और जीबास पदार्त कम मातरा में पाई जाते है परवर्तिय मिर्दा की बात करें, जैसे कि यहां पर आरुनाचल प्रदेस, कस्मीर से अरुनाचल प्रदेस तक हम लोग को यह मिर्दा देखने को मिलेगी यहां पर सेब नास पाती, आलू जैसे बिविन्ची जो को गाया जाता है यहां पर पोतास, चुना, फास्फूरस की जहां दिखता पाई जाती है बहीं, जिबास पदार्तों की यहां पर कमी पाई जाती है तो यह चीज़ देखने को मिलेगी, आप देखें यहां पर पर्याब रणियब पारिस्थित्की हो जब बिटता स्टार्ट हो जाता है है तो आज का लेक्टार यहां पर फिनिस कर देते हैं कल समाप्त हो जाएगा कल हम लोग इसको पूरा का खतम कर देंगे हैं क्या नहीं क्लास कितनी दिर चलीगँ क्लास आप लोग खतम होगा यह वहदो करते करते हों लोग posts वाला टॉपिक बचा है और आप लोग क्लाइमेट वाले क्लाइमेट वाला वैसे बिजन थ्रीजिट वाइप में मैक्सिमाम सब पड़ा दिए कि ऊग्रों अभी पीडियेफ है अभी हम सेंड कर देंगे क्लास के तुरंत बाद हम सेंड ना करें तो हम भूल जाएं तो मैसेश कर देएंगा तब हम send करते हैं कभी गवार हम भूल जाते हैं कुछ दूसरा गाम करने लगते हैं तो यह वाली PDF है इसको भी हम अभी पढ़ाने वाले हैं साथ में ही ज़्यादा परिसान नहीं हो रहा है कितना माता पच्ची करेंगे आप लोग इतना आप लोग के लिए content दे दिये हैं environment के लिए इतना ही पढ़ना है ज्यादा पचानी पहेंगे आप लोग और ज्यादा के चक्कर में क्या हो जाती है बादा हो जाती है तो ज्यादा के चक्कर में नहीं पढ़ना है कम पढ़िएगा ज्यादा वर उसको पढ़ना है अच्छे से उसको understand करना है question बड़े आराम से लि प्रिजातियं वह जंतु के रूप में हो सकती है इनकी जो एक दरसे संख्या होती है उसी को हम क्या बोलते हैं जैसे कि आप लोगों ने दिखा होगा है आपके एरिया में आपके एरिया में कुत्ता भी रहता होगा भालू भालू नी रहता होगा कुत्ता भी रहता होगा गधा भी रहता होगा गाई भी रहती होगी इंसान भी रहते होगे बंदर भी रहता होगा बिल्ली भी रहता होगा चुवा भी रहता होगा मतलब इस तरह के बिविन ने पिरजातियां रहती है इन पिरजातियों कि जितनी ज़्यादा पिरजातियां होंगी उतनी ज़्यादा जय बिवित्ता होगी कितना सिंपल है और इतना कॉंपलिकेटिट इसको बनाना भी नहीं है देखिए अगर हम लोग बात करें यहां पर अगर देखिए यहा हमारा प्रित्थवी संभेलन हुआ उसी प्रित्थवी संभेलन में ही CBD लिकल के आया था थी सिस्टर के बारे में जो हम आप लोगों पढ़ाए थे तो थी सिस्टर में से एक सिस्टर क्या है यह भी देखने को विलेगी जो CBD देखने को विलेगा Convention on Biodiversity देखे इसमें जो Definition के वारे में बताए कि सभी जीवित प्राड़ी हैं उनमें ब्याप्त जो भी विवित्ता है उसी को हम क्या बोलते हैं जैब विवित्ता बोलते हैं यह आप लोगों याद रखने के आवा सकता भी नहीं है आप लोगों से नहीं पूछा जा रहा है दे पारिस्तित के जैब विवित्ता होती है एकदम क्लियर आवाज आ रही है बहुत अच्छी बात है तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं ओके देखिए अगर हम लोग बात करें जैब विवित्ता की देखिए मैं थोड़ा से इसको मोटा कर देता हूं फिर आप लोग के लि बिवित्ता कैसे लिका ली जाती है देखिए कोई बिशिस्ट पिर जाती है न तो बिशिस्ट पिर जाती में भिविन सदस्यों में भिविन सदस्य होते हैं उसके तो उसमें थोड़ा अंतर पाया जाता है भिन्नता पाया जाती है उसी भिन्नता को बोलते हैं अनुबांसिक sapiens लेकन हम homo sapiens sapiens तो हैं लेकिन आप देखिए क्या हम सब एक जैसे दिखते हैं देखिए रमू आलग देखता है टमू आलग दीखता है मानी अलग दिखता है आप लोग आप हम watt लग दिखते होंगे एक दूसरे से अलग देखते होंगे या निकिडना कि सी रूप में थोड़ी से भिनन दिखते हैं लेकिन है तो होड़ा घचाचर तो यहां पर क्लाश, लोग ऐसे हैं VU पता चलेगा कि किम कौन है और जान कौन है और सॉन कौन है इसा लगता हुआ कि एक अफरीका से आया है यह यूरोप से आया है दूसरा है वो ऐस्टेलिया से आया है जैसे देखने में लगें एकदा पहिचान में आज दाएंगे लिकिना आप जैसे इधर जापान में चले जाएंगे ये कोरियं में चले जाएंगे, जापान चीन में चले जाएंगे, बहाँ पर अनुमाद सिर जापी वित्ता बहुत कम पाई ज crawl से तो समज़ कें आप लो बह जाती है जैसे कि एक छेत्र है इस छेत्र में जैसे कि घोड़ा घधा जो खचर वच्चर सब कुछ रहते होंगे उनकी जितनी संक्या होगी उसी को हम बोलते हैं पिर जाती है जाती है जाती है किसी स्थान की बहुत जादा हो जाती है तो वो क्या हो जाएगा हाट इसपोर्ट हो जाएगा यान कि जैब बिविट्टा वाला इक बहुत गरम छेत्र हो जाएगा हाट इस पोर्ट जोन बन जाएगा तो यह चीजा आप लोगों को देखने को मिलेगी इसी दरे से अगर हम बात करें यहां आपर पारिस्तित के जैबेवित्ता की बात करें, तो पारिस्तित के जैबेवित्ता होती है कि अलग अलग जो परीतंत्र होते हैं, तो अलग अलग परीतंत्रों के अंदर कुछ पिरजातियां अलग अलग पाई जाती हैं, तो उसी का मापन किया जाता है, उसी को बोलते हैं प ईसे चीज की ल conta के पारिश्त की जैब पाई जाती है उसी को बहुत ही सिंपल चीज है आप लो एक्दम परिसान नहीं होना है नहीं के उसके आप जैसे जैसे हम धुरुबों से बिस्वत रेखा की और जाते हैं धुरुबों से जैसे जैसे बिस्वत रेखा की और जाते हैं तापमान बढ़ने लगता है जैसे जैसे तापमान बढ़ता है पैसे बैसे जैब बिता बढ़ने लगती है आप लोगों को देखने को बिलेगा ले टूडला से हम जब संकुधारी जो बन होते हैं, उसमें जाते हैं, जिसको कौनिफेरस फॉरेस्ट रोला जाता है, जो संकुधार आकार के ब्रच्छ होते हैं, उस बाले रिजन में आप लोग जाएंगे, तो बहां पर जैब बिविता और थोड़ी से जाता देखने को मिलेग फिर आप बढ़ पाती बनों में जाएंगे, तो जैब बिविता थोड़ी से और जादा देखने को मिलेगे, फिर आप लोग रेन फॉरेस्ट में जाएंगे, मतलब बरसा बनों में जाएंगे, बहां जैब बिविता और जादा बढ़ जाती है, इसी तरह से आप लोग देखने को मिलेगा कि उचाई बढ़ने के साथ साथ जब बिबित्ता है वो भी कम होती चली जाती है बहुत ही सिंपल चीज़े हैं यही आप लोगों से अप्लाइट करके कुस्टन पूछेगा एक कॉंसेप्ट जो हम आपको दे रहे हैं यहां से ही कुस्टन वो लिका लेगा घुमा फिरा करके कुस्टन लिका लेगा और आपको यही कॉंसेप्ट को ध्यान में रखते हुए आंसर करना है बड़े प्यार से आंसर लिका जाएगा आप लोगों देखने को मिलेगा यारे बड़ी सिंपल चीज़े हैं सिंपल चीज़े नहीं है इनी चीज़ों को रिविजन किया है एक से दो बार तो रिविजन जरूर करिएगा क्योंकि समय के साथ हम भूलने लगते हैं और इतना ज्यादा प्रेसर होता है तो आपको रिवाइस जरूर करना है इसी तरह से अगर आप लोग देखेंगे कि उत्तरी को लाड़ तो आप लोगों को मिलेगा देखें जो बिस्वत रेखा है यहां पर बहुत जादा पाई जती है यह तो हमसाइसी ते वैसे कल पता पड़ा चुके थे बार बार यहां पर आ रही है और इसी तरह से अगर आप लोग देखेंगे कि उस्ट्र कटी बंदिया च्छेत्र होता है वहां पर जैब बिद्ता स आपन के लिए दो मैठाड होते हैं एक तो होता है फिर जातिया एक रूपता होती है दूसरा होती है फिर जातिये प्रचूरता के आधार पर हम आपका मापन करते हैं। तो इस परकार के जो मैसेज होते हैं वो आप लोग बात में भी कर सकते हैं देखें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखें जो जैब वित्ता का मापन है वो अगर हम बात करें परजातिये एक रूपता के आधार पर किया जाता है परजाती एक रुपता में क्या होता है कोई बिसिस्ट छेतर है बिसिस्ट छेतर से क्या अतात पर है कोई एक निश्चिस छेतर देखने को मिलेगा इस बिसिस्ट छेतर में परतेग परजाती के जो सदस्य है उनका जो परडाम होता है उसी को हम बोलते हैं परजाती एक रुप एक Χहेतर है और यहां पर देख़े एक एक एक्zekणे में अगर दूं हो day निये जैंगा तियां से उपर से लिकल जाएगा बहुत अर पर दिक dapatаешь हैं आप देखने को देखने को देखनेccoli A है यह छेतर B है छेतर A में आपको देखने को मिलेगा कि मानते हैं जो आम है वो 40 आम है 40 आम के पेड़ है इमली के पेड़ है वो 30 पेड़ है गुलाब के पेड़ है वो 30 है इस हिसाब से अकर हम यहां की यह टोटल BST लिका लें तो कितनी लिकल के आएगी यहां की आपको देखने को मिलेगा यहां पर BST है वो 100 लिकल के आएगी कितनी लिकल के आएगी सौ लिकल के आएगी समझें आप लोग क्योंकि देखें आप जोड लेजें 40, 30, 60 होता है 60 और 40 कितना हो जाता है 100 हो जाता है तीन पिरजातिया है इस चेत्र में, 20 की संक्यां कितनी है? अगर गुलाब की संक्या 5 देखने को मिलेगी देखे अगर हम यहाँ पर भी बेस्ट्री लिगा लें तो बेस्ट्री के संक्या यहाँ भी 100 आ रही है और यहाँ भी 100 आ रही है क्योंकि 90 और 5-5 कितना होता है 10, 90-10 कितना होता है 100 होता है, यहाँ बेस्ट्री के संक्या तो 100 आ गई और यहां पर अगर हम विवित्ता लिगा लें तो विवित्ता भी अगर हम देखें तो कितनी पर जाती है इस चेतर में आपको तीन पर जाती है देखने को बिलेगी एक एपर जाती है एक एपर जाती है यहां पर भी कितनी पर जाती हैं, कहने के लिए 3 पर जाती हैं, अगर हम देखें कि जैब बिवित्ता की ड्रक्स्री से कौन ज़्यादा संपन्न है उसमें आपको एदे देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक रुपता ज्यादा देखने को मिलेगी, आप देखिए यहाँ पर आमों की संक्या बहुत जादा है आमों की संक्या बहुत जादा है बहीं पर जो इमली और गुलाब है इनका परसंटेज बहुत कम है तो इसी वज़े से इस जैब बिवित्ता की ड्रस्टी से कम संपन देखने को मिलेगा बहीं अगर हम इसकी बात करे यह पार की क्योंकि यहां पर देखिए सभी का प्रबुत्त क्या है समान समान है इस बज़े से आप लोग को जैब बिवित्ता की ट्रस्टी से जादा संपन्न देखने को मिलेगा यही क्या है इसी परकार से हम जैब बिवित्ता लिकालते हैं तो अगर हम बात करें देखे जो बिस्मत रेखिये छेतर होता है उश्कटी बंदिये छेतर होता है अगर बहाँ पर आप लोग बहाँ पर आप लोग जैब बिवित्ता निकालेंगे तो जैब बिवित्ता आप लोग को ए टाइप की देखने को मिलेगी बहाँ पर पिरजातियों की संक्या बहुत जादा होत उत्यायो Liaелов को मिली चीजden लोगों को सकने को अगे और देखते हैं पिर जातीय का निकालते अ धर न कालते प्रजातिये प्रचूलता लिकालते हैं देखिए यहां पर तीन सुचकांकों का उपयोग किया जाता है एलफा वीटा गामा एक कई बार पूस लिया जाता है देखिए हम जो एलफा है इसको कैसे निकालते हैं तो देखिए जो एलफा जैब विटा होती है उसको किसी पारिस् शेतर में सौ बरढ़ दिया रहती हैं तो सब रड़ चाती है वो क्या कहलाएगी वह एल्फा जैब विट्टा कहला है तो दिहान रखिएगा ये भी किया है क्विटकर करका सुच गांख है वहीं जब हम भीटा के माद्यम सजने विटा निकालते हैं तब आप लोगो देखने क को बिलेगा और तुल्ला करके जो हम लोग murder निकालते हैं वो क्यालाती है बीटा जाएं द्यान रखना है तो देखे जये जाएंड होने वाले परिवर्तन का बंडर करती है यहां पर देखे जहाती है उस के लिए दरसाता है अगर हम लोग बात करें जैसे जैसे बीटा जैब बित्ता बढ़ती है यह very very important point देखने को मिलेगा यह ध्यान रखिएगा जैसे जैसे बीटा जैब बित्ता बढ़ती है तो आवासों की पिरजातियों में जो समानताइं हैं वो समानताइं क्या होती हैं कम होती चले जाती है कम होती चली जाती है जैसे मैं एक एग्जामपल के लिए बता दूँ जैसे कि अगर हम लोग बात करें दीजे कैसे एक रहे हैं यहां पर आप दो maior को मिलेगा था बार आप तो के बीच में भी हम इसे तुर्ला कर सकते हैं लेकिन अगर हम दो दो पारिशित की तंत्र ले ले लेते हैं तो इसमें देखें आंब लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर हम माने कि एक हे पिर जाती है एक और कोई सिम्मल ले लेते हैं जैसे सट कोड बना देता हूं हमें एक अलग पर जाती है तो इसमें हम इस तरह से तुलना कर लेते हैं तुलना करके हम क्या लिका लेते हैं बीटा जै बिवित्ता लिका लेते हैं देखिए अब इन दोनों में तुलना करके अगर बीटा जै बिवित देखने को बली देखे ये वाला तो पहला वाला और पहला वाला क्या है common है पहला पहला क्या है common है इसके अलाबा आप लोग देखने को मिलेगा ये चार पिरजातियां क्या है अलग है चार पिरजातियां अलग है तो बीटा जै बिवित्ता क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी अगर beta जयब बढ़ गई तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इन दोनों के बीच में जो समानता हैं वो कम हो जाएंगे, समानता कितनी है? भाई, एक ही चीज क्या है? समान है यानि कि समानता है क्या हो जाएंगे? कम हो जाएंगे बही मैं दूसरे एक्जामपल देता हूँ, मैं दूसरे कलर से इसी में लिख देता हूँ, मानते हैं देखिए इसमें यहां पर दूसरे कलर मैं ले लेता हूँ और यहां पर बना देता हूँ, जैसे देखिए यह दूसरे एक्जामपल है, इसमें क्या है यह तीन पिरजातिया क्या हैं तीन फिर्जातियां हैं अब इसमें भी मैं तीन फिर्जातियां बना देता हूं इधर देखिए दूसरा एक्जामपल है इसमें देखिए मैं तीन फिर्जातियां बना दिया तो इसमें देखिए आप लोगों को देखने को बना दिया तो इसमें देखिए आप लोग किताबों में बहुत complicated चीज़े दे रखी होती है पढ़ेंगे सिर्चकरा जाएगा आपका हम आपको इतने आसान सब्दों में समझा देते हैं तो आप लोगों परिशान नहीं होना एकदम वहीं आप लोग देखने को मिलेगा कि अगर हम बात करें गामा जैब बेटा की तो द यह जो गामा है इसके माद्यम से भिविन पारिस्तित की प्रणालिया है उसमें समगर रूप से जब हम जैब बेटा लिगा लेते हैं तो उसी को बोलते हैं गामा बोलते हैं तो एक दम परिसान नहीं होना है देखिए मैं आप लोगों को एक बार जूम आउट करके दिखा अगर देता हूँ तो एलफा में क्या गड़ते हैं एक पारिस्तित की तंतर उसके भीतर मौजूद जो भी जितनी भी प्रजातिया है उनकी अगर हम गड़ना करते हैं तो उसको एलफा बोल देते हैं बीटा क्या होता है एक पारिस्तित की के अंदर या फिर हम को दो पारिस आप लोगो थोड़ा सा धिहान रखना है अगर हम बात करें देखिए जैब बिवित्ता होट स्पोर्ट की बात करें तो देखिए जैब बिवित्ता होट स्पोर्ट है देखिए नॉर्मन मायर से हैं उन्होंने इसकी अब धार्णा दी थी मतलब जैब बिवित्ता होट स्पोर होता है सम्रिद्द और वसाथ में बरत्मान में रखा क्रविंग की यहाँ पर आधी से अधिक जो इस्थानिक घ्रवार पाई जानी सभीव इसको सरही सिंग्या दी जाएगी आनगा दो हजार नौं में यहां पर मिशन बिलू इस्टार्ट किया गया था मिशन बिलू है वो जैभे औो वाले जो छेतर हैं, उनके सरग्षड़ के लिए Mission Blue है, वो स्टार्ट किया गया था, देखिए डॉक्टर यहाँ पर साल्भिया अर्ल है, उनों ने इसको स्टार्ट करने की बात की थी, और साथ में जो IUCN है और यह डॉक्टर साल्भिया है तो इनने मिलकर के यहां पर जो मिसन बिलू है उसको स्टार्ट किया था और इसी मिसन बिलू के अंतर गतिक संकल्पना प्रस्तुत की गई थी होड प्रस्तुत की लिए उनके वोड प्रस्तुत की गई थी होड स्पॉट की संकल्पना प्रस्तुत की गई थी इस संकल्पना में क्या किया गया था यह चीज आप लोग ध्यान रखना है कि 2020 तक 2020 तक 20% छेतर है मतलब जो आपको समस्त छेतर आप लोग को देखने को मेलेगा जो हमारा समुद्री छेतर है उसका 20% छेतर है उसको संरक्षित करने के लिए यहाँ पर एक तरह से संकल्प लिया गया था उसको अलक्ष रखा गया था टार्गेट रखा गया था 20% छेतर का तो यह आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं दिखिए अगर हम बात करें यहाँ पर अगर हम बात करें दिखिए जो जैब बित्ता होट स्पोर्ट होते हैं इनमें देखिए भारत बर्मा आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पर न्यू कैलेडोनिया देखने को मिलेगा सुंडा लेंड देखने को मिलेगा जिसमें इंडोनेसिया मलेसिया आता है फिलिपिन्स देखने को मिलेगा इसक परेद आप लोग इसमें ध्यान रख सकते हैं इंपॉर्टेंट है लेकिसी छेत्र को जो जया बिवित्ता हॉट को हो है उसकी संग्या देने के लिए कुछ मापदंड होते हैं मापदंड क्या है मापदंड क्या है उस छेत्र बे आदी से अधिक पिछात्ययां क्या होनी चाहिए इस्थानिक पिछातियों से तातपर क्या है कि वो है उसी chter में पाइत आती हो तो उसको बोलते हैं कितानिक कर सकती हैं। लीकिर मूरों एक आपर ही पाइती हैं , अगर हम बात करें देखें इसके दुजा अगर कोई छेतर है वो इन दो मापडंडों को पूरा करता है तब ही हम उसे जैब वित्ता होट स्पोट के अंतरगत ला सकते हैं देखे जैसे कि आप लोग को देखने को मिलेगा पहला मापडंड है कि बहाँ पर कम से कम डेड़ हजार के करीब में स्थानिक पिरजातियां होनी चाहिए और मूल परियाबास है उस मूल परियाबास का लगभक में सतर प्रतीसत क्या हो गया हो नस्ट हो गया हो कम से कम सतर प्रतीसत नस्ट हो गया हो जैब विपत्व होड़ स्पोर्ट देखने को मिलेंगे जिसमें से कुछ मैंने यहाँ पर लिखे हैं आप लोग देख सकते हैं ओके दिखें मेगा डाइबर्सिटी आपको कंट्रीज देखने को मिलेंगी मेगा डाइबर्सिटी कंट्रीज की अगर हम बात करें 1998 में देखें कंजर्वेशन इंटरनेशनल ने 17 देशों की पहिचान की थी जहां पर आप लोग को Megadiversity Countries के रूप में उनको मनता दी गई थी ये mega diversity countries कौन सी है mega diversity की मतलब जहां पर जैब बिवित्ता बहुत ज़्यादा पाई जाती हो आप भी concept लगाए जैब बिवित्ता बहुत ज़्यादा कहां पाई जाती होगी जो छेतर आप लोगों देखने को मिलेंगे उष्ण और उपोस्ट छेतर में आते होंगे क्योंकि जैब बिवित्ता ज़्यादा पाई जाने के लिए तापमान जादा होना जरूरी है और साथ में बरसा भी चैनिये होगी क्यावल तापमान सा कुछ नहीं हो सकता है क्योंकि मरस्तलिय चैतरों में भी तापमान जादा पाई जाता है आप लोगों देखने को मिलेगा इस वज़े से उष्ण और उपोस्ट जो चैतर देखने को मिलेगा कि यहाँ पर ही जैब बिवित्ता जादा पाई जाती है तो इनहीं देशों में से सतरा देशों की पहचान की गई थी और इनहें मेगा डाइवर्स का यहाँ पर एक तरह से संग्या दी गई थी तो आप लोगों देखने को मिलेगा देखिए जो सतरा देशों की पहचान करके जहाँ पर सतर प्रतिसत से जादा पिरजातियां है वो रहती है मतलब एक तरह से इन सतरा देशों के अंदर ही अकेले देखने को मिलेंगे कि सतर प्रतिसत से अधिक प्रजातियां है वो बास करती है इनमें कौन-कौन से देश आते हैं जैसे कि USA हो गया मेक्सिको देखने को को बिलेगा कोलंबिया देखने को बिलेगा भारत देखने को बिलेगा चीन देखने को बिलेगा तो यह देश हैं इसमें सामिल किया जाते हैं देखें माप डंड की बात करें कि देखें जो मेगा डाइवर्स कंट्रीस हैं उनकी संग्या किसको दी जाएगी तो इसमें कुछ म माप डंड भी होते हैं माप डंड क्या है कि लगबग में 5000 पौधे हैं कम से कम इतने होने चाहिए कि बहाँ पर इस्थानिक प्रजातियों के रूप में लगबग में 5000 कम से कम पौधे होने चाहिए और साथ में आप लोग देखने को बिलेगा कि समुद्री पारिश्टत की तं प्रजातियां उनके चेत्र में ही उनको सड्रक्षड प्रदान कर सकते हैं या फिर दूसरा हमारे पास उपाई क्या है कि देखिए उन्हें दूसरे चेत्रे को मिलेगा उस चेत्रों में मतलब उनका जो आवासिस्तान है उनका जो परियावास है उस परियावास से बाहर हम उनको सर्रख्षड प्रधान कर सकते हैं उनको बोलते हैं एक-सी-ट् can conservation होता है इसमें देखिए भीविन परिकार की प्रणालियों को अपना आया जाता है जैसे हम क्या करते हैं जहां पर जीब जन्तु रहते हैं उस छेत्र को ही सर्रक्षित कर देते हैं जैसे नेशनल पार्क के रूप है रास्टिय उद्ध्यान के रूप हैं हम क्या करते हैं उस कि यह सर्रक्षट के लिए किसी चेतर को पर भी देखने को मिलेंगे उनका भी हो दिखने वह सकते हैं, यानिकी समुद्री छेतरों भी हो सकते हैं इसी तरह से एक सीडु कंजरविशन होता है जिसमें हम क्या करते हैं जैसे कि हम गारडन जो बनाते हैं बहां पर किसी प्रजाती को सरचड दे सकते हैं यह फिर आप लोग विपनवंपोनेन की बेंक जैसकि रिजआ की विख कर देते हैं ==== नुकर देखने को मिलेगा क्रायोजी क अपयोग करके रिजातियो को और क्लीक्विब नैट्रोजन नीर्ट्वी करके रिप्रिजातियों की एक दम सूने कर देते हैं या फिर निम्न कर देते हैं जिससे वह बहुत लंबे समय तक हम उनको संरक्षित करके रख सकते हैं तो यह क्राइव टेक्नलोजी के अधार पर भी हम कर सकते हैं इसी तरह से भीविन प्रिकार के हम गार्डन बना सकते हैं जैसे कि आप लोगो जुलियोजिकल गार्डन देखने को मिलेगा इक इस यह था हुता है आप लोगो को मिलेगा की बन जीबो की भेतरी के लिए पूरे चेत्र को ही आरक्षित कर दिया जाता है और यहां पर सभी जीबों के उपर एक समान रूप से ध्यान दिया जाता है तो उस चेत्र को हम क्या बोलते हैं रास्ट्रे इध्यान Warum देखिए और दूसरा आप लोग को देखने को मिलेगा बन जीब अभिहारण देखे बन जीब अभिहारण एक ऐसा छेतर होता है जहां पर पिरजातियों के सररक्षड के लिए कोई छेतर होता है वो सररक्षड कर दिया जाता है वो एक पिरजाती भी हो सकती है या फिर एक बिसिस्ट परजातियों के सम्हू के लिए भी ऐसा किया जा सकता है इसके अलाब आब आब लोगों को देखने को मिलेगा बायो इस पेर रिजर्व होते हैं वैसे इसके बारे में भी कल हम पढ़ा चुके हैं कि देखें जो संपूर इस्थानिक पारिस्तित की तंतर होता है उसको संपूर रोप से संरक्षित कर दिया जाता है तो उसको बोलते हैं बायो इस पेर रिजर्व के नाम से जानते हैं पर्मीशन के पस्चाथ और उस अनुसंदान से जीबों की लिए और इहानी नहीं नहीं हो नहीं चाई जीब और जो वहाँ पर फिर जातियां है, पादब भी इसमें included है, तो उनको कोई हानी नहीं होनी चाहिए, ऐसे अनुस अंधान किया जा सकते हैं, देखें, आप लोग को देखने को मिलेगा कि मान भी ये कोई गतिविती वहाँ पर नहीं किजा सकती है, परियटन की अनमती दी जा स लगती है, सीमा का निर्धारण है, वो इस पस्ट रूप से आप लोग को देखने को मिलेगा, बहीं अगर हम बात करें बन जीब अभ्यारण की देखें, जो बन जीब अभ्यारण होते हैं, यहां पर जो निजी कारे हैं, वो किये जाते हैं, क्योंकि यहां पर थोड़ी सी रहने लगते हैं, निजी कारे किये जा सकते हैं, बारिजी गती विदिया हैं, वो यहां पर जारी रहती हैं, लेकिन प्रतिबंदों के साथ में जारी रहती हैं, इसके अलाबा परेटन है, उसकी भी अनमती होती है, यहां पर इस पस्ट सीमाओं का निर्धारण नहीं होता ह अगर हम बात करें बायोस प्यरulation की, तो देखें, बायोस प्यरकी हैं, इसको तीन भागो में बाटा जाता है, देखें, एक होता है, zacor zone होता है, यह बहुत किसी फिर कार्य की अनमति नहीं होती है, जो एक платान होता है, buffalo hato होता है, बाफर dawlet की तो हुनी को मिलेगा, जो core zone होता है बहाँ पर पूर सरकारी नियंतरन आप लोग देखने को मिलेगा मतलब सरकार के अंडर में पूर रोप से होता है और बिना अनमती की उस छेतर में कोई जाब भी नहीं सकता है फिर आप लोग देखने को मिलेगा उसके बाद में buffer zone आता है देखें अगर हम लोग बात करें जो buffer zone होता है बहाँ पर बाड़ेजिक कारे हैं वो किये जा सकते है और इसी तरह से आप लोग को देखने को मिलेगा देखें core zone में और चीजों के अनमती नहीं होती लेकिन जो buffer zone ह होता है और देदारे की यहांग होता है जो बाहर जोन होता है यहां पर छ्षूटे दिजाते हैं बहुत सारे एनिसिसेटिब लिए ग्ए प्रियास किये उनके बारे में हम लगए बहुत एक बाह बात कर लेते हैं जैसे कि IUCN आयू-सी-एन बहुत ज़्यदा मैत्पोड देखने को मिलेगा, इसको International Union for Conservation of Nature के नाम से जानते हैं, तो देखे अगर हम लोग बात करें, आयू-सी-एन की प्रस्ट भूमी है, जो प्रस्ट भूमी है, तो आप लोगो देखने को मिलेगा, पहले Bird Conservation Union था, इसका नाम बात में प इसकी स्थापना October 1948 में इसकी स्थापना होती है, इसका मुख्याले आप लोगों के लिए सुजर लेंड में देखने को मिलेगा, जो ग्लेंड में है, तो आप लोग ध्यान रख सकते हैं, इसमें भिविन देश हैं, वो सामिल हैं, साथ में भिविन देशों की भिविन सरकार और गहर सरकारी संगटन है, वो भी इसके सदस्त के रूप में है, तो टोटल मिला करके लगबग में 1200 से ज़ाधा सरकारी और गहर सरकारी संगटन हो मिलकर के IUCN के साथ में काड़े करते हैं, अगर हम बात करें, इसका विजन क्या है तो विजन आप लोगों को देखने को सक करना इंक्रेज करना और जो हमारी सोसाइटी है उसको एक तरह से जागरुक करना वो सारे इसके उद्देश से देखने को मिलेंगे तो यह चीज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जब विद्दा का सा ट्रक्षड जल्वायू परिपरतन हो गया संधर्णी है उर्जा है म मदब नौर्वल चीज़ है आप लोग भी इसको जानते होंगे देखिए बहुत इंपोर्टेंट है आयू सीएन है वो अपनी रेड लिस्ट जारी करता है यह रेड लिस्ट बहुत महत्पूर जाती कोसन यहां से जादा पूच्छा जाते हैं देखिए अगर हम बात करें इ इसको हम समानता तीन भागों में बाट करके देख सकते हैं एक होता है बिलुप्त दूसरा आप लोगों को देखने को मिलेगा संकटा बनना देखने को मिलेगा और तीसरा होता है लीस्ट कंसर देखिए इसके अंतरगत इस प्रिकार से बहुत सारी आप लोगों को स्रेडिय में रखते हैं मतलब जो अब अपने जंगलों के अंदर समझ लीज़े जंगलों के अंदर जो प्रजातियां आप नहीं पाई जाती हैं उनको यहां पर रखा जाता है संकटापन क्या है संकटापन में हम उन उन प्रजातियों को रखते हैं जिने अपने प्राकर्तिक अगर हमने इनका संरक्षड नहीं किया और इसी तरह से इनकी संख्या में कमी आती गई तो एक समय जल्द ही ऐसा समय आज आएगा कि अपने छितर से बिलुप्त हो जाएंगी मतलब जंगलों से बिलुप्त हो जाएंगी यह जीदा हम लोगों देखने को मिलेगी लिस्ट कंसर हैं यान कि जो अपने परियाबाद से बिलुप्त हो चुकी हैं अपने परिवे से बिलुप्त हो चुकी हैं उनको रखते हैं इसमें पहली कैटेगरी होती है जिसको बोलते हैं एक्स के द्वारे इसको दरसा आया जाता है देखे इसमें उन प्रजातियों को रखा जाता है जिनका इस पिर्थभी पर अंतिम सदत सभी मर गया हो यानि कि उसका अंतिम सदत सभी उपस्तित ना हो ऐसी पिरजातियों को रखा जाता है देखे इसमें ऐसी पिरजातियों को सामिल किया जाता है जिसका अंतिम सदत सभी अब इस दुनिया में नहीं है यानि कि वो इस दुन कुछ पिर्जातियां ऐसी हैं जो अभी परतवी पर है तो लेकिन वह जंगलों में नहीं है वह किसी चडियागर के रूप में होगा हैं किसी तरह ode कहीं ओर किसकी हैं तो आप आप देखने को मिलेगा वह अपने प्राकरतिक शेतर के बाहर किसी लैब में किसी जू में मतलब किसी चड़िया घर में या फिर किसी के हाँ हो सकती है वो उनको इस ट्रेडी में रखा जाता है जैसे कि इसमें लगभग में 84 आप लोग को प्रजातियां देखने को मिलेंगी अब देखिए आता है संक्टापन संक्टापन के अंतर का तीन स्टेडियां आती है इसमें आप लोग को एक critically endangered देखने को मिलेगा देखिए critically endangered जिसको CR से हम CR से जिसको हम denote करते हैं देखिए ये बेपरजातियां होती है जिनको अपने प्राकरतिक परियाबास से बिलुप्त होने का बहुत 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 जादा खतरा होता है यानकि extremely high risk होता है कि अगर इनका सर्रक्षड नहीं किया गया तो ये बहुत ही जल्दी अपने प्राकरति परियाबास से बिलुप्त हो जाएंगी यानकि extremely high risk होता है उन्हें इस स्रेडी में रखा जाता है बहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा इंडेंजर्ड जिसको EN से हम denote करते हैं जिने इनमें ऐसी प्रजातियों को रखा जाता है जिने बैरी high risk हो मतलब इससे कम risk आप लो द्यान नहीं दिया तो जल्दी ही किसमें आजाएंगी आप लोगों को देखने को मिलेगा critical इंडेंजर्ड में आजाएंगे फिर जल्दी ही वो बिलुप्त होने के कंगार पर पहुंचेंगे और इसी तरह से आप लोगों को मिलेगा burnable, burnable में हम उन प्रजातियों को रखत अगर हम लोग बात करें इसी तरह से least concern होता है वैसे देखिए इसमें कुछ और भी मतलब चीजों के add किया जाता है वो आप लोगों को पंडे के आप सकता है वैसे नहीं है हम बता देते हैं जैसे critical इंडेंजर्ड पर रखने की कुछ category है वो हमने लिखी नहीं है वो आप ल अंदर दस बर्स के भीतर अगर उनकी प्रजातियों में 90% की कमी आती है कितनी 90% की कमी आती है तो हम उसे इस category में रखते हैं ऑगे जो critical इंडेंजर्ड में रखते हैं और देखिए इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इसमें लगबग में 70% की कमी आती है इसमें दस सालों में 50% की कमी आती है तो यह चीज़ां आप लोग देखने को पहलेगे, इसी तर ऐसे देखे इसके अगर हम बात करें इसमें जो प्रजातियों की संक्या आप बैक्स जो सदस्यों की संख्या होती है बैक्स सदस्यों की संख्या पचास से कम बसती है पचास के करीमे मतलब बैक्स क्या होते हैं जो अपनी पूर्ड छमता के होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं तो जो बैक्स होते हैं पूर्ड छमता के होते हैं ऐसे सदस्ये संक्या 50 बची बड़्टमान में और इन में कितनी बची हो लगबभक में एक हजार करीम में होगी सायध можете याद नहीं है लेकिन सायध 1,000 फिर्टमान में ये चीज़ळे आप लोग एक बार देख सकते हैंं ये कुछ फिगर है इसमें अगर आप लोगों से पुछा जाए तो आप लोग बता सकते हैं तो हम उसे देखिए इस तरह से हम लोग उसे क्रिटिकल इंडेंजर्ड और बर्नेबल में रख देते हैं तो इस चीज़ आप लोगों देखने को मिलेगी जैसे कि अगर हम लोग बात करें लिस्ट कंसर्ण में रखते हैं लिस्ट कंसर्ण के अंतर के दो स्रेडी आते हैं लिस्ट कंसर्ण के अंतर के दो स्रेडी आते हैं जिसमें नियर थ्रेटेंड होता है नियर थ्रेटेंड होता है कि निगट भविस में वो संकटा पन ने हो सकती है मतलब किस स्रेडी में जा सकती है जो दूसरी स्रेडी है ना इस दूसरी स्रेडी में जा सकती है मतलब संकटापन में जा सकती है अगर इनके उपर ध्यान नहीं दिया गया जो नियर थ्रेटेंड है मतलब भविस में इनको क्या हो सकता है खत्रा हो सकता है नियर थ्रेटेंड में वो होती है जो अगर इनके उ तो उन्हें हम क्या बोलते हैं लीस्ट कंसर्ण के अंतरगत हम उन्हें रखते हैं तो यह चीज है और देखे इसके अलाबा भी देखे दोस्रेडियां होती है डीडी आप लोग देखने को पहले कर डीडी क्या होती है मतलब जिनका डेटा उपलब्द नहीं होता है उसको इसम एन-ई होता है मतलब जिनको एक तरह से इवैलुएट ना किया गया हो मतलब मामडंड की निर्धारित ना किये गये हो किसी प्रजाती को ले करके तो उसे एन-ई के अंतरगत रखते हैं तो दो और स्रेडियां है इनको आप लोग देख सकते हैं वैसे इनकी आवर सकता नहीं पढ़ते हैं तो बहुत नोगंग दिखने को बहुत पर गर के देख सकते हैं इसी तरह से डबिज़ यहां पर देखे भानू प्रकाशाजी है वो भी आगे हैं ठेंक्यू सो मॉच पौर दिशन पड़त वीडिओ आप लोग अभी बहुत-बहुत धन्यवाद कि यहां पर मनीशत चोहां जी बोले हैं डर लग रहा है पेपर जितना निकट आ रहे हैं आप पेपर आ रहा है तो पेपर कौन सा आपको खा जा रहा है पेपर आ ही तो मेहनतफ से पढ़िएगा आपके पास 24 खंठे होते हैं 24 में इस्काट सोला घंट । सेलेक्सन के बाद आप भले ही बोलिए का हम दो 18 गंटे पूरे साल पड़े थे लेकिन 18 गंटे कोई पूरे साल नहीं पड़ सकता लिकर के दिजिए कोई डेली अगर 18 गंटे हमें पड़के दिखा दे नहीं पड़के दिखा सकते हैं लेकिन जब पेपर आता है तब आप 15-16 गंटे लिकाल सकते हैं पड़ाई के लिए अन्यकार रहे हैं वह अपने छोटे भीए बड़े भी माता-पिता पर स्वाप सकते हैं कि हमारे फोड़ी कपड़े स्वाप नहीं नहीं बनाइंगे अभी हम सब्छी लने मार्केटर नहीं जाएंगे यह सब्छ शुटुआ को यूँ भैखा रहे हैं आप लोग आप लोग देखने को मिलेगा देखिए जो 100 कोसन है इस 100 कोसन में से आपको 50 कोसन तो करने ही नहीं पचास कोसन प्रपेरी नहीं करने क्या आपने आस तक इतने दुनों से आप लोग तैयारी कर रहे हैं क्या इसमें से इतने सक्षम नहीं कि आप लोग 50 question सही कर पाएं, 50 question में से अभी हम आपको बताते हैं, 30 question करने में यहाँ पर आप लोग सक्छम होंगे, कितने लोग यहाँ पर ऐसे हैं, जो 100 में से 30 question सही कर ले जाते होंगे, बहुत लोग 100 में से 30 question सही कर ले जाते होंगे, कितने question की अभी कमी है, लगबग में 20 questions की आपको लगबग में कमी देखने को मिलेगी, अभी आपके पास में लगबग में एक महीने का समय, IS की बात करें, PCS की नहीं, PCS का तो अब लगबग में 2 सबता बचा है, IS की बेपर की बात करें, 28 माई को है, तो अभी लगबग में पूरा एक महीना है आप लोग के पास में, क्या, जो 30 दिन का समय है, इस 30 दिन में आप क्या, ए 20 questions का, 20 questions जो आपकी accuracy का मारी है, गलत जादा हो जा रहे, इस 20 questions आप नहीं बढ़ा पाएंगे, अगर आप सूचिए, आपके पास में जो 10 subject हैं, जो हमने अलग-अलग classification करके, 10 से 11 subject बनाए हैं, अगर आप इन पर 3 दिन में एक subject भी cover करेंगे, क्या आप सूचिए, इन में से आप 2-2 questions सही नहीं कर सकते, एक subject से 2-2 questions सही नहीं कर सकते, सूचिए, आपके पास में 3 दिन हैं, और 3 दिन में आप इतना पढ़ नहीं सकते कि एक subject से 2 questions सही करने, यानि कि डेर दिन में आप इतना पढ़ें, डेर दिन में आपके पास में कितने घंटे का समय पढ़ने के लिए 30 घंटे का समय है, 30 घंटे का समय है और इस 30 घंटे पढ़ना पढ़ेगा भी, अभी पढ़ना पढ़ेगा, कुछ दिन देखिये पढ़ना पढ़ेगा, कोई भी महामेरातन क्रास देख लीज़े कोई भी कुछ भी देख लीज़े अगर आप सब्सक्री से महनत नहीं करेंगे गए नहीं करेंगे तो सब्सक्राइब कोई नहीं में और कि Stephen कमbalance करना है किसी प Like लोग अगर आप लोग ज्यादा नहीं हम 10 घंटी बूल लें पढ़िए चलिए तो आप लोग के पास में 100 घंटा है और इस तरह से 30 दिन में तो 300 घंटा है तो 300 घंटा है आप लोग पता है जो ओबरॉल कोचिंग पढ़ाई जाती है उसमें 500 से 700 घंटे ही पढ़ाई जाते है बस क्या हो जा रहे हैं यह मिस्टेक हो जा रही है गलत हो जा रहे हैं क्योंकि लैक आफ रिवीजन है इस लैक आफ रिवीजन को दूर करिए लैक आफ रिवीजन एक कोसन कैसे सही कर सकते हैं बस दो ही काम करना है जीवन में आपको एक अपने अपने नोट से रिवीजन करि ये बैठे करके आपका दिमाग बहुत तेजी से सुपर फास चलने लगेगा एक दम जैसे वो रोबोट मोवी थी तरह आप लोगों को दिमाग चलने लेगा अभी एक एक सब्जेक्ट के कम से गम आप लोग पान पान सो कोस्टन लगाईएगा जो आपके लगबख में जो दस लगा के देखिए confidence आप लोगों को आज जाएगा तो परिसान नहीं होना है परिसान कदापी नहीं होना है परिसान हो करके तो और पेपर विकार सलाज जाएगा आपको positive mind के साथ में अभी रहना है यह जो तीश दिन है यह ऐसे लोगों से दूर रहेगा जो आप लोगों को को देखिए अब लोगों को देखने को बिलीगा अगर हम बात करें यहां पर बल्डॉवाइड फंड फॉर नेचर की अगर हम लोग बात करें जoug www.ffable.deff ie ॐ नहीं कि illustrates जो इस वाला होता अनेकले की तो इसका गठन Ouch 1961 में इसका गठन आप लोग को देखने को मिलेगा ओके एक charity संस्था के रूप में इसका गठन किया गया था और इसका मुख्याले कहां है सुजर लेंड में देखने को मिलेगा यह चीज़ आप लोग ध्यान रखना है सुजर लेंड में क्या है इसका मतलब मुख्याले है इसका पूरब नाम पहले का नाम था बिस्व बन जीब कोस था अब इसका नाम चेंज कर दिया गया है यहाँ पर बर्ड वाइट फंड फॉर नेचर अब इसका नाम कर दिया गया है यह बिश्व की सबसे बड़ी परियावरन सरक्षड को लेकर के अंगटन देखने को बिलेगा इसका उद्देश सब से में ही होगा तब भी हम आपको बता देते हैं जीब और जो जैब बिता है उसका सरक्षड करना संसादनों का जो दोहन हो रहा है उसको कम करना दक्षटा पूर उनका दोहन करना साथ में एक ऐसे भविस्त का निर्मार करन सबस्क्राइब यहाँ लिए यह के द्वारा देख्टा रिलीज करता है जो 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 जिटी आफ लंदन और जो डब्लीज यह करते हैं विद्देखर चैहलीर रिपोर्ट काफाफी महत्तपूर होती है तो इस परभारे में हम पढ़ाएं भी थैं आम पढ़ों के लिए ब बूब कर चुके होंगे, या फिर आप लोग खुद से पढ़ियेगा, current affirmative, तो महाँ भी मिल जाएगे, देखें, Global Environment Facility की बात करें, तो Global Environment Facility, जिसको GEF के नाम से हम लोग जानते हैं, इसमें 13-83 देश देखने को मिलेंगे, एक अंतररास्ती संगटन है, और साथ में, इसमें civil society पार्टिसिपेट कर सी है तो यह चीज़ आप लोग ध्यान रखना है बंडेटी सिरी इसमें देश भी है अंतर रास्ति बहुत सारे संगठन भी इसमें पार्टिसिपेट कर से हैं और सिबिल सुसाइटी इस भी देखने को भी लेंगे इसका गठन है 1992 में जो रियो प्रतभी स संबेलन हुआ था उसी के अंतरगत इसका गठन किया गया इसका कार्रें परियावड़निये समस्याइं हैं उन परियावड़निये समस्याओं के समाधान के लिए बित उपलब्द कराना अभी तक इसने इसके गठन से लेकर के अब तक इसने लगबक में 17 बिलियन डॉलर का अनुदान दिया है स्वारी बित तो बहुत जाद इसने उपलब्द गराया है लेकिन 17 बिलियन डॉलर का अनुदान दिया है इसने मतलब जो ग्रांट्स होते हैं अनुदान है वो दिया है देखिए अगर हम लोग बात करें बैसपिक संबेलन परियावड़न के सरक्षण को लेकर के बहुत सारे संबेलन किया जाते हैं तो देखिए आप लोग देखने को मिलेगा कि यहां पर अगर हम बात करें परियावरणिये संबेलन के बात करें तो देखिए यहां पर प्रित्थम परियावरणिये संबेलन हुआ था बैसपिक इस तर पर 1972 इस्टॉक होम में देखिए इसमें जो एक अंतररास्टिय संबेलन हुआ था इस अंतररास्टिय संबेलन में एक साजा दरस्ट्री कोड और साजा सिद्धानत है उसको प्रस्तुत किया गया था जिससे हम अपने परियाबरण का सर्रक्षण और संबर्धन कर सकें तो इस वज़ेस क्योंकि देख समस्या का समाधान बैस्पिक इस तर पर ही मिल जुल करके किया जा सकता है तो हलके हलके देशों को जब ऐसा मैसूस हुआ तब उन्होंने यहां पर परियाबरणिय संबेलन किया था इस जो परियाबरणिय संबेलन जो स्टाक होम में हुआ था 1972 में इसी के 20 बर्स पूरे होन और यह प्रथम इसे प्रतभी संबेलन के नाम से जानते हैं इसी के लिए हम UNACED के नाम से जानते हैं मतब United Nation Conference on Environment and Development इसका नाम क्या था इस पर Environment यानि कि इसमें देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा बहुत प्रमुख बात है देखे आर्थी विकास पर पुनर विचार के लिए यहां पर बात की गई थी साथ में प्राकरतिक संसादन है उसका किस प्रिकार से उपयोग किया जाए उस पर भी यहां पर ध्यान के इं 1992 में हुआ ता आगे बैस्विक यान को कम करने के लिए आगे बात कि जिस सडहे से हमेपने बारिवेम को क्या सकते है और नो करका हो शक्ती है देखिए आँप लोग देखने को मिलेगा संपोर्स्ण यहिए से है उसको भी आगे बढ़ाना ट्रॉपिकल रीजन में जो देखिए बरसा बन है ना उनका भी सरक्षड करना साथ में देखिए अजेंडा 21 की भी बात की इसमें देखिए बोला गया था कि अजेंडा 21 है अजेंडा 21 है इसके अंतरकत प्रतेग देश है वो अपने अजेंडा 21 को तयार करें अपने अपने इसतर पर जिससे सतत विकास के लक्षों को प्राप्त किया जा सके और साथ में एक रियो डिकलेरेशन हुई on environment and development पर तो देखिए बहुत ज़दा महत्पूर हो जाता है यह दो चीज़ें आप लोग ध्यान रखना है एक देखिए आप को अजेंडा 21 दूसरा रियो डिकलेरेशन यह बहुत ज़दा महत्पूर हो जाती है देखिए अगर हम लोग बात करें जो यह संबेलन हुआ था यही जो प्रतम प्रतमी संबेलन हुआ था ब्राजिल में रियो डिजैनरों में यहां से ही प्रस्ट भूबी बनी एक बहुत प्रमुख इसलिए हो जाता है क्योंकि देखिए यहां पर तीन आपको जो तीन जो संस्थाइं है उनका बीच समझ लीजिए इसमें पड़ा हुआ था देखिए इसी में UNFCC का गठन किया गया देखिए UNFCC का जो गठन है वो करने की बात की गई थी देखिए आपको तीन संस्थाइं देखने को मिलेगे इन तीनों संस्थाओं के बारे हम लोग बात करते हैं देखिए आप लोग को एक देखने को मिलेगा UNFCC आप लोग को देखने को मिलेगा UNFCC आप लोग को देखने को मिलेगा UNFCC आप लोग को देखने को मिलेगा इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा UN CCD देखने को मिलेगा, जो CCD क्या है, United Nations Conservation to Combat Desertification देखने को मिलेगा, मतलब मरुस्तल के लिए, जो पहला वाला है, इसमें देखिए, इसने जो बर्क करना प्रारम किया, मतलब UN F Truffle C जो है, जिसको, मतलब UN F Truffle C के नाम से भी में इसने कार करना प्रारम किया था, यहां पर देखिए, जो सत्यापित देश थे, मतलब 197 देशों ने सत्यापित किया, हस्ताक्षर 165 देशों ने हस्ताक्षर किया, यह चीज़ आप लोग ध्यान रखना है, इसी दरह से अगर हम बात करें, देखिए, जो CBD देखने को भी जो CBD है, 1980 के दसक में, जो UNEP के जो सदस थे, उन्होंने जो ड्राफ्ट तयार किया था, वही ड्राफ्ट के अनुसार फिर इसका गठन किया था, तो आप लोग देख सकते हैं, इसमें सदस है, 196 सदस देखने को मिलेंगे, हस्ताक्षर कितनों ने किये, 168 सदस्यों ने इस प UNCOD, देखे, UNCOD क्या है, एक प्लान बनाया गया था, प्लान आफ एक्सन बनाया गया था, कि हम किस तरह से मरुस्तली करण जो हो रहा है, उसको कैसे रोका जा सकता है, तो पहले एक रूप रेखा तयार की गई थी, उसी रूप रेखा के क्रियान बयन के रूप में, उसी को पर PACD, PACD, PACD मतलब Plan of Action to Combat Desertification है, इसको अपनाया था, अब देखे, इसको अपनाया था, फिर बाद में, इसी प्लान को जो बनाया गया था, इसी प्लान को फिर आगे, जो अर्थ संबिट हुआ था 1972 में, इसमें फिर UNCCD की एक रूप रेखा तयार की गी थी, और फिर इसी र पेरिस के संबिलन में, इसको अपना लिया गया था, फिर इस संस्था लिकल के आई, कौन से संस्था लिकल के आई, UNCCD लिकल के आई, मतलब आप लोग को ये देखने को मिलेगी, United Nations Conservation to Compact Desertification, इनी जो तीन संस्थाएं हैं, जो ये तीन संस्थाएं हैं, इनी तीन संस्थाओं को समलित रूब से यहां पर, Three Sister Rio Convention के नाम से जानते हैं, क्योंकि Rio Convention के अंतरगत ही हैं, तो इसी वज़े से Three Sister Rio Convention के नाम से इनको जानते हैं, तो ये चीज़ है, ये आप लोग दिहान रखना है थोड़ा सा, देखिए, अगर हम लोग बात करें यहां पर, अभी हम लोग बात चिसपर भी हम लोग बात करेंगे अभी हम लोग किस पर बात करेंगे बात करेंगे जो सौा करें जबाल योग किसमें Si यहां पर हस्ताक्षर की यह brat। इसमें कितने देश सामिल है 196 हम लोग उदेश देखने को मिलेंगे 196 देश इसमें सामिल देखने को मिलेंगे भारत क्या है इसका एक पक्षकार है भारत क्या है इसका एक पक्षकार देखने को मिलेगा अगर हम बात करें इसका जो गठन है अभी हम लोग बात किये थे 1993 से एक प्रभावी रूप से मतलब इसने कार करना प्रारम किया था इसका उद्देश से जैब विवित्ते का सर्रक्षड करना जैब विवित्ता है उसका सर्रक्षड करना जो संधार्णिया उपियोग है कैसे हम जैब विवित्ता का संधार्ण या उपियोग कर सकते हैं साथ में अनुवांसिक संसादन हैं इन अनुवांसिक संसादनों का किस परकार से हम उचित वितरण कर सकते हैं तो इसके लिए यहाँ पर इस संस्थान का गठन किया गया था देखे, इसी के अंतरगत आप लोग देख सकते हैं, CBD के अंतरगती ही, फिर यहाँ पर भिविन निहाँ पर एक तरह से प्रोटोकॉल लिकल के आया, जिसको कार्टा जेना, जैब सुरक्षप प्रोटोकॉल बोलते हैं, दूसरा नगोया प्रोटोकॉल और तीसरा आईची लक् के नाम से भी जानते हैं, तो चलिए, हम लोग देखते हैं, सबसे पहले, हम सबसे पहले देखते हैं, कि देखिए, जो कार्टा जेना, जैब सुरक्षप प्रोटोकॉल, देखिए, आप लोग को देखने को मिलेगा, कि यहाँ पर जो लिबिंग मोडिफाइड जो और्गनि जिनके जीन में परिवर्तन करके, उनको मोडिफाई कर दिया जाता है, तो उसके सर्रक्षप के लिए एक तरह से एक प्रोटोकॉल है, उस पर हस्ताक्षर हुए थे, तो यह चीज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कि यह प्रोटोकॉल लिकल के आया, कार्डा जेना, जैब सर्रक्षप प्रोटोकॉल, तो देखिए जो LMO है, LMO क्या है, लिबिंग मोडिफाइड और्गनिजम, मतलब, जैसे कि मैं एक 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 जेमपल आप लोगो देता हूँ, जैसे एक पौधा है, चाबल है, अब वो चाबल है, उसमें किसी परिकार का रोग लग लग जात है, जो सुस्क और अर्दु सुस्क छेतर होते हैं, क्योंकि कम पानी के अवर्ज सकता पड़ती है, इसी तरह से चाबल में हम इस परिकार का मोडिफिकेशन कर दें, कि वो ना के बल बर्सा रितू में, बल्कि अन रितू में बर्स भर उसको उगाया जा सके, तो वो साल तक उसकी फसल काट सकते हैं, और एक साल के अंदर दो बार फसल काट सकते हैं, इस परिकार का एक जीन मोडिफाई करके एक मतलब प्लांट है, वो तैयार किया है, तो इसी तरह से जो LMO है, तो LMO जीबो को या फिर पर जातियों के संचालन के लिए यहां पर कार्टा जे इतना याद रख लेना है, आप लोगो के लिए देखे, जो पक्षकार कितने हैं, वो कभी बार पूस लेता है, यह चीज़ आप लोग ध्यान रखने लेनी, याद क्या रखना है, कार्टा जेना जो जैब सुरक्षा प्रोटोकॉल है, इसका उद्देश से क्या है, इसका उ उसी की देख भाल के लिए एक तरह से, उसी के एक तरह से सनरक्षड के लिए यहाँ पर यह कार्टा जेना हुआ था, मतलब एक देश से जैसे कि किसी ने जीन मोडिफिकेशन किया, जीन मोडिफिकेशन करके एक देश से दूसरे देश में भेज दिया, पता सला बहां पर व modified organism देखने को मिलेंगे तो एस बजे से ये किया गिया था अब दीखे जो करने के लिए यहां पर एक पिरिगरिया अपनाई जाती है तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं इसको देखें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जब ट्रेड किया जाता है इस mechanism के अंतरगत इस प्रिक्रिया के अंतरगत अगर आप LMO का अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो उस ट्रेड करने से पहले आपको संपूर्ड जानकारी संपूर्ड जानकारी इस जीब की देनी पड़ेगी किस परकार से आपने इसमें modification किया है किस परकार की इसकी बिसेस्ताई है किस परकार का इसका ब्यभार है संपूर्ड जानकारी देनी पड़ेगी तो वो आप लोग देखने को मिलेगा देखें advance informed agreement है वो किया जाता है और इ आईची प्रांत में पढ़ता है कहां पढ़ता है आईची प्रांत में पढ़ता है जापान की देहें एक क्या है यह आप लोगों को देखने को मिलेगा CBD CBD का एक अनुपूरग आप लोगों को समझाता देखने को मिलेगा जब CBD का कोप 10 हुआ था मतलब एक Conference of Parties जो होती है जिसको हम कोप के नाम से जानते हैं जो इनकी दसमी बैठक हुई थी उसी को बोलते हैं दसमी बैठक को कोप 10 बोलते हैं एक कोप 10 कहां हुआ था जापान के नगोया सहर में हुआ था जो आईची प्रांत में पढ़ता है इसमें देखे यह क्यों हुआ था यह जो नगोया प्रोटोकाल है ना यह नगोया प्रोटोकाल अनुवांसिक संसादनों का जो अनुवांसिक संसादनों का लाब है वो इस पस्ट रूप से और समता पूर किस बितरण किया जाए किस बितरण किया जाए उसके लिए नगोया प्रोटोकाल हुआ नगोया प्रोटो नहीं है किसी एक ही छेत्र को मिले ऐसा नहीं है किसी एक ही देश को मिले एक ही राजी को मिले यह अनुवांसिक संसाधनों का लाब है वो सभी देशों को मिले यानि कि इसका जो बितरण है वो इस पस्त रूप से होना चाहिए साथ में समतापूर रूप से होना चाहिए तो ए नगोया प्रोटोकॉल है वो ए फ्रेमबर्क प्रदान करता है आप लोग देखने को मिलेगा देखें अनुबांसिक संसादनों में यहां पर पारंपरी ग्यान का जो हम उप्यों करते आ रहे हैं उस ग्यान को भी समें साजह किया गया और साथ में उस ग्यान से जो लाब होगा उस लाब को भी समें सामिल किया गया है यह चीज़ द्यान रखना है तो इस तरह से भी पुछाजा सकता है क्या अनुबांसिक संसादनों के लाब के इस पस्ट बितरन और समता बोड बितरन को ही सामिल किया गया है नहीं बल्कि हम लोग को देखने को मिलेगा इसके साथ ही जो हमारा पारमपरी ग्यान है, पारमपरी ग्यान को भी इसमें सम्मिलित किया गया है, नगोया प्रोटोकॉल के अंतरगत, तो यह जिद आम लोग को ध्यान रखना है, इसके अलाबा हम लोग बात करते हैं, आईची लक्ष, देखें, आईची लक्ष क्या है, आईची लक्ष के नाम से इनको जानते हैं दीखें अगर हम बात करें जो CBD की COP10 जो नगोया सहर में हुई थी अभी हम आप लोगों को बताई थे यहां पर 20 लक्ष तै किये गए थे जो यह 20 लक्ष तै किये के इनी को आईची लक्ष के नाम से जानते हैं जो इन लक्षों को हम दो भागों बाढ़ सकते हैं इन लक्षों में कुछ थे लगू अबदी के लक्ष थे कुछ थे मध्यम और दीर गबदी के लक्ष थे यानि कि दो हजार पचास तक हमें प्राप्त करना है देखिए इन लक्षों के लिए इन टार्गेट के लिए पांस समुहों में विभाजित किया गया जिसमें गुरूप A में जैब बिद्दा को जो हानी पहुचाने वाले कारण कारण का ड़िए उनको संबोधित करना इसमें शामिलता यानिक जू हमारी जैब बिद्दा को कौन खूसी को नुक्सान पहुचा रहे हैं उन कारकों को संबोधित करना कि यह ऐसे ऐसे कारक हैं जिस वज़े से जैब बिद्धा का हरास हो रहा है उनको संबोधित करना लक्ष A के अंतरगत सामिल था बहीं लक्ष B के अंतरगत आप लोगों को देखने को बिलेगा कि जैब बिद्धा पर रूप से जो दबाव है वो बना रहा है फिर उन दबाव को कम करने के लिए प्रयास करना और साथ में अगर हम संधार्णिय अगर हम दिखिए जो जैब बिबिता है उन जैब बिबिता पर जो प्रतिक्ष दबाव पड़ रहा है उसको कम करेंगे तो हम क्या कर सकते हैं संधार यह उपयोग कर सके भविस्ट के लिए क्योंकि देखिए जब हम प्रित्यक्ष दबाओ कम करेंगे तो भविस्ट के लिए हमें इस अंसादन उपलब्द रहेंगे ना इसी तरह से आप कुछ सी लक्च सी के अंतर गट यहाँ पर जैब वित्यका सरक्षर है वो लक्च बोलागया किस तरह से हम लाब्ह हो में प्रत्दी कर सकते हैं जो प्रफिट है लाब्ह है उसमें किषिकार M Advice किए गया था और जैब इविता से संबंदी देखने को मिलेगा ग्हारत में चीजो कोब 11 या से जो cbd-10 उटा था जापन में हुआ इसी तरह से और देखने को मिलेगा ब्हारत के अंदर बारा में इसका उदेश था, जयब विट्टा है, इसको मुक्धारा में लाना, इसका मुक्ध उद्धेश आप लोगो देखने को मिलेगा, 2015 तक जयब विट्टा के लिए अंतरास्ते विट्ट हर्व जो उपलब्द गराय जाता है, उसको दो गुना करने का लक्ष रखा गया था और यहां पर जो विकास सेल दे से हैं उन्हें आठ बर्सों के अंदर तीस बिलियन डॉलर देनी की बात की गई थी जो आप लोगों याद नहीं रखना है इसी तरह से आप लोगों देखने को मिलेगा जैब वित्ता के संदक्ष अंतर रास्टिय बेपार के लिए उनके सर्रक्षड के लिए यहां पर प्रारम किया गया देखें आप लोगों को मिलेगा आप पूछा जाएगा साइट से केबल के बल जीवों के बैपार को ही नियंतरित और नर्देशित करता है नहीं जीवों के लिए भी करता है और साथ पादपों के लिए भी करता है तो यह चीदा आप लोगों को ध्यान रखना है अगर हम लोग बात करें कि यहां पर जीवों के अंतर रास्टिय बेपार पर एक संदी देखने को मिलेगी साइट से है इसके अंतर गता हम लोग लिए 35,000 से जादा जीव और पादपों को इसम सामिल किया गया है अगर हम लोग बात करें एक क्या है जो साइट से है तो साइट से एक अंतर रास्तिय बेपार अभी समय है जिसमें कि इनके अबयां को रोकना इसका लक्षा आप लोगों को देखने को मिलेगा, साथ में देखिए, जो संपूर जीब और पादप है, और इसमें जो देखिए, किस चीज को अबैद बैपार है, उसको रोकना, अबैद बैपार में जो संपूर जीब और पादप है, उसके बैपार को भी रोकना, यहां तक बाड़ीचि कुझfre ने बाड़ी उसका किसे का पूरा जीव और वाहन उसका कोई नहीं किया सकती तो मौर का पंख रखना इसको सचूट दी है हमारी हम महमर का पंख है उसको ओप्योंग कियाधा है तो इस वजैंसे और छूट दी गई ऐसे कोई सअठाट सगूत है तो पंक भी आपके गर पर नहीं होनागा चाहिए वैसे मोर देखने को मिलेगा सट मेरा सकते little अगर वो उसमें चूट ना दी गई होती तो आपको जेल में डाल दिया जाते तो वो देखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करें यहां पर यहां पर यहां पर देखिए इसका जो फॉस्स अम्विलन हो था 1973 में बासिंग्टन में देखने को मिलेगा करियान बयन जो है साइट इसका मुख्याले है वो जनेंबा यान की सुज्जर लेंड में आप लोग को देखने को मिलेगा ओके तो यह चीज़ है आप लोग देखिए इसका जो सचबाले है वो यूए नीपी के द्वारा प्रसासित किया जाता है जो की बहुत महत्तोपोड बात है इस चीज़ को हस्ताक्षर किये थे मतलब जो हस्ताक्षर किये थे विए देशों ने उसी दिन को एक तरे से यादगार दिन बनाया गया है तूसी वजय से आप लोग को सrecht strike को फ to politics घे थे इना यह जेखने को मिलेगा इसमेश्यां होती है Sorry अटीन स्रेट linguôi में जो पादप हैं, मतलब जो जीव हैं, पादप हैं, इनकी लिस्ट को रखा जाता है, और जिस परिसिस्ट में वो होता है, उसी के अनुसार उसके उपर पृतिबंद लागो होते हैं, जैसे अगर किसी जीव को पहली परिसिस्ट में रख दिया जाता है, तो पहली परिसिस्ट में उन प्रजातियों को रखा जाता है जो संकट ग्रस्त प्रजातियां हैं संकट ग्रस्त प्रजातियां हैं इन संकट ग्रस्त प्रजातियों का अंतर रास्ट ये बैपार नहीं किया जा सकता है आप लोगों देखने को मिलेगा केवल आसाधरन इस्तियों में ही इनके बैपार की इसबसे जाधा प्रशाइब को सामिल वें प्रवस्थट सबसे जाधा यहांपर्त वे धर्वी यहां के पुछ सकता है लेकर लिकिन ऊनका भी पार है वह एक लाइसेंस परदान करने के बाद किया जा सकता है मतलब कोई license दारी बेखती है ये फिर संस्ता है वही इसका वैपार उन जीबों का वैपार कर सकती है यान की कानूनी रूप से ही उनका वैपार किया जा सकता है तो ये चीज़ आप लोगों को दिहान रखना है और साथ में इसमें जो संकट गरस्त परजातियां है उनको सामिल नहीं किया जाता है वहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा देखिए जो परिशिस्ट तीन है परिशिस्ट तीन में सबसे कम परजातियां है इसमें इनमें देखिए बैपार तो किया जा सकता है लेकिन बैपार है वो नियम कानूनों के अंतरगत रहते हुए किया जा सकता है यान की दूसरी वाली की तरह है आखिर तो आप लोग यह सोच रहे होंगे यार यह तीसरी परिसस्ट कहाई के लिए अड़ कर दी दो ही परिसस्ट होनी चाहिए थी यह तीसरी एक्सरा क्यों है यह तीसरी एक्सरा इसलिए है इसमें बेपरजातियां रखी जाती है इसमें बेपरजातियां रखी जाती है जो कम से कम एक देश में सर्रक्षित हों किसी देश में सर्रक्षित हैं वो देश अनुरोध करता है कि पिरहू आइसा करो कि जो ये पिरजाती है इसके हमारी हम इसको सरक्षड दिये हुए हैं इसको आइसा करो अंतर रास्टिये इस तर पर कोई इसका बेपार ना कर पाए जैसे फॉर एक्जम्पल के लिए मौर मौर है अब मानते हमारा रास्टिये पक्षी है उसको हमारी हम सरक तो बोले कि देखिए हमारे हैं यह क्या है सर्रख्षित है और साथ में इसको सर्रक्षड भी प्रदान किया बन जीब सर्रक्षड अधिनियम 1972 के अंतरगत बोले कि तो ठीक है चलो ठीक है आपने अनुरोध किया है तो हम इसको क्या कर देते हैं में ढालों कि लिए तरह में लिए सबसे का में संकिया इसमें संक्या संइgy सब्सक्राइब ज्यादचTime कि इहां पर दैखें यहां पर बहुत जादा महत्व और नहीं है कि देखें जो मतलब प्रबासी पक्षी होते हैं जीब होते हैं उनके निए एक तरह से यहां पर समझौता किया गया था कंजर विशन ऑन कंजर विशन ऑफ माइगेटरी स्पीसिस ऑफ बाइल्ड एनिवल्स आप लोगों को देखने को बिलेगा यह एक मातर एक बैस्वी समझौता देखने को बिलेगा इसके संबंद में इसका आयोजन नाइंटीन अनिव में आप लोगों को देखने को मिलेगा यह क्या है यूएन यूएन एपी के अंतरगत जो प्रवासी पक्षी होते हैं या फिर जो बन जीव होते हैं मतलब कुछ जीव आपने देखा होगा एक जगे से दूसरी जगे प्रवास कर जाते हैं जैसे साइबीरियन पक्ष दाशों की सरक्ष्चा के लिए साथ में जो इनका मार्ग पड़ता है मार्ग पड़ता है उस मार्ग को भी एक तरह से सरक्षड प्रदान करने के लिए यहां पर एक कानेवेंशन हुआ एज आप लोगो ध्यान रखना है ओके देखिए रेंज स्टेट क्या होता है रेंज स् बीच में कई देशों से उसको गुजरना पड़ता है हो सकता है अफगानिस्तान पाकिस्तान बहुत सारे देशों से गुजर के आता होगा रास्ते में पढ़ते होंगे तो जो यह रास्ते में जितने देश पढ़ेंगे उसको रेंज स्टेट बोला जाता है और इन रेंज यान कि मार्ग को भी कवर किया जाता है या फिर उनके जो परियाबास जो सर्रक्षण की बात की गई है उसी छेत्र को इसके अंतर सामिल के जाता है नहीं आप लोग देखने को मिलेगा अगर वो भारत के कच्छ में आते हैं ये भारत की चिलका जील में आते तो चिलका जील का प्रिया सरमाजी बोलें कि पूर्भा लोकन से रिविजन किया है बहुत अच्छी बाते देखिए अगर पूर्भा लोकन लगाएंगे उसका नाम घटना चक्र है वो तो घटना चक्र एक पब्लीकेशन है पूर्भा लोकन में क्या होता है प्रभी एसेर के कोस्टन पेपर दिये रखे होते हैं ना के बल उसमें IAS बलकि IAS, PCS, Lower PCS और PCS में भी UPPCS, बिहार PCS, राजस्तान PCS, MPPCS, उत्तराखंडे PCS बहुत सारे PCS और Lower PCS के कोस्टन साथ में UPSC के कोस्टन उसमें दिये रखे होते हैं जिससे आपको एक overview मिल जाता है कि IOS कोस्टन किस परकार से पूछता है, IOS की जो language होती है, वो किस परकार की होती है, आपको देखने को मिलेगा question है, वो बहुत जादा repeated होते हैं, तो उससे क्या होता है एक अनुमान लग जाता है, आपने जो पढ़ा है, वो एक समझ बि जारूर देखिएगा, उसका नाम घटना चकर है, लेकिन उसमें previous year के question paper होते है, घटना चकर मतलब वो पतली से जो घटना चकर आती है, उसकी हम बात नहीं करते हैं, वो पूर्बा लोकन मोटे मोटे आते हैं, वो यहां पर हमने रखा नहीं आप लोग दिखा देते हैं, ल आप लोग लगाते हैं, वो लगाती रहेगा, अगर जिसने दो बार कम से कम पूर्बा लोकन पढ़ लिए, दो बार पूर्बा लोकन पढ़ लिए, तो आपके हम बादा करके कह सकते हैं, 15 से 20 question है, आपके आराम से ज़्यादा सही हो जाएंगे, जो accuracy आपके कम होगी, वो ब अपयोग कर रहे थे, जो आयोग हैं, वो बिविन परकार के जो आयोग हैं, वो इस इस परकार के language का उपयोग कर रहे थे, अब इस topic में, यह कहां से question लिख लाता, इस परकार से question लिख लाता, तो आपको यह जो समझ है, जो आपकी जो विक्सित होगी, इसी से आपके question क्या होंगे तो देखिए जैसे कि हम लोग जो इहां पर नोट्स बनाए है वह हम अपनी लेंग्यूज में बनाएं अब आयोग की लेंग्यूज क्या होती है घुमा फिरा करके होती है अगर हम बात करें देखिए यह दूसरा नोट से आज हम पानि निरह एक से चिंट मैं पानी पी लेता हूँ मेरा ज़लस प्लिय कैद प्लिय 75 अप इहा पर बहुत रहीगों एक बार मतलब मतलब अगर और धर्या तो नहीं रहे रहे हैं एक सेट रुकिएगा मैं थोड़ी सी यहां की इसका साउंड बढ़ा देता हूं एक्शुली हम यहां पर साउंड इसलिए नहीं बढ़ाए थे कि ऐसा लगता है ना कि कहीं भरबरा ने ना लगे तो आपास थोड़ी से पेकार हो जाती है अब आप लोग बताईएगा कि बॉइस के लिए रही है देखें यहां पर आबाज भरबरा तो नहीं रही है मतलब ऐसे इको तो नहीं आ रहा है अगर युको आ रहा हुगा तो एक बार बताईएगा देखिए अगर हम मैं कुछ चीजी हां पर बोल करके दिखाता हूं जिससे यह जो पीडियाफ है यह अलग पीडियाफ है ड्रस्टी आइस की बुक का है और जो अभी हम आपको पड़ा रहे थे वो हमारे नोट्स और बिजन आइस से बना हुआ था और यह है यह ड्रस्टी आइस का नोट्स आप लोगों को देखने को मिलेगा देखिए अगर हम ओते हैं गौड होते हैं डिनका कम आवसकता पड़ती है थे जिनकी बहुत कम आवसकता परती है उनको सोच मजीब के आंदर गत रखते हैं यहां पर देखेए परसेंटेज भी लिखा ऋया है जो सुस्क भाहर होता है और 0.2 से लिकर करके एक परतीसत तक जो देखने को मिले उनको हमम बोलते हैं गौढड बोलते हैं एक पर थिसास GC 9% ज से जीरो पॉइंट थू परसेनन्ट तक जो हमारे सुस्क भार के पाय जाते हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं इसी धर में उस्च में क्या sukkhm हो गया आप लोगह को देखने को बिलेंगे इसी तरह से गोड़त गो ili होगा कैलसियम कोपर हो गया does रोगया से पोडसीयम हो गया सोडियम हो गया वहता है है बहुशा कारबन हो गया ऑक्सीजन हो जुए किलियर हम दोड़ आप Keeping के लिए मैं आप लोग nécessaire देखिए लगा दिये हैं अभी मैं आता हूं फुरल सा अधानिफिकर जला गया था कुई वाओ चलिए हम लोगी स्टाट करते हैं आप क्लास को देखिए ये नोट से इसमें जो कुछ टॉपिक हमारे रहे गया थे वो टॉपिक्स यहां पर हम लोग कबर करेंगे देखिए ओजून परते इसको हम लोग कबर करते हैं मतलब ऐसे ओजून के बारे में थोड़ा सा हम आप उसमें ही हम ओजून के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ाये थे कि ओजून परत है उसकी मोटा ही मतलब वो कहां पाई जाती है आपको बैसे तो सबी परतों में लगबख में देखने को मिलेगी लेकिन जो चोब मंडल में पाई जाते हैं गुड ओजून कांसी होती है ज उसमें ओजून परत का निर्माड कैसे होता है तो जो यूबी रेस होता है और साथ में जो तड़ित जंजा होती है बिद्धुत गरजन होता है उससे ओजून ऑक्सीजन है उसके अडू टूड़ दाते है जिससे ओजून का निर्माड होता है यह सारी चीज़े हम आप प्राप्त होता है सूरत अब ज्यादा प्राप्त होने के कारण यहां पर ऑक्सीजन का बिखंडन ज्यादा होता है इस बज़े से ओजून का निर्माड भी इस चेतर में ज्यादा होता है इस बज़े से अगर आप निम्नक चांसों से उच्चा चांसों की और जाएंगे तो ओजोन परत की मोटाई कम होती चली जाती है इस साथ में ओजोन छरण कहां जादा होता है ओजोन का छरण है वो धुर्बो की और जादा होता है धुर्बो की और क्यों जादा होता है क्योंकि बहाँ पर जो समताफ मंडल में कुछ बादल पाए जाते है जैसे जिनको नियूक्रॉन क्लाउड के नाम से भी जानते हैं उन क्लाउड के अंदर नाइट्रिक एसेड पाया जाता है मतलब अमल पाया जाते हैं और जो अमल होते हैं वो किलोरीन के उत्परेरग का कारे करते हैं तो इस बज़े से धुर्बिये छेत्रों में ओजोन का सफेस बर्दान होगा तो दचडी घुर्ब में आप लोगों को ज़्यादा चरण देखने को भी जाते हैं किलो प्रियन के लिए क्रिया करने के लिए सत्ह बदान कर देते लिए और देते हैं तो कि दृबीय च्छित्र योग जदाद अध्यर में देखिए जो ओजोन की मोटाई है उसका क्या हो जाना कम हो जाना ही क्या है एक तरह से उसकी मोटाई क्या हो जाना कम हो जाना ही ओजोन छेतर रहा सानी की कहीं पर छेंद होगा छेंदा कहीं पर नहीं होगा बलकि बैसे देखिए इसकी जो ओजोन है ओजोन क्या है एक तरह से Q3 आप लोगों देखने को मिलगा इसमें 3 प्रमाडू है तें게 3 प्रमाडू पाए जाते हैं जिस से Islands के निर्माड़ हог new निर्माड़ोता है यह क्या है यक प्रिकार की परत ही है आप लोग देखने को मिलगा इसकी मोटाइब भी तो कुछ होती होगी इसकी मोटाइज वोंपपर उसलो किती है यह लगवख में 300 cu져 के वराबर होती इसकी मोटाइज इतनी होती है 300 Cup Sem के वराबर होती है कैammar इक you c00 के बराबर होती है इक किल से हुड ढॉबसंफटे कर देखत को अगर यह मौटाई दो सोबीस डॉप सन से कम हो जाती है तब इसे बोलते हैं, ओ जोनचिधर क्या है, इसकी मौटाई में कमी आजनांगा जैसे इतनी मोटी कहीं पर होगी तो हम उसकी को जोनचिधर बोल देते हैं, और कोई राकेट साइंस अब यहाँ फ़याँ सारी यहां पर बता दिता हूँ, जैसे देखिए मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ, ओजोन से कुश्चन बहुत जदा पूछा जाता है, देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा ओजोन, यहां पर आप लोगों के लिए ट्राइ ऑक्सीजन देखने को मिलेंगे, मतलब ऑक्सीजन के कितने अडू है, देखिए, तीन अडू आप लोगों देखने को मिलेंगे, इसका निरमाड कैसे होता है, जैसे यह क्या है, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन जिसको हम लोग लेते हैं, उसको क्या बोलते है, ओटू है, इ यही क्या करते हैं, इस oxygen का बिखंडन कर देती है, जो यूबी रेस होती है, वो क्या कर देती है, इसका बिखंडन कर देती है, बिखंडन करके इसको क्या बना देती है, यहाँ पर oxygen के नवजात oxygen के दो परमाडवों में परब्रतित कर देती है, मतलब दो नवजात अडू बन तो देखे एक हमें इधर मिल गया परमाडू और इधर कितने हैं दो परमाडू इधर है टोटल कितने होगा तीन परमाडू होगा यान कि O3 हमें मिल गया यानि इस तरह से यह जो निर्माड चलता रहता है और यही देखिए UB रेस किदर जादा होगी जिदर सूर्य तब है इसी तरह से अगर हम लोग बात करें देखिए आम लोग इह देखिए जो प्रिक्रिया है यह निरंतर चलती रहती है वो जोन है उसका निर्माड़ एक टरफ होता है तो दुसरी तरफ तो उसका चरण भी होता रहता है, उसका चरण और निर्माण, एक साथ ये प्रिकरिये चलती रहती है, इस बज़े से ओजोन की जो समान मोटाई है वो बनी रहती, क्योंकि एक तरफ ओजोन का निर्माण होता है, दूसरी तरफ ओजोन का चरण भी होता रहता है, जिस बज़े ग्रूप से होता है यान कि जो सौर करने है ङूप क्रोशर कर ने है वह क्रती है इसका त plungारोंन क्रपाद मा उन्म भी गती है बिज़ से हैं और अभी हम आपको वता रएक है तो यह क्रारा प्राकर सब्से क species देхने को मिलेगा ने और एया उजून के साथ करहाई कर लेगा, या फिर यह उजून के साथ में चारण भी तो यह चीदा हम लोगों को देखने को मिलेगी, इसी तरह से अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर मानब जनीत प्रिक्रियाओं के मध्यम से, मानब जनीत प्रिक्रियाओं के मध्यम से भी ओजोन का चरण होता है, यही समस्या का कारण है, देखिए, प्राकर्तिक रूप से जो process को कोई disrupt कर देता है देखिए एक तरफ उसका निर्माण हो रहा था एक तरफ चरण हो रहा था अब मानब ने भी थोड़ी सी ऐसी क्रिया की जिससे चरण की दर क्या हो गई बढ़ गई जिस बज़े से ओजोन चरण होने लगा अब देखिए मानब चरण जो होता है मानब जन जो उनका चरण करते हैं बैसे देखिए जो क्लोरीन है क्लोरीन की तुलना में जो ब्रोमीन होता है वो सौगुना ज्यादा इफेक्टिव होता है इसके चरण में जैसे की मानते हैं आप लोग देखने को मिलेगा क्लोरीन है क्लोरीन है इसकी तुलना में जो ब्रोमीन आप को देखने को मिलेगा, Bromine का formula BR होता है, तो जो Bromine होता है, बो स्जादा tayजी से चर्ण करता है, कितने times, 100 times देखने को मिलेगा, 100 गुना लुदा ज़दा tayजी से, ओजोन का चर्ण करता है, इस जिए आड़ थोड़ा सा आगे बढ़ता है, अगर हम लोग बात करें देखिए ओजोन के चरण में किसका ज्यादा यूगदान देखने को मिलेगा तो देखिए आप लोग यहँ पर देख सकते हैं मानवजनित जो si f c chloro-fluoro-carbon आप लोगो देखने को मिलेगा देखिए वैसे chloro- LAUGHTER A L B है आप लोगों को ज्यादा देखने को मिलेगा और दीखे इधर है प्रागर्सिक रूप से आप लोगों को यह क्या हो रहा है ओजोन का छरण आप लोगों को देखने को मिलेगा फिर उसके बाद में आप लोगों को इधर देखने को मिलेगा एक chlorofluorocarbon है कि इसकी वज़े से क्या होता है जो ओजोन है उसका छरण होता है और इसके अलावर देखिए हैं यहाँ पर जैसे कि हैलान है उससे संबंदित जैसे देखने को बिलेगा है । मतल है गाइस थी इसको क्यों देखने को मिलेगा जो असि मस diffus ऑप लोग देखने को 3 जॉआ पर नेट्रो अउकसाइड और यहाईस है है इतना महत्पूर्ड नहीं है जो महत्पूर्ड चीजी है वो अभी हम आप लोगो सब बता देंगे देखिए यहां पर मॉंट्रेयल प्रोटोकाले वो नीचे दिया रखा होगा वैसे अभी हम फ्लोरोकार्वन तो आप लोग देखने को मिलेगा इसके अंदर क्लोरीन पाया जाता है यही क्लोरीन क्या होता है जैसे यह समताम मंडल में जाता है समताम मंडल में यूबी रेस होती है यूबी रेस सूर से पैरा बैगनी किरने जो गिरती है यूबी रेस गिरती है यह तूट जाता है नस्ट हो जाता है तो इस बज़े से इसमें किलोरीन बन जाता है अब किलोरीन बन जाता है बही क्रिया करके ओजोन का चरण करने लगता है तो यह चीज़ आप लोगो देखने को मिलेगी वैसे यहां पर देखिए किलोरीन 11 और 12 आप लोगो देखने को मिलेग देखिए अगर हम लोग यहां पर बात करें कि जो कार्बनिक जो रसाइनिक अभी क्रिया देखिए रसाइनिक अभी क्रिया कैसे होती है रसाइनिक अभी क्रिया आप लोग देखने को मिलेगी पहले step 1 में क्या होता है यहाँ पर जो किलोरो फिलोरो कार्बन का जो परकासी यह बिगटन होता है जो अभी हम आपको बता है किलोरीन क्या हो जाता है उससे एक तरह से अलग हो जाता है तो देखिए आप लोग देखने को मिलेगा जब यूबी रेस पड़ता है तब उसमें से किलोरीन क्या हो जाता है अलग हो जाता है यही जो किलोरीन है यह बात में O3 से क्रिया करता है O3 से जब क्रिया करता है तो CLO बनाता है और साथ में आकसीजन का अडू बना देता है अब आम लोग देखने को मिलेगा फिर से जो CLO होता है ये फिर से क्रिया करता है, जो C-L-O है, ये किसी ऑक्सीजन के दूसरे अडू से फिर से क्रिया करेगा, तो आपको देखने को मिलेगा, ये बनाएगा 2-O-2 बनाएगा, मसला ऑक्सीजन के दो अडू बनाएगा, फिर से C-L मुक्त हो जाएगा, अब C-L जैसे फिर से मुक्त ह नहीं होती है एक क्रिया निरंदर चलती रहती है चलती रहती है चलती रहती है सील क्या होता है यह बार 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 क्या करता रहता है एक तरह से क्रिया करता रहता है जिस वज़े से वो जो उनका छरण है वो लगातार जारी रहता है लगातार जारी रहता है तो यह च 23 देखने को पहलेगा मतलब यह अलग अलग परकार के होते हैं मतलब इनको नाम दिया जाता है यह यूपिएस्थी आप लोगों से ऐसे नहीं पूछने वाला ओके यह देखिए अगर हम बात करें जो देखिए हाइड्रो क्लोरो फ्लोरो कार्बन है ना इसकी एक विसेस्था होती है यह एक तरफ जहां ओजोन का चरण करता है जहां एक तरफ इसमें ओजोन का चरण करता है बहीं दूसरी तरफ यह बैस्पिक तापमान में भी योगदान देता है इस बज़े से यह जादे खतरनाक देखने को बिलेगा एक हम बात करें, देखिए, हैलोन की अगर हम लोग बात करें, तो देखिए, यहाँ पर इसका ओपियोग है, जैसे अगनी बुजाने वाले यंतर होते हैं, जैसे आप लोग देखे होंगे, वो एक कैन टाइप का होता है, उसमें से धुहां लिकलता है, तो जो अगनी बुजाने वाले यंतर होते हैं, उसमें इसका ओपियोग किया जाता है, यह भी क्या है, एक ODP देखने को मिलेगा, मतलब ओजोन डिपलेटिंग एक जो पार्टिकॉलर होता है, मतलब पोटेंसियल यह रखता है, मतलब जिसको ODP बोलते हैं, मतलब जो ओजोन का चरान करते हैं, उनके लिए यहां पर ODP बोला जाता है, देखिए जो यहां पर मैंने आपको जैसे पताया था, उपर वही सेम चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी, मतलब यह लगबख में 100 गुना जादा घातक होता है, देखिए अगर हम लोग बात करें समताब मंडल में इसका चछय आप लोग देखने को मिलेगा, जो आप लोगों को जानना नइए, यह आप लोगों से पूछने वाला नहीं है, तो वैसे आप लोग यहां पर देख सकते हैं, जो है ओजोन के तीन अडू है सनलाइट से क्या हो जाते हैं इस तरह से बिगटित हो जाते हैं बात में आप लोग को देखने को मिलेगा एनो और ओर थ्री यह आपस में अभीकलिया करते है फिर ओकसीजन का एक अडू बनता है और NO2 बन जाता है यह जो प्रगरिया है जो निरनतरी इसी प्रगर्जार से चलती रहती जो स्याईलो वाला हम बताये थे सैंध्र स्याजिति आप लोगों देखने को मिलीगा तो आप लोगों बार-बार इनकी सब की मतलब पढ़ने क्याव सकता नहीं है कि बार-बार ये दिये रखे हैं, कहां किसका ओप्योक किया जाता है, तो वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, खुद भी देख सकते हैं, वैसे आप लोग उसे यह चीजे नहीं पुछे ग़े, इतनी दीप में देखिए यहां पर एक महतपूर्ड चीज है वो आप लोग यहां पर देख सकते है। फ्लूरी नेटिड गैस जो प्लूरी नेटड गैस कहा हुती है। फ्लूरी नेटीड गैस होती है तापमान बढ़ाने में बहुत ज़दा युगदान करती हैं मतलब green house gases हैं उनके रूप में इनका युगदान बहुत ज़दा देखने को मिलेगा देखे जो fluorinated gas होती हैं इनको 3 स्टेडियो में बढ़ा जाता है पहले हम जहां जहां किलोरो फिलोरो कार्बन का उप्योग करते थे किलोरो फिलोरो कार्बन की जगे बोला गया कि आप हाइडरो फिलोरो कार्बन का उप्योग करिए हाइडरो फिलोरो कार्बन का उप्योग करिए हाइडरो फिलोरो कार्बन है क्योंकि इसका ozone चरण करने का potential बहुत ही नगर्न होता है मतलब नगर्न की समान होता है यह ozone का चरण समानता नहीं करता है लेकिन इसका आपको देखने को मिलेगा कि carbon dioxide की तुलना में इसका बहुत अधिक potential होता है greenhouse gas effect उत्पन करने में इसका योगदान बहुत जाद गया बहुत जादा देखने को मिलेगा वहीं इसी तरह से whipping अब लोको गै spraw Snbene 001 इनका ओभन रख लेने हैं यहां पर में सबसे कम युकदान होता है मतलब नकर्ण के समान होता है कम होता है बहुत आप लोग देखने को मिलेगा Ozone layer की बात करें तो Ozone layer है वो समताम मंदल में पाई जाती है 15 से 30 km के अप्रॉक्स मतलब 30 km के अप्रॉक्स में का संकेंदरन जादा देखने को मिलेगा वहीं अगर हम लोग बात करें चोब मंडल में पाई जाती है चोब मंडल में जो पाई जाती है बेड ओजोन कहलाती है बुरी ओजोन कहलाती है वहीं अगर हम लोग बात करें कि जो समताब मंडल में पाई जाती है उसको हम गुड ओज होता है in 2.0 aneem- Assist इस principle 1 जोंड की समानता मोटाए होथी थीं सो डॉपसर से कम होजाती तब इस को हम चैजिद के नाम से आनते हैं अब मैं आप लोग को बताया था धुरुबिय भबर के बारे में पूल और बर्टेक्स के बारे में बताया था इसके अराबा धुर्बिय सम्ताम मंडल बादल के बारे में बताया था तो बही सारी चीज सेम देखने को बिलेगी बार बार उसको पढ़ने क्या बसकता नहीं है तो देखे बही सारी यहां पर प्रॉसेस बताय साईगी अभी हम वोग यहां पर उसे जो फैटों Jewish के रिकार वार्ट रहाईए और यह है फैटो फंविन में कमियाएगी तो आपको देखने रीगा पारिशन की जो समुदरी पारिशित की तंत्र है वो डिस्टरब हो जाएगा क्योंकि भोजन की कम होने लगेगी पहीं दूसरी तरह फाइटो प्लेंक्टेंस के कम होने से कार्बन डाई ऑकसाइट का अबसोषड कम होगा तो कार्बन डाई ऑकसाइट है बायू मंडल में जादा हो जाएगी क्योंकि फाइटो विलेंक्टेंस के कम होने से इसका अबसोषड कम हो जाएगा यान कि इसकी मातरा हमारे बायू मंडल में बढ़ जाएगी तो ज्यादा से ज्यादा मातरा में हमारी प्रत्विकात आपन और तीजी से बढ़ने लगेगा तो यह चीज़ आप परिवरतन भी हो सकता क्योंकि जैनेटिक परवरतन होगा तो उनके सरीर में भी परिवरतन आ सकता है तो यह चीज़ आप लोगों देखने को मिलेगी इसी तरह अगर हम बात करें बनस्पतियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा तो बनस्पतियों पर प्रभाव बहुत सारे जैसे कि जो पौधों की सारेरीग सनरसना है और जो बिकासिये सनरसना है अबदी है पिरक्रिया है उसमें परिवड़ता नासाएगा साथ में पौधों में रोगों के पृति जो उनकी पृतिरोदक चमता है वो कम हो जाएगी तो पौधों में रोगों रोग लगने की चमता बढ़ दाएगी जिससे जो गोबी है पत्ता गोबी है उसमें भिविन प्रिकार की बिमारिया लगने लिए क्योंकि पत्ता गोबी एक बहुत ही संबीदन सील अब लोग को देखने को मिलेगी, मर्टर है बहुत संबीदन सील देखने को मिलेगी, उसमें ज्यादा रोग लगने लगेंगे, इसी तरह से आप प्रितिक्च प्रभाव भी बहुत सारे पढ़ेंगे, पौधों के आकार में परिबर्तन होंगे, तो औ अब मानफ स्वास्त पर अब प्रितिक शरूब से भी बहु पढ़ेगा, मानफ स्वास्त पर जैसे कि मनुस्यों के अंदर तुचक एंसर की समस्यां बढ़ सकती है, प्रतिरोदक शम तक अमजूर हो सकती है, साथ में अनुवानसिक पधारते है, वो हमारा अनुवानसिक वर्तन है वो हो सकते हैं इसके अलाबा आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर जैब भूरसाइनिक चक्र है वो भी परबर्तित हो सकता है उजो चरण को नियांत्रित करने के लिए अंतरा से इस्तर पर कई सारे प्रयास किये गई इंपोर्टेंट चीज याद रखने हैं अभी तक जो चीजे हम बताए वो सब हवा हवाई थी अगर आप लोग भूल भी जाया कोई समस्य वाली बात नहीं है इंपोर्टेंट चीज क्लाइमेट लॉजी में हम आपको सब कुछ बढ़ा दिये थे क्लाइमेट लॉजी के बाद करती है इसके प्रियोग में कमी लाने है तू यहां पर एक तरह से देशों के लिए कहा गया था लेकिन यहां पर कोई बात्दिकारी नियम नहीं बनाया गया बस एक तरह से अनुरोध किया गया देशों से देखिया ओजों चरण हो रहा है इससे हमारे बहुत सारी समस्यां पन हो सकती है तो अगर हमारे पर्याबरन को आप सरक्षित करना चाहते हैं तो आपको सीएपसी का उत्पादन कम करना पड़े जै। कारी नहीं देखने को मिलेगा इसी तरह से फिर उसके बाद में होता है मॉन्ट्रीयל प्रोकाल मॉन्ट्रियल प्रोटोकngulo में 1976 समय सब्सक्राइब होता है तो उसमें अपनाया ज ne है आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इसे 1989 से प्रभावी किया गया था यह चीज़ आप लोग यहां पर देहान रख सकते हैं देखिए इसको संयुक्तरास परियाबरान कारी कराम जो यूएन इपी है यूएन इपी ने इसमें बहुत प्रमुकुन भूमिका निभाई थी म मॉंट्रियल प्रोटोकॉल में तो देखिए इसमें देखिए जो मूल मॉंट्रियल प्रोटोकॉल 1987 के तहट बिक्सित देशों को जो बिक्सित देशते ना बिक्सित देशों को 2000 तक जो क्लोरो फ्लोरो कार्बन है इसका उत्पादन इसका उप्योग और उत्पादन पूरी लासिल देश ने, विक्सित देश हैं, उनको 2000 तक जो क्लोरो फ्लोरो कारवन है भाई, इसका उपियोग और उत्पादन दोनों क्या करना पड़ेगा, पूरी तरह से प्रतिवंदित करना पड़ेगा, ओके, और आप लोग देखने को मिलेगा, जिसमें विक्सित देशों को 1994 तक, 1994 तक अपने, अपने हुए, मतलब, सॉरी, आप लोग देखने को मिलेगा, 1994 तक अपने उपभोग एबम उत्पादन को, 1986 तक, 1986 के इस्तर के 80% तक लाना पड़ेगा, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, आपको देखने को मिलेगा, जितना वो, 1986 के जो इस्तर पर, जो भी उ बोला गया था, कब तक, 2000 तक यह लाना पड़ेगा, तो यह चीज है, यहां पर आपको ध्यान रखना है, तो विकसित देशों के लिए, जो टार्गेट सीमा थी, वो ए थी, जो आप लोग यहां पर ध्यान रख सकते हैं, और दूसरा आप लोगो देखने को मिलेगा, जो व किगाली समझाता की बात करें, तो देखें, जो किगाली समझाता होता है, यह रवांडा के किगाली में, अक्टूबर 2016 में होता है, यहां पर 197 देश थे, वो इसमें सामिल हुए थे, और इनोंने कहाता है, देखें, जो हाइडरो, फ्लोरो कारवन, स्रेडी के ग्रीन हाउस सरजित करने वाले पधारते हैं, देखें, इसमें किगाली समझाते में, जैसे कि हम आपको पताए थे, जहां इससे पहले जो समझाता हुआ था, इसमें देखें, बोला गयाता है, देखें, मौन्ट्रेल प्रोटोकॉल में, देशों से कहा कि आप क्या करिए, भई, CFC का उत देखें, जो हाइडरो, फ्लोरो कार्बन देखने को मिलेगा, इसके जगह पर आप उपयोग कर सकता है, हाइडरो फ्लोरो कार्बन क्यूंकि ओजोन का फ्रण नहीं करता है, तो देखें, जो मौन्ट्रेल प्रोटोकॉल हुआ, इसमें बुला कि इसका उपयोग करिए, लेक लेकिन भही दूसरी और एक कारवन डाय उकसाइड की तुलना में जो ग्रीन हाउस गैस हैं उसमें उसके रूप में कारे करती है और ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट उत्पन करने में बहुत बड़ी बुग्ज़दा देखने को मिला कैसे रोकेंगे तो बोला गया भी आप इसको भी बंद किया जए तो देखे जो किगाली समझवता हुआ था ना इसमें इसमें बोला गया देखे जो उजोन को चरण करने वाले पदाड़ते हैं उन्हें के सात में ग्रीन हाउस गैस को भी सामिल कर लिया गया तो ये किगाली समझवता हुआ ता इसी बचसे से नृ最近 तक यहां पर मतलब एक तरह से लग्च रखा गया था कि इस सताब्दी के अन्त तक इस सताब्दी के अन्त तक जो हमारी global बार्विंग है उसमें तापमान की जो बुरद्दी है वह 0.5 डिगरी सेल्सियस तक होगी मतलब यह लख्ष रखा गया था यह लक्ष प्राप्त नहीं किया जा सकता है इसके अलाबा अगर हम लोग बात करें कि यहां पर संसुदित मॉन्ट्रेयल प्रोटोकाल 2019 से सदस्यों के लिए जो सदस्य देश हैं उनके लिए क्या होगा बाद्दिकारी होगा यह जीज यहां पर बहुत जादा महत्पूर हो ज स़री CSC नहीं एकेफसी में क्या करना ही कर नी पड़ करने केडस हाइडरो फ़लूरो गार्वन है इसमें भी करने पड़ेंगी कि अब्येज़ तो इस हीज़ों आप लोग द्यान रखए वो हमिले आप लोग देखने को मेले कर देखि पहला समू पहला समू है जिसमें अमे अरिका और येरोपिय संग के जो देश थे उनके लिए यहां पर जो समय थी हम आप लोगों को देखने को मिलेगी कि 2018 तक 2018 तक जो हाइडरो फ्लोरो कारवन के उत्पादन और खपत को इस्तिर कर लेंगे इनसे बोला गया कि भाई आप 2018 तक क्या गरिए जो हाइडरो फ्लोरो क करेंगे बल कि यहां पर 2012 के इसतर से भी 15 कम करेंगे about 2012 के इस Brisbane कम करेंगे लगभा पंधरा प्रिस्द कम करेंगे एच इस हींद आम लोगो ध्यान रखना है एचीद आम लोगोद फ्थान रखना की 2012 के इस तर तक यान-क 2012 का जो इस्तर था उससे आप क्या करेंगे 15% की कटाओती करेंगे अब देखिए दूसरी स्रेडी में किन देशों को रखा गया इसमें जैसे चीन हो गया ब्राजील हो गया और आप लोगों को संपूर यूरोपिय देश थे उनको रखा गया इसमें अब देखिए इनके लिए टार्गेट क्या दिया गया था आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये 2024 तक 2024 तक हाइडरो फ्लोरो कारवन के उपियोक को इस्तिर कर लेंगे यहाँ पर 2018 था यहाँ पर क्या है 2024 देखने को मिलेगा इस्तिर कर लेंगे और यहाँ पर 2036 था जहां टार्गेट बही ही टार्गेट आप लोगों देखने को बिलेगा 2045 कर दिया इन लोगों के लिए और बोला गया इनके लिए 2021 के इस्तर से 20% तक कम करेंगे देखें यहाँ पर 2012 के इस्तर था इन लोगों के लिए 2021 के इस्तर दिया गया अब देखे इसके लिए टार्गेट क्या था आप लोगों को देखने को मिलेगा देखे इनके लिए 2028 जैसे 2024 हैं के लिए हमारे लिए 2028 का समय दिया गया था हाइडरो फिलोरो कारवन का जो उत्पादन है मतलब उपियोग है हम उसको इस्तिर कर देंगे और साथ में 2047 इदर 45 इदर आप लोगों को देखने को मिलेगा और 2025 के इस्तर से 15% तक हम कम करेंगे यहां देखे 20% है हम लोगों के लिए 15% देखने को मिलेगा और और अब यहां पर दो हजार एकस्तर से हम लोगों के लिए दो हजार पंद्रह के इस्तर से आप लोगों दिखने को मिल लगा। 量हाँ पर थोड़ा सा धियान रख सकते हैं. बहुत ज़्यादर डेटा आप लोगो याद रखनी के आप सकता नहीं है भारत बाला आप लोग दियान रख लिजेगा और आप लोगो दियान रखने के आप सकता नहीं है मोटा मोटा एक अनमान आप लोगो ये बाला दियान रखना है ये 2036 है इधर 2045 है और इधर 2047 है ये ही आप लोगो दियान रख लेना है बहुत ज़्यादा डेटा के पीछे नहीं भाग रहे है क्योंकि इतना सारा डेटा आप लोगों देखेंग चेंज नहीं हुई है अभी वाइस ठीक आ रही है बताइएगा एक्चुली कहना कि हमने यहां पर कंप्यूटर यहां पर सेंज कर दिया है इस वजह से वाइस में थोड़ी सवस्य आ प्रकाइब दिये तो चलिए हम लोग देख लिते हैं अमली करण में कुछ दिया नहीं रखा है अगर हम लोग बात करें जो एक प्रक्रिया करते हैं तो यह चीज़ां डिखने को विंगाए अमली करण बोलते हैं देखे geh भलीर्शा होती है जिए से क्फ़ वेलु होता से कम हो जाता है 5.6 से कम हो जाता है तब हम इसको अमली बरसा बोलते है सारी इसे के नाम आप लोग ध्यान रख लेने जैसे कि सलफर डायोकसाइड नाइट्रोजन ऑकसाइड और जो फार्मिक अम्ल होते हैं तो एंकी वजह से अमलीय बर्सा होती है इनकी वजह से अमलीय बर्सा होती है यहां पर आप लोगो याद रखने की आवा सकता नहीं है यह मेंज का टापिक आप लोगो देखने कोम बिलेगा अगर हम लोग बात करें जो सागरिये-करण की बात करें तो सागरिये-क्रण की घटना है समुद्र द्वारा CO2 गैस के अबसूसर तथा समुद्री जल के साथ प्रतिकरिया के फलसुरूप बिगटित होती है यहां पर से यूटू के लिए समुद्र एक तरह से क्या गरता है बंडारन का कारी करता है क्योंकि वहां पर स्यूटू गयस बहुत ज्यादा मतरा में पाई जाती है यहीं देखिए कार्बोनिक अमल की रूप में कीअगर हम करेंगे तो अबल शादा प्योग करें सरकार है वह कार्वन डायक्साइट का उसको भी अपना रहे हैं तो यह सारी सीज़े आप लोग नेड़्ेखने को मिलेगा उस पर जादा फोकस किया रहा है इसके अलाबबा जो उर्जा धक्षता वाली टेकणोलोजी है बी बहने को अब भर सकता हैं तो एक आगर हम बात करें तो दिखने को बात करें तो दिखेंग़ निकाई के जार्णायों के लिए भिविन प्रकार की हम योजनाएं चल आ के लिए रास्य योजना है वो भी चल लगी है जल प्रदूशन यह आम लोगो याद रखने के आप सकता ही नहीं है में इस में इंची जो का उप्यों किया जाता है और जल अधनियम 1974 है वो आप लोगो देखने को मिलेगा ओके दोनी प्रदूशन की बात करें देखें दोनी प का सायथ था उसमें हम इस चीज़ को हम को सौल बगर आए थे बहुत अच्छे से आप लोगों पढ़ाए थे आप लोग देखने को मिलेगा की देखिए यहां पर 200 संगटन ने सैरों में धोनी की जो उच्चता का इस तरह है वो 45 डिसी बेल है वो निर्धारित किया है अगर अगर इससे जादा हो जाएगे तो उससे धुनी प्रदूशन के अंतरगत लाया जाएगा अगर हम लोग बात करें यहां पर धुनी प्रदूशन को नियंतरे करने के लिए कानून है वो बहुत ज़दा महतपूर है देखिए इसमें एक महतपूर चीज़ क्या है भारत में धुनी प्रदूशन को बायू प्रदूशन में ही सामिल गया जाता है एक बहुत इंपोर्टेंट बात है लोग इस चीज़ को बहुत ज़दा गलत करते थे यह जीज़ हम लोगो थोड़ा सा ध्यान रखना है देखिए यह क्या है जो धुनी प्रदूशन है धुनी और धुनी प्रदूशन को सामिल नहीं किया घया था इस बज़े से जो बायू प्रदूशन को बायू प्रदूशन की डेफिनिशन थी उसमें कुछ सब्दो्को जोड़ना ता यह परिभास में थोड़ा सा परीवोर्तन सा लिए यह संसोधन किया गया था तो यह चीज़ आप लोग ध्यान रख सकते हैं और जो धनी प्रदूशन है यह धनी प्रदूशन क्या है का डंडनिया अपराद है IPC इंडियन पीनल कोट की धारा 268 और 290 के अंतरगत 290 के अंतरगत यह डंडनिया अपराद माना चाता है जैस से तो आप लोगों को देखने को बिलेगा जो सुप्रेम कोट है उसने भिविन अपने निर्णियों के माध्यम से भी ध्वनी प्रदूशन को ध्वनी प्रदूशन को एक तरह से टंडनिया अपराद माना है क्योंकि इससे किसी दूसरे के मौलिक अधिकारों का हननन होता है इस बज़े से आर्टिकल 21 के अंतरगत जब मेनका गांधी वाला मामली की जब सुनभाई की जारी थी उस समय गरिमापूर जीमन जीने के अंतरगत निर्णा का अधिकार भी सामिल किया गया था इस बज़े से जब बाबा राम देप के ओपर दिल्ली में लठीया चार्ज कर कि अगर हम लोग बात करें कि हाफंप रेडियो एक्टिप प्रधूशन की बात करें तो देखिए जो आधिया श्थी जो नियुक्रि और दो पृर्दुशन करते हैं इसके अलावा जो हमारा परमाड़ू उर्जा है या फिर परमाड़ू बं भम होते हैं या फिर जो हम परमाड़ू से परमाड़ू उर्जा से जो हम वि यह जो बंबुम्बु बनाते हैं उससे होता होगा या फिर जहां से हम बिद्दुत का उत्पादन करते होंगे बहां से उता होगा नहीं हेल्थ सेक्टर से सबसे ज़दा रेडियो एकटिव प्रदूशन होता है क्योंकि हेल्थ सेक्टर में आप लोग देखेगा आप लोग जाते होंगे City scan कराने एक्सरे कराने इल्टरा साund कराने, विविन पिरकार की सोनोग्राफिक की जाती है विविन पिरकार की operation किया जाते है उसमें इन technology का obi-o किया जाता है तो बहाँ पर सबसे ज़ाधा radiation देखने को मिलेगा health sector में सबसे ज़ाधा radiation देखने को मिलेगा तो इसी बज़े से आप लोग देखेंगे जो city scan होते हैं, X-ray मसीने होते हैं, उनको आप आवासी चितरों में नहीं खोल सकते हैं, आवासी चितरों से आपको कुछ 100 मीटर दूर आपको खोलना होता है, बहाँ पर आसपास में घर नहीं होने चाहिए, तो इस बज़े से हर में हो सकता है, neutron के रूप में हो सकता है, देखिए जहाँ alpha कड होते हैं, जैसे की uranium और जो plutonium होता है, जब हम इनका च्छे करते हैं, तो इससे alpha कड लेकलते हैं, ये भी एक प्रकार का radiation है, लेकिन इससे कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता है, मतलब ये भी नुक्सान दाय का नहीं होता है, वहीं अगर हम बात करें, बीटा कड़, बीटा कड़ों का उत्पादन होता है, जो बिखंडन उत्पादों और जो neutron उत्परेरित जो तत्प होते हैं, उनके 6 से बीटा radiation होता है, जो बीटा कड़ का radiation होता है, वो तुचा के लिए नुक्सान पहुचाता है इसकिन के लिए बहुत ज़दा घातक होता है, इससे तुचा कैंसर की समस्या बनी रहती है, तुचा सा मंदी भीविन बीमारियां हो सकती है, तुचा में इचिंग हो सकती है, रेटनेस हो सकती है, जिदर ऐसा आप लोगों देखने को मिलेगा, यहाँ पर अलफा विटा गामा गामा आप लोगों देखने को मिलेगा, यह भी क्या होता है, सेम इसी तरह से, इसका भी उतसरजन होता है, यह बहुत ज़दा घातक होता है, यह बहुत अधिक क्या होता है, नुक्सान दायक होता है, और हमारे ना केबल तुचा को, बलकि हमारे उतकों को, हमारे जो अंदर टिसूस हैं, उतक हैं, उनको ये परिवर्दित कर सकता है, उनको डिस्टब कर सकता है, उनको छती गरस्त कर सकता है, यान कि हमारे सरी के अंदर घाव हो सकते हैं, कैंसर की समस्य हैं उत्पन हो सकती हैं, और बहीं अगर हम बात करें, जो न्यूट्रान होते हैं, ये सबसे ज़ देखना पड़ेगा कि radioactive producerBaisches आपर ह2000 कि तो अगर हम बात करें प्राकर्थिक में भी होता है उनके उनके माध्यम से न में साथ में प्राकर्तिक गैस्स होती है वन कि मrun अब निर्मित, आप लोग देखने को मिलेगा जो देखिए, जो अज़ जलता है। बैटरी क्यों लगा हुए क्योंकि हम कंप्यूटर का बहुत उपयोग करते हैं इस बज़े से तो यह चीज़ देखने को मोबाइल जब भी हम उपयोग करते हैं तो हम बिना इस चस्मे के नहीं देख पाते हमारी आखे ऐसे चौंद्या जाती है कि मतलब 2019 जब पढ़ाना इस कए तभी से हमें आखो में प्रॉबलम आई उससे पहले कभी हमें आखों में प्रॉबलम नहीं आय करते हैं अगर पढ़ाते बग चस्मा न लगया तो हमाया आखे सूच जाती है अगर हम बात करें यहां पर जो एस सारी जीज़े तो और आपको रेडियेसन होता है लेकिन अगर हम बात करें हैं आप पर आकरतिक रूप से सबसे अच्छी किस्सा में होता है दूसरा आप लोग के लिए जो परमाड़ू और जो परमाड़ू हत्यारगा जो हम परिक्षण करते हैं बो सेक्ट नंबर पर होता है और थर्ड नंबर पर अनिस् संदस्ञां परिवरतं हो सकता है अनुबान्सिक परिवरतन हो सकते हैं पर्या बरेंड पर वी प्रभाव सकते हैं जैसे जीबी और हमारे हमएं एक प्रकार के जीबी ही तो है बस हम क्या हम अपने आपको मनुस्स समानते हैं तो हमारे उपर इंपेक्ट पड़ेगा क्या जीबों के उपर नहीं पड़ेगा जीबों के उपर भी पड़ेगा अगर हम बात करें कि रेडियो एक्टिव पधारते हैं इनको नियंत्रित कैसे कर सकते हैं यह मेंस का टॉपिक है वैस साथ में उसके उपयोग को रोकना होगा साथ में आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि जो रेडियो एक्टिव बाले पदारते हैं उनको भाईया खतम करना होगा हमें अपनी इस प्रकार की टेक्नलोजी अपनानी है जिससे रेडियस अन कम से कम हो तो यह सारी सिज़े और जो किसी भी छेतर का तापमान एक सीमा से अधिक हो जाई या एक सीमा से कम हो जाई जिससे बहां के पारिस्तित की तंदर पर या फिर जीवो पर या पादो पर नकारात्मक पर भाव पड़े उसी को तापिये प्रदूशन बोलते हैं तापिये प्रदूशन से कुछ लोग ऐसा मौसम में माइनस दस डिग्री सेल्सियस हो जाए और दस डिग्री सेल्सियस ही रहा करें अप गर्मियों के मौसम में तो यह क्या हो जाएगा ताप मान कम होना भी क्या है ताप यह प्रदूशन है एक सीमा से जादा होना भी क्या है ताप यह प्रदूशन है ताप मान के के प् परहते हैं उसका हम निप्टारा करते हैं तो भी से होता है साथ में ये प्रिक्रियां होती है ना कहीं कारण बनती है वšे उस्कारत करने के लिए हमें क्या कम से कम लगांबी कि नीजागा Crow चाहिए जो यह च्यूमझ protective जाबर लगाने चाहिए हमें कूलिंग तालाब बनाने चाहिए बड़े-बड़ी धीले बनानी चाहिए जैसे तापमान कम हो सके साथ में आप लोग देख सकते हैं कि मिर्दा परदन को हमको रोकना है यह चीजे हैं थोस अपसिस्ट की अगर हम लोग बात करें थोस होता है ध्यान रखिएगा ओके चलिए हम लोग थोड़ा सागे बढ़ते हैं देखते हैं ठोस अपसिस्ट क्या है अपसिस्ट पहले समझना है आपको अपसिस्ट क्या होता है मतलब जो बेस्ट हो चुका है यानकि उत्पादन की प्रिक्रिया के दोरान कोई बस तो या फिर परिवहन के दोरान कोई बस तो या फिर बितरण के दोरान कोई बस तो या फिर उपयोग के दोरान कोई बस तो या फिर उपयोग के बाद कोई बस तो जब हमारे उपयोग के लिए नहीं रह जाती है मतलब हमारे लिए क्या हो जाती है एक तरह से नीरार्थक हो जाती है मतल साल पुराना हो जाए जब तक जब तक हम इसका उपियोग कर रहे हैं यह अबसिस्ट नहीं बनेगा हमारा फून आट साल पुराना है फिर भी अबसिस्ट नहीं है आपका फून हो सकता है दू साल पुराना या एक साल पुराना ही हो या फिर एक दिन पुराना ही हो अब वो ब देखने को मिलेगा देखिए जो ठोस अवसिस्ट अवसिस्ट प्रबंदन 2016 है वो नियम लाया गया इसके अंतरगर्द जो प्रदूशन करता को संपूर जानकारी दी जाती है कि यहां पर आपको ही इसका निप्टारा करना है भई देखिए यहां पर जो प्रदूशन करता है उसको यह जिम्मेदारी दी गई है और यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहां पर गैर जैब निम्नी करने भम घरेलू खतरनाग अबसिस्टों के रूप में बर्गी करित कर इनहें इस्थानिया निकायों द्वारा निर्धारी जो भी संगरह करता है उसी को देखने को मिलेगा इसके अलाबा अगर हम लोग बात करें इसमें देखिए यहां पर 25% देखने को मिलेगा जो इनट्स हैं वो आप लोग देखने को मिलेगा इसके अलाबा अगर हम लोग बात करें पेपर से वह 8% प्लास्टिक फिर देखने को मिलेगा 9% 8% फिर आप 2016 देखने को मिलेगा, इसमें क्या किया जाता है, देखिए हम किस तरह से, जो खतरनाक अबसिस्ट हैं, खतरनाक अबसिस्ट हैं, इनका कैसे हम लोग उपयोग करेंगे, और कैसे इसका निस्तारण करेंगे, उसके संबंद में इसमें जानकारी दी गई है, जैसे कि आप लोग को मिलेगा, निवारण, नियोनीकरण, पुना उपयोग, चक्करण, रीकबरी, फिर उपयोग, परसंसकरण, और सुरक्षित निस्तारण आप लोग को देखने को मिलेगा, मतलब इसके संबंद में यहां पर गाइडलाइन जारी की गई है, खतरनाक जो अफसिस्ट होते हैं खतरनाक अफसिस्ट होते हैं, वो घरेलु अफसिस्ट भी हो सकते हैं, इसके अलाबा अधोगी badass भी ho सकते हैं, घरेलु अफसिस्ट में आप लोग देखने को मिलेगा, जैसे की बच्चों के लिए डईपर पइना हैं जाता है, पोटी करते हैं, इसके आलाबा जो भी से उत्पन हो जाएंगे तो वो चीज़ देखने को बिलेगी इसी तर इसे खतरनाक के अंतरगत जो हमारे और दोगे क्षितर में देखने को बिलेगा जैसे कि हेल्थ सेक्टर में जो सुई होती है जो बोतले चड़ाई जाती है तो यह सारी सीज़े क्या है ठोस अपसिस्ट के प्रभाव तो मानब के उपर बहुत सारे प्रभाव पढ़ते हैं जैसे कि आप लोग देखने को बिलेगा कैंसर की समस्य उत्पन हो सकती है जन्मजात कोई विक्रती उत्पन हो सकती है मस्तिक्स रोग हो सकता है मदुमे रोग हो सकता है बहुत सारी जहरीली बस्तुएं सरी गातक होती है परियाबरन पर भी इसका बहुत ज़्यदा प्रभाव पड़ सकता है तो यह चीज़ा आप लोग इहां पर देख सकते हैं ओके देखे अगर हम लोग बात करें यहां पर ठोस अबसिस्टों का उपचार के बात करें तो देखे भूमी भराओ हम भूमी भराओ करक नेपकता कहते हैं मतलब जो अबसिस्ट है नको एकटा कर रहिए अखटक कहीं लेजा कर दो। गड़्ा है उसको भर دो जागर के लैंड्ड फिल कर दो जा गर के लैंड्ड फिर करने के कुछ लाब भी हैं कुछ हानिया भी हैं लाब क्या है यह देखिए बहुत ही बहुत ही एक सस्ता विकल्प है कहीं भी ले जाओ ट्रक में भर के भी यह डंप गर दो बहुत ही आसान है डंप गरना ले जा करके इस्थानिये लोगों के लिए yaptupan हो जाता है कोई भरेगा उसको कोई लेजाएगा कोई पाठेगा जाकर के अन्य नि्वटान तरीकों की तुल्ना में बहुत प्रिकार की अबसेस्तो निपटान है वह एक साथ कर दिया जाता है इसमें कोस्ट कम आती है समय कम लगता है आसान होता है कुसल सिर्मको की आवज सकता नहीं पड़ती है इसे किसी के लिए भेज दो भीया मुरेठ हावान करके चला जाओ बस बद्बूस अगर सहन कर सकते हो तो तुम काम कर सकते हो इसके अलाब इससे निकलने क् historians में वाली जो मीथेन गयस है उसका उपयोग हम अनरजी उत पादन के लिए भी कर सकते हैं इस मीथेन का हम निसकासन करके मीथेन जो हमें पराफ्थ होगी उससे हम बिदुद का उत पादन कर सकते है या फिर अनफ्यूल के रूप में इधन के रूप में उसका उपयोग क जाता है, बहुत समस्या उत्पन होती हैं, जिनके घर उधर होते हैं, और कभी कबार हवा अगर उधर चलने लगती है, सहर के अधर उधर से, तो सहर के अंदर पूरी बद्बू फैल लाती है, तो समस्या उत्पन होती है, साथ में बहुत सारी बीमारियां भी उत्पन होती है, क्योंकि पर जो ए कुड़ा गच्रा है बदबू उत्पन करता है सर्टा गलता है तो यहां से बहुत सारी बीमारीयां प्रोती है मच्छड भी उत्पन होते है इस्तानी चेत्रों में बायू प्रदूसर्ड की समस्या होती है और यहां से भिविन पधारते हैं वो रिस करके जब भूमी गत हो जाते हैं तो भूमी गजल भी प्रिदूसित हो जाता है तो बहुत सारी प्रिदूसर की भी समस्य उत्पन हो जाती है और आप लोगो देखने को मिलेगा कि अगर हम किसी छेतर को एक बार लैंड फिल कर देते हैं तो उस छेतर का हम पुना हुपयोग नहीं कर सकते हैं वो एक बार पट गया तो दुबारा हम उस गड़दे का उपयोग नहीं कर पाएंगे दुबारा उसमें कूड़ा करके राग कर देंगे राग कर देंगे लेकिन यह जो टेक्नलोजी है इस प्रिकरिया में बहुत जदा उर्जा की आवसकता बढ़ती है यह महगी टेक्नलोजी देखने को मिलेगी कुसल सिर्मिको की इसमें आवसकता होती है साथ में उर्जा की अत्यादिका आवसकता बढ़त और इसके बहुत सारी हानिया भी आप लोग को देखने को बिलेंगे क्योंकि देखिए जो भस्मी करण के माद्यम से हम जैसे खादगाय निर्माड कर सकते हैं बर्मी कल्चर को बहुत ज़्यादा प्रूबाइल हो गया कंप्यूटर हो गया जितने भी कैमरा हो गया आपका पं अगर ये जल में चला जाएं तो इससे जल प्रदूसर्ण की समस्य उत्पन हो जाती है और ये जलिये पारिसित की तंतर में चला जाएं तो इससे जलिये पारिसित की तंतर में जैब पधरतों का संचैन होने लगता है तो प्रदूसर्ण की समस्य उत्पन होती है और साथ मे बायू प्रदूशन भी हो सकता है अगर हम इनका दहन करें जलाएं अगर E-Apsist को तो इससे बायू प्रदूशन की समस्या होगी और आप लोगों देखने को बिलेगा इसी वज़े से मिर्दा कामली करण भी हो सकता है तो मिर्दा की उरबरता भी कम हो सकती है इसके समाधान के लिए E-Parisर प्रारम किया गया यह है भारत की प्रिथम बैग्यानिक E-Apsist पुनर चक्रनिकाई है जहां पर री साइकल किया जाता है E-Base को तो जो सितंबर 2005 में प्रारम की गई थी अगर हम बात करें प्रमुक बिन्यामक की बात करें तो देखे खे खतरनाक अबसिस्ट नि के दिसानिरदिस 1991 है इनमें भी जो E-Apsist हैं उनके लिए दिसानिरदिस जारी किये गए ते प्राबधान किये गए ते इसी तरह से रास्टिये परियाबरा टर्रबुनल अधिनियम है इसमें भी कुछ प्राबधान किये गए हैं बायो मेडिकल अबसिस्ट देखने को और संचालन के लिए जो नियम लाया गया था 2002 उसमें भी इसके संबंद में भीविन प्राबधान किये गए हैं तो इसको भीविन अधिनियमों के माद्यम से अधिनियमे तो संचालित किया जाता है देखे अगर हम बात करें भारत में इअबसिस्ट अबचार की तकनीकी तो बहुत सारी तकनीकी देखने को मिलेंगे देखे सबसे पहले हम क्या करते हैं परिसोधन करते हैं सुद्धी गरण करते हैं इसमें क्या किया जाता है इसमें सबसे पहले धात्यों को अलग किया जाता है उसके बाद परिसोधन यानकि सुद्धी गरण किया जाता है फिर नेक इसमें गैस और दरबगे मद्यम से जो धातुए होती है उनको अलग कर लिया जाता है फिर दुतिय चरण आता है जिसमें बिखंडन वाला चरण होता है इस बिखंडन वाले चरण में हम क्या करते हैं जो मतलब इसके आकार में हलके हलके कमी आती है और इसमें से हम बहुत सारी से जो को अलग लिकाल देते हैं जैसे कि आप लोग को देखने को बिलेगा इसमें से जो मॉनिटर होते हैं टेली विजन होते हैं मॉनिटर होते हैं इनको अलग हटा गर के रख दिया जाता है जिसको CRT बोलते हैं कैथोर्ड रेट यू बोलते हैं जैसे कि TBUB यह अलग सिस्टम होता है इसका TV हो गया मॉनीटर हो गया LED हो गया मोबाइल की स्क्रीन हो गई उन सब को अलग हटा दिया जाता है उनका उपचार अलग किया जाता है साथ में इसी में जो भिखंडन की प्रिकरिया होती है इसी में आप लोगों को देखने को मिलीगा कि बिद्दूच चुम्बक ये प्रतख करन के माद्यम से हम क्या करते हैं? जो धातुए होती हैं उनको अलग लिकाल लेते हैं इसी तरह से हम क्या کرते हैं? इसी तरह से आप लोग देखने को मिलेगा । बाईयू और जल का उप्यो करके हम घनत पर आधारित हम परतक्रन करते हैं, जैसे जल में कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं, जो उपर तेरने लगते हैं, उनको हम अलग लिका लेते हैं, भारूई धातुए क्या होती हैं, नीचे बैड़ दाती हैं, इसी तरह से आपको देखने को मिलेगा, और दाधा हलकी लेते हैं, बायू और जल के माद्दे हम से परतक्रन करते हैं, तो हम क्या करते हैं, यहां पर पधार्तों को अलग अलग करते हैं, इन पधार्तों को अलग अलग करते हैं, जैसे आपका मोबाइल है, इस मोबाइल में, इस मोबाइल में सीसा भी पाई जाता है, इस मोबाइल में धातू भी पाई जाती हैं जैसे कि सोना भी होगा प्लेटिनम भी थोड़ा होगा इसमें आप लोगो चुम्मक भी देखने को मिलेगी इसमें भीविन प्रिकार की चादी बादी सोना होना सब धातू देखने को मिलेंगी लोहाटीन भी इसमें होगा तो उन सबी को क्या कर लिया जाएगा अलग अलग कर लिया जाएगा प्लास्टिक को अलग कर लिया जाएगा अब फिर उनका अलग क्या किया जाता है एक तरह से प्रसंस करण किया जाता है और इसमें जो उपलब्द साथ का हम क्या करते हैं रीसाइकल करते हैं रीसाइकल करके हम उसको रीकबरी भी कर सकते हैं साथ में हम उसका रीडियूस भी कर सकते हैं क्योंकि देखे जब हम किसी चीज की रीकबरी कर लेंगे तो दुबारस हम उसका उपयोग कर सकते हैं तो वह चीज क्या हो जाएगी एक चीज़ लॉंच की गई है जिसमें आपके लिए अधिकार देने की बात की गई है जिसमें आप अपने जो भी पधार्त है मतलब जो भी आपका उपकरण है आप उसको रिपेर करा सकते हैं तो रिपेर कराने का अधिकार है बुद देने की बात की गई थी लेकिन बड़ी- साइनिक और जैबिक अभी लक्षडों में होने वाला बहे आवांचनिये परिवर्तन जिस से जीवन और जीवन पर आधारी तंत्र हैं उन पर नकारात्मक पर भाव पड़े तो उसको हम क्या बोलते हैं प्रदूशन बोलते हैं अगर हम लोग बोले अगर हम लोग बात करें ब केंद्रिये प्रदूशन बोर्ड है वह आप लोगों को देखने को मिलेगा केंद्रिये प्रदूशन बोर्ड है इसका गठन है 1974 में इसका गठन किया गया था बहुत सारे अधनियम भी लाए गये इसको कहां से सक्टियां पराप्त होती है तो आप लोग देख सकते हैं जो इसको सकतियां प्राप्त होती है अगर हम लोग बात करें कि यहां पर देखे बायव गुडवत्त्ता निगरानी रखी जती है कि कहां पर कितना प्रकार का किस प्रकार का प्रदूशन हो रहा है देखे आप लोग को तिल चला जाता है और इस तेल को हटाने के लिए बहास सारी प्रक्रियाँ के जयाता है जैसे कि रसाइनिक बढ़ार यह क्या चरते हैं जैसे शमद्र में अगर तील फैल जाए जिससे शमूद्र यह पारिश्चत हो सकता है listing क्योंकि तेल कीस फ्याल जाती है तो औसी चाहिकर कर देते हैं these यससे अंदर जो जीव रहते हैं उनके लिए अंगे मरने लगते हैं तो मिल्क्यूम्省 और जाती थि हम नाहें कर तें लिए ।agit की होता है तेल करते हैं जो निर्मा होता है सामंुन होता है सैंपू होता है उसका उपियो करते हैं उसमें हम पारिस्थित की तंदर में उसमें मतलब जलिये रासी में उसको डाल देते हैं घोल देते हैं घोलने के बाद हम नीचे से एक बॉाइलर चला देते हैं विविन बॉाइलर चला देते हैं बॉाइलर क्या करता है जाग उत्पन क जाते हैं, जहां हम तेल को तो हटा दिए, लेकिन उसी जल रासी में या परी तंदर के अंदर हम डेटर जैंट की मात्रा को बढ़ातीffen है। अब यह डेटराचा होता है जीवों के लिए घहातक होता है। साबुन हो giàンボिख सोटा हो यह क्या होता जीक के लिए घया तक होता है रहा एक समस्या को खटम करने के लिए तो यह तो अच्छा उपाए नहीं हो सकता है व क्या करते हैं वाद-विधि तेल है उसमें आगा अग लागा देते हैं गांचे तुली जला करके फिक देंगे तेल तेल जल जाएगा तेल जल जल जाएगा यह पानी होगा वो जलेगा नहीं तो लेकिन से तबवी हम इसका ओप्यो कर सकते हैं जब तेल की परत है वह 9 mm की होनी चाहिए क्योंकि उससे प्तल्य होगी तो आग ही नहीं लगेगी आग लगेगी वो बुझ जाईगी तुरं जिससे सम्पूर तेल नहीं जल पाएगा तो अगर जैसे कि अगर कहीं पर तेल फैला और बहां पर दो एमम ही कहीं पर तेल है तेल की परत है दो एमम की तो बहां पर आप तिली जलाएंगे तो वो जली नहीं पाएगी पूरी पूरा तेल खतम नहीं हो पाएगा तो क्या करना पड़ेगा पहले आप और तेल डाली है आप तेल क्या करिए पहले आप इसको 9 mm की बनाइए 9 mm की जब ये मोटाई की हो जाएगी तेल की परत तब आप इसमें तेल डाल करके इसको जला करके जला सकते हैं तो ये 98% तक तेल जल जाता है जल के राख हो जाता है और पानी क्या हो जाता है सुद्ध हो जाता है लेकिन इसमें आप ये सांत जल में ही किया जा सकता है साथ में तेल जादा रिसाओ हुआ हो बहाँ परी इसका उप्योग किया जा सकता है इसी तर इसे जैविक विदियों भी होती है आप लोगों देखने को मिलेगा जैविक विदियों के माद्धियम से भी हम क्या करते है मतलब जैविक विद्यों के माद्धियम से भी हम क्या करते हैं मतलब इसमें बैक्टेरिया बैक्टेरिया का उप्यों करके हम जो ऐसे बैक्टेरिया होते हैं जो बारू होते हैं उनका उप्यों करते हैं जो तेल को नस्ट कर देते हैं खा जाते हैं उनको उसका उप्यों करते हैं यांतरिक विद्या भी होती है यांतरिक विद्यों में हम क्या करते हैं या दिबाल उबाल बना देते हैं या फिर इस फिरकार की मसीने लगाते हैं जो इसका परिसोधन का कारे कर देती है वो यांतरिक विद्यों के अंदर गताता ह तो वही दुबारा से चीज़े आ गई हैं मतलब क्योंकि वो नोट से दूसरा है वो बिजन का नोट सा इडरस्टी का नोट से तो इसमें यह रिपीटिट चीज है जैसे देखिए जैब बिद्धा का वह सेम चीज़ आप लोग देखने को बहुत कि हम इंसीटू एक्सीटू स इनकी घुषणा बन जीब सर्रक्षण अधनियम 1922 इसकी भी घुषणा है वो बन जीब सर्रक्षण अधनियम 1922 के अंतरगत की जाती है इन दोनों की जो घुषणा है आप लोग देखने को मिलेगा वो कौन करती है स्टेट गौर्मेंट करती है राज्य सरकारे करती है स्ट अगर देती हैं गोशना कर देती है और अगर वो किसी रास्ट ये नेशनल पार्क ये फिर बन जीब अभिहरन का गोशना करती है उसके बाद अगर वो चाहती है इसकी सीमा बढ़ाना चाहती है फिर घटाना चाहती है निकि सीमाओं में परवरतन करना चाहती है तो भी पफारित करके आपको देखने को मिलेगा जो जो भी इंसनल पार्क होगा या फिर जो बाइड लाइप संचुरी होगा इसकी सीमाओं में वो परिवड़न कर सकती है आपकी दिमाग में आ सकता हो कर केंदर सरकार इनकी खुषणाएं नहीं कर देती है केंदर के लिए कि आप ऐसा भीया कर दीजे तब केंदर महां पर ऐसा कर सकती है यह चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगी देखिए यहां पर इको सेंसिटिब जोन के सरक्षड के लिए परियाबरन सरक्षड अधिनियम 1986 के अंतरगत घुसीत किया जाते हैं जो इक सरक्षड अधिनियम 1922 के अंतरगत किया जाते हैं और इसमें ऐसी कोई सीज़ आप लोगों बिस्यस देखने को नहीं मिलेगी यहां पर समुद्री चेत्रों को तीन बर्गों में बढ़ दिया गया है पहला बर्ग है जिसमें आप लोग के लिए बही रास्ते उद्यान होग बर्गत तीन के अंतरगत उनको सामिल किया जाता है जो रियतीला भाग होता है मतलब समुद्र नहीं है लेकिन समुद्र का जो रियतीला भाग होता है किनारे किनारे ठटिये भाग होता है उसको एक तरह से सामिल किया जाता है बर्गत तीन के अंतरगत देखें यहां पर रास्टी है, महात्मा गांधी समुद्री रास्टी उध्यान देखने को मिलेगा, एक कोरल रीव और कचुगों की प्रचूरता के लिए काफी जादा फेमस देखने को मिलेगा, बहीं अगर हम बात करें, कच्छ की खाड़ी में समुद्री रास्टी उध्यान देखने को आप लोगो देखने को मिलेगा लेकिन अगर हम बात करें समुद्री रास्ती उध्यान की बात करें समुद्री रास्ती उध्यान की बात करें तो कच्छ की खाड़ी वाला आप लोग जातीयां भी पाई जाती हैं इसी तरह से गहीर मात्याइब लोगोगों देखने, बर गहीर माता कहां है, यह उड़ीसा का पहिला और एकलावता की लिए समुद्री मतलब यह आप लोग के लिए समुद्री बन जीब अब लोग को देखने को बिलेगा तो यह चीज़ आप लोग ध्यान रखना है इसी तरह से अगर हम बात करें यहाँ पर भीतर करनी का मैंगलोब को बंगाल की जो खाड़ी है उसको यह अलग करता है मतलब उन दोनों को क्या करता है एक दूसरे से अलग करता है तो यह थोड़ा important हो जाता है अगर हम लोग बात करें यहाँ पर मनार की खाड़ी मनार की खाड़ी है यहा स्मुद्री रास्त्य उद्यान है एक आहँ है आप लोगो तमिलनाड़ु के समयब देखने को मिलेगा हिंद महा सागर में समुद्री बन जीब अभिहारन आप लोग देखने को मिलेगा यह महारास्टा में है यहाँ पर भेविन पिरकार की मसलिया मसलिया मैंगलोब मैंगलोब पाई जाते हैं इसी तर ऐसा अगर हम बात करें यहाँ पर केंद्रिये चडिया घर प्राधी करण की बात करें प्राधी करण जो अथारिटी है यही अथारिटी क्या करती है एक तरह से जो चडिया घर हैं उनकी निग्रानी करती है निर्देसित करती है नियम बी नियम बनाती है वो चीज़ आप लोगो देखने को मिलेगी जीन पूल की बात करें जीन पूल सेंटर क्या होते हैं जीन पूल सेंटर आप लोगो देखने को मिलेगी जैसे कि आप लोगो देखने को मिलेगी जैसे कि आप लोगो देखने को मिले इसी तरह से अश्या के बहुत सारे चेतर हैं कौकेसियन, YouTube अब्द पूर hazır उत्तर पशिम भार्ति के चेतर है उनको भी इसमें सामिल कहना एधादा आए इसी तरह से पूरवी एसिया चाइना, और जापान के चेतर को सामिल कहना खायता है भूमद दसा करीये चेतर और यूरोपिये वाली चेतर और अमेरिका वाला जो चेतर है, एंडीस के जो परवर्थी चेतर है उनको भी इसमें सामिल किया जाता है अगर हम लोग यहाँ पर बात करें सर्रक्षड के अंतरास्टिये प्रियास की बात करें तो यहाँ पर UNESCO द्वारा UNESCO द्वारा 197 अच्छा यहाँ पर गलत लिख दिया है देखें यहाँ पर कितना होगा 1971 देखने को मिलेगा 1971 आप लोग देखने को मिलेगा 1971 में यहाँ पर Man and BioSphere Program प्रारम किया गया था मानब इबम जैम मंडल कारिकरम की शुरुआत की थी तो यह चीज़ आप लोगों बहुत ध्यान रखना है किसके द्वारा UNESCO के द्वारा UNESCO के द्वारा 1971 में यहाँ पर गलत लिख लिखिया है 1971 में यहाँ पर इसको सौड में बोल जाता है M M.B. M. सौरी M. A. B. के नाम से जाना जाता है मतलब Man and Biosphere के नाम से जाना जाता है M. A. B. प्रोग्राम के नाम से इसको जाना जाता है तो यह चीज़ है अगर हम लोग इसकी बात करे मानव और जैम मंडल कारिकरम की बात करे यह क्या है एक अंतर सरकारी बैग्यानी कारिकरम देखने को मिलेगा इसके अंतरगत जैब विट्टा हरास और परियावरण आसंतुलन से भविष्ट पर होने वाले प्रभाव है उसके बारे में इसमें बताया जाता है तो यह चीज़ देखने को मिलेगी अगर हम बात करें जैब मंडल आगार की बात करें तो देखिए जो मतलब आगार क्या होता है बायोस्पेर रिजर्ब ही आप लोगों को देखने को मिलेगे देखिए इसका बिकास है 1975 में यूनिस्को के जो मानब एबम जैब मंडल कारिकरम जो म.A.B. देखने को मिलेगा Man and Bio Spare प्रोग्राम देखने को मिलेगा उसी प्रोग्राम के अंतरगत इनको प्रारम किया गया कब तो जो जैब मंडल आगार छेतर है मतलब बायोस्पेर रिजर्ब जोन जो है वो 1975 में प्रारम किया गया था और जो ये कारिकरम का प्रारम किया गया था पर तीन आधारबुत कारिकरम कारिये हैं वो किये जाते हैं जैसे की सररक्षड करना विकास करना और लोजिस्टिक आप लोगों को देखने को मिलेगा देखे अगर हम बात करें यहाँ पर जैम मंडल आगार की सनरसना की बात करें तो देखे तीन चेत्रों में विभाजित होता है जो हम आपको बता चुक है स्ट्राटिंग में भी बतायते कितनी बार आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग देख सकते को और छेत्र है यहाँ पर सबसे अधिक सनरक्षित होता है जैसे की रास्टे उध्यान होता है उसी की तरह यहाँ पर सारे नियम कानून लागू होते है अनुसंदान के रियाएं हैं सिर्फ की जा सकती है अन कोई कारण नहीं किया जा सकता है अनुसंदान भी है वो अनुमती के फस्टाथ ही किया जा सकता है बफर जोन होता है यहाँ पर एक नियंतरित रूप में होता है यहाँ पर मैक्समम सभी कारे किया जा सकते है जैसे कि यहाँ पर देखे पुनरवास भी कराया जा सकता है परंपरागत इसका उपयोग भी किया जा सकता है अनुसंदानकार भी किया जा सकते है सोदगार भी किया जा सकते है किरसी और भूमी और जंगल मतस्यन जैसी प्रिक्रियाइं भी किया सकते है चारण भी किया जा सकता है मतलब परसुओं को ले जाकर के चराब भी सकते हैं जो परंपरागत उप्योग है वो भी किया जा सकते हैं जैसे की जलामन लकडियों को एकटा करना है वो भी किया जा सकता है यहाँ पर सहथ भेल लाना चाहते है वो भी किया जा सकता है सिक्षा है प्रासिक्षड है परियाटन है मनोरंजन है उसके लिए भी इस बफर जोन का उपयोग किया जा सकता है बफर जोन के बाद बाहर का जो छेतर होता है उसको बोलते है संकरमर जोन बोलते है संक्रमन जोन होता है यह बहुत ज़दा open होता है यहां पर maximum सभी काऱे हैं वो किये जा सकते हैं लेकिन ऐसे काऱे नहीं किये जा सकते हैं जो परियाबरान के प्रतिकूल हो मतलब हम परियाबरान को हरास करते हूं वो आप लोगों देखने को मिलेगी यह देखिए फिरसे बहुत चीज आगई हैं यहां पर जो लोग देखना जाते हैं दुबारा से पढ़ सकते हैं यह हम लोग कई बार अभी बात कर चुके नहीं देखने वाले ओकि अगर हम लोग बात करें देखिए भारत में जैब मंडल आगार की बात करें तो देखे भारत में देखे जो रास्ट यह जैब मंडल का रिकरम 1986 में 1986 में प्रारम किया गया था जैब बिपित्ता होड़ स्पोर्ट आप लोगों को देखने को मिलेंगे वैसे हम अभी सारी चीज़े पता चुके हैं जैसे कि नॉर्मर मायर् यह सारी चीज़े अभी हम लोग बात किये थे उपर मतलब जब हम आपको बिजन के नोट से पढ़ा रहे थे तो यह सारी चीज़े अभी हम आपको बताए थे ना तो दुबारा दुबारा यह इस चीज़े बतानी के आवसकता नहीं है ओके देखिए आप लोग जो होप यहां पर आप लोग देखने को मिलेगा यह नई चीज़ है यहां पर देख लीजे बिस्व धरुवर इस्तल के बात करें तो धरुवर इस्तल बिस्व के प्राकर्सिक एबम सांस्कृतिक मुल्यों को बचाने के लिए यहां पर अत्यधिक बैस्विक महत्ब हैं वह जो इस् चत्तर में 1975 में किया गया ता है अगर हम लोग बात करें प्राकरतिक धरूहर की तो यह सूची आप लोग को ध्यान रख लेनी है इसमें देखिए काजी रंग आता है केवला देवा आता है मानस आता है सुंदरवन आप लोग को देखने को वेलिगा रास्ते उद्यान आता है नंदा देवी और फूल कोई घर्टी आप लोग उत्राखंड में देखने को में बनेगी पसमी घर्ट है उसको सामिल के जाता है और जो ग्रेट हेमालियन चेत्र है रास्ते उद्यान है उसको इसमें सामिल की बहुत महत्तपोर हो जाते हैं इनको आप लोगों गोल करके पी किये गए हमारे हैं 1972 में बन जीब सर्रक्षड अधनियम 1972 लाया गया उसमें सबसे पहले सर्रक्षड की जो बात की गी थी वो टाइगर की बात की गी थी और 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर है वो लॉंच किया गया आप लोगों को देखने को मिलें गया देखिए यहां पर क्या ह प्रोजेक्ट टाइगर है वो प्रारम किया गया था 1973 में 1973 में भाड थी है बन जीब अधनियम 1972 के अंतर गती प्रोजेक्ट टाइगर स्टाइगर की गया था यहां पर टाइगर रिजर्व की स्थापना की गई है आपको अब भी 50 से ज़्यादा आप लोगो टाइगर 18 नज क्छाओ लिध किया जाता है इसमें देखिए आप लोगो को देखने पो भी अगर हम लोग की गडवित को लोगा करें तो टैपिंग विदी भी होती हैं उससे सेरो का एक मांचितर बनाया जाता है मतलब उनका हुलिया बनाए जाता है हुलिया के आध हर पर दीखे जाते हैं कितने यहां पर एक पैरों के चिन्नों के आधेहर पर इसे इसे परFr COM करーテगरा के अधिकरण की बात करें तो जो नेशनान टाइगर कंजर्विशन अथारिटी है इसकी अगर हम लोग बात करें तो परियावरण बन और जलबाईयू परिवरतन मंतराले के अंतरगत इसका गठन किया गया है और यह है एक सामविधिक निकाय आप लोगो देखने को मिलेगा क्य अगर हम बात करें कि देखें जो टाइगर से संबंदे जो योजनाए होती है उनको यह मंजूरी देता है उनका कैसे सुधार किया जा सकता है उनके आवास छेतर में कैसे सुधार किया जा सकता है और उनके लिए नीतिया है उनका क्रियान बेन करना उनका सरक्षड करना तरगत आता है, बैस्बिक टाइगर बाग फोरम भी देखने को मिलेगा, 1993 में इसको शुरू किया गया था, आप लोग देखने को मिलेगा, जो बैस्बिक टाइगर या फिर बाग फोरम आप लोग को देखने को मिलेगा, गिलोबल टाइगर फोरम देखने को मिलेगा, जिसको उद्धे से देखने को मिलेगा देखिए फिर उसके बाद में आप लोग देखने को मिलेगा प्रोजेक्ट एलिफेंट है वो भी प्रारम किया गया था और इनी के सरक्षड के लिए बैस्विक इस तर पर माइक प्रोग्राम प्रारम किया था माइक के माध्यम से जो मतलब हात है उनका एक तरह से अबैद हत्या कर दी जाती है दातों के लिए खाल के लिए तो वो अबैद हत्या को रोकने के लिए माइक प्रोग्राम प्रारम किया गया प्रोजेक्ट एलिफेंट देखने को मिलेगा कि 1992 में केंदर सरकार के द्वारे इसको सुरू किया गया ध्यान रखना है कि इसके द्वारे केंदर सरकार के द्वारे सुरू किया गया परियोजना के अंतरगत मुख गती विदिया इस परिकार की थी जैसे कि आप लोगों देखने को मिलेगा कि हाथियों के मौझूदा प्राकर्टिक आवास और उनके प्रिवास वाला जो बारगी है जिस छितर से वो आती है मतलब एक तरह से जून का गरियाला होता है मतलब कोरिडोर जिसको बोलते हैं स्धाइब वोगर बोलते हैं तो वहत तेजी से मिलें सोगाएब लोग तो सब्सक्राइब साथ में हाती-अवाद़ी प्रभंदी समस्या भुष किesa है जंजाग्रुक्ता कारी करम पारिपको सब्सक्राइब साथ में देखिए जो पसुच किस्सा संबंदी देखवाल है बोबी प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतरगत चलाई जा रही है देखिए हाती का गल्या जो हाती के लिए गल्यारा है बोबी प्राराम किये गए हैं कि देखिए बहुत ज़्यादा हाती है एक जगे से दूसरी जगे जाते हैं तो उनका एक्सिडेंट ना हो आसानी से वो गवन कर सके जिससे उनके लिए भोजन की कमीना हो जिससे उनकी संख्याओं में कमीना आए अब लोग देखने को मिलेगा कि हातियों की अबैद हत्या की के लिए माइक प्रोग्राम एम आई के यी बहुत महत्पूर है यह ध्यान रखिएगा माइक प्रोग्राम प्रारम किया गया दो हजार तीन में जो साइट्स है ना तो आम लोगों को देखने को मिलेगा जो साइट्स अभी हम लोग बात किये थे बिजन का भी नोट्स कारे में बताईते हैं तो साइट्स के दलीय सम्मेलन जो कॉप आप लोगों को देखने को मिलेगा उसी के द्वारा इसको प्रारम किया गया है यह कारिकरम है यह दच्छड एसिया में सुरू किया गया है भारत में आप लोगो भेविन इस्तान है जो हातियों के लिए माइक के अंतरगत माइक साइट के अंतरगत रखे गए हैं जैसे कि आप लोगो देख सकते हैं दो असम में आप लोगो इधर देखने को मिलेगा जैसे चिराग आप लोगो देखने को मिलेगा यह दोनों कहां है आप लोगो असम में देखने को मिलेगा पूरभी दुआर जो पसि सिबालिक है उत्तराखंड में देखने को मिलेगा तो दीखेए जो माइक साइट को देखने को मिलेगी है है तो यह आप लोगों थोड़ा सा ध्यान रख लेना है माइक इस ताल हैं बहुत जड़ा महतपूर हो जाते हैं एक बर आप लोग इन्हें मैप पर जड़ूर उनके सरक्षड के लिए भीविन प्रगार की बाते की गई थी इसी तरह से गंगा डॉल्फिन है उसके सरक्षड के लिए भी कारी करम चलाया गया है बन एबं पर्यावरण मंतराले के अंतरगत गंगा डॉल्फिन कारी करम है वो चलाया जा रहा है आप लोग देखने को पाल बांगलादेश की गंगा ब्रह्म पुत्र मेंगना और यहां पर कर्ण फुली आप लोग देखने को मिलेगा देखिए जो कर्ण फुली सुंग नदी है यह भी उसी का तंतर है देखिए मैं आपको बता देता हूं जैसे कि देखिए यह आप लोग भारत देखने को तब इसको हम मेगना के नाम से जानते हैं और जो करन फुली सुंग नदी के दर है तो देखे जो करन फुली सुंग नदी है बो भी इदर बांगला देश में बहती है मतलब इदर नौर्थी से लिकलती है तिरपुरा के दर से निकलती है और इदर फिर बांगला देश होते हु आप लोगो देखने को मिलेगी डॉल्फिन मचली है यह जो सुच पानी में ही रहती है तो कहीं न कहीं एक तरह से इसके संकी तक के रूप में भी उपयोग किया जाता है अभी आप लोग देखेंगे कि कई जगे पर हमारी गंगा नदी में फिर से डॉल्फिन है वो पुनहा लॉट आई है तो माना जार है कि हमारी गंगा नदी वो थोड़ी सी अभी सुच हो गई है पहले के तुल्णा में तो यह चीज़ आप लोगो देखने को मिलेगी अगर हम लोग बात करें यहाँ पर अगर हम लोग बात करें यहाँ पर बन जीब सारक्षड अधिया उनिस सो बैजी हो गया जो सिंदू की भूलन डॉल्फिन आप लोगो देखने को मिलेगी देखे जो बैजी डॉल्फिन हो गया सिंदू की सिंदू नदी है ना उसकी भूलन डॉल जाती है बिचारी और आपको जो बोटो डॉल्फिन है वो भी देखने को मिलेगी यह कहां रहती है यह Amazon नदी तंत्र है ना, लेटिन अमेरिका में आप लोग जाएंगे, तो Amazon बेसिन है, तो उसी Amazon बेसिन में यह आपको बोटो डॉलफिन आप लोगो देखने को मिलेगी, तो देखें एक कहा है, एक सिंदु नदी तंत्र में देखने को मिलेगी, एक जो बेजी डॉलफिन है यह चीन की यांग्त जी नदी है ना उसमे एपाई जगती है तो यह चीजह आप लोगों को ध्यान रखना है चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं देखें पैसे भगलपूर है भगलपूर आप लोगों देखने को मिलेगा भगलपूर किया है यहाँ पर जहाँ पर हम आप दॉल्फिन अभिहारन है वो बनाएं गया है को डॉल्फिनिगों अफ बनाएं गया है भारत के अंदर आप लोग ध्यान और इस्वी तरह से अगर बात करें समुद्री कछुए प्रोजेक्ट है समुद्री कछुए प्रोजेक्ट emis से जाब लोगो थोड़ा सा दियान रखना है कहां जो बन जीव संस्तान देहरादून है इसके माद्धे हम से समुद्री कचुवा के लिए यहां पर एक प्रोजेक्ट प्रारम किया गया है एक इसके अंतरगत आता है तो देखे भाई से जो जलबायू परिवरतन मंतराले हैं ह समारा और साथ में यूएंडीपी जो है वोबी समय स्योग कर रही है तो इन दोनों के परियाद से इसको परारम किया गया है इसके सैटेलाइट के मांदे हम से इसकी मौनेटरिंग की चाहती है अगर हम बात करें तो जो गिद हैं गित सर रख्षड की अगर हम लोग बात करे यहां पर हर्याणा बन विभाग और जो मॉंबे नैचुरल हिस्ट्री सोसाइटी है एक गिद्दो के सरक्षड के लिए यहां पर लक्ष है वो 2006 में यहां पर तैकिये गए थे गिद्धें लगबग में बिलुप्त हो चुकी हैं आप लोग को देखने को मिलेगा कुछ जगे पर थोड़ी मात्रा में देखने को मिलेगा क्योंकि जो डिकलो फिनेक आप लोगो को एक दबा देखने को बिलेगी यह दर्द निबारक दबा होती है जानवरों को पीडा से दूर करने के लिए दर्द से मतलब हिजाद दलाने के लिए उनके सरीर में इसको इंजेक्ट किया जाता था इंजेक्शन के रूप में तो निबारensलीब को जब एक गिद्द खाते थे तो इनकी कड्रीनिया खराब होने लुए ऐनकी कड्र खराब उने लगी तो बहुत तेजी से गिद्द थे वो मरने लगे तो जो डिकलो फिनाओक जो दवाथ भी फिर बाद में इसको समतब्रती बंद कर दिया गया लेकिन फिर भी अभी भी इसका उपयोग किया जाता है इसके अलाबा अगर हम लोग बात करें यहां पर देखे जूनागड हो गया भोपाल हो गया हैदराबाद हो गया भूमनेस्वर है यहां पर देखे गिद्ध सर्रक्षड परियोजना है कहां कहां जूनागड भोपाल हैदराबाद भूमनेस्वर यहां पर गिद्ध सर्रक्षड की शुरुआत की गया ध्यान रखना है केवला देव रास्टियो ध्यान में पहली बार यहां पर यह नोटिस किया गया था कि जो गिद्ध हैं उनकी संख्या कम हो रही है तो केवला देव है इसलिए महत्वड हो जाता है ध्यान रखियेगा अगर हम लोग बात करें कि भारत में जैब विविता से संबंदित कानूनी प्रियास हैं वो भिविन प्रियास किये गए जैसे कि जैब विविता सर्रक्षड अधनियम 2002 लाया गया वैसे इसके बारे बहुत ज़्याद आपको जानने के आवसकता नहीं है इसी तरह से आप लोगों देखने को मिलेगा कि जैब विविता सर्रक्षड स्कीम है वो भी बहुत सारी प्रार्यम की कि जो अभी हम उपर भी बात किये हैं तो पो आप लोग देखने को मिलेंगा अनुंबान सिंग mere ऐसका भी घठन-किया किया कि उभी है हमारा जो पर याजबार्र जरुमारा प्रियाबरर्न मंतरा लेंगम हैं जो पर मुंदेश हम लोग बात करें यहां पर यह पर यही पनुद्धा के संदरबं लग्छ हम आप लोगो बताइते इससे पहले नगोया हुआ था नगोया के बादें इसे पहले आपको बढा रहे थे नमें नकश सा्थ хот कर देंगे जलबाइू परिवर्तन की अब thriller को हम लोग यहां पर देख रहेते हैं तो पूरी दिर से गहीं और हम पाता है तो काले काले रंगे जो पर्टिकुलिट मैटर होते हैं तो उनकी उत्पत्ती होती है जो कड होते हैं उनकी उत्पत्ती होती है ब्लैक ब्लैक तो उनी को हम क्या बोलते हैं ब्लैक कार्बन बोलते हैं तो यह चीज़ आप लोगो देखने को बिलेगी जो परियावरन को काफी को चुछाति पॉचाते हैं तो दिखिये जब इधन हो गया जै भी द नोगी हो गया जब हम इसका अपूर करते हैं तो से उत्पन होते हैं तो डियर्क्ट प्रिकास को अफोसित कर लेते हैं जिस से पिर्थभी के तापपान को एक आएक बढ़ा देते हैं यही जो ब्लैक कार्बन होता है जब हीम और बरफ में जाकर के मिल जाता है तो आप लोग देखने को मिलेगा कहीं न कहीं बरफ और हीम में मिल जाने के करण जो बरफ के उपर सौर प्रिकास बढ़ता है उसका परावरतन कम हो जाता है अब उसोषण बरफ आता है अब उसोषण बरफ बढ़ने के करण गलेसियर तेजी से पिखलने लगते हैं साथ में तापपान भी तेजी से बढ़ने लगता है और बादलों के साथ यह अपमें किरिया करके भीविन प्रकार की समस्या उत्पन करते हैं अमली बर्सा भी करने में साहिक होते हैं तो भीविन चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगा देखिए भारत भारत दोरा काला कार्बन उस सर्जन में कमी करने के लिए जैसे कि यहां पर सूर पराराम किया गया और साथ में प्रधान मंतरी जो उझ्जला योजना है वो भी पराराम की गई कि इनके माद्यम से जो सूर पैनल है उनकी उपलबदता कराईगी जिससे उर्जा है वो सवच्च उर्जा को हम पराप्त करेंगे तो सोच छोड़ जाके माद्यम से हम अपनी अपउर्ति करेंगे तब हमे जो जीवास मीधंने उसका दहनन नहीं करना पड़ेगा जीवास मीधंन का हम दहनननहीं करेंगे तो कहीना कहीं कि बल्एक कार्बन है कामुत सरजेत का इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं कि प्रदान मंतरी जो गैस चूले हैं वो उपलब्द कराएं, जिससे क्या है कि हम कंडे, उपले, लकडी, जलामन लकडी है, उसका उपयोग नहीं करेंगे, बलकि हम स्लेंडर का उपयोग करेंगे, एलपीजी गैस का उपयोग करके खान जल बायू दबाव की बात करें तो जल बायू दबाव में भी बहुत ज़्यादा प्रम भूम करने बाता है प्राकरतिक दबाव भी आप लोगो देखने को भी लेगा देखिए यह चीज आप लोग देखने को भी लेगी उससे मानब दबाव भी उत्पन होता है देखिए यह सब मेंस के टॉपिक है मेंस के टॉपिक पर आप लोगो अभी इतना फोकस नहीं करना है जो देखें आप लोगो पीटी के लिए याद रखना है वो आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं बैसिपिक हरित गिरहे में युगदान करने सबसे जादा योगदान देती है जो दोनों को आप लोगो ध्यान रख लेना है फिर देखें आप लोग देख सकते हैं कि जो यह दूसरा कारबन है यह जो फॉरस्ट है जो बन है और जो किर्सी के माद्यम से जो कार्वन का उत्थ सरजन होता है वो इसमें रखा गया देखिए जो कार्भण डयोकसाइड गैस रखी है ग्यस रखी गैस जो हम जीबास मीश दने उनका ओपिओ करते है या फिर हम इंड któr सरजन करते हैं कि इसमें रखा गया हैं और इसमें दिखिए में सब्सक्राइब करने में 화實ान होता है तो बन और सरजन हторов के इसमें से हमें सरजन होता है तो जो बन-बन हैं व क्राइश हारे जो गोःटettes तो षभी दह बीट इसके अलावा आप लोग देखने को मिलेगा मीथेन दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें हरिद ग्रहें सोके आगर हम युगदान की बाद करें कि कहां से कितनी कुंस निकलती हैं तो आपको सबसेज़ादा देखने को मिलेगा की जो हम कोयले कोईले को जला करके हम चलते हैं एलेक्टरीसिटी आपको प्रोडेक्शन करते हैं तो यह चीज़ आप लोग देखने को मिलेगा तो इस production के द्वारान हम बहुत बड़ी मात्रा पर जो greenhouse gases हैं इनका उत्सरजन कर देते हैं दूसरा नमबर पर आप लोग को देखने को मिलेगा कि यहां पर agriculture आप लोग देखने को मिलेगा और फिर आप लोग के लिए इ उर्जा का उत्पादन करते हैं बिद्दुता पिये उर्जा आप लोग को देखने को मिलेगी उसमें सबसे जादा gases का उत्सरजन होता है दूसरे नमबर पर agriculture के मात्यम से हम लोग उत्सरजन करते हैं तीसे नमबर पर आप लोग देखने को मिलेगा इंडस्री चौथे नमबर पर United State of America देखने को मिलेगा और फिर तीसे नमबर पर वैसे आप लोग के लिए European Union देखने को मिलेगा European Union आपको को देखने को मिलेगा भी यह यूरूप के विविन देशस में सामिल है फिर उसके बाद में आप लोग के लिए भारत और रसिया रसियन फैटरेशन है इंडिया भी 6% देखने को मिलेगा European Union को हटा देंगे तो भाई इधर फिर क्या आजाएगा भारत आजाता है दीकिन अगर हम बात करें 2011 में जो बैस्पिक कारवन डाय उकसाइट के उत्सरजन की बात करें तो यहां पर आप लोग को देखने को मिलेगा जो हम उत्सरजन करत हैं दूसरे नंबर पर आप लोग को देखने को मिलेगा कि जो agriculture sector है बहां से हम उत्पादन करते हैं तीसरे नंबर पर आप लोग को देखने को मिलेगा की जो इन जो इंडीस्ट्रियल प्रोसेस उसके माद्यम से करवन डाय उकसाइट का उत्सरजन होता है फिर उसके बाद ने सबस्सक्राइब लोग देखेने को मेलेगा और फिर लेंड यूज के मत्यम सब लोगते हैं करें हम घाला था आगे बढ़ते हें दे यहां पर कि को कि आइपी सीविश्ये के बारे में देखें जो एपी पीी कीड़ करें तो यह चीज़ आप लोगो थोड़ा सा ध्यान रख लेना है अगर हम लोग बात करें देखें यहाँ पर IPCC के कार रेवम सरकारों जो सरकार है उनके मद्द है वो समन में स्थापित करने की बात की गई है साथ में देखिए जो WMO और UN EP है उन्होंने मिलकर के इसने भी सतस्तेस है वो इसके सतस्त बन सकते हैं सभी के लिए दरवाजे खुले हैं खुला दरबार है सभी के लिए इसी तरह से 195 इसमें सतस्ताब लोगों को देखने को बिलेंगे देखिए यह समिक्षा करती है बिविन परकार की जो मतलब इस सम्मंद में असिस्मेंट रिपोर्ट है वो भी रिलीस करती है कारबन कैप्चर क्या है मतलब कारबन कैप्चर क्या है एक परकार का प्रॉसेस है जिसमें हम कारबन को कैप्चर करते हैं पकड़ते हैं पकड़ने के बाद हम क्या करते हैं उसका कहीं ना कहीं स्टोरेज कर देते हैं तो बही चीज़ देखने को मिलेगा देखिए CCS क्या है carbon capture and storage मतलब capture करो पकड़ो पकड़ो पकड़ने के बाद कहीं पर उसको गुसेड दो कहीं पर उसको पहुचा दो तो पहुचाएंगे कहां या तो हम समुद्रों के नीचे पहुचा देंगे या फिर कहीं ख़दान खाली पड़ी हुई है गड़ा खोद करके हम कारवन को नीचे दबा देंगे तो यह चीज़ा आप लोग देखने को मिलेगा देखें कारवन सिंक इसमें एक आपसन है देखें कारवन सिंक क्या है तो कारवन सिंक क्या है देखें अगर कोई भी ऐसा मेकनिजम है कोई भी ऐसी चीज़ है जो कारवन के उतसर्जन से जज़ादा उसका अबसूसर्ण कर रही है स्टोरीज कर रही है अब सोस्ड़ कर रही है, तो हम उसको carbon sink बॉलेंगे, जैसे कि पेड़ पौधे, पेड़ पौधे हैं, वो क्या करते हैं, जितना carbon काressed engine करते हैं, उससे कई गुना जैदा, वो अब सोचड़ कर लेते हैं, तो हम उसको क्या बोलते हैं? carbon sink बोलते हैं, तो यह भीमिन प्रिकार के हो सकते हैं, प्राकरतिक सिंखों हो सकते हैं, करतिम सिंखों हो सकते हैं, प्राकरतिक सिंखों के अंदर जैसे कि समुद्र हो गया, बन हो गया, मिर्दा हो गया, यह क्या है, प्राकरतिक कार्बन सिंख हैं, भई ही करतिम सिंख आप लोग देखने को म लेंगी तो यह चीज है देखिए कार्बन अधीगरेंड कार्बन अधीगरेंड है इसमें मुक्ता तीन चरण होते पहले में क्या किया जाता है पकड़ो भी यह दोड़ा-दोड़ा करके पकड़ो तो कार्बन डायोकसाइड को अन गैसों से अलग करके पहले तो उसको उसको समुदर के निचे या फिर भूमी के निचे उसको लिज़ा करके डम पकड़ दिया साएगा यह चीजद आप लोगों देखने को मिलेगे इसी तरह से आप लोगों देखने को मिलेगा देखिए पाबर प्लांट से कारबन डायोकसाइड को कैप्चर करने के लिए उपियोग करना उतना ज़्यादा आसान नहीं होता है इसमें क्या होता है हाइड्रोजन का उत्पादन किया जाता है फिर उसका उपियोग कर लिया जाता है तो देखिए पहले पहला हमारे पास option है कि जिस एधन से carbon dioxide उत्सरजित हो रही है उस एधन से carbon को पहले ही लिका लो जलाने से पहले ही लिका लो लेकिन ये प्रिकरिया बहुत जटिल है दूसरा option क्या है दूसरा option है एधन के जलाने के बाद जो carbon dioxide लिक ले उस carbon dioxide को क्या कर लो भाई ये अवसूसित कर लो लेकिन ये प्रिकरिया बहुत ज़्यादा महगी देखने को मिलेगी ये प्रिकरिया क्या है बहुत ज़्यादा महगी देखने को मिलेगी बोले कि ये भी आप्सन बढ़े या नहीं है महगी बहुत है भारत है पैसे की कमी है पैसे की बहुत कमी है तो इसका उपयोग नहीं कर सकता है दूसरा है देखिए आप लोग तीसरा आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पर आक्सी फ्यूल आप लोग को देखने को मिलेगा यह बहुत सस्ता है इसमें क्या किया जाता है कि एधन को परियाब तो ऑक्सीजन की उपस्तती में जलाया जाता है और जैसे अगर हम उसका पूर दहन करेंगे तो कम से कम मात्रा में करवन डैयोकसाइट को सरजन होगा इधन का पूर दहन करेंगे यान कि हम समान अनपात में अक्सीजन समान अनपात में अक्सीजन के साथ जब हम उसका दहन करेंगे तो जादस जादा मात्रा में हम उससे एनर्जी ले पाएंगे तो एक तो यह फाइदा हुआ दूसरा पूर दहन हो पाएगा तो उससे जो अबसिस्ट पदाहरते हैं कम लिखे लेंगे जैसे carbon dioxide कम लिखे लेगी तो यह सस्ता भी है आसान भी है तो हम इसका उपयोग जादा करते हैं तो यह चीज़ आप लोग देखने को में लेगा उसी को बोलते है carbon fertilization के नाम से जानते हैं तो यह चीज़ आप लोगो देखने को मिलेगी तो देखे यहां पर बताया है कि अधिगरेंड के प्रिकार तो प्राकरतिक रूप से भी कर सकते हैं भूग अधिगरेंड भी कर सकते हैं तो यह चीज़ है इसमें आप लोगो इतना ज्यादा माता पच्ची करनी के आप सकता नहीं है भारत में देखिए जो CCS क्रिया कलाप हैं मतलों carbon capture और storage को लेकर के जो क्रिया का लाप किया दा रहे हैं तो विविन प्रिकार की initiative लिया गये हैं कार्बन अधिगरण अनुसंधान पर रास्तिय कारिकरम 2007 में शुरू किया गया था तो यह चीज़ देखने को भी लिगा जैसे कि सूच में सहवाल जैब इस तरी करन दोरा CO2 का अध बाडू हैं उनका विकास कर रहे हैं जो अधिक से अधिक मातरा में कार्बन को कैप्चर कर सकें तो उन पर सोद चला है हमारे हैं कार्बन कैप्चर प्रिकरिया का विकास करना कि हम बहुत सारी प्रिकरिया के माद्यम से जैसे हम टावर भी लगा सकते हैं उसके माद्यम से हम carbon dioxide का पुसोसर कर सकते हैं जो filter का उपयोग कर सकते हैं तो यह चीज़ आप लोगों देखने को बिलेगी इसी तरह से carbon credit carbon credit क्या है आप लोगों देखने को बिलेगा carbon rate देखने को बिलेगा जैसी कि क्या है किसी ने carbon का उत्सर्जन जादा कर दिया और किसी ने carbon का उस्षर्जन कम किया, तो देखिए जिसने कम किया, उसको भी तो कुछ लाब होना चाहिए, तो जिसने ज्यादा उस्षर्जन किया, तो उसके उपर जुर्वान न लगेगा, उसको बोला गया था, तुम भाईया, दो टन नहीं हाँ पर, दो टन carbon dioxide का उस्षर् कर देगा, एक तरह से एक agreement बनाएगा, मतलब carbon credit से संबंदित, एक bond बनाएगा, उस bond को बना करके इसको देदेगा, तो यह चीज़ आप लोग को देखने को बिलिए उसको उपर जुर्मान नहीं लगेगा, इसी तरह से और किसी के पास में भी होगा, उससे भी खरीद लेग प्लेट फ़र्म भी चैनिया होगा, तो सिकागो climate exchange देखने को बिलिए जिसको CCX बोलते है, सिकागो climate exchange इसी तरह से multi commodity exchange of India देखने को बिलिए, जो MCX है, जहां पर हम commodity का exchange करते हैं, इसी तरह से आप लोग के लिए European climate exchange देखने को बिलिए, इसी तरह से आप लोग के लिए बह कार्बन क्रेडिट का लाप purity उठा सकते हैं ओगे तो जो आप लोगों देने को मिलेगा देख़िए रास्ट इंबार्मेंट प्रोटेक्षं एजनसी है इसी जहाई इसी निये कोई ऐसी याद करने वाली और कोई चीज़ के अंदर नहीं है देखें कारबन ट्रेडिंग दो पिरकार की होती है एक उत्सरजन बेपार होता है एक आफसेट ट्रेडिंग होती है आफसेट ट्रेडिंग क्या होती है और उत्सरजन ट्रेडिंग क्या होती है उत्र सर्जन ट्रेडिंग क्या होती है, आप लोगों को देखने को मिलेगा, देखिए जैसे उत्र सर्जन किया, हमने उत्र सर्जन कम किया, तो हम उसको ट्रेड कर सकते हैं, आफसेट ट्रेडिंग क्या होता है, जैसे कि हमने क्या किया, हम उत्र सर्जन नहीं करते हैं, बलकि ह हमने क्या किया एक बहुत बड़ा सा बाग लगाया उसमें बहुत सारी से पेड़ लगा दिये इस तरह से पेड़ लगा दिये अब पेड़ लगा दिये यह भी तो कार्बन डेयोकसाइट का अभुसोषड कर रहे है ना तो हम क्या करेंगे हमारे पास में बहुत बड़ा च्छ तो यही चीज हैं और कोई रॉकेट साइंस नहीं है देखिए समायोजन बेपार यही ओपसेट ट्रेडिंग आप लोग देखने को मिलेगा देखिए यह किसी अन्यस्तान पर हरित गिरह प्रभावस के उत्सरजन को उत्सरजन में कमी लाने ही तो एक पिरकार का बित्य समावे यहां से अपने बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं यह यहां से अगर मानते हैं कि यहां से अब एक लाख यूनिट एक लाख यूनिट अगर आप एक लाख यूनिट अगर आप बिजली का उत्पादन करते हैं एक लाख यूनिट अगर बिजली का उत्पादन करते हैं तो इसको आप कही ना कहीं तो भेजेंगे आप कही ना कहीं भेजेंगे तो एक लाख यूनिट अ आगे बढ़ते हैं देखते हैं कार्बंट light актив क्या है LOOK एक प्रिकार का सुल्क देखने को मिलेगा जो हरत ग्रहोई जो गैस उती है जो प्रदुुसर्ड उत्पन करती हैं उनके उप से नुकogoं को पर और साथ में उत्पादन प्रिकरिया के दोरान सीओ टू उत्सरजन पर कर लगाया जाता है जैसे की सीमेंट और स्टील है उसके उत्पादन पर लगाया जाता है तो भारत में कार्बन टेक्स की बात करें तो भारत में में भारत है वो कार्बन कार्बन सबसेटी के परसासन से अब आग करता है भाई आप टेक्स दो आप लोग देखने को भी लेगा इसी वज़े से देखिए भारत ने कोल सेस जो है मतलब कोईले पर जो सेस लगा जाता है कोल सेस है वो 2010 में 50 रुपए पिर्टी टन लगता था अब इसको बढ़ा करके 16-17 में बढ़ा करके 50 रुपए जे बढ़ा यह टेक्स लगाने लगी है जिससे महगा हो जाएगा कोईला कोईले का उपियों को लोग कम करेंगे इसके जगे पर दूसरे बिकल्पों की और देंगे तो यह चीज़ देखने को बेलेगी क्योंकि भीया अंतर रास्टेस तर पर भी हम लोगों की उपर दबाओ हैं ओकि इ यजरे बाताबरड में उतसर्जित हरित ग्रहय गैसों का हटाना सामिल समें आप लोग को देखने को मिलेगा तो हम कंग रूपों में हटा सकते हैं कर preparation कर शके मतलब हम इसकार सकते हैं जैसे कि हम बरदी करें समुद्र में हम लोहे का निसेशन करते हैं साथ में जो बायो चार है उसके माद्धिम से भी हम क्या कर सकते हैं यहां पर कारवन डायोकसाइट है उसका जो निसकासन है वो कर सकते हैं तो यह चीज़ आप लोग देखने को पर लेगा तो देखें बायो मंडल है उस बायो मंडल कर लें अगर हम जो solar radiation management है अगर एक कर लिए तो भी हम क्या कर सकते हैं अपने पिरत्वी के ताप्मानों को गर कर सकते हैं आप हमारी पिरत्वी जो पिरत्वी है इस पिरत्वी की ताप्मान की जो ब्रद्धी हो रही हो पिस करण carbon dioxide gas है इसका भी हम निक्सालसन करें और अगर हम तेजी से हम चाहते हैं कि हमारा जो पिर्थवी का तापमान बढ़ रहा है वो ना बढ़े तापमान कम रहे तो इसके लिए हम क्या अगर सकते हैं कि solar radiation management कर सकते हैं कि तापमान क्यों बढ़ रहा है तापमान इसलिए बढ़ रह गर हम क्या करें इस पिर्वार करें करें कि जो हमारी हट प्रत्रबी पर जिनसोर जयुक्रों आरी है इसी को बोलते है इस हम पिर्थवी की सताय को ऐसा बनाएं, जहां से सूर्य है, उसका अबसूर करेंडों का अबसूसर काम हो, परावरतन बढ़ जाए, परावरतन बढ़ जाए, तो यह चीज़ हम लोगों को देखने को बिलेगी, यानि कि इसका उद्देश से है, जो सोलर रेडियेशन मेनेजमे इसका उद्देश है पिर्थवी की इल्विडओ में परिवर्टन करना, क्योंकि इल्विडओ परिवर्टित हो जाएगा तो उससे हम का अगर सकते हैं, तापमान को कम कर सकते हैं, तो यह चीज़ हम लोगों को सूर्य प्रिकास को पिर्थवी की सतय तक पहुचने से रोकना इसका उद्द्र से देखने को मिलेगा, अगर हम बात करें, यहां पर भारत एवं जलबायू परिवर्तन की बात करें, तो भारत का जलबायू परिवर्तन हेतु समझाते हैं, और जो बाड़ताई हैं, उन पर अगर हम लोग बात करें, तो UNF, टरफल सी के अंतरगत, ग्रीन हा भी कर रहा है और अपने टार्गेट को भी अच्छे से अच्छीब कर रहा है यह चीज़ आप लोगो देखने को मिलेगी तो यह चीज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं भारत समझोता बारता पर साज़ा कारी करम विकास हे तू चीन और जी सेवन के साथ सक्रिये रूप से भारत भी कारेरत आप लोगों देखने को मिलेगा भारत है जल बायू परिवर्तन के प्रभाव को कम करने के लिए बहुत सारे इनिसेडिव लिया है जैसे कि रास्टिये सौर मिसन सौर मिसन के मद्धियम से हम क्लीन एनर्जी के और आगे बढ़ रहे हैं रास्टिये संब ये सदत किर्सी मिसन है वो भी प्राराम किया गया है रास्टिये जलबाईयों परिवर्तन रण डीती है वो भी बनाएगी रास्टिये सौर मिसन है वो भी प्राराम किया गया है और इसमें देखे जैसे कि जबार लाल नहरू रास्टिये सौर मिसन है 2010 में प्राराम किया गय करेंगा हम क्या कर रहे हैं बहुत ज़्यादा लगा। भी लगा रहे हैं रूफ टॉफ झालब से जोड़ने के बाद हम क्या कर रहे हैं कि यहां पर ओर जा किया हो सकता है बहां पर चली जाए Sydney तो वो बिकिस्त किया रहे हैई हिल्काL साथ में हम बहुत सारी ऐसी टेकनलोजी भी अपना रहे हैं जिससे हम उर्जा दक्षिता को बढ़ा सके जैसे कि पहले हम बलब का जहां उप्योग करते थे बलब की जगे फिर हम लोग सीएफल का उप्योग करने लगें सीएफल के ऐसे भी एक कदम हम आगे बढ़े हैं अब लेडी में स्विप्राराम किया गया है भारत में अब लेडी को बढ़ा बादियाज आ रहे हैं कि ज्यादा दक्ष्ण देखने को बिलेगी तो आपके घर में भी अब बलब जलता होगा पहले बलब था वह सौ बाट का जलता था इसे डिम डिम बाला लेकिन अब सौ बाट क एहों कि देखने को मिलेगी देखे आप यहां पर कोई ऐसी फिर्मुक्षीज नहीं देखने को अन्य प्री नाहींों कि आप रही तィका रहल जो नहीं पुछता है अब इसके लिए आप क्या हैं वैसे हम इनको डिलीट कर देते हैं हम डिलीट करना भूल के थे तो आप क्या करिएगा अब हमारी जो क्लास है मतलब एक क्लास करता हूं तीन पेच ही बचे थे चार पेच नहीं सुरी यह तीन पेच है इसमें पुराना डेटा बहुत है तो यह आप लोगो नहीं पढ़ना कर दो को मिलेगा बीजन 365 इस दर्यों बना हुआ उपर लिखा हुआ हो कर देखें का कि इस तरह से लोगों होगा अब देखें जैसे इसमें लिखा हुआ है है बिजन 365 इस तरह से लिखा हुआ हुगा ऐसा ही लोगों होगा जागर के देखेगा जहमा जहम वाला एकदम क्लास है वह आप लोग इंबार्वेंट की कर लिज़े का एकदम राजा बाब बन जाएंगे आप हम भी जाते हैं थोड़ा सा भुख्बुक खरीद के लाते हैं तो कुछ भुके हमारे पास में अभी कम है उनको हमें लाना है तो उनको भी अभी देखना है उससे भी थोड़ा डेटावेटा लिकालना है और फिर आप लोगों के लिए बजट की एक class बच्ची है कल आप लोगों के लिए Indian जोगरफी पढ़ाएंगे परसों आप लोगों के लिए पराचीन भारत मिलेगे हाँ पराच सब्सक्राइब सब्सक्राइब आप लोग लिए पर्सोन मिल जाएगा और आप लोग की पर पार बची तीन पहले बन जाएंगे आज की यहाँ पर यहाँ बन कर देते हैं कि यहां पर जीत फिक्स हैं वो बूले हैं सर सी सेट के लिए बता दो कुछ सी सेट के लिए हम क्या बहुत कम समय बचाया बना सी सेट हम आप लोग करा देते क्योंकि कि बहुत समय हो गया। सीशैट फड़ाय नहीं है और पढाने के लिए अच्छे से आने पढ़ाए को सिसेसे क्या हुए गे अगली बार आप लोगों को पढ़ाया करेंगे जो लोग नेक्स-टाइम पेपर दे रहे हैं अहीं लोगों के लिए प्राफिंट पहले हम प्रपेर करके रखेंगे तो अगली बार आप लोगों पढ़ा देंगे चलिए सब कुछ